चलिए जोहार दोस्तों, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with Smriti में। आज की क्लास से आप लोग पहला क्लास आप लोग कर रहे हैं, ये है उत्पाद सिपाही की प्रतियोगिता परीक्षा के लिए हिंदी की क्लास। तो हिंदी की कक्षा में और पहली कक्षा में आप लोग का स्वागत है। चलिए जल्दी से जल्दी क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। सिलेबस के बारे में डिस्कशन मैंने पहले कर दिया है, क्लासेस आपको प्रतिदिन मिला करेंगे और मेरी कोशिश होगी कि दो बजे के करीब में मैं आप लोगों को ये क्लास लेकर के आऊँ टू पी एम में। लेकिन चूँकि आज पहला क्लास लगना था और बहुत सारी तैयारियाँ करनी होती हैं, तो इस तैयारी के बाद मैं आफ्टर ऑल लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए। हो सकता है चूँकि ये मैंने पहले आपको हिंदी jpsc के मेंस के समय में मैंने पढ़ाया था और वो ये JSSC के उत्पाद सिपाही के लिए ये मेरी पहली क्लास है जो मैं हिंदी आपको पढ़ा रही हूँ और मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं इस चैप्टर को आपको अच्छे से समझा सकूँ। ये जो किताब है ये है क्षितिज भाग दो और इसका पहला ही ये पोयम है और इस ये भ्रमर गीत से ये फैन ऑफ कर दीजिए, पहला ही पोयम है और एसी ऑन कर दीजिएगा। पहला पोयम है जो कि भ्रमर गीत से लिया गया है, सूरदास के द्वारा इस भ्रमर गीत को लिखा गया है और इसमें उद्भव और जो उद्धव, उद्धव और कृष्ण, माफ कीजिएगा राधा, इनके वार्तालाप हैं। ओह गोपियाँ, माफ। चलिए आज मैं खुद भी बहुत एक्साइटेड हूँ आप लोगों से। चलिए क्लास को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम लोग सूरदास के परिचय को जानते हैं। सूरदास, ये जो सूरदास हैं इनके बारे में थोड़ी जानकारी जो कि किताबों में दी गई है, बहुत आसान करके मैं लेकर के यहाँ पर आई हूँ। 1478 से 1583 तक, यानी कि 1478 में ऐसा माना जाता है कि 1478 में इनका जन्म हुआ और इनका जो निधन हुआ ये 1583 ईस्वी में हुआ। ये है सूरदास। सूरदास का विशेष परिचय जो कि आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो क्वेश्चन आपका चूंकि बुक में ये सारी चीज़ें मेंशन है तो क्वेश्चन यहाँ से आएंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कैसे निकाले जाएंगे इस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी मैं कराऊंगी, क्योंकि आपके जो एग्जाम होंगे ये वन डे के एग्जाम होंगे और वैकल्पिक होंगे पेपर क्वेश्चन, जिसमें आपको चार विकल्प दिया रहेगा, उसमें से एक के आंसर करने हैं। तो चलिए हम लोग हिंदी साहित्य के श्रेष्ठ कवि हैं ये सूरदास, जिनके बारे में आप पढ़ने वाले हैं। और देखिए इस जो 1478 से 1583 के काल को आप लोग जो पढ़ रहे हो, ये जो काल था ये समय था मुगल का। तो मुगलों के समय में ये थे ये सूरदास, और इनके आंखों से दिखाई नहीं देती थी, ये अंधे थे, लेकिन इन्होंने इस तरीके की रचनाएं रची हैं जो कि आज भी आपके सिलेबस में है और ये 10वीं कक्षा में आपको पढ़ना है। देखिए दोस्तों, मैंने आपसे हमेशा बार-बार ये बात कहा है कि आप कुछ ऐसा लिख जाओ कि सभी पढ़े।
या फिर कुछ ऐसा कर जाओ कि आपके बारे में लोग लिखें। तो इन्होंने ऐसा लिख लिया है जिसके बारे में आप, जिनके बारे में अभी जो चीज़ आप पढ़ रहे हो ये लिख करके गए, और जो चीज़ आप पढ़ रहे हैं किस भाषा में इन्होंने लिखा है और कौन-कौन सी किताबें या फिर कौन-कौन सी रचनाएं इनकी हैं, तो इस पे हम लोग भी गौर करेंगे। थोड़ा इनका जीवन परिचय के बारे में जानें। और ये हैं सूरदास। एग्जाम से रिलेटेड अब चलिए, हिंदी साहित्य के ये श्रेष्ठ कवि हैं और साथ ही साथ कृष्ण मार्गी सागे शाखा के ये कवि हैं, मतलब कि कृष्ण भक्ति में इन्होंने काफ़ी रचनाएं रची हैं। अब आगे बढ़ते हैं, इनके जीवन परिचय पर आते हैं। देखिए दोस्तों, हिंदी एक ऐसी भाषा है जो आम बोलचाल की भाषा है। हम सभी अपने अपने घरों में या फिर आपस में मिलने जुलने के लिए या एक दूसरे से आदान प्रदान करने, अपनी बातों को अपने दूसरे के समक्ष रखने में या उनको समझाने में हम लोग हिंदी का प्रयोग ज़्यादा करते हैं। तो आसान बर करके मैं इसको, हिंदी को भी और भी आसान करके मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगी ताकि ये चैप्टर आपके लिए आसान हो जाए। देखिए, जन्म कब हुआ? 1478 में, ऐसा माना जाता है, ऐसी ऐसे ही किताबों में भी लिखा है। अब इनका जन्म स्थान कहाँ है? जो सूरदास हैं उनके जन्म स्थान के बारे में चलिए अब हम लोग इनके बारे में जानते हैं। जन्म स्थान मथुरा के पास एक जगह है, इसको कहते हैं रुनकता। मथुरा, ये किधर है मथुरा? तो ये आपको उत्तर प्रदेश में मिलेगा। भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में एक जगह है मथुरा, जो कृष्ण कृष्ण भक्ति से पूरा सराबोर है और यहीं पर रुनकता या फिर रेणुका भी आप उसको बोल सकते हैं, इस जगह पर इनका जन्म हुआ। लेकिन एक मान्यता इससे संबंधित और है। मान्यता ये है कि जो सूरदास हैं, दूसरी मान्यता ये है कि दिल्ली के पास एक जगह है जिसका नाम है क्या? सीही। तो दिल्ली के पास सीही नामक स्थान पर इनका जन्म हुआ है। और ये कौन है? तो ये है सूरदास। दो मान्यताएं हैं, जिस तरीके के ऑप्शन रहेंगे उस तरीके से आप आंसर करोगे। और ये दोनों मान्यताओं के बारे में आपकी एनसीईआरटी की किताब में इसको मेंशन किया हुआ है। दसवीं कक्षा में आपने पढ़ा भी होगा और फिर आप उत्पाद सिपाही की प्रतियोगिता परीक्षा के लिए उसी किताब को आप फिर से पढ़ेंगे। महाप्रभु वल्लभाचार्य इनके गुरुजी रहे। अगर आपसे प्रश्न पूछ दिया जाए कि सूरदास के गुरुजी कौन थे, तो सूरदास के गुरुजी कौन थे? तो इनका नाम है महाप्रभु वल्लभाचार्य। ये कहाँ निवास रहते थे? अगर आपसे, जैसे कि आप सूरदास के <coughs> एक मिनट, जब आप सूरदास के बारे में पढ़ रहे हैं तो आप ये भी जानना चाहेंगे कि आखिर ये रहते कहाँ थे? झारखंड में, बिहार में, उत्तर प्रदेश में, दिल्ली में, किस जगह पे रहा करते होंगे? तो देखिए, सूरदास जो है ये मथुरा और वृंदावन के बीच एक जगह था जिसका नाम है गऊ घाट। क्या नाम है इसका? यहाँ लिखा हुआ है। तो कहाँ पर? तो गऊ घाट में ये रहते थे। बाद में इसको शॉर्ट में भी करके बताऊंगी और ये देखते चले।
मथुरा और वृंदावन। और ये मथुरा वृंदावन कहाँ पर है? तो ये उत्तर प्रदेश में है। इन दोनों के बीच में एक जगह पड़ता है जिसको कहते हैं गौ घाट। यहाँ पर निवास करते थे और श्रीनाथ के मंदिर में यहाँ पर भजन कीर्तन किया करते थे और जिनको कहते हैं सूरदास। और इनका निधन हो गया दोस्तों। एक क्षेत्र है वहाँ पर पसौली, पारसौली। पारसौली में ये किस वर्ष इनका निधन हुआ? तो ये था पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में। तो जन्म जन्म का वर्ष क्या है? तो जन्म का वर्ष है चौदह सौ अठहत्तर और निधन कब हुआ? तो ये पंद्रह सौ तिरासी, ये याद रखिएगा। और पहला भाग जो आप पढ़ रहे हो और पहला चैप्टर ये सूरदास का भ्रमर गीत का कुछ आप देखिए, इनका साहित्यिक परिचय। तीन ग्रंथ इन्होंने जो प्रमुख रूप से इन्होंने तीन ग्रंथों की रचना की, कौन कौन से इनके ग्रंथ हैं? तो एक तो है सूरसागर, क्या है? सूरसागर पहला, याद रखेंगे। दूसरा है साहित्य लहरी और तीसरा है सूर सरावली। अक्सर अगर आप हिंदी साहित्य लेकर के अगर आप पढ़ाई को आगे लेकर के जाते हैं तो इन सभी किताबों को आपको पढ़ना होता है। सूर सरावली ये तीसरा है। सूरसागर, साहित्य लहरी और सूर सरावली इनके तीन ग्रंथ हैं और सूरसागर इसमें सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है। और इसी के आपको भ्रमर गीत आपको पढ़ने हैं। इनके काव्य में जो रचनाएं ये रचते हैं, जो सूरदास जो लिखते हैं, इनके काव्य की विशेषता क्या है? अब आप सोचोगे इनकी रचनाओं में आता क्या क्या है, तो पशुपालन वाले, जहाँ जिस ऐसा परिवेश का ये वर्णन करते हैं जहाँ पर पशुओं को पाला जा रहा है, पशुपालन वाले भारतीय समाज का दैनिक अंतरण चित्र, मतलब वो उनका रोज का मतलब जीवन किस तरीके से जिंदगी उनकी गुजर बसर हो रही है, और वैसे लोग जो कि पशुपालन कर रहे हैं और भारतीय हैं, उनके जीवन का एकदम स्वाभाविक वर्णन ये करते हैं। और ये हैं सूरदास, और जिनके बारे में आप अभी पढ़ने पढ़ रहे हैं। चलिए, सूरदास वात्सल्य और श्रृंगार रस के श्रेष्ठ कवि हैं। तो ऑप्शन में ये भी पूछा जा सकता है कि किस तरीके के ये कवि हैं, तो आपको आंसर करना है कि वात्सल्य और श्रृंगार रस के ये कवि हैं जिनको कहते हैं सूरदास। अब देखिए, अब हम लोग इनकी भाषा, अब ये भी पूछोगे मागधी में लिखते थे या फिर नागपुरी में लिखते थे या फिर ब्रजभाषी थे, तो इनकी भाषा कौन सी है जिसमें इन्होंने रचनाएं रची हैं? तो इनकी भाषा है ब्रज भाषा का भी निखरा हुआ रूप, ठीक है ना। उसमें भी ऐसा नहीं कि बहुत पुराने भाषा हो गई, नहीं, जो ब्रज भाषा का भी निखरा हुआ रूप था उसमें इन्होंने अपनी रचनाएं रची हैं। और आपने देखा कि कौन-कौन सी रचनाएं जो हैं इन्होंने रची हैं। अब चलिए, आपको जो सबसे पहला पद इसमें आपको पढ़ना है तो ये पहले पद के बारे में जानें। अब चलिए, आपने जो जो चीज़ पढ़ा है उससे मैं क्वेश्चन आप लोगों से पूछ रही हूँ, आप उसका आंसर कीजिएगा। चलिए, सबसे पहला आप बताना है आपको कि सूरदास का जन्म किस समय में हुआ था, तो ये हो जाएगा दोस्तों 1478 ईस्वी में। इनकी, इनका मृत्यु कब हुआ था? तो ये हुआ था पंद्रह ईस्वी में। किस तरह की रचनाएं ये लिखते हैं? तो वात्सल्य और श्रृंगार रस की रचनाओं के इनके द्वारा लिखा जाता है। ऐसे क्वेश्चन आएंगे दोस्तों। भाषा इनकी पूछी जाएगी कि किस भाषा में, तो ये ब्रज भाषा में ये लिखते हैं। सूरसागर, सूरसरावली और एक और है कौन सा, चलिए इनकी जो रचनाएं हैं अब इसको भी आप लोग एक बार चेक कर लीजिए। देखिए साहित्य लहरी, सूरसागर और सूरसरावली, सूरसरावली, साहित्य लहरी और सूरसागर इनकी रचनाएं हैं। और चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं इनकी रचनाओं का। ये जो पहला, जो कि आपकी वही चीज़ पढ़ना है जो कि आपके किताबों में मेंशन है, तो इनकी चार रचनाओं के बारे में आपको पढ़ना है। तो जो पद है, तो पहला पद जो है इसको हम लोग आज की क्लास में करेंगे। तो पहला पद मैं आपको बताती हूँ और इसको एक्सप्लेन भी करूँगी। इसको पढ़ने का जो तरीका है, तो ये पहला पद है, पहले तो आप पद को पढ़ लीजिए, फिर इसके शब्दार्थ कीजिए। जैसे कि मान लीजिए इसमें जो टफ वर्ड होते हैं उसको आसान कैसे किया जा सकता है, शब्दार्थ से भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि देखिए जैसे अनुरागी है तो अनुरागी का मतलब क्या होता है आप स्पष्ट कीजिए। या फिर यहाँ पर परागी शब्द दिया हुआ है, आपको ये बताना है कि परागी का मतलब क्या होता है। तो ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन का आंसर आप कैसे करोगे, तो आप यहीं से पढ़ के जाइएगा और बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा दोस्तों। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। इनके जो पद हैं इसको हम लोग देखते हैं। कुछ नहीं, कितने लाइन हो गए, एक लाइन, दो, तीन, चार, पाँच और छः, मात्र छः लाइन का यह पहला पद है। अब हम लोग इसको लिखते देखते हुए चलते हैं। Good afternoon. तो पहला है उधो तुम हो अति बड़भागी। पहले आप ये मत सोचिएगा कि समझ में नहीं आ रहा है, जब मैं इसका शब्दार्थ आपको बताऊंगी तो ये बहुत अच्छा अच्छे से समझ में आ जाएगा। जब पहली बार मैं आपको लाइन पढ़ के सुनाऊंगी तो हो सकता है कि आपको समझ में ना आ जाए, ना आए, लेकिन शब्दार्थ बताते के साथ और इसको पूरा अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगी तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। आपरस रहत सने तगाते नहीन मन अनुरागी, पुरैन पात रहत जल भीतर तारस देह न दागी, ज्यों जल माह तेल ता तेल की गागरी बूंद न ताको लागी, प्रीति दिन में पाऊँ न बोरियो दृष्टि न रूप परागी, सूरदास अबलाहम भोरी गुर चाटी ज्यों पागी। ये लाइन है और इसी का शब्दार्थ आपको पहले जानना है। तो पहले आप शब्दार्थ पढ़ेंगे, फिर इसकी हम लोग व्याख्या करते हुए चलते हैं। देखिए जो उद्धव हैं और जो गोपियां हैं इनके बीच में वार्तालाप हो रहा है और ये जो वार्तालाप हो रहा है उद्धव और गोपियां का, ये मैं चित्र मैंने यहाँ पर लेकर के आई हूँ, इससे आप अच्छे से क्लियर हो लेंगे।
जब कृष्ण जो हैं गोपियों को छोड़ करके चले जाते हैं शासन और राजपाट को संभालने के लिए, तो उद्धव के द्वारा वो संदेश भेजते हैं गोपियों के पास। ये गोपियां हैं, उद्धव के पास ये संदेश, उद्धव के द्वारा संदेश भेजते हैं कि आपको क्या करना है कि आपको ज्ञान मार्ग की तरफ चलना है और जो आप प्रेम मार्ग में हैं उस मार्ग को आपको त्याग देना है, आपको छोड़ देना है। जाना किस तरफ है तो आपको ज्ञान मार्ग। ये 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 मैसेज लेकर के आए हैं कौन? तो ये उद्धव जो हैं ये मैसेज लेकर किसके पास लेकर के आए हैं? तो गोपियों के पास। बोल रहे हैं कि आपको ज्ञान मार्ग अपनाना है और आपको प्रेम मार्ग को त्याग देना है। लेकिन गोपियां जो हैं ये भ्रमर को भ्रमर को एक बीच में रखती हैं और उसके थ्रू संदेश भेजती हैं, उदय को बताती हैं कि हम लोग कृष्ण भक्ति में किस तरीके से रमे हुए हैं। यही वार्तालाप है जो कि आपको पढ़ना है इस लाइन में। तो उद्धव और गोपियां, इन दोनों के कहानी। अब चलिए हम लोग आगे इसको एक्सप्लेन करते हैं। अब इस पद में क्या आया हुआ है वर्ड। अब देखिए उद्धव तो आप समझ लिए कि उद्धव कौन है, जो गोपियों के पास संदेश लेकर के आए हैं, किसका? कृष्णा का। तुम तो समझ ही रहे हो, हो हो मतलब हो, अति मतलब कि बहुत ज्यादा होता है, अति मतलब बहुत ज्यादा, बड़भागी मतलब कि बहुत भाग्यवान, बहुत भाग्यशाली, मतलब बहुत लकी हो आप, कि आप बहुत लकी हो। किस तरीके से लकी हो? एक तरीके से आप देखो कि गोपियां जो हैं इस ये मतलब इस तरीके से उनको ताना भी कस रही हैं। ताना करते हुए एक तरीके से समझिए आगे क्या पता चले कि कैसे वो ताना कर रही हैं। तो बोलती हैं कि उधो तुम तो हो अति बड़ भागी, तुम बहुत ज़्यादा भाग्यवान हो, तुम बहुत लकी हो, वेरी लकी उधो, आप बहुत लकी हो। आपरस रहत सने त्यागाते। आपरस का अर्थ शब्दार्थ में दिया हुआ है कि अलिप्त होना, नीरस या अछूता, यानी कि आप जो हैं बंद, मतलब स्नेह, मतलब आप मोह माया के बंधन से आप बिल्कुल बंधे हुए नहीं हैं। आप इतने लकी हो, आप इतने भाग्यवान हो कि आप किसी भी मोह माया के बंधन से नहीं बंधे हो। लेकिन हम लोगों को देखिए कि हम लोग ऐसे प्रेम के बंधन में बंधे हुए हैं कृष्णा के, कि इस प्रेम बंधन को हम लोग तोड़ भी नहीं पा रहे हैं और असंभव है यहाँ से निकल पाना। और किस तरीके से? तो उनका कहना है गोपियों का कि पुरई पुरैनी पात रहत जल भीतर। पुरैनी का मतलब होता है यहाँ कमल का फूल। कमल का फूल जिस तरीके से देखिए, कमल के फूल का जो पत्ता होता है, आप यहाँ देख रहे हैं एक चित्र में, देखिए जब ये आप, ये कमल का फूल का पत्ता है, आपने कमल का फूल जहाँ लगा होगा ना तो वहाँ आपने देखा होगा कि उसके जो पत्ते होते हैं ना, वो जब जल में भी रहते हैं ना तो इस तरीके से उसमें जल होगा, लेकिन वो चिपकेगा नहीं, वो पत्ता एकदम सूखा रहता है। जल में रहने पर भी उसमें जो जल होता है वो चिपकता नहीं है। इस तरीके के पत्ते होते हैं कमल के। तो उनका कहना है कि आप एकदम बिल्कुल कमल के पत्ते की तरह हो, कि आप इतने कृष्ण के इतने नज़दीक हो, इतने पास हो, फिर भी उस उनके प्रेम से आप अछूते हो, आप उस कमल के पत्ते की तरह हो। एक उदाहरण तो इन्होंने दिया कमल के पत्ते का कि आप जबकि कमल का पत्ता दिन भर पानी में ही रहता है। दूसरा उदाहरण दिया उन्होंने गागरी का। ये गागरा आपने गगरा आप लोग गांव घर में देखे होंगे, ये गगरा होता है, इसी को गगरा बोलते हैं। अक्सर शादी विवाह में, मुझे तो याद है मैंने शादी में ये अक्सर लड़कियों को दिया जाता है तिलक वगैरह में। तो गगरा, और प्राचीन काल में पहले गगरा में ही खाना वगैरह बनता था, इसी में दाल बनेगा, इसी में चावल बनेगा। और इसकी विशेषता ये होती है ना, बहुत समय तक इसमें चावल दाल वगैरह गर्म रहते हैं। अगर मान लीजिए कि इस गागर के ऊपर अगर आप तेल मल दीजिए हैं, तेल लगा देते हैं और इसको आप पानी में उतारते हैं, तो क्या लगता है कि एक बूंद भी पानी इस पर चिपकेगा? नहीं चिपकता है। तो इन्होंने एक एग्जाम्पल गागरा का भी दिया है कि जिस तरीके से गगरा में तेल लगा करके आप उसको पानी में डालो तो उसमें पानी तो चिपक नहीं रहा है, वैसे ही आप कृष्णा के साथ हो और इतना समय से आप कृष्णा के साथ रह रहे हो, लेकिन तुम कितने लकी हो, तुम कितने भाग्यवान हो कि तुम उनके प्रेम रस में के बारे में नहीं समझ पाए, आप उनके प्रेम से अछूता हो, आप प्रेम को नहीं समझ पाए जबकि आप कृष्णा के साथ रह रहे हो। तो ऐसा कहती हैं गोपियाँ और अपने कृष्ण के प्रेम को एक तरीके से इजहार कर रही हैं और उद्धव को एक तरीके से ताना भी कस रही हैं। फिर उनका कहना है, चलिए हम लोग अगले लाइन पे आते हैं कि अगले लाइन में उन्होंने कहा है, अब एक बार फिर से मैं इसको पढ़ देती हूँ और अच्छे समझ में आ जाएगा। अब देखिए, अब हाँ या नो कीजिएगा, आप बताइएगा कि क्या आपको समझ में आया नहीं आया। उद्धव तुम हो अति बड़ भागी, तुम बहुत भाग्यवान हो। आपरस रहत सने तगाते नाही मन क्या है एक अनुरागी, मतलब आप इतन, मतलब आप प्रेम के बंधन में नहीं रंगे हो। पुरैनी पात रहत जल भीतर, जिस तरीके से कमल का फूल जो होता है उसके पत्ते जो होते हैं वो जल के भीतर होते हैं। तारस देह न दागी, लेकिन उनके देह पर, उनके शरीर पर एक भी दाग नहीं लगता, पानी का एक बूंद का दाग नहीं लगता एकदम। ज्योजल जब ज्योजल माह तेल की गागरी, जिस तरीके से तेल की जो भरी हुई गागरी होती है, बूंद न ताको लागी, एक बूंद भी अगर उसको जल में डुबाइएगा तो एक बूंद भी जल का उसमें बूंद भी नहीं लगेगा। प्रीति नदी में पाँव न बोरियों, और जिस तरीके से दृष्टि न रूप परागी, और आपका जो पाँव है वो प्रेम की जो नदी है उसमें बोरियो मतलब क्या होता है, बोरियो मतलब होता है बुड़ना। आप लोग सुनते होंगे आ, हाथ मेरा पानी में बुड़ गया, ऐसे आपने लोकल लैंग्वेज होता है, बुड़ गया यानी कि डूब गया। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि बोरियो प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, दृष्टि न रूप परागी। अब इसका अर्थ आपको स्पष्ट यहाँ कर देती हूँ, चित्र के माध्यम से मैं आपको बता देती हूँ कि जिस प्रकार तुमने कभी प्रेम की नदी में अपने पाँव को तो डुबोया ही नहीं है, अब अब और तुमने तो अपनी दृष्टि जो है किसी भी ऐसे सौंदर्य पे अपनी दृष्टि नहीं डाली है जिसमें ऐसे सौंदर्य को देख के तुम मंत्र मंत्र मुग्ध हो जाओ। कहने का मतलब है कि हम लोगों ने जो कृष्ण का सौंदर्य देखा है और जिस तरीके से उन पर नज़र पड़ी और उनके प्रेम के में हम लोग मंत्र मुग्ध हो गए, उस तरीके से तो तुम किसी, तुम्हारी दृष्टि तो किसी सौंदर्य पर ही नहीं पड़ी है जिससे कि तुम उस सौंदर्य से मंत्र मुग्ध हो जाओ। और फिर हम भोली भाली नारी हैं, गोपियां कहती हैं कि हम तो भोली भाली नारी हैं और हम कृष्ण के प्रेम में ऐसी दीवानी हैं जैसे चींटी गुड़ से लिपटती है। अब गुड़ जब खाने के लिए जब चींटी आती है तो कभी-कभी आप देखते हैं कि गुड़ जो होता है अगर वो गीला हो गया उसमें चींटियां चिपक जाती हैं। तो गोपियों का कहना है कि हम लोग तो कृष्ण के प्रेम में इस तरीके से गुड़ दीवाने हैं जैसे कि गुड़ में चींटी कैसे चिपक जाती है, वैसे ही हम लोग भी उनके प्रेम से बंधे हुए हैं, एकदम चिपके हुए हैं, हम लोग उनके प्रेम से नहीं निकल सकते हैं। और हे उद्धव, आप हम लोगों को संदेश दे रहे हो कि इस प्रेम को छोड़ करके हम ज्ञान की तरफ चले जाएं, ऐसा नहीं हो सकता है, ऐसा असंभव है। उद्धव, आपका क्या, जो ज्ञान के मार्ग पे भेजने वाला जो आपका संदेश है वो गलत है, वो आप मेरे पर मत चलाओ, कहीं और जाइए, अपने संदेश को पहुंचाइए। हम तो कृष्ण के प्रेम में डूबे ही रहेंगे। और यही है पहला पद और इसी को आपको पढ़ना था इस पोयम में, इस पद में। चलिए अब एक बार और मैं आप लोग को रीड करके बता देती हूँ, फिर आप लोग का ये पद क्लियर हो जाएगा। फिर शब्दार्थ भी हम लोग देख लेंगे कि एक एक वर्ड का मतलब क्या होता है। चलिए, उधो तुम हो अति बड़ भागी, तुम बहुत भाग्यवान हो। आपरस रत सने तगाते नाहिन मन अनुरागी, तुम तो किसी बंधन में ही नहीं बंधे हो, प्रेम वाले किसी भी ऐसा किसी से तुमने अनुराग नहीं लगाया है। प्रेम इतना कृष्ण के करीब होने के बाद भी पुरैन पात रहत जल भीतर, जिस तरीके से कमल के पत्ते जल के भीतर रहते हैं, तारस देह न दागी, और उनके देह पर एक भी दाग नहीं लगता है। ज्यों जल माह तेल की गागरी, जैसे तेल वाली जो लगी हुई गागरी होती है, अगर उसको पानी में डुबाओ तो बूंद न ताकियो लागियो, एक बूंद भी उसमें नहीं लगता है। प्रीति नदी में पाँव न बरियो, तुमने कभी प्रेम की नदी में अपने पैर को उतारा ही नहीं है। दृष्टि न रूप परागी, और तुम्हारी दृष्टि किसी सौंदर्य पर मंत्रमुग्ध हुआ ही नहीं है। तुम हमारी व्यथा क्या जानो। उद्धव सूरदास अबला हम बोरी, हे सूरदास ने सूरदास कह रहे हैं कि गोपियां जो गोपियों मतलब सूरदास का ने लिखा है कि गोपियां कह रही हैं कि हम लोग तो अबला हैं, हम लोग एक ऐसी नारी हैं जो काफ़ी भोली भाली नारी हैं। गुड़ चाटी जिस तरीके से गुड़ जो में चींटियां चिपक जाती हैं और उसी तरीके से हम लोग कृष्ण के प्रेम में एकदम लिपटे हुए हैं, एकदम जगड़े हुए हैं और यहाँ से हम लोग नहीं निकल सकते हैं, ऐसा इन्होंने कहा है। अब आप मुझे बताइए कि क्या आपको समझ में आया या नहीं आया। अब चलिए शब्दार्थ पे हम लोग आते हैं। बड़भागी जहाँ लिखा हुआ है उसका मतलब होता है भाग्यवान। जहाँ पर आपरस लिखा हुआ है उसका मतलब अछूता होता है। जहाँ पर तगा लिखा हुआ है वहाँ धागा का बंधन मतलब होता है। अनुरागी मतलब होता है प्रेम में लिपटा हुआ अनुराग। फिर पुरैन पात मतलब कमल का पत्ता। देह मतलब होता है शरीर। माहम माहम मतलब होता है मैं। प्रीति नदी मतलब प्रेम की नदी। पाँव मतलब होता है पैर। बोरियों मतलब होता है डुबाया हुआ। परागी मतलब होता है मुंह धोना। भोरी मतलब होता है मैं भोली भाली। गुड़ चींटियों ज्यों पागी का मतलब हो गया जिस प्रकार चींटी गुड़ में लिप्त होती है उसी प्रकार भी हम लोग कृष्ण के प्रेम में लिप्त हैं। अब आप लोग को आंसर करना है कि क्या आप लोग को समझ में आया, यस और नो। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं फ्री क्लासेस में कि अब हम लोग ये क्षितिज भाग दो में सूरदास का जो दूसरा पद है उसको हम लोग देखते हैं, सूरदास का पद दो। और पहले वाली क्लास में आपने क्या पढ़ा था कि सूरदास के जीवन परिचय के बारे में आपने जाना था। अगर आपने पहले क्लास किया और ये बहुत डिटेल में आप पढ़ रहे हैं तो इसमें बहुत जल्दीबाजी और बहुत फास्ट रहेंगे तो फिर आपको भी नहीं समझ में आएगा और मुझे भी पढ़ाने में दिक्कत होगी। इसीलिए आराम से स्थिर होकर के कॉपी पेन आप लोग निकालिए और हिंदी की इस कक्षा को कीजिए। पिछले क्लास में जो आप पढ़े थे इसमें सूरदास के बारे में आपने पढ़ा था कि सूरदास का जन्म कब हुआ था। तो चलिए आंसर कीजिएगा, आप लोग सभी आंसर करेंगे कि सूरदास, और पहले ये रिकॉल कर लीजिए। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ से किस तरीके से पूछा जाएगा वो भी मैं आपको कराऊंगी। विश्वास नहीं होगा तो उसका पीडीएफ भी मैं आपको दिखा दूंगी कि आप लोग के लिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी रेडी है। आप लोग जो पिछले क्लास में बोल रहे थे कि कैसे क्वेश्चन आते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। सूरदास का जन्म कब हुआ था और इनका निधन कब हुआ, इसके बारे में आप लोग जल्दी से कमेंट करके मुझे बताइए, ठीक है ना। हिंदी की बुक भी मैं बताऊंगी सारा, लेकिन पहले आप लोग क्लास तो कीजिए, सारी चीज़ें बताऊंगी कौन सी किताब आपको लेनी है और कहाँ कहाँ कौन कौन सा टॉपिक है। पहले कंटिन्यूटी मेंटेन कीजिए, थोड़ा सा धैर्य रखिए दोस्तों, बहुत अच्छी क्लासेस आपको मिलने वाली है। पद, ये दूसरा पद हम लोग पढ़ रहे हैं। पहला पद आपने पिछले क्लास में किया है जिसमें गोपियां जो हैं उद्धव को व्यंग कर रही हैं या ताना कर रही हैं और उनको बोल रही हैं कि आप बहुत लकी हो और वो वाले पद आपने पढ़ लिया है। अब दूसरे पद में देखें कि यहाँ पर क्या वार्तालाप हो रहा है उद्धव और गोपियों के बीच में, और लिखा जो सूरदास के ये पद हैं। तो चलिए, मन की मन ही मांझ रही, ये दूसरा पद है। मन की मन ही मांझ रही, कहिए जाई कौन पे उधो, नाही परत कही। अवधि आधार आस आवन की, तनमन विथा सही। अब इन जोग संदेशनी सुनी सुनी, बिरहिनी बिरह दही। चाहती उती गुहारी जीतही ते, उतते धार बही। सूरदास अब धीर धरही क्यों, मर्यादा न लही। तो जब आप इस तरीके के पद को पढ़ते हैं तो जैसे मैंने रीड किया, आपने सुना, आपको मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको बहुत कुछ समझ में नहीं आया होगा, इसीलिए आपको मेरी ज़रूरत है। लेकिन हाँ, आप खुद से भी पढ़ के आप समझ सकते थे, लेकिन मैं आसान करके आपके समक्ष इसको प्रस्तुत करने वाली हूँ। शब्दार्थ पे आते हैं, क्योंकि किस कुछ कुछ ऐसे वर्ड है ना दोस्तों, जिसको हम लोग रोज़ अपने रो, मतलब रोज़ आम बोलचाल की भाषा में तो उसको यूज़ करते नहीं हैं, और जिस भाषा में लिखी गई थी तो वो ब्रज भाषा थी, और ब्रज भाषा हमारे वहाँ झारखंड में तो चलता नहीं है। तो चलिए हम लोग हिंदी में इसको एक्सप्लेन करेंगे, और सबसे पहले हम लोग शब्दार्थ देखेंगे और वैसे शब्दों का अर्थ जो थोड़ा टफ शब्द है। अब जो टफ शब्द हैं जैसे कि आधार, आधार का मतलब तो आप लोग जान ही रहे हैं, बेस होता है, एक बेस होता है। मांझ मतलब होता है भीतर, मन, जैसे कि लिखा हुआ है, अब इस मांझ का मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया भीतर। अब कहा गया कि मन ही मन ही मांझ रही, यानी कि मन की बात तो हमारे मन ही में रह गई। ऐसे ही लिखा हुआ है ना कि गोपियां कह रही हैं उद्धव से, हे उद्धव, मन की बात तो हमारे मन ही में रह गई। अब आगे हम लोग जानेंगे, कहिए जाई कौन पे उधो, नाही परत कही। अब देखिए परत मतलब क्या होता है, तो एक के ऊपर जो लेयर्स होते हैं, लेयर को हम लोग क्या कहते हैं, परत कहते हैं। और इसके बाद बिथा मतलब व्यर्थ, मतलब व्यर्थ, बिथा मतलब, चलिए बिथा व्यर्थ, सही मतलब सहना, बिरहनी का मतलब होता है वियोग में जीने वाले। जैसे कि अगर किस, अगर तो वियोग में जीने वाले को क्या कहते हैं, बिरहनी कहते हैं। विरह में है, कृष्णा के जाने का बाद का जो विरह है उस विरह में है ये गोपियां। फिर सही मतलब सहना, बहुत कष्ट इन्होंने सहा है। बिरहनी वियोग में जीने वाले। विरह दही अगर लिखा हुआ है कहीं वर्ड, तो विरह की आग में, दह मतलब दहन, दहन, दहन मतलब अग्नि, तो विरह की अग्नि में ये जल रही हैं। और चाहती मतलब चाहना, और हुती मतलब थी, ये कठिन शब्द है। गुहारी शब्द जो इस्तेमाल हुआ है उसका मतलब होता है गुहार करना, रक्षा के लिए किसी को पुकारना। उत मतलब होता है उधर और धर मतलब होता है योग की धाराएं। फिर धीर का मतलब होता है धैर्य और धर ही मतलब धारण करना। और ऐसा नहीं है कि ये सारे जो पद हैं ये आपको याद करने हैं, याद नहीं करने हैं। मैं आपको बताऊंगी कि इसमें से क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जा सकता है, लेकिन आप क्वेश्चन के आंसर आप तभी करेंगे जब आप इसकी मीनिंग को समझेंगे, जब आप इसके अर्थों को समझेंगे। मर्यादा, मर्यादा वर्ड था ना, तो वहां पर क्या मर्यादा, लही मतलब नहीं रही। तो अब चलिए अब हम लोग इसको हम लोग पूरे अच्छे से और डिटेल में, ताकि हम लोग को बहुत अच्छे से ये लाइंस जो है समझ में आ जाए। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है JSSC के द्वारा तो आप उस आंसर को करने में आप सक्षम हो जाएं। चलिए, गोपियां कहती हैं किससे? उद्धव से। और ये उद्धव जो है वो किसका संदेश लेकर के आए हैं? तो वो कृष्णा का संदेश लेकर के आए हैं। और कृष्णा ने संदेश में क्या कहा है? तो ये कहा है कि निर्गुण धारा या निर्गुण धारा आप बताओ, उनको योग की धारा पर लेकर के आओ, प्रेम की धारा से उनको विचलित करो। और जो गोपियां हैं वो कृष्ण के प्रेम में हैं और प्रेम की धारा से हटा करके उनको निर्गुण धारा में लेकर के आने का संदेश भिजवाया है किससे? तो ये उद्धव से। उद्धव की अपनी कोई बात नहीं है, वो तो एक संदेश वाहक की तरह काम कर रहे हैं। लेकिन गोपियां ऐसी हैं कि किसी भी तरह का संदेश जो है इनके पल्ले नहीं पड़ने वाला है और इनका अपना ही राग है और वो है प्रेम का राग। पिछले क्लास में आपने पढ़ा था कि कृष्णा को गोपियां कह रही हैं कि आप उस कोमल कमल की पत्ती की तरह हो कि हमेशा वो पानी में ही रहता है, लेकिन एक बूंद भी उस पर पानी नहीं लगता। आप गागरी की तरह हो, तेल लगी हुई गागरी की तरह हमेशा वो जल में ही रहती है, फिर भी उसके ऊपर एक बूंद जल नहीं। आप इतना कृष्ण के साथ दिन रात रह रहे हैं, फिर भी आपके ऊपर कृष्ण के प्रेम का कोई रंग नहीं लगा हुआ है। आप एकदम, आपको कोई कृष्ण के बंधन में आप बंधे हुए नहीं हो। और हम गोपियों को देखिए कि हम लोग कृष्ण के बंधन में इस तरीके से बंधे हुए हैं। तो गोपियां अपनी बातों बातें जो हैं उद्धव के समक्ष रख रही हैं। कहिए जाई कौन पे उद्धव नाही परत कही। आपने जो संदेश लेकर के आए हो आप बोलते जाओ, क्योंकि आप तो संदेशवाहक, तो आप कहते जाओ कहते जाओ, लेकिन हमारे ऊपर तो परत चढ़ा हुआ है कृष्ण प्रेम का, ये परत नहीं हटने वाला है। आप बोलते जाओ, आपको जो बोलना है आप बोलो। अवधि आधार आस आवन की तनमन बिथा सही। और हम लोग जो हैं एक आस लगा करके बैठे हुए थे कि हमारे कृष्णा आएंगे, हमारे कृष्णा आएंगे, लेकिन ये क्या, उन्होंने एक संदेश वाहक उद्धव को भेजा। और हम लोग जो हैं इस वियोग में कितना तन मन बिथा, हमारा जो तन मन है वो कितना कष्ट सा व्यर्थ में ही। और हम लोग ये इंतज़ार कर रहे थे कि हमारे कृष्ण आएंगे, लेकिन हमारे कृष्णा नहीं आए। अब इन जोग संदेशनी सुनी सुनी बिरहनी बहरा बिरह। कहने का तात्पर्य है कि आपने जो संदेश हमारे लिए लेकर के आए हो कि आप निर्गुण में आ जाओ, आप आ जाओ योग में आ जाओ तो योग की राह पे चलो। तो आप जो योग का संदेश हम लोगों को दे रहे हो, अब ये जो योग का संदेश है ये सुन करके तो अभी तो हम लोग विरह की आग में धधक उठे हैं, अब हम लोग जल उठे हैं। एक तो ऐसे ही हम लोग कष्ट सह रहे थे कि अब आप आओगे, अब आप आओगे, और, और, और आप आए नहीं, और हम लोग इसकी आग में हम लोग जल रहे हैं। अब ये सुन करके कि आप हम लोग को प्रेम मार्ग से छोड़ करके आप बोल रहे हो कि आप योग मार्ग पे चले आओ। तो चाहती होती गुहारी जीतही ते उतते धार बही। इस लाइन का मतलब ये होता है ना दोस्तों कि हम लोग चाह रहे हैं, हम लोग चाह रहे हैं, ऐसा चाह रही थी कि हम लोग गुहार लगाएं, हम लोग प्रार्थना करें, हम लोग कि कृष्ण आए, लेकिन ये क्या, वहाँ तो निर्गुण की धारा बह रही है, वहाँ तो एक अलग ही धारा बह रही है। प्रेम, प्रेम जो है, जिस धारा में हम लोग बह रहे हैं, हम लोग गोपियां बह रहे हैं, वो धारा तो वहाँ बह ही नहीं रही है, वहाँ तो एक अलग ही धारा है निर्गुण की और योग की, और वो संदेश आप लेकर के चले आए हो। सूरदास ने लिखा है कि अब धीर धरही क्यों मर्यादा न लही। कहने का तात्पर्य ये है कि गोपियां अब कहती हैं कि हे उद्धव, अब हम लोग क्या धीर धरें, अब क्या इंतज़ार करें, अब किसका हम लोग क्या, कैसे हम लोग अपने अपने मन को संभाल के रखें, क्योंकि अब तो हमारी मर्यादा ही नहीं रही। पूरा समाज, पूरे लोग, हर कोई ये जान चुका है कि हम लोग कृष्ण के प्रेम में हैं, तो हम लोग अब क्या धैर्य रखें। ये जितना जग है वो सारा जान चुका है कि हम लोग तो कृष्ण के प्रेम में हैं, हमारा तो अब मर्यादा ही नहीं रहा। क्या लिखा हुआ है, मर्यादा न लही, हमारी तो कोई मर्यादा ही नहीं रही। कुछ मर्यादा बची होती तो शायद हम लोग धीर धर लेते, लेकिन अब तो कोई मर्यादा बची नहीं है। चलिए, इतना चूंकि आप हो सकता है कि आप पहली बार इस पद को पढ़ रहे होगे, हो सकता है ऐसे आपने दसवीं कक्षा में इसको पढ़ी होगी, इतना। अब फिर इसको मैं और आसान करके आपको बताती हूँ और फिर मैं इसको रीड करती हूँ ताकि और अच्छे से आपको समझ। अब देखिए, अब मैं जब आपको बताऊंगी एक एक लाइन जो है अब आपको फिर समझ में आ जाएगा। चलिए, अब ये है, मन की मन ही मांझ रही, कहिए जाई कौन पे उधो। मतलब आप कहते जाओ, जो आपने संदेश लेकर के आए हैं उधो, आप कहते जाओ। ना ही परत कही, हमारे ऊपर तो परत पर चढ़ा हुआ है कृष्ण के प्रेम का। अवधि आधार आस आवन की, हम लोगों ने एक लंबा अवधि इंतजार किया है कि अब कृष्णा आएंगे, लेकिन तन मन विथा सही, और हमारा जो तन मन है बहुत तकलीफ में रहा है, हम लोगों ने बहुत दर्द सहा है, व्यर्थ ही सहा है ये सब, क्योंकि अब इन जोग संदेश ही ने सुनी, मतलब अब आपके योग के संदेश को सुन करके बिरहिनी बिरह बिरहनी बिरह दही। अब हम लोग जो बिरहनी हैं, जो हम लोग इतने दिन से इंतजार करते, अब और भी बिरह की आगना में, आग में अब हम लोग जल रहे हैं। ठीक है, तो इतना आपने पढ़ा। फिर चाहती होती गुहारे जीते उतते धार बही। हम लोग तो चाह रहे थे कि फिर से गुहार लगाएं, फिर से आवाज करें, लेकिन उधर तो एक अलग ही धारा बह रही है, वो निर्गुण की है। सूरदास अब धीर, सूरदास अब धीर धर ही क्यों। अब हम लोग धीर या फिर इंतजार करके या धीरज धर करके, संयम रख करके हम लोग करेंगे क्या, क्योंकि हमारी तो अब मर्यादा ही नहीं रही। यही अर्थ है इस पद का। तो चलिए अब हम लोग अगले पद पे जानते हैं। चलिए आगे हम लोग आते हैं, अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ शब्दार्थ दिया हुआ है। यहाँ शब्दार्थ है आधार, मांस मतलब भीतर, बिथा मतलब व्यर्थ, सही मतलब होता है क्या, सहना होता है, और बिरहनी वियोग में जीने वाली, बिरह की आग में ये जल रही है। चाहती मतलब क्या होता है, चाहना, हुती मतलब होता है थी। एक मिनट, चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न, अगले भाग पर आते हैं। और अब ये यही व्याख्या है जो मैंने यहाँ लिखा है, जो मैंने आपको बताया। अब हम लोग देखिए, मैं केवल देखिए आप मेरे आप लोगों के लिए मैंने क्वेश्चन भी लेकर के आई हूँ यहाँ पर, और ये सारे क्वेश्चंस जो हैं इसी चैप्टर के हैं। लेकिन अगर मैं सिर्फ आपको क्वेश्चन कराऊंगी ना, यही तो है कि आप लोग जो है, जो आपने उत्पाद सिपाही की तैयारी कर रहे बच्चे, आप लोग ना थोड़ा सा धैर्य आप भी रखिए। आपको ऐसा लग रहा है कि केवल ऑब्जेक्टिव करके और आपको इसके आंसर आ जाएंगे और आप जाकर के एग्जाम में लिख दोगे तो एग्जाम रिजल्ट आपका हो जाएगा, ये नहीं होने वाला है। आप जो मैं बता रही हूँ वो समझो। तो आप लोगों को क्या करना है, पूरे चैप्टर पढ़ने ही पड़ेंगे, और नहीं पढ़िएगा तो नहीं समझ में आने वाला है। ऑब्जेक्टिव में अब देखिए, चल से जैसे मैंने, चलिए यहीं से क्वेश्चन मैं उठाती हूँ, आपको बताना है इस क्वेश्चन का आंसर आप कीजिए, बिना चैप्टर पढ़े आप इसका आंसर कर सकते हैं। चलिए, गोपियों को कृष्ण का व्यवहार कैसा प्रतीत हो रहा है? उदार, छलपूर्ण, निष्ठुर और इनमें से कोई नहीं। कीजिए आंसर, नहीं होगा आंसर, इसलिए कि आपने इस चैप्टर को पढ़ा ही नहीं है। चलिए अब हम अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न है कि गोपियां श्री कृष्ण को किसके समान मानती है? ठीक है, तो इस क्वेश्चन के आंसर को कीजिए। हरील की लकड़ी के समान, या राजा के समान, या कमल के पत्तों के समान, या तेल की गागरी के समान। तो गोपियां श्री कृष्ण को किसके समान मानती हैं? तो ये अब चलिए आंसर कीजिए।
तो नहीं हो पाएगा, यहाँ भी आपका नहीं हो पाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पर आते हैं। अब इसका आंसर करिए आप लोग। उद्धव के द्वारा दी गई जो योग संबंधित शिक्षा है वो गोपियां उनको कैसा बताती हैं? अब इसका आंसर कीजिए। खट्टे आम के समान, या फिर कड़वी ककड़ी के समान, कड़वा करेला के समान, या खट्टा संतरा के समान। एक एग्जाम्पल मैं आपको दे रही हूँ, अब इसका आंसर आप कीजिए। अगर मैं आपको बता भी दूं कि हाँ इस क्वेश्चन के आंसर ये होंगे, तो भी आप उसको क्लियर नहीं कर पाओगे इस एग्जाम को, क्योंकि क्वेश्चन एग्जैक्ट यही पूछ दे ये भी कोई ज़रूरी नहीं है। इसके लिए आपको चैप्टर पढ़ना ही पड़ेगा और आपको धैर्य रखना पड़ेगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव भी कराऊंगी, आपको ऐसा लग रहा है कि मैं बार बार बोल रही हूँ और जो बोल रही हूँ उसको आप लोग समझा करो। अगर आप इसको नहीं समझेंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। चलिए चैप्टर मुझे पढ़ाना ही है, क्योंकि यहाँ पर मैं डिटेल में पढ़ा रही हूँ, यहाँ पर आपको मैं प्रैक्टिस करा नहीं रही हूँ। अगर आपको डिटेल में नहीं पढ़ना है तो फिर आप स्किप कर सकते हैं। अगर आपको केवल प्रैक्टिस करना है तो आप मेरे वीडियो को फॉलो कीजिए, आप मैं आपको प्रैक्टिस भी कराऊंगी, लेकिन डीप डिटेल वाला वो उनके लिए हेल्पफुल हो जाएगा जो एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हैं। अगर आप एग्ज़ाम को क्रैक नहीं करना चाहते हैं तो फिर आपके लिए ये ज़रूरत नहीं है, ये चैप्टर ये आपके लिए नहीं है। एग्ज़ाम उन्हीं का क्रैक होगा जो आप अच्छे से पढ़ाई करोगे, नहीं तो फिर आप ये सोच रहे हैं कि ऐसे ही एग्ज़ाम आपका निकल जाएगा, तो ये असंभव है इस एग्ज़ाम को निकालना अगर आप डिटेल में नहीं पढ़ोगे। इतना मुझे इसलिए समझाना पड़ रहा है क्योंकि आप दसवीं स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, आपके अंदर भी थोड़ा धैर्य का कमी होता है, धैर्य आपको रखना है। एक एक करके सारे चैप्टर्स हो जाएंगे। आज की क्लास में मैंने सोच रखा है ये पूरा पद मैं आपको पढ़ा दूंगी, क्योंकि आज संडे है और आज छुट्टी का दिन रहता है हम लोगों का, तो आज इसका ये पूरा पद मैं आपको करा दूंगी, यहाँ से क्वेश्चन आंसर भी करा दूंगी, तो आपको इसका टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। मेरे क्लास का टाइम यही रहेगा, तीन बजे से मैं आप लोगों का क्लास लिया करूँगी प्रतिदिन, प्रतिदिन तीन बजे यहीं पर लाइव होंगे। पद यहाँ पर तीसरा पद, दूसरा पद आपने देख लिया, अब हम लोग तीसरे पद पर आते हैं। अब तीसरा पद है कि हमारे हरी हरिल की लकड़ी, ये तीसरा पद है, हमारे हरिल। और क्यों आपने दसवीं में तो इसको पढ़ ही रखा है ना, लेकिन ये प्रतियोगिता परीक्षा है, प्रतियोगिता परीक्षा वही क्रैक करेगा जो अच्छे तरीके से पढ़ के जाएगा, नहीं पढ़े रहेंगे तो एग्जाम नहीं क्रैक होने वाले हैं। तो हमारे हरी हरिल की लकड़ी मनक्रम बचन नंद नंदन उर, यह दृढ़ करी पकड़ी। ये लाइंस है, अब इसको आपको समझना पड़ेगा क्योंकि हो सकता है कि इसके जो टफ वर्ड्स हैं वहाँ के शब्दार्थ भी आपसे एग्जाम में पूछ लिए जाएं। जगत सोवत स्वप्न दिवस निसी, काना काना जकरी, सुनत जोग लागत है ऐसे जियो करुई ककरी।
सूतो व्याधि हमको ले आए, देखी सुनी न करे, या तो सूर तिनही ले सौंपो जिनके मन चक्री। तो इसका कहने का अर्थ है, अब देखिए एक एक करके इसका शब्दार्थ समझिए। हमारे हरि, हरि का मतलब होता है कृष्णा। क्या होता है, ये कृष्ण को पुकारा जा रहा है। हमारे जो हरि हैं वो हारिल की लकड़ी, देखिए हारिल नाम की एक पक्षी होती है। इस पक्षी ने अपने पैर में क्या करते हैं कि ये जो डाल होता है, लकड़ी जो होती है, उसको हमेशा अपने पैरों में ऐसे बांध के रखती है, पकड़ के रखते हैं, और उस लकड़ी को ना ये छोड़ती नहीं है। और ये चिड़िया का नाम है, इसी को कहते हैं हारिल, ठीक है ना। ये चिड़िया अपने पैर में, तो गोपियां कह रही हैं कि ये जो कृष्णा है ये हमारे लिए हरिल की लकड़ी के समान है, और हरिल हम हैं और ये लकड़ी हमारे कृष्णा। हम अपने कृष्णा को जिस तरीके से हरिल उस लकड़ी को नहीं छोड़ती है, उस तरीके से हम अपने कृष्णा को भी नहीं छोड़ेंगे, ठीक है ना, ऐसा इन्होंने कहा है। तो हमारे हरि हरिल की लकड़ी मनक्रम बचन नन नंदन उर यह दृढ़ करी पकड़ी। आगे है जागत सोवत स्वप्न दिवस निसी। चलिए अब हम लोग, जैसे उनका कहना है गोपियों का, उद्धव से कह रही हैं कि मन क्रम वचन नंद नंदन और, हमारा जो मन है, हमारा क-, हमारा जो कर्म है, हमारा जो वचन है, हम लोग जो बोलते हैं वो सभी कृष्णा में हो गया है, वो सभी कृष्णा में है। यह दृढ़ करी पकड़ी, और ये जो जैसे हरिल उस लकड़ी को पकड़ के रखता है, उसी तरीके से हम लोग भी कृष्णा के प्रेम में हैं और उनको पकड़ के रखे हैं। जागत स्वप सवत स्वप्न दिवस निसी, दिन रात हम लोग हरि के में ही रमे हुए हैं और इनके अलावा और कोई विचार हमारे मन में नहीं है। कान्हा कान्हा जकरी, हम लोग सिर्फ कान्हा कान्हा ही हम लोग जक रहे हैं, हम लोग उस कान्हा ही कान्हा पुकार रहे हैं, उसके अलावा यहाँ किसी का भी कोई स्थान नहीं है। और आप जो, जो सुनत जोग लागत है ऐसो, आप जो बार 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 कह रहे हो कि निर्गुण की धारा में आओ, प्रेम धारा छोड़ो, तो ये सुनत सुनत जोत ये जोग लागत है ऐसे हो ज्यों करुई ककड़ी। तो ये जो ककड़ी आप लोग देखे होंगे, इस तरीके का ये ककड़ी है ये, और ये मौसम भी है अभी, जो गर्मी का मौसम है, इसमें ये ककड़ी जो है ये काफ़ी प्रसिद्ध, मतलब लोग खाते हैं इसको, एक फल है ये ककड़ी। तो ये कड़वा, लेकिन अगर ककड़ी हो ना तो उसको कोई खाना नहीं चाहता है, उसको वो किसी को पसंद नहीं आता है। तो कहा जा रहा है कि आपका जो ये बार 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 जो आप राग अलाप रहे हैं कि जोग की धारा में आओ, निर्गुण की धारा में आओ, और हम जो है वो प्रेम की धारा में हैं, तो आप जो है
कमेंट देखना है, कमेंट देखने बोल रहा है, कमेंट का रिप्लाई नहीं कर।
क्या ठीक है, मैं रिप्लाई करूंगी, पहले आप इसको पढ़ लीजिए। मैं थोड़ी देर में पाँच मिनट का आपको समय दूंगी, उस समय में आप प्रश्न मुझसे पूछेंगे, मैं ज़रूर रिप्लाई करूंगी। चलिए, तो ये ककड़ी जो है, ककड़ी के समान, कड़वा ककड़ी के समान है। ये आप जो बार बार कह रहे हो कि योग है, योग योग में आना है, आप योग की धारा में आओ, तो ये हमारे लिए कड़वे ककड़ी। और यही से ऐसे ही प्रश्न पूछा जाएगा कि किसके समान है इनको योग, योग जो निर्गुण की धारा में आने के लिए कहा जा रहा है वो गोपियों के लिए किसके समान है, तो किसके समान है, तो कड़वे ककड़ी के समान है। यही आपको मैंने बताया। तो आप ऐसा आंसर तभी कर सकते हैं। सूतो व्याधि हमको ले आए, देखी सुनी न करी। और आप जो है इस तरीके की जो बातें कर रहे हैं, जो हम लोगों ना तो कभी देखे इस तरीके की चीज़ें, ना हमने कभी सुना, या आप ये जो आप जो ज्ञान की बातें कर रहे हो वो आप किसी और के पास लेकर के आओ, लेकर के जाओ, जिनके मन चक्री, जिनका मन घुमा, आप बोलोगे उनका मन जो है वो घूम जाएगा। जिनको जो घूम सकते हैं, जिनकी दिमागें घुमाई जा सकती हैं, आप अपनी बातों को वहाँ रखो, हमारे सामने रखना जो है एकदम व्यर्थ के समान है, एकदम बिल्कुल फिजूल है और कुछ ज़रूरत नहीं है, कोई आवश्यकता नहीं है आपको ये सारे राग जो हैं निर्गुण की राग अलापने का, क्योंकि हम लोग तो कृष्णा में हैं। ठीक है, तो ऐसा कहती हैं गोपियाँ। तो ये भी हो गया, यहाँ शब्दार्थ दिया हुआ है। हारिल का मतलब होता है, हारिल एक पक्षी है जो अपने पैरों में सदा एक लकड़ी लिए रहती है। और ये जो क्लासेस हैं वो वैसे स्टूडेंट के लिए भी हैं जो दसवीं कक्षा में पढ़ रहे हैं और क्षितिज भाग दो के शब्दार्थ को जानना चाहते हैं। ये चैप्टर वन है जिसमें मैं आपको सूरदास के पद के बारे में बता रही हूँ। नंदन नंदन मतलब नंद के पुत्र यानी कि कृष्णा। उर मतलब होता है हृदय, दृढ़ मतलब होता है कि बहुत मजबूती से, पकड़ी मतलब होता है पकड़ना, जैसे हरिल पक्षी जो है काफी मजबूती से जो लकड़ी को पकड़े रहती है, इसी के ये वर्ड इसको यहाँ पर। दिवस निसी मतलब कि दिन रात, जकरी मतलब कि एकदम रटती रहती है, बार बार हम लोग कृष्णा कृष्णा जपते रहते हैं, रटते रहते हैं। करुई ककड़ी मतलब कड़वी ककड़ी, सु मतलब वह, रोग पीड़ा पहुंचाने वाली वस्तु, करी मतलब भोगा, तिन्ही मतलब उनको, और मन चक्री जिनका मन स्थिर नहीं रहता है। आप अपनी बातें जो हैं उधर बताइए, जिनके मन स्थिर नहीं रहते हैं उनको सौंप दीजिए, हमारे पास ये बार बार बातें करने से कोई फायदा नहीं है। तो ये हो गया इसका आसान शब्दों में इसकी व्याख्या। अब चलिए मैं एक बार रीड कर देती हूँ, आप लोगों को और अच्छे से अब समझ में आएगा। हो सकता है कि पहली बार आप पढ़ रहे हो, अब समझ में आएगी आपको चीजें। हमारे हरी हारिल की लकड़ी, मन क्रम वचन नंद नंदन उर यह दृढ़ करी पकड़ी।
जागत सुवत स्वप्न दिवस निसी, काना काना जकरी, सुनत जोग लागत है ऐसो जैसो करुई ककड़ी। जैसे कड़वा ककड़ी होता है वैसे ही लग रहा है। सुन तो व्याधि हमको ले आए, मतलब जैसे ही हमने सुना कई बीमारियों का ये जड़ है, देखी सुनी ना कभी ना हम लोगों ने ऐसा देखा ना कभी सुना, या तो सूर तिन्ही लो सौंपो, ये जो आपकी बातें हैं ना आप उन्हीं को सौंपो जिनका मन जो है स्थिर नहीं रहता है। ये बातें हमारे सामने करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम लोग कृष्णा कृष्णा जो हैं वो रटते रहते हैं। तो इसका मतलब यही हुआ। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग ये तो यहाँ भी क्लियर हो गया आप लोग का। अब हम लोग अंतिम पद पर आते हैं आज की क्लास की, और यही है ककड़ी। और मुझे लगता है कि आप लोग को भूख भी लग गई होगी। अब चलिए, लेकिन नहीं, आज की क्लास में आप लोग को ये सारी चीज़ें पढ़नी है, मैं आपको कराऊंगी। अब आपके थोड़े से कमेंट मैं पढ़ लूँ, आप लोग के जो प्रश्न है वो मैं पढ़ लूँ। चलिए, और कुछ प्रश्न आप लोगों के? देखिए अब मैम इस क्लास का पीडीएफ कहाँ मिलेगा? आरपीएफ मनोज जी, पीडीएफ के बारे में आपको मैं बता दूंगी। आपको ये पीडीएफ जो होंगे, देखिए क्लास जो मैं ले रही हूँ यूट्यूब पर लूँगी और ये फ्री क्लासेस होंगे, यूट्यूब पर होंगे और ये प्रतिदिन आपको फ्री क्लासेस मिलेंगे। अब आपको नोट्स चाहिए या टेस्ट चाहिए वो आपको पे, पेड होगा। तो पेड कैसे करना है ये एक दो क्लासेस के बाद मैं आपको बता दूंगी। अभी आप लोग क्लास को कीजिए और मैं नोट्स बना रही हूँ, इसके नोट्स आप लोगों को मिलेंगे। नोट्स कैसे मिलेंगे इसके बारे में मैं आपको बता दूंगी। इस क्लास का पीडीएफ आपको चाहिए तो पीडीएफ के बारे में मैं बताऊंगी, थोड़ा सा धैर्य रखिए। पीडीएफ कैसे मिलेंगे ये भी मैं आपको बता दूंगी। पीडीएफ मिलेगा, पीडीएफ मैं दूंगी, लेकिन हाँ वो पीडीएफ पेड होंगे तो वो कैसे मिलेंगे ये मैं आपको बता दूंगी। और कुछ प्रश्न आप लोगों के? मैम म्यूनसिपल नहीं, इसके लिए अभी क्लासेस नहीं स्टार्ट कर रही हूँ। आप लोगों का जो सीजीएल का होगा हिंदी का, उसका भी क्लासेस नहीं होगा। और बताएंगे, अभी नहीं होगा, कुछ दिन के बाद मैं प्लान कर सकती हूँ।
मैडम Paper 1 में इंग्लिश का एग्ज़ाम भी देना होगा।
हाँ, Paper 1 में देखिए इंग्लिश का एग्ज़ाम कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आपके, आप हिंदी की जानकारी आपने ले रखी है और हिंदी ग्रामर आपको आता है तो कोई ज़रूरत नहीं है आप लोगों को Paper 1 में आप लोगों की हिंदी इंग्लिश करे। हिंदी से भी आप एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं। आपको मात्र क्वालिफाइंग नेचर का, क्योंकि 80 जो है 80 क्वेश्चन आएंगे हिंदी से और 40 क्वेश्चन
इंग्लिश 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 उल्टा है।
नहीं, उल्टा है तो चलिए, आप हिंदी से भी 30% नंबर ला करके आप क्वालिफाई कर सकते हैं, केवल हिंदी। अगर आप इंग्लिश जानते हैं तो भी आप उससे भी क्रैक कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए, और कोई प्रश्न आप लोगों के?
टाइम टेबल, विकी कुमार जी बिल्कुल मैं टाइम टेबल का वीडियो अगला वीडियो बनाऊंगी, इसमें आप लोगों को बताऊंगी कि आप लोगों को जो क्लास है, और एक और यूट्यूब चैनल है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, जहां पर टाइम टेबल के लिए वीडियो वगैरह सब मैं आपको बताते हुए चलूंगी, ठीक है। अब चलिए अब हम लोग अगले भाग पे आते हैं। अगला पद है, और आज ही इस, इस चैप्टर को आज ही खत्म करना है, और ये चैप्टर का लास्ट भाग है, ये पद है चौथा भाग, और इस चैप्टर में सिर्फ आपको चार ही पद पढ़ने थे, तीन आपने पढ़ लिए, अब चौथा पद आप पढ़ रहे हो। डिटेल में पढ़िएगा, अगर आपको एग्जाम क्रैक करना है तो डिटेल में पढ़ना ही पड़ेगा। इस तरीके से आप भटकाव मन में रखेंगे तो उत्पाद सिपाही के एग्जाम क्लियर नहीं होंगे, और लास्ट में आप बोलोगे कि हमसे नहीं हुआ। पाँच सौ तिरासी पद मात्र, और उन्हीं का सिलेक्शन है जो बढ़िया से पढ़ के जाएगा। हरी है राजनीति पढ़ी आए। अब चलिए, ये बहुत इंटरेस्टिंग है दोस्तों, ये पद जो है काफी इंटरेस्टिंग है और काफी जानकारी आपको मिलेगी यहाँ से। समुझी बात कहत मधुकर के समाचार सब पाए, एक अति चतुर होते पहले ही, और अब गुरु ग्रंथ पढ़ाए, बूढ़ी बढ़ी बुद्धि जानी हो उनकी जोग संदेश पठाए, उधो भले लोग आगे के परहित डोलत धाए, अब अपने मन फेर पाही चलत जू हुते चराए, ते क्यों अनीति करे आपुन जे और अनीति छुड़ाए, और राजधर्म तो यही सुर जो प्रजा न जाही सताए। अब चलिए एक एक करके हम लोग इसका मतलब समझेंगे, और जैसे ही इसका मतलब बताऊंगी और फिर उसके बाद मैं रीड करूंगी, फिर ये सारी चीज़ें आपका क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। मैं बार बार बोल रही हूँ कि अगर आप केवल पद पढ़ रहे हैं तो आपका क्लियर नहीं होगा, लेकिन जब इसकी व्याख्या सुनेंगे तो ये पद सारे आसान लगने लगेंगे, क्योंकि ये ब्रज भाषा में लिखी गई है और काफ़ी प्राचीन, पहले जब सूरदास का जन्म जो है ये कब हुआ था, चलिए चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में। देहांत कब हुआ था, ये हो गया था पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में। तो इस समय की लिखी हुई ये रचनाएं हैं। तो थोड़ा सा अभी हम लोग जो आधुनिक हिंदी बोलते हैं अभी के समय में, तो उसमें उस समय में और इसकी भाषा में थोड़ा सा अंतर है, तो फिर दिक्कत तो होएगी ना। लेकिन इसीलिए ना मैं आपको इसका व्याख्या कर रही हूँ ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए। चलिए, हरी है राजनीति पढ़ी आए, तो आप जो हो उद्धव, गोपियां जो कह रही हैं उद्धव से कि आप जो हैं हरि हैं जो राजनीति पढ़ी आए, कहने का तात्पर्य ये है कि आपने राजनीति पढ़ आए हो, कृष्ण से आप राजनीति पढ़कर आए हो आप पहले से, और निर्गुण उपासना की बात उद्धव के द्वारा जब कही गई तो गोपियां यह कहने लगी कि आप तो राजनीति पढ़ के आए हो कृष्णा से, और आपने जो कृष्णा के द्वारा जो चीज बताया गया आप उसका संदेश लेकर के आए हो और आपने संदेश पहुंचा दिया।
आप जो हैं उद्धव जी, आप तो पहले से ही काफी चतुर चालाक थे। ऐसा कहना है गोपियों का कि आप तो पहले से ही चतुर चालाक थे और तुम्हारे गुरु ने तुमको और भी राजनीति का ग्रंथ पढ़ा दिया है और आप तो कृष्णा से राजनीति सीख करके आए हो। ऐसा गोपियों का इल्जाम लगाना है कृष्णा के भी ऊपर और उद्धव के भी ऊपर कि आप जो है पहले से राजनीति का जानते जानकारी रखे थे और, और भी जाकर के उनसे ग्रंथ और पाठ पढ़ के आए हों। मैं उनकी तेज बुद्धि समझती हूँ। गोपियां कह रही हैं कि मैं कृष्णा कितने तेज हैं, कितने दिमाग वाले हैं, हम लोग उनकी बुद्धि बहुत अच्छे से समझ रहे हैं और उन्होंने ही तुमको योग, योग साधना का संदेश दे करके भेजा है कि जाओ जा करके गोपियों को योग साधना के संदेश सिखाओ। आप उन्होंने ही भेजा है, यही कृष्णा है। भला व्यक्ति वह होता है जो इधर उधर दूसरों की भलाई के लिए घूमता रहे, वही अच्छा आदमी होता है ना, कि जो इधर उधर जा रहा है, दूसरों की भलाई कर रहा है। और हे उद्धव, आप बहुत ही अच्छे इंसान हो, आप बहुत ही भले व्यक्ति हो कि आपको जो संदेश बोला गया आपने उनको पहुंचा दिया। कृष्णा से कहना है कि हम अपना मन फिर पालेंगे। वो उन्होंने कहा कि आप हमारा भी संदेश उन तक पहुंचाइए, तुम बहुत भले मानस लग रहे हो। कृष्णा से कहना कि हम लोग अपना जो मेरा मन जो तुम लोग ने चुराया है, जो कृष्णा ने चुराया है, हम अपना फिर मन पालेंगी जो उन्होंने हमसे चुराया है। और चिंता ना करें, हम लोग अपना मन और वे जो दूसरों को नीति का पाठ पढ़ा रहे हैं, कृष्णा जो दूसरे को नीति का पाठ पढ़ा रहे हैं, अब पहले वो तो खुद नीति का पाठ पढ़े, वो तो खुद ही गलत कर रहे हैं। हम लोग इधर प्रेम धारा में बह रहे हैं और आप योग की धारा आप यहाँ बहाने के लिए चले आए हो। तो आप जो दूसरों को नीति का पाठ पढ़ा रहे हो, हमारे साथ अनीति व्यवहार, अनीतिपूर्ण व्यवहार क्यों कर रहे हैं? गोपियां अंत में कहती हैं कि राजा का तो धर्म ही होता है कि दूसरों की अनीति को छुड़ाए, जो गलत काम कर रहे हैं उनके गलत काम को ख-, छुड़ा दे, अच्छे काम में उनको लगा दे। राजा का ऐसा धर्म है। और यहाँ पर आप उल्टा कर रहे हो, आप तुम्हारे द्वारा अनीति का मार्ग हमारे लिए तो त्याज्य है। तुम, आप जो अनीति का मार्ग हमको बता रहे हैं जिस पे मुझे नहीं चलना है, इसको हम लोग त्याग रहे हैं, ये हम लोगों को नहीं चाहिए। हम लोग जो प्रेम मार्ग में है वही हम लोग को चाहिए। चलिए अब हम लोग इसको आपको थोड़ा सा और एक बार मैं पढ़ा देती हूँ तो अच्छे से समझ आ जाएगा। चलिए अब एक एक लाइन को हम लोग क्लियर करते हुए चलते हैं। हरि है राजनीति पढ़ी आए, आप तो कृष्णा से राजनीति पढ़ के आ गए। समुझी बात कहत मधुकर के समाचार सब पाए। आपको जो कृष्णा ने कहा संदेश दिया, आप वो समाचार हम तक पहुंचा दिए। एक अति चतुर होते पहले ही अब गुरु ग्रंथ पढ़ाए। एक तो तुम पहले से ही चतुर थे और कृष्णा ने तुमको और भी ज्यादा चतुर बना दिया है ग्रंथ पढ़ा करके राजनीति का।
बड़ी बुद्धि जानी जो उनको जोग संदेश पठाए, और अच्छे भले हो तुम, और आप जो बड़ी बुद्धि जानी जो उनकी, और हम लोग जो हैं कृष्णा के बारे में बहुत अच्छे से जानते हैं, काफी दिमाग वाले वो, वो हैं, और वो ही तुमको जोग का संदेश बस देने के लिए भेजे हैं। और ये कृष्णा का ये आ, कृष्णा ने ही ये सारी चीजें किया है। उधो भले लोग आगे के परहित डोलत धाये। हे उधो, अच्छे लोग जो होते हैं वो अच्छाई फैलाने के लिए, भलाई फैलाने के लिए इधर उधर घूमते रहते हैं। आप बहुत अच्छे इंसान हो। अब अपने मन फेर पाही चलत जू होते चुराए। अब हम लोग अपना मन ना हम लोग फिर पा लेंगे, जो वो ऐसा मन जिस जो कृष्णा ने चुरा लिया है। और ये संदेश आप उनको दे दीजिएगा कि हम लोग अपना मन पा लेंगे जो कृष्णा ने चुराया है। ते क्यों अनीति करे आपुन जे और अनीति छुड़ाए। तो जिनका जिम्मेदारी है कि वो अनीति को छुड़ाए, जो गलत काम में लगे हुए हैं उनसे उनकी उनको अच्छाई की तरफ लेकर के आए, वो कैसे अनीति कर रहे हैं? वो तो नीति का पाठ पढ़ाने वाला होना चाहिए ना। वो राजा जो कृष्णा एक राजा हैं और वो उनका काम है नीति का पाठ पढ़ाना, न कि अनीति का पाठ पढ़ाना। राजा धर्म तो यही है, राजे राजा का तो धर्म तो यही है कि उनको किसका पाठ पढ़ाए, तो नीति का पाठ पढ़ाए। जो प्रजा न जाही सताए, वो प्रजा को सताए नहीं। और हम लोग जो हैं कितने कष्ट में हैं, कितने विरह की आगना में हैं, विरह की आग आग में हैं, तो उन वो हम लोगों को कष्ट पहुंचा रहे हैं। ठीक है, तो ये यहाँ तक क्लियर हो गया। अब ये हो गया शब्दार्थ। चलिए ये हो गया आप लोगों का पूरा पद हो गया। आज की क्लास में पहला चैप्टर जो है ये समाप्त हुआ। ठीक है, ये पहला पद जो था ये भ्रमर गीत का चार पद आपने पढ़ लिया और इसको आप रिवीजन कीजिएगा। कैसे, तो अगर आपको मेरा नोट्स लेना है तो आप ले सकते हैं। कैसे लेना होगा मैं आपको बता दूंगी, ये पेड होगा। कोशिश रहती है यही, और आप इसको खुद भी लिख सकते हैं। ये किताब आप मार्केट से ले सकते हैं क्षितिज का, और आप मेरे वीडियोस देख करके इस किताब को पढ़ सकते हैं, अच्छे से समझ सकते हैं। अगर आपको फिर भी लगता है कि आपको नोट्स की ज़रूरत है, मेरे नोट्स की, जो कि आसान भाषा में लिख करके लेकर के आई हूँ, अगर आपको फिर भी नोट्स चाहिए तो ये नोट्स पेड है दोस्तों। इसके लिए कैसे क्या करना होगा तो ये मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगी। लेकिन चलिए अब हम लोग कुछ क्वेश्चन आंसर करते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन आंसर आज की क्लास में करेंगे या कल की क्लास में करेंगे? हाँ, कल की क्लास में करेंगे, आज की, चलिए आज ही करेंगे।
हाँ जी हाँ जी
तो कक्षा दस की हिंदी की क्षितिज भाग, भाग दो है।
और
<laughs> यहाँ पर लिखा हुआ है कृष्ण की संगति में रह करके भी कौन उनके प्रेम से, एक मिनट, अछूते रहे हैं। चलिए फटाफट, और आप पूरा तो आपने पढ़ लिया, अब एक एक करके आंसर करते हुए चलिए, देखती हूँ किसको कितने आंसर जो हैं वो पता हैं। चलिए एक एक करके आंसर करिएगा। एक और फोन है ना उधर से ले आना। चलिए इस क्लास का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ है, अब आंसर कीजिएगा। कृष्ण की संगति में रह करके भी कौन उनके प्रेम से अछूता रहा है? ये फोन यहाँ रख देना है अपने, हाँ कंटेंट। चलिए आपको बताना है, आंसर करिए। कर रहे हैं आप लोग आंसर? चलिए क्या आंसर हो जाएगा? कृष्ण की संगति में रह करके भी कौन उनके प्रेम से अछूता है? तो ये होगा ना आंसर। गोपियों ने कहा उद्धव से, हे उद्धव आप तो बहुत भाग्यशाली हो, आप कृष्णा के साथ रहे और फिर भी आप प्रेम से अछूते हो। जी कैसे अछूते हो? जैसे कि गागर जो, ओहो, गागर जो है, गागर में अगर तेल आप लगा देते हैं और इसको आप पानी में डालते हैं तो इस पे एक बूंद भी जल आता है? नहीं। जैसे कमल का जो पत्ता होता है, इसके पत्ते पर जो बूंद रहती है पानी की बूंद, वो भी उसको नहीं छुपाती है, मतलब वो, वो मतलब ऐसा नहीं होता है, लगता है कि वो पानी में है। उसी तरीके से आप कृष्णा के साथ इतना दिन तक रहे और आपको उनके प्रेम से वो आप अछूते रहे, तो प्रेम के से अछूता कौन रहा? ए, तो कौन रहे? उद्धव। गोपियां तो इतनी प्रेम में लगी हुई हैं कि कितना भी उद्धव समझा रहे हैं फिर भी उनको समझ नहीं आ रहा है। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न है आप लोगों के सामने, चलिए इसका पीडीएफ चाहिए, चलिए अब आपको चाहिए तो पेड है, मैं बता दूंगी नेक्स्ट क्लास में। गोपियां किसके प्रेम में आसक्त हो गई? मुझे नहीं पता था कि आपको इतनी पीडीएफ की जरूरत है, अगर चाहिए तो मैं आपको बता दूंगी। गोपियां किसके प्रेम में आसक्त हो गई हैं? उद्धव के प्रेम में, कृष्णा के प्रेम में, संगीत प्रेम में या योग प्रेम में? क्या आंसर होगा? क्या आंसर होगा? कृष्णा के प्रेम में। किसके प्रेम में? तो गोपियां किसके प्रेम में आसक्त हो गई हैं? तो कृष्णा के प्रेम में। यही है ना आंसर? बी बिल्कुल सही है। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर आते हैं। उद्धव हो तुम अति बड़भागी, तो बड़भागी किसे कहा गया है? अब देखिए अगर आप चैप्टर नहीं पढ़े होते तो ये जीके नहीं है, आप लोग समझ रहे हो कि ये जीके आप लोग हल कर लोगे। यही कहानी क्यों दिया हुआ है? क्योंकि उसी कहानी से क्वेश्चन, जब कहानी ही आप नहीं पढ़ेंगे, कविता ही आप नहीं पढ़ेंगे तो आंसर कैसे करेंगे? और उसके बाद आप सोचेंगे कि आपका एग्जाम निकल जाए, क्रैक हो जाए, तो वो असंभव है।
बड़भागी किसे कहा जाता है? बड़भागी किसे कहा गया इस, इस पद में? तो बड़भागी उद्धव को कहा गया। तुम बहुत ज्यादा लकी हो कि कृष्णा के साथ रहते हुए भी तुम प्रेम में नहीं पड़े, उस प्रेम के बंधन में नहीं आए। और हम लोग को देखो कि प्रेम के कितने बंधन में है, कितना दुख है, कितना तकलीफ है। और ऊपर से कृष्णा ने एक संदेश भेज दिया कि योग की मार्ग को अपना लो, ये और भी कष्ट में है और इस विरह की अग्नि में हम लोग जल रहे हैं। तो कितना कष्ट है गोपियों को। और उद्धव कितने लकी हैं कि कृष्णा के साथ रहते हुए भी प्रेम के बंधन में नहीं पड़े। अब हम लोग अगले प्रश्न पर आते हैं। कृष्णा के द्वारा चुराई गई अपनी किस वस्तु को गोपियां वापस लेना चाहती हैं? कृष्णा ने क्या चुरा लिया था? तो मन को चुराया या धन को चुराया या दही चुराया या मक्खन चुराया? जो पद आप पढ़े तो उसमें कृष्णा ने गोपियों का क्या चुरा लिया है? कोई पैसा, रुपया, धन या दही या मक्खन? नहीं, ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। तो क्या हो जाएगा? तो क्या चुराया है उन्होंने? तो उन्होंने मन, मन को चुराया है। कृष्णा ने क्या चुराया? मन चुराया। चलिए, उद्धव को, उद्धव के व्यवहार की तुलना किसके पत्ते से की गई है? अब देखिए, जब आप चैप्टर नहीं पढ़े होते तो इसका आंसर कर सकते थे, हो पाता आंसर? नहीं हो पाता। उद्धव के व्यवहार की तुलना किसके पत्ते से की गई है? तो आपने पहले पढ़ा क्या? तो ये कौन से किसके पत्ते थे? तो ये कमल के पत्ते थे, इसी से तुलना की गई है ना। तो पीपल का पत्ता होगा, कमल का पत्ता होगा, केला का पत्ता होगा या गुलाब का पत्ता होगा, क्या चीज का पत्ता होगा? इसका तो फोन ही डिस्चार्ज आता है। किस चीज का पत्ता होगा ये? कमल का पत्ता, बिल्कुल सही है। तो उद्धव के व्यवहार की तुलना किसके पत्ते से की गई है? तो कमल के पत्ते से। कहा गया कि ये जल में रहता है और फिर भी जल इसको छू नहीं पाता है। और वैसे ही आप कृष्णा के साथ रहते हो, लेकिन आप कृष्णा के प्रेम में नहीं हो, आप एकदम गागर की तरह हो, तेल लगी हुई गागर की तरह। गोपियां स्वयं को क्या समझती हैं? गोपियां, आपने जो पद पढ़ा है उसमें आपको क्या लगा? गोपियां अपने आप को क्या समझ रही हैं? अबला, सुंदर, भाग्यशाली, डरपोक। तो भाग्यशाली तो उद्धव को मानती है कि उद्धव बहुत भाग्यशाली है, सुंदर तो मान नहीं रही हैं, और उन ब-, डरपोक तो वो है नहीं, तो वो बहुत निडर हैं और, अ, उद्धव का किस तरीके से उनकी बातों का सामना कर रही हैं। लेकिन उनका कहना है कि हम अबला हैं और बहुत भोली भाली हैं, तुम्हारे ये ज्ञान वाले जो संदेश हैं कि आप योग की तरफ चले जाओ तो ये हमारे पल्ले नहीं पड़ने वाला है, हम लोग कृष्णा के प्रेम में हैं। उद्धव कृष्णा को कौन से संदेश लेकर के आए थे?
चलिए अगला प्रश्न है कि जो उद्धव थे वो कृष्ण का कौन सा संदेश लेकर के आए थे, कैसा संदेश वो लेकर के आए थे? जल्दी जल्दी आंसर कीजिएगा आप लोग। प्रेम का संदेश लाए, योग या निर्गुण का संदेश लेकर के आए थे, मोह का संदेश लाए थे, या इनमें से कोई नहीं? उद्धव कृष्ण का कौन सा संदेश लेकर के आए थे? जल्दी जल्दी आंसर करेंगे आप लोग। अबला नारी, बिल्कुल सही है, गोपियां अपने आप को अबला समझती हैं। उद्धव कृष्णा को कौन सा संदेश लेकर के आए थे? बस आंसर कीजिएगा। तो ये योग और निर्गुण का संदेश लेकर के आए थे कि गोपियों से उन्होंने कहा कि आप निर्गुण को अपनाओ, आप योग लो, लेकिन उनका कहना था नहीं, हम लोग प्रेम, प्रेम में है कृष्णा के। तो उद्धव कृष्णा का कौन सा संदेश लेकर के आए थे? तो निर्गुण या योग का संदेश लेकर के आए थे। अगर ऑप्शन में दिया रहे निर्गुण तो आंसर कीजिएगा, योग दिया रहे तो योग आंसर करना है। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर आते हैं। गोपियों को अकेला छोड़ करके कृष्ण कहाँ चले गए थे? गोपियां को अकेला छोड़ करके कृष्ण कहाँ गए? ब्रज चले गए, द्वारका चले गए, वृंदावन चले गए या मथुरा चले गए? तो गोपियों को कृष्णा जो है वो छोड़ करके कहाँ चले गए? कृष्णा कहाँ चले गए? ये आंसर कीजिएगा। तो कहाँ चले गए? तो ये, ये चले गए मथुरा। कहाँ गए? मथुरा में। तो यही आंसर होगा। क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, गोपियों को अकेला छोड़ करके कृष्णा मथुरा चले गए थे और वहां से उद्धव के द्वारा एक संदेश भेजे कि गोपियां योग का मार्ग अपना लें, लेकिन गोपियां अपनी मन की जो बातें हैं वे उद्धव को कह रही हैं। कृष्णा के आने की प्रतीक्षा किसे है? कौन कर रहा है कि कृष्णा आ जाए, आ जाए, इसका इंतजार कौन कर रहा है? क्या भक्तों को है इसका इंतजार या उद्धव को, जो उद्धव संदेश वाहक है ना, तो उद्धव को है या गोपियों को है या यशोदा को है? तो ये जो पद पढ़े हैं उस पद से आपको आंसर करना है। तो कृष्णा का इंतजार यहाँ पर कौन कर रहा है? तो कृष्णा का इंतजार यहाँ पर गोपियां कर रही हैं। यदि आपने सी आंसर किया है तो ये बिल्कुल सही आंसर है। चलिए हम लोग अगले प्रश्न पर आते हैं। गोपियों को कृष्णा का व्यवहार कैसा प्रतीत होता है? तो वो उदार प्रतीत होता है, छलपूर्ण प्रतीत होता है, निष्ठुर प्रतीत होता है या इनमें से कोई नहीं? इनका व्यवहार कैसा लगता है इनको? जल्दी जल्दी आप लोग आंसर करेंगे। तो इनको गोपियों को ऐसा लग रहा है कृष्णा के व्यवहार में कि उनको छला गया, क्योंकि वो आने का बात बोल करके गए और उन्होंने योग का संदेश भेजा, तो उनको ऐसा उनका जो व्यवहार है वो छलपूर्ण लग रहा है कि इनको छला गया है और इनके मन को वो चोरी करके ले गए हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि हमारे मन को वो चोरी करके ले गए। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग अगले प्रश्न पर आते हैं। वीडियो खत्म है, रुका नहीं ना? चलिए, गोपियां श्री कृष्ण को किसके समान मानती हैं?
नहीं नहीं ऑलरेडी चल रहा है।
गोपियां कृष्ण को किसके समान मानती है? देखिए यहाँ उद्धव नहीं लिखा हुआ है, अगर उद्धव लिखा रहता तो इसका आंसर कुछ और होता, लेकिन यहाँ लिख रहे हैं क्या कि यहाँ प्रश्न में है कृष्णा, तो गोपियां कृष्णा को कैसा समान समझती हैं? तो हरिल की लकड़ी के समान। और अच्छा ये बताइए, चैप्टर नहीं पढ़े होते तो कैसे आंसर होता? इसका आंसर तो करना बहुत टफ था। हरिल की लकड़ी के समान मानती है, आ, आ जाएगा एग्जाम में तो कैसे लिखिएगा? तो राजा के समान मानती हैं, कमल के पत्ते के समान या तेल की गागरी के समान। देखिए कमल के पत्ते के समान किसको मानी है? उद्धव को मानी। तेल की गागरी के समान किसको मानी? ये उद्धव को मानी। लेकिन हरिल की लकड़ी, हरिल खुद को मान रही है, और हरिल की लकड़ी कौन हो गई? तो हरिल नामक एक चिड़िया है, और ये चिड़िया जो है ये क्या करती है? तो ये चिड़िया अपने पैर में एक लकड़ी रख रखे रहती है हमेशा, और उस लकड़ी को क्या है, उस लकड़ी का कि ये ये लकड़ी कभी छोड़ती नहीं है। जिस तरीके से ये जो गोपियां हैं, ये गोपियां कृष्णा को हरिल मानती हैं, हरिल की लकड़ी। तो ये कृष्णा हमारे किस तरीके से हैं? तो हरिल की लकड़ी के समान है, जिसको गोपियां छोड़ने वाली नहीं हैं, जैसे हरिल चिड़िया नहीं छोड़ता है उसी तरीके से। ठीक है, चलिए, तो गोपियां कृष्ण को किसके समान मानती हैं? तो हरिल की लकड़ी के समान। याद रहेगा ना, आपने इसी पद में पढ़ा था।
बहुत ज़बरदस्त।
अख्तर अली जी हरिल की लकड़ी के समान होगा। चलिए, किनके प्रेम की मर्यादा का उल्लंघन किया है? किने, ओहो, किन्होंने प्रेम की मर्यादा का उल्लंघन किया है? गोपियों ने, उद्धव ने, राजा ने और कृष्णा ने। क्या आंसर हो जाएगा? प्रेम की मर्यादा का उल्लंघन किसने किया है? तो ये उल्लंघन किया है कृष्णा ने, क्योंकि कहीं भी उद्धव की क्या गलती है? उद्धव की तो कोई गलती नहीं है। उद्धव तो संदेश लेकर के आए हैं और कृष्णा ने उनको बोला संदेश पहुंचाने, तो वो लेकर के आए। गलती यहाँ किसकी है? तो ये गलती कृष्णा की है, क्योंकि इन्होंने गोपियों का मन चुराया है और आने की बात कह करके वो संदेश भेजे हैं ज्ञान की तरफ आगे बढ़ने का। तो ये कृष्णा ने जो गलती किया है, इन्होंने किया है, प्रेम, प्रेम का मर्यादा का उल्लंघन कृष्णा ने किया है, क्योंकि वो प्रेम को नहीं समझे। लेकिन गोपियां जो हैं वो अभी भी प्रेम मार्ग पर ही हैं, ये इन्होंने प्रेम की मर्यादा को नहीं भंग किया है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। गोपियों के द्वारा उदय को बड़भागी कहने का क्या कारण है? बड़भागी का मतलब होता है भाग्यशाली। आपने शब्दार्थ में पढ़ा था भाग्यशाली, ये बड़भागी होता है। तो या फिर लकी भी आप इसको कह सकते हो। और क्यों कहा है आखिर, रीजन क्या है कहने का कि उद्धव तुम हो अति बड़ भागी, ऐसा कहने का क्या मतलब हुआ? तो कृष्णा के प्रिय सखा होने के कारण कहा है कि आप कृष्णा के बहुत अच्छे मित्र हो, इस वजह से आप भाग्यशाली हो। या फिर कृष्णा के समीप भी रह करके आप कृष्णा के साथ रहे, लेकिन उनके साथ रह करके भी आप निर्गुण की बात कर रहे हैं, आपको प्रेम की बात करनी चाहिए, लेकिन आप क्या कर रहे हो, निर्गुण की बात कर रहे हो। आप इनके साथ रहते हुए भी आप निर्गुण की बात कर रहे हैं, आप पे प्रेम का कोई बंधन नहीं है, इसीलिए आप बहुत लकी हैं। उद्धव का अत्यंत ज्ञानी, उद्धव आप बहुत ज्ञानी हो, इसीलिए आप बहुत लकी हो। तो क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। जिन्होंने किया है आंसर बी, ये बिल्कुल सही आंसर है। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो बी आंसर किन्होंने किया है? छोटू कुमार डांगी जी, बी आंसर होगा, बी होगा आंसर, बी, बी। कृष्णा के समीप रहकर भी वो निर्गुण की बात कर रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पर आते हैं। मथुरा जाते समय श्री कृष्णा गोपियों का क्या लेकर के चले गए? जब वो मथुरा जा रहे थे तो कृष्णा गोपियों का क्या लेकर के गए? उनके आभूषण लेकर के गए, या फिर नीति लेकर के गए, या फिर बुद्धि लेकर के चले गए गोपियों की, या फिर इनमें से कोई नहीं, मन लेकर के गए। कृष्णा क्या ले गए? मन ले गए। और यही पद में आपने पढ़ा है ना कि आप जो जाते समय जो हम लोगों का मन चोरी करके लेकर के गए, तो चिंता मत करो, वो मन हम लोग फिर वापस ले लेंगे। और हे उद्धव, जा करके ये संदेश कृष्णा तक पहुंचा दो कि हमारे मन जो चोरी करके लेकर के गए हो वो हम वापस पा लेंगे। अब हम लोग अगले प्रश्न पर आते हैं, तो क्या आंसर इसका सही आंसर होगा? बी। मथुरा जाते समय श्री कृष्णा गोपियों का क्या लेकर के गए? तो वो मन लेकर के गए थे। क्या ले गए होंगे? मन ले गए होंगे। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर आते हैं। उद्धव के द्वारा दी गई योग संबंधित शिक्षा को गोपियां कैसा बताती हैं? जो उद्धव जो संदेश दे रहे हैं, योग के मार्ग पर चलने की बात कर रहे हैं, इस संदेश को गोपियां क्या बताएं, किसके समान बताएं? खट्टे आम के समान, कड़वी ककड़ी के समान। अब, अब तो आप आंसर कर दोगे, पद आपने पढ़ लिया है बहुत अच्छे से। तो कड़वी ककड़ी के समान, कड़वा करेला के समान, या खट्टे संतरा के समान, क्या हो जाएगा आंसर? चलिए मैम, म्यूनिसिपल की वैकेंसी के क्वेश्चन, नहीं नहीं ये झारखंड से, हाँ झारखंड से म्यूनिसिपल के में आएंगे आप लोग के, झारखंड जीके से भी क्वेश्चन आएंगे। ककड़ी के समान, जी बिल्कुल सही, कड़वी ककड़ी, तो आंसर क्या हो जाएगा? तो वो समझ रहे हैं कि उद्धव जो, उद्धव जो इनको बता रहे हैं गोपियों को, वो एकदम कड़वी ककड़ी के समान है। जिस तरीके से कड़वी ककड़ी हम लोग खा नहीं सकते हैं, उसी तरीके से ये जो उद्धव जो है, ये योग वाला जो बात कह रहे हैं वो हमारे पल्ले नहीं पड़ने वाला है, तो एकदम कड़वा ककड़ी है वो। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर आते हैं। गोपियों के अनुसार राजा का धर्म क्या होना चाहिए?
गोपियों के अनुसार राजा का धर्म होना क्या चाहिए? गोपियों, राजा सर्वशक्तिमान होना चाहिए, ऐसा राजा होना चाहिए जो दुख देता रहे, जो तकलीफ देता रहे, या राजा नीति का पालन करे, या राजा अत्याचारी हो। गोपियों के अनुसार राजा कैसा होना चाहिए? तो गोपियों का कहना था, आपने अंतिम पद में पढ़ा था कि राजा को नीति का पालन करना चाहिए और नीति अनीति का पाठ नहीं पढ़ाना चाहिए। और उन्होंने तो योग वाला मार्ग अपनाने को बात कर करके हम लोगों को अनीति के रास्ते पे लेकर के चल रहे हैं। और राजा ऐसा होना चाहिए जो नीति का पालन करे, वो खुद पहले नीति का पालन करें तब हम लोगों को कोई ज्ञान दें, नहीं तो उनका ज्ञान की जरूरत हमें नहीं है। ऐसा इन्होंने ताना कहते हुए कहा है। ऐसा नहीं है कि नफरत की भाव है, ऐसा नहीं है। वो ताना कस रही हैं, जो इनके पास संदेश भेजा गया है उसके उनके उससे रिलेटेड वो अपनी बातें, जो गोपियां जो अपनी मन की बातें जो हैं वो उद्धव के सामने रख रही हैं। तो जिन्होंने आंसर किया है ऑप्शन नंबर सी, ये बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है, गोपियों के अनुसार श्री कृष्ण ने किस मर्यादा का पालन नहीं किया है? कौन सा ऐसा मर्यादा है जिसका गोप कृष्णा ने पालन नहीं किया गोपियों के अनुसार? प्रेम की मर्यादा, लोकलाज की मर्यादा, समाज की मर्यादा, उपरोक्त सभी। क्या आंसर हो जाएगा? तो गोपियों के अनुसार श्री कृष्ण ने प्रेम की मर्यादा का पालन नहीं किया है, यानी कि वो एक अलग अलग राग में है, और वो कौन सा राग है? ये योग का राग है, जो कि ये गोपियों को नहीं चाहिए, क्योंकि उनका जो उनको उनका प्रेम चाहिए और प्रेम में बंधी हुई हैं गोपियां कृष्णा के। अंत ये क्वेश्चन है कि हारिल पक्षी से किसकी तुलना की गई है? अब जैसे मैंने आपको बताया, ये जो हारिल पक्षी है, तो ये हारिल पक्षी अपने पैर में किसको लेकर के रखे हुए हैं? तो ये लकड़ी लिया हुआ, और ये किसके समान है? आपने पिछले अभी क्वेश्चन में किया है, तो ये हारिल लकड़ी ये कृष्णा के समान है। लेकिन ये हारिल जो पक्षी है ये कौन है? तो ये है गोपियां। तो यही प्रश्न आपसे पूछा गया है कि हारिल पक्षी से किसकी तुलना की गई है? तो यहाँ पर हारिल पक्षी कौन हुआ? कौन हुआ हारिल पक्षी? कृष्णा की, गोपियों की, उद्धव की या मथुरा वासियों की? क्या आंसर होगा?
गोपियाँ।
हाँ बिल्कुल गोपियां। आंसर ऑप्शन जिन्होंने भी बी किया है ये बी आंसर सही होगा, गोपियां होगा बी। चलिए आंसर क्या होगा? बी बी। देखिए हिंदी के क्लास का जो टाइमिंग है वो तीन बजे का है। जिनको हिंदी की क्लास करनी है फ्री वाली, वो तीन बजे आप इस क्लास को कर सकते हैं। यूट्यूब पर फ्री है कहीं, और पूरा कोर्स मैं कंप्लीट कराऊंगी हिंदी का, आप एकदम चिंता नहीं कीजिएगा इसका।
चलिए, टाइमिंग क्या है? अब चलिए अगला प्रश्न है, लास्ट क्वेश्चन है ये, गोपियां खुद का स्वभाव कैसा बताती हैं? वो क्या बता रही हैं कि गोपियां कैसी हैं? डरपोक हैं? नहीं। हिम्मती है? बता जो पद में है वो आप पढ़िएगा। नहीं। मनमौजी है? नहीं। पद में उन्होंने कहा है कि हम अबला हैं, हम लोग भोली भाली हैं। अबला ऑप्शन में नहीं, अबला वाला क्वेश्चन आपने कर लिया है। गोपियों का कहना है हम भोली भाली हैं। ठीक है, तो ये अंतिम प्रश्न था आज का। तो ये हो गया आज का क्लास खत्म। चलिए क्लास को हम लोग शुरू करते हैं और हिंदी की इस क्लास में हम लोग आज की इस क्लास में कहानी पढ़ेंगे। और ये कहानी होगी दोस्तों, जो किताब है आप लोगों की क्षितिज भाग दो, इसका एक शीर्षक है जो है नेताजी का चश्मा। इसी शीर्षक की ये कहानी है, नेताजी का चश्मा। जोहार, कमेंट कीजिए आप लोग, मेरी आवाज़ आ रही है अगर सही तरीके से तो कमेंट कीजिए। गुड इवनिंग, मेरी आवाज़ आ रही है? आवाज़ आप लोग को मिल रही है कि नहीं सही से? चलिए, नेताजी का चश्मा। अब हम लोग इनके लेखक के सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि इस किताब को लिखा किसने था। लिखे थे स्वयं प्रकाश ने, और ये गद्य गद्य खंड का ये भाग है, स्वयं प्रकाश ने लिखा है। आवाज, good evening Chhotu Lal ji, good evening Chhotu Lal ji. अगर आप मेरी आवाज़ अगर अच्छे से आ रही है, साउंड स्लो नहीं है और आवाज़ आपको अच्छे से मिल रहा है तो फिर आप मैसेज कीजिएगा, तो फिर मैं वीडियो को आगे लेकर के जाऊंगी, नहीं तो पर यहीं पर ख़त्म कर दूंगी इस क्लास को। Good evening Diwakar ji, sound ठीक है? चलिए तब हम लोग क्लास को शुरू करते हैं, क्योंकि ये कहानी है और कहानियाँ तभी समझ में आएंगी आप लोगों को जब आप लोग इसको अच्छे से अच्छे से पढ़िएगा, सुनिएगा अच्छे से। तो चलिए, स्वयं प्रकाश जो इसके राइटर हैं, इनका जन्म हुआ था कहाँ? तो ये उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में इंदौर में जन्म हुआ था। मध्य प्रदेश का एक जगह है इंदौर, यहीं पर इस लेखक जिनका नाम है स्वयं प्रकाश, जिनका जन्म हुआ था। और इनका ज़्यादातर जो समय था ना, जो बचपन बीता, जो नौकरी करने का जो समय था, जो सम, ज़्यादा समय जो इनका बीता, भारत के एक राज्य जो है जिसको कहते हैं राजस्थान, यहीं पर बीता था। और ये वसुधा पत्रिका के संपादक भी हैं। स्वयं प्रकाश की चर्चा हो रही है, क्योंकि चैप्टर जब शुरुआत आप करते हैं तो सबसे पहले जो शुरुआत करनी होती है वो लेखक परिचय से करनी होती है। हो सकता है लेखक परिचय से भी आप लोगों से प्रश्न पूछ लिए जाएं। तो इनकी प्रमुख रचनाएं हैं जिसमें तेरह कहानी संग्रह जो है ये बहुत महत्वपूर्ण है। और इस तेरह कहानी संग्रह में।
सबसे इम्पोर्टेंट है सूरज कब निकलेगा, आएँगे अच्छे दिन भी, संधान, आदमी जात का आदमी, ये कुछ किताबें हैं जिसकी रचना इन्होंने की और ये कहानी संग्रह है। क्वेश्चन यहाँ से भी पूछा जा सकता है ये किसका कहानी संग्रह है, क्योंकि लेखक परिचय से क्वेश्चन आते हैं। पाँच उपन्यास है इनके, लेकिन उसमें से भी जो प्रमुख है वो उसका नाम है विनय और ईंधन, जो इन्होंने लिखा है। कुछ साहित्यिक पुरस्कार भी इनको मिले हुए हैं। अब कौन-कौन से पुरस्कार मिले हैं हम लोग इससे भी जानेंगे। पहल सम्मान, वनमाली पुरस्कार, राजस्थान साहित्य अकेडमी पुरस्कार, ये सभी पुरस्कार इनको मिले हुए हैं। अब हम लोग जानेंगे भाषा शैली के बारे में कि अगर इनकी जो भाषा शैली है वो किस तरीके की है। तो जो मध्यम वर्गीय परिवार है ना, उनके जीवन को ये चित्रित करते हैं। मध्यम वर्गीय के बहुत ही खुश कुशल चित्रण ये करते हैं और इसी शैली में ये अपनी किताबों को लिखे हैं। एक किताब है नेताजी का चश्मा, जिसको आप लोगों को कक्षा दस में आप लोगों को पढ़नी है और ये क्षितिज के गद्य भाग का है और ये चैप्टर नंबर जो है वो है सेवन, सातवां चैप्टर है और ये आपके सिलेबस में है। यदि आप Excise Constable की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल क्लास होने वाला है Excise Constable के लिए। अगर आप दोस्तों दसवीं कक्षा के छात्र हैं तो फिर आपके लिए भी बहुत ही हेल्पफुल हो जाएगा। चलिए क्लास में शुरू करते हैं और इस कहानी को हम लोग कंप्लीट करते हैं, क्योंकि बिना कहानी पढ़े आप लोग इस एग्ज़ाम को क्रैक नहीं कर सकते हैं। बिना कविता पढ़े इस एग्ज़ाम को अगर आपको ऐसा लगता है क्रैक कर लोगे तो नहीं होगा। इसमें एक पात्र है जिसका नाम है हालदार साहब, तो ये नाम आपको याद रखना है। कुछ और भी पात्र हैं, जैसे हलदार साहब हैं, पान वाला है, एक लंगड़ा जिसका पैर नहीं है, एक लंगड़ा देशभक्त है, दूसरा ये चौथा जो है पात्र एक चित्रकार है जिन्होंने मतलब जो ड्राइंग के टीचर हैं और जिन्होंने इस मूर्ति को बनाया है। और भी एक ही दो पात्र ऐसे होंगे जिसके बारे में आपको एक्स्ट्रा पढ़ना है। लेकिन कहानी की हम लोग शुरुआत करते हैं। ये बिल्कुल आपको एनिमेटेड ये क्लास लगेंगे और जिस तरीके से बचपन में आप लोग कॉमिक्स पढ़ते थे ना, ये उसी के तर्ज पर ये कहानी मैंने लिखा है। इसको लिखा तो स्वयं प्रकाश ने है, लेकिन इसको जिस तरीके से मैंने चित्रित किया है तो आपको बचपन आपका याद आ जाएगा। और बचपन में हो सकता है कि आपने जो अब उस उस बचपन को देखा है जिसमें आप कॉमिक्स पढ़ा करते थे, मुझे भी याद है हम लोग छोटे में बहुत सारा कॉमिक्स पढ़ते थे, कितना इंटरेस्टिंग वो किताबें होती थी। उसी तरीके से मैंने इसको लिखा है, बहुत आसान करके। तो ये हलदार साहब जो हैं ये अपने फैक्ट्री के काम से, और किताब में भी आप देखोगे एकदम जैसे जैसे मैंने बताया एकदम वैसे ही वैसे ही, बहुत आसान करके मैं समझाने वाली हूँ। हलदार साहब फैक्ट्री के काम से हर एक पंद्रह दिन के बाद एक रास्ते से होकर के गुजरते थे और उस रास्ते में पड़ता था एक कस्बा। इतना तो समझ में आ गया, हलदार साहब पंद्रह दिन के अंतराल पर फैक्ट्री के काम से जिस रास्ते से गुजरते थे वहाँ पर पड़ता था क्या एक कस्बा। अब थोड़ी कस्बे के बारे में देखिए कि आखिर वो कस्बा किस तरीके का था। तो कस्बा जो था वो बहुत बड़ा नहीं था, ऐसा नहीं था कि बहुत बड़ा कस्बा है, ऐसा नहीं था। यहाँ पर कुछ मकान ही थे जो पक्के ईंटों से बने हुए थे। एक बाजार भी लगता था इस कस्बे में। आगे जानेंगे, एक लड़कों का स्कूल भी था, एक लड़कियों का स्कूल भी था, एक सीमेंट का छोटा सा कारखाना हुआ करता था, सीमेंट का ही था, सीमेंट बनाया जाता था, छोटा सा कारखाना था। एक दो ओपन एयर सिनेमा घर भी यहाँ पर हुए थे और नगर पालिका भी था, नगर पालिका भी था। अब थोड़ा सा हम लोग नगर पालिका का चित्रण करते हैं, यहाँ तक तो समझ में आ गया आप लोगों को। तो नगर पालिका भी था। अब जब नगर पालिका था ही तो वो कुछ काम भी कर लिया करता था, क्योंकि उसके जिम्मे तो कुछ काम थे, जैसे कि आखिर वो काम क्या क्या किया करता था। हो सकता है क्वेश्चन आपसे पूछ दिया जाए कि नगर पालिका की जिम्मेदारी में कौन, नगर पालिका कौन कौन सा काम करती थी यहाँ पर। तो नगर पालिका ना कुछ कुछ तो काम करती थी, अब क्या करती थी? तो कभी-कभी सड़कें जो है उसको पक्की करा देते थे और पेशाब घर जहाँ पर सार्वजनिक पेशाब घर जो था, कभी-कभी पेशाब घर बनवा दिए, कुछ सड़कें पक्की करवा दी, कबूतरों का छतरी भी बनवा दिया। आप यहाँ देख रहे हैं कबूतर, कबूतरों की छतरी भी बना दी। और कभी-कभी वो कवि सम्मेलन भी करवा दिया करते थे, कवि सम्मेलन भी वो कभी-कभी करवा दिया करते थे। देखिए कहानी है, बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। इसको नेताजी का चश्मा क्यों शीर्षक रखा गया आगे भी हम लोग जानेंगे, लेकिन ये इसकी शुरुआत हो रही है इस कहानी की। और कहानी को पहले ही मैं सारा उसका बता दूं निचोड़ या सारांश तो कहानी सुनने में मजा नहीं आएगा, इसीलिए आगे आगे देखिए होता है क्या। चलिए, तो ये नगर पालिका थी तो कुछ ना कुछ काम भी कर लिया करती थी, कभी सड़कें बनवा दिया करती थी, कभी पेशाब घर बनवा दिया करते थे, कभी कबूतरों के छतरी बना दिए जाते थे और कभी-कभी यहाँ पर कवि सम्मेलन का भी आयोजन हो जाया करता था। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, अब अगले चरण पर आते हैं। नगर पालिका, ये जो नगर पालिका थी जो ये सब काम कर रही थी, तो हो सकता है कि यहाँ पर कुछ ऐसे अधिकारी आए हों, प्रशासनिक अधिकारी या फिर कोई उत्साही बोर्ड ने एक काम किया। उत्साही बोर्ड या प्रशासनिक अधिकारी ने एक काम किया, एक बहुत ही महत्वपूर्ण काम था जिस पर पूरी कथा जो है वो आधारित है। ये काम क्या था? तो शहर के मुख्य बाजार में क्या किया गया कि वहां शहर के मुख्य बाजार में मुख्य चौराहे पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा बनाई गई। आप ये जो चित्र देख रहे हैं तो इस तरीके की प्रतिमा जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की बनाई गई। देख रहे हैं आप चित्र।
किसकी पत्री कब अभी तुरंत चालू हुई है क्लास? चलिए अभी तुरंत शुरू हुई है, कहानी है, कहानी पे गौर कीजिए, ठीक है ना। तो नगर पालिका ने एक बहुत अच्छा काम किया। क्या किया? तो शहर के बीचों बीच चौराहे पर पास में ही एक क्या किया, बाजार में एक संगमरमर का, किस चीज का बना था? संगमरमर का बना हुआ था, मार्बल का बना हुआ था ये मूर्ति। अब इस सुभाष चंद्र बोस की, किसकी? आप चित्र भी देख रहे हैं, क्या किसका नाम है यहाँ पर? तो ये है सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। अब ये सुभाष चंद्र बोस एक स्वतंत्रता सेनानी, उनका मूर्ति बनाया गया। अब इस मूर्ति की क्या क्या खासियत है ये देखिएगा। ये मूर्ति संगमरमर की थी। किस चीज की थी? क्योंकि ये क्वेश्चन यहीं से पूछेगा, याद रखिएगा कि अगर आपसे प्रश्न पूछ दिया जाएगा कि मूर्ति जो बनी थी सुभाष चंद्र बोस की चौराहे पर, वो आखिर किस चीज की बनी थी? तांबे की थी, पीतल की थी, कांसा की थी या संगमरमर की थी? तो ये मूर्ति किस चीज की बनी थी? तो ये संगमरमर की मूर्ति थी। और कहानी जो है इसी प्रतिमा के बारे में है। ये जो मूर्ति बन गई, अब पूरा कहानी नेताजी का चश्मा, आप ये जो चश्मा देख रहे हैं ना नेताजी का, इसी पर पूरा आधारित है नेताजी का चश्मा। और यही है कहानी, इसी प्रतिमा के बारे में है जो प्रतिमा बनाई गई। बल्कि उससे भी एक छोटा सा हिस्सा, मतलब कि ये पूरा प्रतिमा तो लिया ही नहीं गया, ये बैच है, ये शर्ट है, इस तरीके का चेहरा है, ऐसे हाव भाव ना, इसका भी एक बहुत ही छोटा हिस्सा, वो कौन? तो ये चश्मा, इस पर आधारित ये पूरी कहानी है। कहानी इंटरेस्टिंग होने वाली है या नहीं है ये बताइए। ग्रामर भी पढ़ाऊंगी, आप चिंता नहीं कीजिए। चलिए थोड़ा सा धैर्य रखिए, एक एक करके सारी सारी चीजें मैं पढ़ाऊंगी और सिलेबस को एकदम आसान कर दूंगी। आखिर ये पद प्रतिमा किसने बनाया? सुभाष चंद्र बोस का जो प्रतिमा बना वो बनाया किसने? तो ये देखिए मोतीलाल जी। और ये मोतीलाल जी कौन थे? मोतीलाल जी ने इस प्रतिमा को बनाया। अब ये मोतीलाल जी कौन थे? तो हाई स्कूल के इकलौती ड्राइंग मास्टर, यानी कि आपने पढ़ा कि यहाँ पर इस गांव में, इस बस्ती में, इस कस्बे में एक हाई स्कूल हुआ करता था। उस हाई स्कूल के इकलौते सिंगल क्या थे ये? ड्राइंग मास्टर थे। ये ड्राइंग सिखाते थे। देखिए हाथ में ये ब्रश लिए हैं, यहाँ पर पेंट लिए हुए हैं। तो ये ड्राइंग मास्टर क्या करते थे, जो पेंटिंग सिखाया करते थे, इनको जिम्मेदारी मिली कि आपको ही ये प्रतिमा बनाना है। प्रतिमा इन्होंने बनाया और इन्होंने कहा कि माह भर में मूर्ति बना करके पटक देने का विश्वास दिलाया। ये मोतीलाल जी कौन थे? तो हाई स्कूल के इकलौते ड्राइंग मास्टर। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि नेताजी के चश्मा में एक किराएदार था जिनका नाम था मोतीलाल। तो मोतीलाल क्या करते थे? तो मोतीलाल क्या करते थे? तो ये हाई स्कूल में एकमात्र ड्राइंग के टीचर थे। यही आपको आंसर करना है। ऑप्शन में दिया रहे तो ये ड्राइंग के टीचर ये हुआ करते थे।
माह भर में मूर्ति बना करके पटक देने का इन्होंने विश्वास दिलाया कि एक माह के अंदर हम मूर्ति बना देंगे। ठीक है ना? जिम्मा इन्होंने ले लिया कि मैंने एक माह में बना दूँगा। स्थानीय कलाकार को ही अवसर देने का निर्णय क्यों लिया गया? ये तो स्थानीय कलाकार थे ना, उस कस्बे में ये कलाकार थे। आखिर इसका अवसर इनको मिला क्यों? तो अब हम लोग रीजन जाने, अब क्यों, क्या मेरा कारण था? तो यहाँ पर जिन्होंने जिम्मा सौंपा था, उनको मूर्तिकारों की जानकारी नहीं थी कि कौन मूर्तिकार होंगे, कौन मूर्तियाँ बनाएँगे, उसकी जानकारी का अभाव था। दूसरा रीजन था, अच्छी मूर्ति लागत का अनुमान और उपलब्ध बजट बजट कम होगा और अच्छी मूर्ति जब वहाँ जहाँ बनाने जा रहे होंगे तो वहाँ पर लागत ज़्यादा लग रहा होगा। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है कि लोगों ने सोचा कि चलो कोई स्थानीय मूर्तिकार हो, उसी से हम लोग मूर्ति बना लेते हैं। चिट्ठी पत्री में समय भी बहुत ज़्यादा बर्बाद हो गया, यानी कि समय की बहुत ज़्यादा किल्लत थी। तो इस रीजन से एक निष्कर्ष पे निकला गया नगर पालिका के तरफ़ से कि ये ज़िम्मेदारी किसको सौंपी जाए? मोतीलाल जी को। और मोतीलाल जी कौन थे? तो हाई स्कूल में एक ड्राइंग के टीचर थे तो उनको जिम्मा मिल गया। तो जिम्मा क्यों मिला ये भी आपने जाना। चलिए अब हम लोग इस पड़ाव को भी पार किए। अब ये जो मूर्ति बन के तैयार हुई नेताजी की, तो ये मूर्ति कैसी थी? चलिए इसको भी हम लोग देखें, जो मोतीलाल ने मूर्ति कैसा बनाया। अच्छी मूर्ति, ये देखिए दो फीट ऊँची थी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि इस जो नेताजी का चश्मा में नेताजी की जो मूर्ति थी उसकी ऊंचाई कितनी थी, क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है, तो आप इससे बिल्कुल मतलब अनजान मत रहिएगा। क्वेश्चन ऐसे भी आ सकते हैं कि कितनी ऊंचाई थी, तो ऊंचाई कितनी थी इसकी? दो फीट थी। इसका क्वेश्चन आंसर भी मैं कराऊँगी और हर क्वेश्चन के उत्तर आपको सही करने हैं। टोपी की नोक से कोट तक, और मूर्ति कैसी थी? ये जो देखिए टोपी का नोक जो है यहाँ से लेकर के ये इनके कोट तक की मूर्ति थी, जहाँ तक इसका कोट दिखता है। और इस तरह की जो मूर्ति होती है ना, उसको क्या बोलते हैं? तो उसको हम लोग बस्ट कहते हैं। तो या ये भी याद रखेंगे कि टोपी से नोक, टोपी से, टोपी के नोक से लेकर के कोट तक की जो मूर्तियाँ होती, जो बनाई जाती हैं, उसको क्या कहा जाता है? उसको बिस्ट कहा जाता है। और ये काफी सुंदर मूर्ति बनकर तैयार हुई थी। तो मूर्ति कैसी थी? ये काफी सुंदर थी और कुछ कुछ मासूम और कमसिन भी थी। फ़ोटो देख करके इतना मासूमियत जैसा चेहरा लग रहा था, आप लोग भी देख रहे होंगे कितना कमसिन, कितना मासूम, इस तरह की मूर्ति बन करके तैयार हुई। और वर्दी कैसी थी इनकी? तो ये फौजी वर्दी में थे। देख रहे हैं ना कि आप जो फ़ोटो देख रहे हैं, तो ये वर्दी किस तरह की है? तो ये फौजी वर्दी थी। तो ये मूर्ति की विशेषताएँ थी। तो कौन कौन सी विशेषताएँ थी याद कीजिए। दो फुट ऊँची थी, टोपी के नोक से लेकर के कोट तक के ये मूर्ति थी, इसको बिस्ट कहते हैं। बहुत सुंदर थी, बहुत कुछ मासूम और कमसिन और फौजी वर्दी वाली थी।
मूर्ति को देखते ही दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो वगैरह याद आ जा रहे थे, क्योंकि ये दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो, ये वाला जो स्लोगन था ये किसने दिया था? तो इन्हीं ने ही दिया था, नेताजी ने दिया था। ये इनके तरफ से बहुत ही सफल और सराहनीय प्रयास था ये यहाँ नगर पालिका का। बहुत ही अच्छा प्रयास था कि इन्होंने सुभाष चंद्र बोस की एक मूर्ति स्थापित की बाजार में और ये चौराहे पर। लेकिन उसमें एक कसर रह गई थी। अब मूर्ति में कसर क्या रह गया था वो, वो भी हम लोग देखें। सब चीज़ तो बहुत खूबसूरत मूर्ति, सब कुछ बहुत अच्छी मूर्ति, एक कसर थी कि नेताजी की आंखों पर चश्मा नहीं था। ये जो आप चश्मा देख रहे हैं ना, तो ये चश्मा नहीं था नेताजी की आंखों पर, वो अलग से पहनाया गया था चश्मा को, ठीक है ना। तो कसर क्या था? हाँ बिल्कुल हिंदी की क्लास चल रही है। तो कसर ये था कि नेताजी के आंखों पर उस चश्मे को अलग से डाला गया था और नेताजी की आंखों पर चश्मा नहीं था। और लेकिन और ये चश्मा था भी, देखिए अगर ये चश्मा था भी तो ये किस चीज का बना हुआ था? तो ये संगमरमर का नहीं था। जैसे जो जो चित्रकार, जो ड्राइंग टीचर थे, जो जिन्होंने मूर्ति बना दिया, तो उन्होंने मूर्ति जब बनाई तो चश्मा नहीं लगाए वहां पर, वो चश्मा संगमरमर का नहीं था, एक सामान्य और सचमुच का चश्मा का चौड़ा काला फ्रेम। और ये फ्रेम कैसा था? तो चौड़ा था और काला फ्रेम का था। ये आप जो गोल चश्मा देख रहे हैं ऐसा नहीं था, ये चौड़े और काले फ्रेम वाले चश्मे इनको पहनाए गए थे। और फ्रेम मूर्ति को, मतलब ये फ्रेम मूर्ति को पहना दिया गया था, बाहर से लगाया गया था। तो बस यही एक कमी थी, बाकी इस मूर्ति में कोई कमी नहीं थी, कोई कमी इस मूर्ति में आपको नहीं दिख रहा था। आ गया समझ में? अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, अगले भाग में आते हैं। एक थे जो हलदार साहब थे, जो कि उस रास्ते से गुजरते थे, फैक्ट्री जाने के समय में रास्ते में कस्बा पड़ता था। अब हलदार साहब के पास आते हैं। देखिए हलदार साहब कस्बा से गुजर रहे थे क्योंकि इनको फैक्ट्री जाना था। तो फैक्ट्री पहली बार जब ये कस्बे से गुजरे तो ये इनका ध्यान, ये पान की दुकान पर जब आए, पान खाने के लिए अपनी गाड़ी को रोका। और ये किससे सफर किया करते थे? तो जीप से सफर किया करते थे, ठीक है ना। तो अपनी गाड़ी को इन्होंने कहाँ रोका? तो पान की दुकान पर। और फिर यहाँ पर ये सोचने लगे मूर्ति को देख करके कि मूर्ति पत्थर का है और चश्मा रियल लगाया गया है, ऐसा क्यों है? मूर्ति किसकी है? पत्थरों की है। और चश्मा कैसा लगाया गया? तो बहुत, ये तो रियल वाला चश्मा लगाया गया है। हलदार साहब मुस्कुराने लगे, ठीक है ना, पान की दुकान पर पान खा रहे हैं और मुस्कुरा रहे हैं। फिर हलदार साहब जो हैं चौराहे की तरफ से होते हुए आगे बढ़े और वो सोचने लगे।
और नागरिकों का प्रयास बहुत सराहनीय है। यहाँ के जो नागरिक हैं, उनके प्रयास बहुत सराहनीय हैं। बहुत अच्छा काम इन्होंने किया है। ये एक सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति लगाई गई है चौराहे पर। मूर्ति का रंग या कद इसका कोई महत्व उतना नहीं है, बल्कि उस भावनाओं का महत्व है कि चलिए चश्मा अगर नहीं भी है तो उसको अलग से चश्मा पहना दिया गया है। ये भावनाएँ जो है, ये ज़्यादा महत्व रखते हैं। वरना तो देशभक्ति मज़ाक की चीज़ होते जा रही है। अगर देशभक्ति की बात की जाए तो वो एक मज़ाक की चीज़ है। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि हलदर साहब के नज़र में देशभक्ति किस तरीके की होती जा रही है? तो क्या आप आंसर करेंगे? तो ये मज़ाक की चीज़ें होती जा रही हैं। देखिए, आपको लगेगा बहुत आसान चीज़, लेकिन जब तक आप पढ़िएगा नहीं चैप्टर को तो आंसर नहीं कर पाइएगा। और क्वेश्चन आपको यहीं से पूछा जाएगा और कहीं बाहर से क्वेश्चन नहीं आने वाले हैं। क्वेश्चन यहीं से आने वाले हैं। हाँ बिल्कुल कैप्टन चश्मा वाला अब आएगा। मतलब ये देशभक्ति में एक मज़ाक की चीज़ होते जा रही है। इनको ऐसा मतलब ये हलदार साहब सोच रहे हैं, मूर्ति को देख रहे हैं, इनके मन में ये सारी बातें चल रही हैं। अब अगली बार फिर जब वो कस्बे से गुजरे, हलदार साहब अपनी जीप में बैठ करके अगली बार जब ये कस्बे से गुजरते हैं तो फिर उनका ध्यान मूर्ति पर जाता है। फिर उन्होंने मूर्ति देखा, सुभाष चंद्र बोस का। चश्मा दूसरा था, यानी कि चश्मा का जो फ्रेम था ना, वो बदल गया था। चश्मा दूसरे पहन लिए थे वो। और ये तार के फ्रेम वाला गोल चश्मा था। अब जैसे कि आप यहाँ चित्र में देख रहे हैं, इसी तरीके से ये गोल फ्रेम वाला चश्मा है और ये तार के फ्रेम वाला चश्मा अब पहले काला था तो पहला चश्मा कैसे था? चौड़ा काला फ्रेम वाला चश्मा था। फ्रेम चौड़े थे और काले रंग के थे और चौड़े रंग, चौड़े थे। लेकिन अब जो चश्मा हो गया वो कैसा हो गया? तो अब चश्मा गोल हो गया और फिर वो पतले फ्रेम वाला चश्मा हो गया, तो चश्मा बदल गया। अब इनको देख करके हलदार साहब को बड़ी आश्चर्य। अब देखिए हलदार साहब क्या सोच रहे हैं। मूर्ति देख करके हलदार साहब बहुत ही कौतुक, मतलब जानकारी मतलब लेना चाह रहे थे, आखिर ऐसा कैसे, बहुत उत्सुकता हो गई इनको जानने के लिए कि आखिर ये चश्मा बदला कैसे। वाह भाई, तो ये सोच रहे हैं मन ही मन हलदार साहब, क्या आइडिया है। मूर्ति कपड़े नहीं बदल सकती है, मूर्ति जो है वो कपड़े तो बदल नहीं सकती है, लेकिन चश्मा तो बदल ही सकती है। तो ये पहले देखे कि कोई और चश्मा, अभी देख रहे हैं कोई और चश्मा, तो इनके मन में यह ख्याल आ रहा है वाह भाई क्या आइडिया है। मूर्ति जो है वो कपड़े तो नहीं बदल सकती है, लेकिन चश्मा बदल सकती है। पहले कोई और चश्मा, अभी कुछ और चश्मा। लेकिन हलदार साहब जो है ना, ये इनकी जो सोच थी बहुत दूर तक ये सोचते थे, यहीं तो नहीं रुके। इनके मन में ये बार बार ये बात आने लगा? इसलिए क्योंकि अगली बार जब ये इधर से रास्ते से गुजरे तो फिर वो देखते हैं क्या, फिर अब नया चश्मा उनके आँखों पर, सुभाष चंद्र बोस के। अब तो इनको रहा नहीं गया। बोले पहली बार आए थे तो कोई और चश्मा दिख रहा था, अभी आ रहे हैं तो कोई और चश्मा दिख रहा है, आखिर बात क्या है? तो अब हलदार साहब को आदत हो गई थी, क्या थी कि इस रास्ते से गुजर रहे थे, गुजरते थे, कस्बे से गुजरना ही होता था फैक्ट्री जाने के क्रम में, और चौराहे पर रुकना होता था पान खाने के लिए। क्या खाने के लिए? पान खाने के लिए। तो और फिर वो हमेशा मूर्ति को बहुत ध्यान से देखा करते थे। ये इनकी आदत हो गई थी क्योंकि हर कुछ दिन के बाद गुजरना होता है और मूर्ति को ये देखते ही थे। एक बार कौतूहल दुर्दमन, दुर्दमनीय हो गया। दुर्दमनीय मतलब क्या होता है? जिसका दमन करना बहुत कठिन होता है। मतलब कि ये कई इनके मन में ख्याल तो आ रहे थे कि आखिर ये चश्मा जो है इसका फ्रेम जब हम इधर से गुजरते हैं चेंज होते रहता है, चेंज होते रहता है, अब इनसे बर्दाश्त नहीं हुआ। अब बोले कि नहीं, अब हम अपने जो मेरे मन में जो कौतूहल चल रहा है, उत्सुकता है जानने के लिए, जो ये ललक है, अब बर्दाश्त नहीं है, अब जान करके ही रहेंगे कि आखिर ये बदलाव होता क्यों है। तो चलिए अब ये बहुत ध्यान से अब देख रहे थे इस चश्मे को। तो इन्होंने क्या किया, हलदार साहब ने पान वाले से पूछा। देखिए ये जो पान वाला जो है इसका एक प्रमुख किरदार है इस कहानी का, पान वाला। कौन? तो पान वाला। चलिए अब पान वाले के बारे में हम लोग जाने कि ये कैसा था, क्या था। तो इनसे पूछा पान वाले से, क्योंकि ये हमेशा पान वाले के यहाँ पान खाने के लिए रुकते थे। क्या बात है, यह तुम्हारे नेताजी का चश्मा हरदम बदलता क्यों रहता है? तो क्या पूछा इन्होंने, आखिर बात क्या है, ये जो तुम्हारे नेताजी हैं इनका चश्मा हमेशा बदलते क्यों रहता है? हम जब मैं देख रहा हूँ, जब इधर से गुजर रहा हूँ, कुछ अलग ही चश्मा है। अब पान वाला क्या किया, इसका देखिए इसका किरदार कैसा है। पान वाला मुँह में पान ठूसा, क्या किया, पान को क्या किया, पान वाला खुद भी खाता था बहुत सारा पान और लोगों को तो खिलाता ही था। मुँह में पान को ठूसा, ये काला मोटा, अब चित्र में भी देख पा रहे हैं बहुत मोटा है, काला मोटा और बहुत खुशमिजाज था ये पान वाला, मतलब हमेशा खुश रहने वाला जो इंसान होता है ना, वैसा था ये पान वाला। लेकिन काला था और मोटा था और ये पान बहुत खाता था, तो मुंह में पान ठूसा, काला मोटा खुशमिजाज पान वाला। हलदार साहब के प्रश्न सुन करके ये आँखों ही आँखों में हंसा, मतलब कि कुछ बोला नहीं या चेहरे पर भी वैसा कोई भाव नहीं आया, आँखों ही आँखों में हंसा वो, ठीक है ना। और जैसे ही उनकी प्रश्न को सुना, और जब वो हंस रहा था तो उसकी जो तोंद थी ना, क्योंकि बहुत मोटा था, तो उसकी जो तोंद थी वो थिरक रही थी। देख रहे हैं कितना मोटा है, तो इसकी तोंद क्या है, थिरक रही थी। मतलब अब मोटे आदमी जब हँसते हैं ना तो उसका जो तोंद होता है वो हिलता है, थिरकता है। तो जब ये हंसा तो इसकी तोंद थिरकी।
पीछे घूमा, जैसे कि अब जैसे ये सामने प्रश्न पूछा जा रहा है, वो पीछे घूमा और जो मुँह में पान का जो थूक था उसको थूका, ऐसे पीछे घूम करके थूका जवाब देने के लिए, क्योंकि इनसे प्रश्न हुआ था हलदार साहब के कि आखिर तुम्हारे नेताजी का चश्मा हमेशा बदलता क्यों है। इसी प्रश्न का उत्तर इनको देना था ना, तो इसका इनका एक्सप्रेशन देखिए। पीछे घूम करके उसने दुकान के नीचे पान को थूका, अपनी लाल काली बत्तीसी, जो दांत था उसका लाल और काला, क्योंकि पान बहुत खाता था। आपने देखा होगा कि जो पान खाते हैं ना, उनकी जो दांतें होती है ना वो लाल और काली हो जाती हैं। तो वो लाल काली बत्तीसी के साथ वो दिखा करके वो बोला कि कैप्टन चश्मे वाला करता है ये काम। अब देखिए एक नया किरदार, कैप्टन चश्मे वाला, क्या नाम है इसका? कैप्टन चश्मे वाला। तो उसका कहना था कि कैप्टन चश्मे वाला करता है ये काम, ये जो चश्मा बदलने वाला जो काम होता है ना, ये कैप्टन चश्मे वाला करता है। मुँह में से पान थूकने के बाद इसने जवाब दिया, क्या जवाब दिया? कैप्टन चश्मा वाला। अब देखिए ये वार्तालाप है दो लोगों के बीच में, एक लोग हैं कौन? ये हलदार साहब हैं, और एक कौन है? ये पान वाला है। फिर हलदार साहब ने प्रश्न किया, बोला प्रश्न में क्या करता है, मतलब क्या करता है ये, क्या मतलब? नाम सुना इन्होंने कैप्टन चश्मे वाला, तो रिलेट नहीं कर पा रहे, नाम है कैप्टन, कोई सेना वेना में आदमी है क्या, आज चश्मा भी लग रहा है चश्मे वाला, आखिर मतलब क्या हुआ इसका, तो क्या करता है, क्या मतलब इसका? तो फिर पान वाले ने उत्तर दिया, उत्तर क्या दिया? चश्मा चेंज कर देता है ये, ठीक है, इतना ही है, ज्यादा कुछ एक्सप्लेन नहीं किया, बहुत लिमिट बोलता था ये पान वाला, बहुत ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करता था हम लोग की तरह कि एक, एक चीज को आप इतनी बार समझा रहे हो, वैसा नहीं, बहुत लिमिट बोलता था, क्योंकि ज्यादा समय तो मुँह में तो इनके बहुत सारे पान हुआ करते थे। चश्मा चेंज कर देता है, तो उत्तर में इन्होंने ये पूछा क्या मतलब इसका, चश्मा चेंज कर देता है, फिर बोले क्या मतलब इसका, तो इन्होंने मतलब समझाया। कोई गिराक आ गया, देखिए क्या वर्ड लिखा है, गिराक, ग्राहक को लिखा गया है क्या, गिराक, क्योंकि मुँह में पान है और वो उसके बोलने का ये तरीका है। कोई गिराक आ गया समझो, उसको चौड़े चौखट चाहिए, चौड़े चौखट चाहिए, तो कैप्टन किधर से लाएगा? तो उसको मूर्ति वाला दे दिया, उधर दूसरा बिठा दिया। देखिए इतना ही है। अब ये आपको भी समझनी है और ये हालदार साहब को भी समझना है, ठीक है। इन्होंने अपना तो उत्तर कर दिया, चलिए एक बार और मैं रीड कर देती हूँ, हो सकता है आप भी समझ लो। कोई गिराक आ गया समझो, उसको चौड़े चौखट चाहिए, तो कैप्टन किधर से लाएगा? तो उसको मूर्ति वाला दे दिया, उधर दूसरा बिठा दिया। अब चलिए, अब ये हालदार साहब ज्यादा कुछ नहीं पूछे, अपना ही दिमाग लगा रहे हैं। तो हालदार साहब क्या किए, सोचने लगे।
वो सोचे, अब उनके मन में क्या क्या आया, अब ये देखिए, कुंदन यादव जी, सत्यम राज जी, अब इनके मन में हालदार साहब क्या सोच रहे हैं, उस लाइन का मतलब इन्होंने क्या लगाया, अब देखिए उसका मतलब क्या निकलता है। एक चश्मे वाला है मतलब ये जो कैप्टन चश्मे वाला है ना, वो एक चश्मे वाला है, ठीक है, ऐसा इनके मन में आया, विचार आ रहा है, क्योंकि वार्तालाप करने के लिए बहुत लोग तो होते नहीं थे, पान वाले से प्रश्न पूछते तो बहुत लिमिट में आंसर करता था। तो एक चश्मे वाला है जिसका नाम है कैप्टन, इसका नाम है कैप्टन, उसे नेताजी के बगैर चश्मे वाली मूर्ति बुरी लगती है, क्योंकि नेताजी तो चश्मा, आप कहीं भी नेताजी का चित्र देखेंगे या मूर्ति देखेंगे, चश्मा रहता ही रहता है। तो इसको अच्छा नहीं लगता था कि अरे ये मूर्ति जो है इसमें चश्मा नहीं है, तो उसको बुरा लगता था, इसको चश्मा जरूरी है। तो उनको नेताजी का बगैर चश्मे वाली मूर्ति बुरी लगती है, मानो चश्मे के बगैर नेताजी को असुविधा हो रही हो, देख ना पा रहे हो, इसलिए वो अपनी छोटी सी दुकान में उपलब्ध गिने चुने फ्रेम में से एक नेताजी की मूर्ति में क्या करता है, फिट कर देता है। तो चश्मा को क्या करता है, जो इसके पास चश्मा होता है तो उसको नेताजी के आंखों में जो इनके पास जो भी उपलब्ध है फ्रेम, वो फिट कर देता है। लेकिन जब कोई ग्राहक आता, मान लीजिए किसी को चश्मा खरीदना है, अब वो नेताजी को पहनाया है चौड़े फ्रेम वाला, और कोई ग्राहक आया, वो मांगा कि आप मुझे चश्मा दिखाओ वैसी, तो इसके पास नहीं है तो वही उतार के देगा ना, जो सुभाष चंद्र बोस को चश्मा पहनाया गया वही उतार के देता था। तो लेकिन जब कोई ग्राहक आता है और उसे वैसे ही फ्रेम की दरकार होती है, तो कैप्टन चश्मे वाला मूर्ति पर लगा फ्रेम उतार करके नेताजी से क्षमा मांगते हुए बोलता है, क्षमा कर दीजिए नेताजी, ये चश्मा मुझे चाहिए क्योंकि ग्राहक आया है। क्षमा मांगते हुए ग्राहक को देता है और उस जगह पर दूसरे फ्रेम वाला जो है वो चश्मा लगा देता है। तो आपने समझा कि क्यों नेताजी का चश्मा जो था बार बार बदल रहा था, ये आपने सुना ना? तो ये नेताजी का चश्मा बार बार बदलने का रीजन क्या था, ये आपने अब सुन लिया। आगे अब मैं आपको फिर से एक बार बता दूंगी, क्योंकि आप पहली बार सुन रहे हो इस क्लास को, समझ रहे हो इस कहानी को पहली बार। लेकिन भाई एक बात अभी भी समझ में ना आई। हलदार साहब ने पान वाले से फिर पूछा, नेताजी का ओरिजिनल चश्मा कहाँ गया? जो ओरिजिनल चश्मा था नेताजी का वो कहाँ गया? क्योंकि यही बात उनको समझ में, मान लीजिए कि चश्मा वाला जो है वो अपना चश्मा लगा रहा है, उतार रहा है, लगा रहा है, उतार रहा है, तो आखिर ओरिजिनल चश्मा कहाँ गया? पान वाले ने कहा, क्योंकि पान वाला जो था ये उस समय में दुकान पर बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ नहीं था, पान वाले की दुकान पर दोपहर का समय था, मतलब सूरज एकदम आसमान पर था, सर के ऊपर, दोपहर का समय था।
पान वाला फिर आँखों ही आँखों में हंसा। ओरिजिनल चश्मा की जब बात आई कि आखिर ओरिजिनल चश्मा कहाँ है तो फिर ये अपनी मन ही मन मुस्कुरा रहा था। ये देखिए, मोटा जो चश्मा वाला है, इसकी ये खासियत थी आँखों ही आँखों में हंसने का। और लेकिन जब ये आँखों ही आँखों में हंसता था तो इसकी जो तोंद है, ये काफ़ी थिरकती थी, हिलता था। ठीक ठीक है ना? तो तोंद उसकी काफ़ी थिरकती थी। कत्थे की डंडी फेंक करके, देखिए यहाँ जो कत्था ये जो रखा हुआ है, पान वाले के यहाँ कत्था रखा रहता है, इसकी यहाँ पर डंडी है। तो कत्थे की डंडी को क्या किया उसने फेंक करके, पीछे मुड़ करके, फिर उसने, चूँकि वो पान खाता था तो पीछे मुड़ा और पान उसने थूका, पीछे मुड़ करके उसने पान थूकी, मुस्कुराता हुआ बोला, मास्टर बनाना भूल गया है। क्या बोला? हलदार साहब को क्या जवाब दिया कि मास्टर बनाना भूल गया है। अब याद आया कौन मास्टर की बात हो रही है? मूर्ति किसने बनाया था? याद आ गया? तो ये चूँकि हलदार साहब को इतनी जानकारी थोड़ी ना थी, हलदार साहब को इतनी जानकारी नहीं थी कि मूर्ति किसने बनाया, लेकिन इसने मुस्कुराता हुआ जवाब दिया, मास्टर बनाना भूल गया है। अब देखिए, पान वाले के लिए मजेदार बात थी, लेकिन हलदार साहब के लिए बहुत चकित करने वाला और बहुत द्रवित करने वाला। आश्चर्य हुआ कि आखिर ऐसा क्यों हुआ होगा, कैसे कोई चित्रकार जो है या मूर्तिकार जो है सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति बना रहा है और चश्मा ही बनाना भूल जाएगा, ऐसा काहे होगा? अब क्या रीजन था? देखिए, यहाँ जो मैंने चित्र लगाया है, एक ऐसा चित्र है जिसकी आँखों पर चश्मा नहीं है और ये सुभाष चंद्र बोस का चित्र है। तो आपको भी सुना सुना नहीं लग रहा है कि इसकी आँखों पर चश्मा होना चाहिए? सुना तो लग रहा है, यहाँ पर क्या होना चाहिए? चश्मा होना चाहिए। लेकिन क्या था, चित्रकार ने चश्मा बनाना भूल गए थे। मूर्तिकार, चूँकि उसका मूर्ति बनाना पेशा नहीं था, वो था ड्राइंग टीचर, लेकिन मजबूरी बस उससे मूर्ति बनाई गई थी। अब देखिए, तो हलदार साहब सोच रहे हैं, बेचारे ने, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ था कि मास्टर मूर्तिकार, और ये जो मूर्ति बनी हुई थी उसके नीचे लिखा हुआ था मूर्तिकार मास्टर मोतीलाल, अपना नाम लिख दिया था। जब वो मूर्ति बना रहा था ना, तो उसने अपना नाम लिखा था मूर्तिकार मास्टर मोतीलाल। तो हलदार साहब सोचे कि बेचारे ने महीने भर में मूर्ति बना करके पटक देने का वादा किया था। बोला था पेंटर ने कि महीने भर में हम मूर्ति बना करके पटक देंगे, और ये वादा किया था और बना भी लिया होगा। आप लोग नहीं देखेंगे, देखिए कल कल में कल का मैं एक वीडियो देख रही थी, बिहार में एक ब्रिज बन रहा था और कैसे धाराशाही हो गया था, एकदम टूट गया था।
तो यहाँ वो तो भ्रष्टाचार था, लेकिन यहाँ भी इसने जिम्मा तो ले लिया कि महीने भर में मूर्ति बना देंगे और उसने बना भी दिया, लेकिन पत्थर में पारदर्शी चश्मा आखिर कैसे बनाए? चश्मा ट्रांसपेरेंट होता है, चश्मा इस तरीके से बनाना होगा कि आँखें भी दिखें। तो आखिर इसको हो सकता है ये समझ ना आया हो कि हम लोग ट्रांसपेरेंट या पारदर्शी चश्मा कैसे बनाएँगे। लेकिन पत्थर में पारदर्शी चश्मा कैसे बनाया जाए? कांच वाला ये ये वो तय नहीं कर पा रहा था। कांच वाला पारदर्शी चश्मा आखिर संगमरमर से बने कैसे, यही वो समझ नहीं पा रहा था। शायद इसलिए वो चश्मा बनाना छोड़ दिया होगा। अब देखिए मूर्तिकार मास्टर मोतीलाल। देखिए दोस्तों, सिलेबस में ये आपकी कहानी है और ये उतना इंटरेस्टिंग हो नहीं हो, शायद ना हो आपके लिए जितना आप फ़िल्मों को देखते हैं या जितना अन्य कहानियों को पढ़ते हैं। लेकिन क्योंकि आपको परीक्षा क्रैक करना है, पापी पेट का सवाल है, नौकरी निकालनी भी है और साथ में कोशिश ये करनी है इसको अच्छे से समझ लेना है, यहाँ से वन लाइनर जीके जो है इसको याद कर लेना है। मूर्तिकार मास्टर मोतीलाल जो है, ये कस्बे का जो अध्यापक था, उसने मूर्ति बनाई थी, चश्मा बनाना छोड़ दिया था। शायद संगमरमर से चश्मा कैसे बनाया जाए उसको पता नहीं था, ऐसा हलदार साहब सोच रहे थे। फिर जीप से हलदार साहब जो हैं पान खाए, मतलब वो पान खाए, पान वाले को पैसा चुकाए और फिर आगे बढ़ गए। और वो जीप से ही आते जाते थे, इसीलिए मैंने जीप का चित्र हर जगह बनाए हैं। हलदार साहब जीप में सफर किया करते थे। ये भी हो सकता है प्रश्न पूछ दिया जाए कि हलदार साहब सफर किस गाड़ी में किया करते थे, तो सेंट्रो में करते थे या स्विफ्ट में करते थे या जीप में करते थे या और भी दूसरी कार में, तो जीप में क्या करते थे या फिर रथ से निकलते थे, क्या थे? तो आप आंसर करोगे जीप से ये हलदार साहब जो है वो सफर किया करते थे, ठीक है ना। तो बहुत विचित्र और कौतुक भरा इनको लगा कि आखिर ये जो चश्मा बनाना भूल गया, ये चश्मा वाली सारी चीजें, चश्मे वाले की देशभक्ति के समक्ष ये नतमस्तक हो गए। कितना इसके अंदर देशभक्ति भरा पड़ा हुआ है, कितना लगातार ये सुभाष चंद्र बोस को बिना चश्मा वाला ही देख नहीं पा रहा है, कितना ये देशभक्त है। लेकिन जब वो आगे बढ़े जाने के लिए, पैसा चुकाने के बाद फिर वो रुके, फिर वो पलटे और पलट करके फिर वो आए पान वाले के पास। इनके मन में जो जिज्ञासा थी वो अभी शांत नहीं हो रही थी। तो हलदार साहब पान वाले से पूछे, क्या कैप्टन चश्मा वाला नेताजी का साथी है या फिर आजाद हिंद फौज का भूतपूर्व सिपाही? तो इनको ऐसा लगता था इतना देशभक्त कैसे हो सकता है कोई, या तो वो आजाद हिंद फौज का हो सिपाही होगा या फिर उनका नेताजी का दोस्त होगा, यही दोनों में से कोई होगा, तभी जो है इतना ये मतलब इतना ज़्यादा इसको चिंता है चश्मे की, नहीं तो इतना देशभक्त है। तो ऐसा इन्होंने पूछा किससे? तो ये पान वाले से पूछा कि चश्मे वाला नेताजी का साथी होगा या आज़ाद हिंद फौज का पूर्व भूतपूर्व सिपाही? अब देखिए पान वाले का क्या जवाब आता है। तो पान वाले ने जवाब दिया कि पान वाला एक नया पान अभी तुरंत तुरंत मुँह में डाला था, ठीक है ना? वो तो दिन भर पान ही खाते रहता था, पान वाला था, दूसरे को बेचता भी था, खुद भी खाता था। तो पान वाला अभी नया नया पान खा रहा था। हलदार साहब को लाल काली बत्तीसी, क्योंकि उसकी जो दांतें थी वो एकदम लाल और काले रंग की हो गई थी ज़्यादा पान खाने से, तो लाल काली बत्तीसी दिखाई और मुस्कुरा करके बोला। अब बहुत कोड में बोलता है, आप लोग देखे पिछले भाग में किसे कोड में ये बोल रहे थे। तो बोला कि नहीं साहब, वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में? ऐसा उन्होंने कहा कि नहीं साहब, वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में, पागल है पागल, वो देखो वो आ रहा है, आप उसी से बात कर लो ना, फ़ोटो वोटो छपवा दो उसकी कहीं। ऐसा पान वाले का जवाब था। क्या क्या जवाब था? अब आप अभी तब तक कैप्टन कैप्टन जो पान चश्मा वाला उसके बारे में नहीं समझे थे। वो लंगड़ा क्या जाएगा, यानी कि जो कैप्टन चश्मा वाला था वो लंगड़ा था, उसके एक पैर नहीं थे, तो वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में? तो वो लंगड़ा है वो फौज में क्या करने कैसे जाएगा? पागल है पागल, उसको लोग पागल कहते थे, ठीक है ना। वो ये नहीं पान वाला कहता था पागल। वो देखो वो तो आ ही रहा है, पूछ लो उसी से, खुद पूछ लो कि क्यों चश्मा वो बार बार बदलता है, फ़ोटो वोटो छपवा दो कहीं उसका। कमेंट कर रहा है, ताना कस रहा है कि चल इतना चिंता है तुमको तो जाओ फ़ोटो वोटो छपवा दो कहीं पर। हलदार साहब को पान वाले के द्वारा एक देशभक्त का इस तरह मज़ाक उड़ाया जाना अच्छा नहीं लगा। मतलब एक देशभक्त का जो मज़ाक उड़ाया जा रहा था वो उनको पसंद नहीं आया हलदार साहब को। बोला कि ये इतना देशभक्त है, इतना इसको चिंता है कि चश्मा जो है उनका चेंज करते रहना है, मज़ाक मज़ाक उड़ाना उनको पसंद नहीं आया। मुड़ के देखा तो वो अवाक रह गया। जब वो पीछे पलट कर देखता है तो वो एकदम अवाक रह जाता है। वो जो चश्मा वाला था वो सर में गांधी टोपी, यहाँ पे तो टोपी मैं नहीं लगा पाई, गांधी टोपी आप देखे होंगे नुकीली होती है गांधी टोपी, सर में गांधी टोपी, काला चश्मा, आँखों में उसके काले चश्मे थे। एक छोटी सी संदूकची वो हमेशा रखता था, संदूकची जैसे छोटा सा बॉक्स होता है ना उसको संदूकची कहते हैं। तो एक छोटी सी संदूकची एक हाथ में, दूसरे हाथ में एक बाँस पर टंगे बहुत से चश्मे। देखिए जैसा ये चित्र आप देख रहे हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ, ये वाला।
हाँ, एक बांस पर टंगा हुआ बहुत सारा चश्मा, ये आप देख रहे हैं ना, इस तरीके से। और एक हाथ में क्या होता था इसके, एक संदूकची होता था, एक संदूक रहता था, एक बांस पर लगा हुआ इस तरीके के। हम लोग गांव घर में देखे हैं, गांव में अक्सर बाजारों में एक बांस पे बहुत सारे चश्मे लगाए रहते हैं, जो खरीदने के लिए उत्सुकता होती थी पहले कि हाँ ये मुझे भी चाहिए, हम लोग अपने पेरेंट्स से डिमांड करते थे। कुछ उसी तरह का यहाँ पर चित्र आपको दिखाया जा रहा है कि पान, चलिए गांधी काली गा, मतलब गांधी टोपी, काला चश्मा, एक छोटी सी संदूकची, दूसरे हाथ में एक बांस पर क्या था टंगे बहुत सारे चश्मे, और एक एक बंद दुकान पर उसने क्या किया, अपने बांस को टिका करके रखा। बंद दुकान था, बांस को टिका करके रखा। अब देखिए हलदार साहब क्या सोच रहे हैं, उसको जैसे ही वो पलटे तो उन्होंने देखा कैप्टन चश्मा वाले को। तो अब हलदार साहब क्या सोचते हैं कि तो इस बेचारे की दुकान भी नहीं है, ये फेरी लगाता है, यानी कि अब वो समझ गए बांस को दूसरे की दुकान पर टेक लगा करके रख रहा है, यानी कि इसकी दुकान नहीं है, ये फेरी लगाता है, ऐसा इनके मन में आ रहा था। इस बेचारे की दुकान भी नहीं है, ये फेरी लगाता है, इसे कैप्टन क्यों कहते हैं, क्या यही इसका वास्तविक नाम है? इनके मन में चल रहा था कि आखिर इनको कैप्टन क्यों कहा जाता है, क्या इनका यही वास्तविक नाम है? पान वाला बात नहीं करना चाहता था। अभी इनके प्रश्न ही इतने थे हलदार साहब के। अब पान वाला जो था वो उतना बात करने में इंटरेस्टेड नहीं था हलदार साहब से, तो पान वाला बात नहीं करना चाहता था। और ड्राइवर भी था बहुत बेचैन था कि बहुत देर हो गई है, अब चलना चाहिए, अब चलना चाहिए। काम भी बहुत था हलदार साहब को। हलदार साहब जीप में बैठ करके चले गए, जीप में बैठे और चले गए। अब दो वर्षों तक वो क्या करते थे, हलदार साहब काम के सिलसिले में कस्बे से गुजरते थे, बदलता चश्मा, मतलब हर हम जब उधर से गुजरेंगे तो देखेंगे आंखों पर कोई ना कोई नया चश्मा, नया चश्मा। इनको समझ में आ जाता था कि चश्मा कौन चेंज कर रहा होगा। तो बदलता हुआ चश्मा, कभी गोल चश्मा, कभी चौकोर चश्मा, कभी लाल चश्मा, कभी काला चश्मा, कभी धूप वाला चश्मा, कभी बड़े काला बड़े काले चश्मा, और कभी गोगो चश्मा। गोगो चश्मा कैसा होता है, आंसर कीजिएगा, क्या आपने देखा है गोगो चश्मा? बचपन में हम लोग पहना करते थे गोगो चश्मा। चलिए, तो इस तरीके से चश्मा जो है बदलते रहते थे। अचानक एक दिन क्या होता है कि मूर्ति की आंखों पर चश्मा नहीं था। जैसे ये मूर्ति है, अचानक देखते हैं कि जा चश्मा नहीं है, मूर्ति की आंखों पर चश्मा ही नहीं था, क्योंकि इनका अब अब उधर से गुजरने का आदत था, रोज उस रुकते थे वहां देखते थे तो आगे बढ़ते थे, तो अचानक देखते हैं कि मूर्ति की आंखों पर तो चश्मा नहीं है। तो फिर वो पान खाने चले गए पान वाले के पास।
पान खाने गए तो उन्होंने पूछा, प्रश्न किया पान वाले से। प्रश्न किया कि क्यों भाई, क्या बात है? आजकल नेताजी की आँखों पर चश्मा नहीं है। अब इसको चिंता हो गया कि आखिर क्या बात है कि नेताजी की आँखों पर चश्मा नहीं है। तो उन्होंने कहा, आखिर क्या, क्यों भाई, क्या बात है, नेताजी की आँखों पर चश्मा नहीं है? तो पान वाला जो था काफ़ी उदास हो गया, ठीक है ना, बहुत उदास हुआ और मुँह मुँह से वो उसने पान थूका, सिर झुका करके अपनी धोती की सिरे से, जो धोती वो पहना था उसका एक सिरा से क्या किया, अपनी आँखों को पोंछना शुरू किया, ठीक है, रोने लगा था और बोला कि साहब कैप्टन मर गया। क्या बोला इन्होंने? साहब कैप्टन मर गया है। कुछ नहीं पूछ पाए। अब हलदार साहब भी बहुत उदास हो गए, रोने वाला शकल आप यहाँ देख रहे होंगे, बहुत उदास हो गए हलदार साहब, रोने मतलब रोने जैसा हो गए। कुछ नहीं पूछ पाए, कुछ पल चुपचाप खड़े रहे। फिर पान के पैसे चुका करके जीप में बैठे, यहाँ जीप है उनकी, और वहाँ से रवाना हो गए। ज्यादा कुछ नहीं पूछे, अपना पान खाए, पैसे चुकाए, वहाँ से रवाना हो गए। बार बार उनके मन में कुछ ख्याल आ रहा था, हलदार साहब के कुछ मन में कुछ ख्याल आ रहा था। अब इनके मन में क्या ख्याल आ रहा था, तो चलिए इसको हम लोग देखते हैं। इनके मन में ख्याल आ रहा था कि क्या होगा उस कौम का, कौम मतलब देश, क्या होगा उस कौम का जो अपने देश की खातिर घर गृहस्थी जवानी जिंदगी सब कुछ होम कर देने वालों पर, सब कुछ हवन कर देने वालों पर, सब कुछ त्याग देने वालों पर भी हंसती है दुनिया, अपने लिए बिकने के मौके ढूंढती है। और काफी ऐसा सोच करके वो दुखी हो गए कि क्या होगा उस कौम का, अपने देश की खातिर घर गृहस्थी जवानी जिंदगी सब कुछ होम कर देने वालों पर भी हंसती है हंसती है और अपने लिए बिकने का मौका ढूंढती है, उस कौम का क्या होगा। पंद्रह दिनों के बाद, ये दो वर्षों तक लगातार चला, फिर बाद में इन्होंने देखा कि अरे चश्मा ही नहीं है, ये सब घटनाएँ घट गई। उसके पंद्रह दिनों के बाद फिर जो है हलदार साहब उस कस्बे से गुजरना था उनको, क्योंकि हर पंद्रह दिनों के बाद तो ये गुजरते थे, तो पंद्रह पंद्रह दिनों पे गुजरते थे, दो साल तक ये लगातार चला। लेकिन एक समय आया कि इन्होंने देखा कि चश्मा नहीं है, तो पता चला कि कैप्टन चश्मा वाला जो है वो मर गया है। फिर उसके पंद्रह दिन के बाद जब उस कस्बे से गुजर रहे थे तो इनके मन में ये बात चल रही थी, प्रतिभा अवश्य ही प्रतिष्ठा, प्रतिमा जो है वो अवश्य ही प्रतिष्ठापित होगी, यानी कि सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा तो होगी।
सुभाष की आँखों में चश्मा लेकिन नहीं होगा, क्योंकि चश्मा वाला जो था, जो चश्मा पहनाया करता था, उसका तो देहांत हो गया था, उसकी तो निधन हो गई थी। तो ये यही सोचते हुए उस रास्ते से गुजर रहे थे कि मूर्ति तो होगी, लेकिन चश्मा उसमें नहीं होगा। आज वहाँ रुकेंगे नहीं मतलब उनका ऐसा विचार हो रहा था कि ना, रुकेंगे नहीं, मन बहुत दुखी है, पान भी नहीं खाएँगे, मूर्ति की तरफ़ देखेंगे भी नहीं, क्योंकि उनकी आँखों पर चश्मा नहीं है। और चश्मा देखेंगे तो उनको चश्मे वाले की याद आएगी। तो मूर्ति की तरफ़ हम लोग देखेंगे भी नहीं, सीधे निकल जाएँगे हम लोग। कि ड्राइवर से भी बोला कि देखो, गाड़ी इधर उधर कहीं रोकना मत। ड्राइवर से कहा, चौराहे पर रुकना नहीं, आज बहुत काम है और हम लोग पान आगे कहीं खा लेंगे। यहाँ पान का जो दुकान पे जहाँ पर रोज पान खाते थे, हमेशा पान खाते थे, यहाँ हम लोग पान नहीं खाएँगे, पान हम लोग कहीं और खा लेंगे। अब नेक्स्ट है कि आँखें जो हैं, भले कितना भी मन को मानिए, मराई, मनाइए कि नहीं आ, नहीं देखना है उधर, नहीं देखना है उधर, फिर भी नज़र तो चला ही जाता है, वही वाली घटना घटी। आँखें चौराहा आते ही मूर्ति की तरफ़ उठ गई। जैसे ही चौराहा आया, नज़र किधर चली गई तो मूर्ति की तरफ़ चली गई, नज़र जो है मूर्ति की तरफ़ गई। ऐसा देखा कि चीखें निकल गई उनकी, कुछ ऐसा उनको दिखा कि मुँह से क्या निकल गया, चीखें निकल गई। रुको रुको जीप रुको, स्पीड, जब जीप थी स्पीड में थी, और हलदार साहब ने बोला रोको रोको, क्योंकि ड्राइवर को तो उन्होंने पहले बोल रखा था कहीं रोकना नहीं है, पान हम लोग आगे खाएँगे, यहाँ रुकेंगे भी नहीं, उधर देखेंगे भी नहीं। लेकिन कुछ ऐसा चीज इनको दिख गया कि उन्होंने ड्राइवर से कहा कि रुको रुको, और गाड़ी स्पीड में थी। ड्राइवर ने क्या किया, जोर से ब्रेक लगाया। क्या लगाया, जोर से ब्रेक लगाया। रास्ता चलते हुए लोग देखने लगे, अरे ये क्या हो गया, मतलब अचानक से गाड़ी चलते चलते रुक गई, तेजी से ब्रेक लगा तो लोग देखना शुरू कर दिया कि ये क्या हुआ। जीप रुकते ना रुकते हलदार साहब जीप से कूद करके तेज तेज कदमों से मूर्ति की तरफ लपके, जिधर मूर्ति था वहाँ पहुँचे। अभी गाड़ी रुक ही रही थी तब तक हलदार साहब गाड़ी से कूद गए, जीप से कूदे और किधर चले गए तो मूर्ति की तरफ चले गए और उसके ठीक सामने जाकर के अटेंशन में खड़े हो गए। बहुत एकदम अच्छे से सामने जाकर के हलदार साहब मूर्ति के सामने खड़े हो गए। आँखों पर सरकंडे से बना हुआ छोटा सा चश्मा। सरकंडा क्या होता है, जिससे कि मुझे लग रहा है कि सरकंडा लकड़ी का होता है और ये अक्सर हम लोग कलम वगैरह बनाने में उसका इस्तेमाल करते हैं, उसी से बनाया गया था, हाथ से बनाया गया था। आँखों पर सरकंडे से बना हुआ छोटा सा चश्मा रखा हुआ था, उनको चश्मा पहनाया गया था, क्योंकि ये काम तो सिर्फ वही करता था कैप्टन चश्मा वाला। लेकिन देखें कि अरे सरकंडे से बना हुआ चश्मा उनकी आँखों पर लगा हुआ है, जैसे बच्चे बना लेते हैं, बच्चे अक्सर उस तरीके के चश्मा को बना पाते हैं।
हलदार साहब बहुत भावुक हो गए। ये चश्मा जब देखे सरकंडे से बना हुआ उनके सामने, बहुत ज़्यादा भावुक हो गए और इतनी सी बात पर उनकी आँखें जो हैं भर आई। आँखों में मतलब आँसू आ गए, आँखें भर आई। यही थी पूरी कहानी नेताजी का चश्मा। और चलिए इसका रिवीजन भी करा दूँगी और रिवीजन कराने से आपका उसके बाद क्वेश्चन आंसर भी करा दूँगी। एक बार आप लोग भी पढ़ लेना इसको और क्वेश्चन आंसर भी करा दूँगे। नहीं, मैं नहीं रो रही। चलिए कहानी कैसा लगा ये बताइएगा। कहानी लगी कैसी आपको ये बताएँगे। नेताजी का चश्मा कहानी समाप्त हुआ। अब इससे संबंधित जो प्रश्नोत्तर होगा हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। यही नेताजी का इस तरह की मूर्ति को क्या कहते हैं? बीस्ट कहते हैं। और ये थे, क्या थे? कैप्टन चश्मा वाला। और ये जो थे यही थे हलदार साहब। बहुत अच्छा और फीलिंग के साथ एक्सप्लेन करते हैं। धन्यवाद प्रिंस जी। मदन सिंह जी आंसर कीजिए, कैसा लगा आप लोगों को? क्लासेस कैसे लगे? और कहानी समझ में आया या नहीं आया? चश्मा क्यों बदलते रहता था? अगर आपका ये प्रश्न है, चलिए इसको भी एक्सप्लेन कर देते हैं। देखिए, चश्मा बदलने का रीजन था कि मान लीजिए कि ये मूर्ति है, ध्यान से सुनिएगा, इस मूर्ति को चश्मा किसने पहनाया था? तो ये कैप्टन चश्मा वाले ने। कोई ग्राहक आया, ठीक है, तो ग्राहक आया तो देखा कि इस इस पे ये वाले चश्मे हैं, हमको ऐसे ही, आप लोग देखते होंगे ना कि स्टेचू पे जैसे कोई कपड़ा पहनाया रहता है और हम लोग कपड़ा खरीदने जाते हैं तो देखते हैं कि स्टेचू पे ये कपड़ा बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे यही चाहिए, तो वो कपड़ा आपको मिल जाता है। वो क्या करता है, दुकान वाला जाता है, उस कपड़े को उतारता है और आपको दे देता है, उस स्टेचू पे दूसरा कपड़ा पहना दिया जाता है। सेम वही चीज हुआ, चश्मा जो है ये पहनाता था, मान लीजिए कोई ग्राहक आ गया, बोला कि हमको यही चाहिए, यही फ्रेम वाला चश्मा चाहिए, तो ये क्या करता था कैप्टन चश्मा वाला, इसको उतार करके ग्राहक को दे देता था और उसके जगह पे दूसरा चश्मा जो है इनको पहना दिया जाता था, दूसरा चश्मा इनको पहना दिया जाता था। ऐसे यही रीजन है कि इनके चश्मे बदलते रहते थे। कोई ग्राहक आ गया, बोला हमको गोल फ्रेम वाला दीजिए, और गोल फ्रेम वाला इनको पहना दिया गया है, तो इनको गोल फ्रेम वाला उतार करके ग्राहक को दे दिया गया, वहाँ पर इनको काला चश्मा जो गॉगल्स धूप वाला चश्मा होता है वो पहना दिया। कोई आया धूप वाला चश्मा खोजने के लिए, बोला हमको ऐसे ही चश्मा चाहिए धूप वाला, तो वो उतार के दे दिया गया, उस जगह पे गोगो चश्मा पहना दिया गया। इस तरीके से उसके चश्मे जो हैं बार बार बदलते रहते थे। और कोई प्रश्न? अच्छा रंजीत जी, आपके आँखों से आँसू निकल गए। <laughs> चलिए मुझे लगता है कि उतना चलो आपको मार्मिक लगा कहानी, आ, लेकिन मैंने कोशिश किया इसको आसानी से समझाने का। फिर से क्लास जो है, आवाज़ साउंड का प्रॉब्लम था वो तो सही हो गया, और लेकिन फिर से क्लासेस लगेगी। आप लोगों की आवाज़ आ रही है ना मेरी? मुझे बहुत ये हो गया है।
हाँ उसके हृदय में बहुत ज़्यादा प्रेम था, देश के प्रति भी प्रेम था। और नेताजी को, इनको उसको पता था कि नेताजी चश्मा लगाते हैं और इनके आंखों पे चश्मा नहीं है तो ये अनकंफर्टेबल फील कर रहे होंगे, तो इनको बार बार चश्मा भी वो पहना देता था कि नहीं, बिना चश्मा के नेताजी पूरे नहीं है, चश्मा नेताजी के आंखों पर ज़रूरी है, इसीलिए वो पहना देते हैं। बिल्कुल सही है। और कोई प्रश्न आप लोगों के? चलिए ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास जो है, नेक्स्ट क्लास में हम लोग सब क्वेश्चन आंसर कर लेंगे। और जब क्वेश्चन आंसर करेंगे आप लोग तो इसका आपको पढ़ के आना है, ठीक है, पूरे से, या वीडियो का फिर से देख लीजिएगा, कहानी आपको पूरा अच्छे से याद आ जाएगी। जोहार दोस्तों, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with Smriti में। ये आप लोगों के लिए जो क्लास है ये उत्पाद सिपाही की प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल हो जाएगा। और ये जो किताब का नाम है वो है क्षितिज भाग दो, और इसमें जो चैप्टर है ये है नेताजी का चश्मा। तो आज की क्लास में हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, लेकिन शायद जिन्होंने कल की क्लास में जिन्होंने नहीं किया था क्लास तो उनके लिए रिवीजन भी हो जाएगा, क्योंकि स्टोरी था तो एक बार और मैं आपको रीड करके बता देती हूँ ये स्टोरी क्या था, और उसके बाद हम लोग कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। चलिए आज हम लोग क्लास को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने कल की क्लास में जो आपने पढ़ा था कि लेखक के परिचय के बारे में, तो इस जो ये किताब में जो ये कहानी है नेताजी का चश्मा, इसके लेखक का नाम क्या था? तो लेखक का नाम है स्वयं प्रकाश। इनका जन्म कब हुआ था? तो उन्नीस सौ सैंतालीस। और क्वेश्चन यहाँ से भी पूछा जाएगा, जो इनके कहानी के संग्रह हैं उनके संग्रह है कौन सा? सूरज कब निकलेगा, आएंगे अच्छे दिन, संधान और आदमी जात का आदमी। तो ये भी याद रखना है, क्वेश्चन यहाँ से भी आपसे पूछा जा सकता है। इनका जो लेखक है इनका बचपन ज्यादातर कहाँ बीता था? तो राजस्थान में। इनके कुछ उपन्यास भी हैं। उपन्यास का नाम है कौन सा? तो वसुधा और पत्रिका। वसुधा पत्रिका का ये संपादक है और इनकी कुछ उपन्यास है जिनका नाम है विनय और ईंधन, ये उपन्यास का नाम है। अब इनकी भाषा शैली जो मध्यम परिवार, मध्यम वर्गीय परिवार की जो भाषा शैली होती है वैसी ही भाषाओं में ये रचनाएं रचते हैं। और इनकी जो रचना है नेताजी का चश्मा, जो आपके सिलेबस में ये आपको पढ़ना है, क्योंकि आपके प्रतियोगिता परीक्षा में यहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा, इसीलिए ये मकसद है कि आपको ये कहानी को बताऊं कि ये कहानी आखिर किस चीज पर आधारित है। तो नेताजी, तो नेताजी किसे कहा जाता है? तो सुभाष चंद्र बोस को। और आपने देखा होगा नेताजी के फोटो में या फिर उनके स्टेचू में कि चश्मा जरूर रहता है और इसी चश्मे पर बेस्ड ये कहानी है। इसके जो मुख्य पात्र हैं उनका नाम है क्या? हलदार साहब। ये इसके उनके मुख्य पात्र हैं। और हलदार साहब को हर एक पंद्रह दिन के बाद फैक्ट्री के काम से एक कस्बे से होकर के गुजरना पड़ता था। इस कस्बे में एक छोटा सा कस्बा था, इसमें यहाँ पर बहुत बड़ा नहीं था, ये कुछ ही मकान थे जो पक्के के थे। एक बाजार था, एक लड़कों का स्कूल था, एक लड़कियों का स्कूल था, एक सीमेंट का छोटा सा कारखाना था। तो क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है कि इस कस्बे में किस चीज का एक कारखाना था, तो किसका कारखाना था? तो यहाँ पर एक सीमेंट का कारखाना हुआ करता था।
और एक एक दो सिनेमा घर भी थे जो कि ओपन एयर सिनेमा घर होते हैं। यहाँ एक नगर पालिका भी थी। अब नगर पालिका थी तो कुछ ना कुछ काम भी करती होगी। तो आखिर ये नगर पालिका का काम क्या था? तो नगर पालिका क्या करती थी? कभी कभी सड़कें बनवा दिया करती थी और कभी कभी वहाँ पे पेशाब घर भी यहाँ पर बनवाए जाते थे। कबूतरों की छतरी बनवा दी जाती थी और कभी कभी कवि सम्मेलन भी यहाँ पर आयोजित कर दिया जाता था। लेकिन नगर पालिका ने एक और भी बहुत बड़ा काम किया था, जिस पर आधारित ये पूरी कहानी है। नगर पालिका के कुछ उत्साही बोर्ड या फिर कुछ प्रशासनिक पदाधिकारी इनके द्वारा क्या किया गया यहाँ पर? तो यहाँ पर एक मुख्य बाज़ार के पास, एक मुख्य चौराहे पर एक मूर्ति बनाई गई और ये मूर्ति थी किसकी? तो ये संगमरमर की मूर्ति थी और ये मूर्ति थी नेताजी की, यानी कि सुभाष चंद्र बोस की ये मूर्ति थी। किसकी थी? संगमरमर की। तो क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है, ये मूर्ति किस चीज़ की थी? और क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं आज की क्लास में सॉल्व कराऊँगी। तो चूँकि रिवीजन का क्लास है, इसीलिए आप लोग का फास्ट जा रहा है। डिटेल में कहानी पढ़नी है तो मेरे पिछले वीडियो को देख लीजिएगा। हिंदी उत्पाद सिपाही के नाम से मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है, आपको सारे वीडियोस वहीं पर मिलेंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी मैं उस प्लेलिस्ट को शेयर कर दूँगी ताकि आसानी से आपको ये वीडियो मिल जाए। कहानी इसी प्रतिमा के बारे में है, जो कि प्रतिमा बनाई गई थी उस चौराहे पर, बल्कि उसके भी एक बहुत छोटे से भाग पर कहानी है। अब इस पत्री प्रतिमा का निर्माण किसने किया था, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है। तो एक मास्टर जी थे जिनका नाम था मोतीलाल, और ये मोतीलाल जी जो मास्टर साहब थे, ये वहाँ के हाई स्कूल के ड्राइंग के टीचर थे, जो ड्राइंग करते थे। और इन्होंने कहा था कि माह भर में मूर्ति बना करके ये पटक देंगे, लेकिन इसकी ये ऐसा काम जो स्थानीय कलाकारों को क्यों दिया गया, इसके पीछे कुछ रीजन था। रीजन ये था कि जो मूर्तिकार थे उनको, मतलब मूर्तिकारों के बारे में ये जो बोर्ड थी या फिर जो नगर पालिका थी, इनको बहुत ज्यादा जानकारी नहीं थी मूर्तिकारों के बारे में। इस वजह से अच्छी मूर्ति का लागत अनुमान और फिर इसका जो संबंधित बजट है वो कम था, इस वजह से स्थानीय कलाकारों को दिया गया। या चिट्ठी पत्री में समय बहुत ज़्यादा बर्बाद हो गया, तो हुआ कि तय हुआ कि चलो स्थानीय कलाकारों से ही हम लोग नेताजी की मूर्ति बनवा लेंगे। अब नेताजी की मूर्ति बनकर के तैयार हो गई। ये मूर्ति कैसी बनी थी? तो इसकी ऊंचाई दो फीट थी। तो क्वेश्चन यहाँ से भी बनेगा कि जो सुभाष चंद्र बोस की जो मूर्ति बनी थी, इसकी ऊंचाई कितनी थी? तो इसकी ऊंचाई कितनी हो गई? तो दो फीट हो गई। और यहीं से ऐसे ही क्वेश्चन बनता है, ऐसे ही पूछा जाता है। टोपी के नोक से लेकर के कोट तक की ये मूर्ति थी। तो कितनी बड़ी मूर्ति थी और इसको क्या कहते हैं? बस्ट कहते हैं। तो अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि टोपी से लेकर के कोट तक की मूर्ति को क्या कहते हैं, तो ऑप्शन में बस्ट दिया रहे तो ये जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपकी कहानी में इसको मेंशन किया गया था। अब मूर्ति बहुत सुंदर बन के तैयार हुई थी और बहुत मासूम और बहुत कमसीन दिख रही थी और फौजी वर्दी में ये मूर्ति थी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जैसे ही मूर्ति को हम लोग देखते थे तो उस मूर्ति को देखने से इसका एहसास होता था, दिल्ली चलो या फिर तुम मुझे खून दो वगैरह, ये सब याद आने लगते थे। क्योंकि नेताजी के द्वारा दिया गया ये नारा था और नेताजी की मूर्ति को देखते ये सब कुछ याद रहा। बहुत ही सफल और सराहनीय कार्य था ये, लेकिन एक कसर छूट गई थी। कसर ये थी कि नेताजी की आँखों पर चश्मा ही नहीं था। जैसे आप चित्र में देख रहे हैं कि चश्मा जो था ये ओरिजिनल था, रियल वाला था, और मूर्ति जो थी वो क्या चीज की थी, तो ये संगमरमर की थी। तो कसर यही था कि संगमरमर की मूर्ति में संगमरमर का चश्मा नहीं फिट किया गया था, अलग से चश्मा लगाया गया था। और ये चश्मा कैसा था, चौड़ा काला फ्रेम वाला चश्मा था और एक सामान्य चश्मा था, और ये रियल वाला चश्मा था जो आप लोग और हम लोग जो इस तरीके के चश्मे को लगाते हैं। तो चश्मा संगमरमर का नहीं था, यही एक कसर था। बाकी बहुत बढ़िया मूर्ति बन के तैयार हो गया था। जब हलदार साहब इधर से गुजर रहे थे तो वो जब कस्बे से गुजरे, और यही मुख्य पात्र है हलदार साहब, तो रास्ते में जब चौराहा पड़ा उसके पास एक पान की दुकान थी, तो पान की दुकान पर के खड़े होकर वो मूर्ति को देख रहे थे हलदार साहब, और वो देखते हुए उनको मन में ये आ रहा था कि मूर्ति मूर्ति जो है पत्थर की है लेकिन चश्मा रियल वाला है। हलदार साहब जो है उन्होंने सोचा कि बहुत ही अच्छा प्रयास किया गया है नागरिकों के द्वारा, लेकिन मूर्ति का रंग का कद महत्व नहीं रखता है। महत्व क्या रखता है, उसकी भावना। तो भावनाएँ, जिस भावना के साथ इस मूर्ति को बनाई गई बहुत अच्छी है। चश्मा जो लगाया गया है कोई ज़रूरी नहीं है कि रियल वाला हो, अगर रियल वाला चश्मा है तो बहुत अच्छी बात है, कोई ज़रूरी नहीं कि संगमरमर वाला हो, संगमरमर का नहीं है रियल वाला है तो भी बहुत अच्छी बात है। तो वरना तो देशभक्ति का मजाक की चीज़ होती है, देशभक्ति मैटर करता है कि कितने देशभक्ति के साथ इसको किया गया है। अगली बार जब उधर से गुजर रहे थे तो उन्होंने जब मूर्ति को देखा तो चश्मा दू-, दूसरा था, फ्रेम चेंज हो गया था। यही आपने पिछले क्लास में पढ़ा था ना। चलिए, कांस्टेबल के स्टूडेंट हैं, मैम प्लीज जीके का लिंक डिस्क्रिप्शन में, ठीक है बिल्कुल मैं दे दूंगी। इस क्ला-, इस कहानी को पूरा कीजिए क्योंकि यहीं से आज की क्लास में ऑब्जेक्टिव पढ़ाने वाली हूँ और ये कहानी का सारांश है, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं बता रहे। चश्मा दूसरा था, तार के फ्रेम वाला। मूर-, मूर्ति को जैसे ही देखा हलदार साहब ने, वो बहुत उनका कौतुक बढ़ गया था। वाह भाई क्या आइडिया है, मूर्ति जो है वो कपड़े तो बदल नहीं सकते लेकिन चश्मा जो है अपना डिजाइन डिजाइन का चेंज होते रहता है। इनके मन में ये बात आ रही थी कि चश्मा तो बदलते रहता है। अगली बार देखा तो फिर नया चश्मा था। अब हलदार साहब को आदत हो गई थी, उधर से गुजरते थे, रास्ते में पान की ये कस्बा मिलता था, चौराहे पर रुकते थे, पान खाते थे और मूर्ति देखते थे। मूर्ति आए दिन अपना चश्मा जो है ये बदलते रहती थी। लेकिन एक बार जो है मूर्ति वाले जो मतलब इनका जो मन में जो इच्छा था, इतना चेंज हो रहा है इसका चश्मा, इतना चेंज हो रहा है, तो चलो चल के इससे पूछ ही लेते हैं कि आखिर ये चश्मा इतना बदलता क्यों है। तो वो पान वाले से बोला कि आखिर ये चश्मा इनका बार बार बदल क्यों रहा है। तो पान वाला जो था वो मुंह में पान ठूसा, फिर काला मोटा और खुशमिजाज वो व्यक्ति था पान वाला, हलदार साहब को के प्रश्न सुनकर को वो आंखें आंखें में हंसा, उसकी तोंदे जो थी वो हिली और उसके बाद अपनी लाल बत्तीसी जो दांत थी, लाल काली बत्तीसी को दिखाते हुए, मुस्कुराते हुए बोला, प्रश्न किया गया इनके तरफ़ से हलदार साहब के कि क्या करता है वो? तो इन्होंने आंसर किया कि कि चश्मा चेंज कर देता है वो। तो ये सबसे पहले इसने जवाब दिया कि एक चश्मा वाला है, लाल मतलब दुकान दिखा कर बोला, ये लाल बत्ती सी दिखा करके बोला कि कैप्टन चश्मे वाला ये चश्मा बदल देता है। तो ये बोला कि क्या करता है वो, क्योंकि नाम से क्लियर नहीं हो रहा था कि आखिर ये कैप्टन है या चश्मे वाला है। तो इनका कहना था कि वो आकर के चश्मा चेंज कर देता है कि जैसे अगर कोई ग्राहक आया, अगर उसको वैसी फ्रेम वाली चश्मे चाहिए होती थी, वो उतार के दे देता था और दूसरी उनके ऊपर चढ़ा देता था। तो ऐसे में हलदार साहब जो इनकी बातों को समझे तो ये यही समझे कि जो कैप्टन है, वो कैप्टन जो है, वो एक चश्मे वाला है और वो कैप्टन जो है, वो क्या करता है, उसको बगैर चश्मे वाली मूर्ति पसंद नहीं आती है तो वो क्या करता है, उनके ऊपर चश्मा लगा देता है। अगर कोई ग्राहक आता है और चश्मा को ले, वो चाहता है कि जो नेताजी के चेहरे पर जो चश्मा है वही सही फ्रेम वाली चश्मा चाहिए, तो जो दुकानदार है यानी कि जो कैप्टन है चश्मे वाला, ये उस फ्रेम को उतार देता और उतारने के बाद वो ग्राहक को दे देता और दूसरा फ्रेम जो है इनके ऊपर चढ़ा देता। यही रीजन है कि बार बार ये जो चश्मा जो है ये चेंज होते रहता था नेताजी का और हलदार साहब ने बहुत बारीकी से इस चीज को देखा था। लेकिन भाई एक बात अभी भी समझ में नहीं आई हलदार साहब को, तो वो पान वाले से पूछ बैठे, नेताजी का ओरिजिनल चश्मा कहाँ गया? तो पान वाला जो था, दोपहर का समय था, दुकान में बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ नहीं थी, पान वाले जो थे छुट्टी में मतलब थोड़ा कम इनके पास काम था। फिर पान वाला जो था आंखों ही आंखों में हंसा, उसकी तोंदे जो है, ये वाली तोंद जो है ये थिरकी और कत्थे की डंडी को वो हटा करके और पीछे मुड़ करके उसने पहले पान थूका और फिर मुस्कुराता हुआ बोला, मास्टर बनाना भूल गया है। यानी कि जो मास्टर, ये वही मास्टर है जो हाई स्कूल में ड्राइंग के टीचर थे, जिनको मूर्ति बनाने का काम सौंपा गया था। तो पान वाले का जवाब आया कि ये ये जो ये है, क्या नाम है इनका, मास्टर साहब, इन्होंने चश्मा ही बनाना भूल गए हैं। फिर हलदार साहब सोचने लगे, बेचारे ने तो कहा था कि महीने भर में मूर्ति पटक देगा, तो इसी जल्दीबाजी में या तो ये चश्मा लगाना छोड़ दिया होगा या फिर संगमरमर से चश्मा कैसे बनाया जाए ये शायद इसको समझ में नहीं आ रहा होगा, इसी वजह से इसने चश्मा बनाना छोड़ दिया। मूर्तिकार का नाम जो था वो लिखा हुआ था उस मूर्ति के नीचे, मूर्तिकार मास्टर मोतीलाल, ऐसा नाम लिखा हुआ था मूर्ति, क्योंकि जो कलाकार थे उन्होंने अपना नाम दे दिया था। मास्टर साहब अब आई दिन इधर से जीप से गुजरते थे और रास्ते में पान खाए, पैसा चुकाए और बहुत विचित्र और कौतुक भरे वाले चश्मा की देशभक्ति के समक्ष ये नतमस्तक हो गए। कितनी देशभक्ति है।
इस चश्मा वाले की, कि ये बार बार आए दिन इसका चश्मा और सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति को खाली नहीं जाने देता, चश्मा चढ़ा ही देता है। तो ये आते थे, उधर से गुजरते थे, लेकिन एक बार ये क्या किए कि पुनः पीछे पलट कर देखे और पान वाले से इन्होंने प्रश्न पूछा कि क्या कैप्टन चश्मे वाला नेताजी का साथी है क्या? क्योंकि इनकी देशभक्ति पर इनको बहुत ज्यादा अच्छा लगा था, नतमस्तक हो गए थे। तो इन्होंने पूछा कि क्या ये जो कैप्टन चश्मा वाला है वो नेताजी का साथी है या फिर आजाद हिंद फौज का भूतपूर्व सिपाही? अब पान वाला बोला, उसे रहा नहीं गया। अब पान वाला जो था वो नया पान खा रहा था, तो ऐसे में उसने जवाब दिया हालदार साहब को अपनी लाल काली बत्तीसी को दिखा करके, पागल है पागल, वो वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में, और वो देखो वो आ रहा है, आप उसी से बात कर लो, फोटो वोटो खिंचवा लो, फोटो वोटो छपवा दो उसका कहीं पर। हालदार साहब को पान वाले का एक देशभक्त का इस तरीके से मजाक उड़ाना पसंद नहीं आया। इनको अंदर ही अंदर गुस्सा आया, उनको अच्छा नहीं लगा कि किस तरीके से ये तो इतना देशभक्त है, चश्मा बार बार चढ़ा देता है और ये देखो पान वाला इसको लंगड़ा कह करके पुकार रहा है, इसको पागल कह करके पुकार रहा है, तो ये उनको पसंद नहीं आया। फिर उन्होंने देखा कि वो जो पान वाला, ये कैप्टन कैप्टन जो चश्मा वाला है वो आ रहा है, तो हलदार साहब जब देखे उसको तो वो गांधी टोपी लगाए हुआ था, वो काला चश्मा लिए हुए था, एक छोटी सी संदूकची थी उसके एक हाथ में और एक हाथ में एक डंडा था जिसमें बहुत सारे अलग अलग फ्रेम वाले चश्मे उसमें लगे हुए थे। एक बंद दुकान पर उसने क्या किया, अपना बांस टिका दिया। हलदार साहब को ऐसा लगा कि हलदार साहब को ऐसा लगा कि इस बेचारे की दुकान भी नहीं है और ये फेरी लगाता है। मतलब उनको दुख भी लगा कि ऐसे मतलब इनके पास अपनी दुकान नहीं है, ये फेरी लगा रहा है, इसे कैप्टन क्यों कहते हैं। इनके मन में ये बात जिज्ञासा थी कि आखिर इनको कैप्टन क्यों कहा जाता है, क्या यही इसका वास्तविक नाम है, कि क्या यही इनको कैप्टन इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इनका नाम ही कैप्टन है। पान वाला बात नहीं करना चाहता था, वो एकदम नहीं चाहता था कि इस मैटर पे वो बात करे। ड्राइवर ने ड्राइवर भी बेचैन हो रहा था, जाना था उनको, काम भी बहुत ज्यादा था। अब हलदार साहब जीप में बैठ करके चले गए। लगातार दो सालों तक हलदार साहब का ये ड्यूटी हो गया था। क्या था, काम करके काम के लिए वो जब उस फैक्ट्री, अपनी फैक्ट्री जाते थे तो इस कस्बे से होकर के गुजरते थे, बदलते हुए चश्मे को वो लगातार देख रहे थे। और फिर ये चश्मा कैसे हो रहा था, कभी गोल, कभी चौकोर, कभी लाल, कभी काला, कभी धूप वाला, कभी बड़े फ्रेम वाला, कभी बड़े कांच वाला या गोगो चश्मा, इस तरीके के चश्मा जो है उसका डिजाइन बदल रहा था। मूर्ति की आंखों, लेकिन अचानक एक दिन देखा मतलब दो साल के बाद कि मूर्ति के ऊपर चश्मा ही नहीं है। और जैसे ही इन्होंने देखा कि मूर्ति की आंखों पर चश्मा नहीं है तो उन्होंने अपनी गाड़ी, उन्होंने क्या किया कि बोला पान खाए, मतलब रोका उन्होंने अपनी गाड़ी को और उन्होंने पान खाने के लिए वहां पान वाले के पास गए और पान वाले से प्रश्न किया कि क्यों भाई, क्या बात है, आज नेताजी की आंखों पर चश्मा नहीं है। तो देखिए पान वाले ने क्या जवाब दिया। पान वाला बहुत उदास हुआ, मुंह के पान को उसने थूका सिर झुका करके अपनी धोती के सिरे से अपनी आँखों को पोछा और फिर उसने जवाब दिया कि साहब कैप्टन मर गया है। तो ये जवाब सुनते ही उदास हो गए हलदार साहब और वो कुछ आगे पूछ नहीं पाए, बहुत दुखी हो गए। कुछ पल वो चुपचाप खड़े रहे, फिर पान के पैसे चुकाए और फिर वहाँ से रवाना हो गए। बहुत दुखी थे। अब आने वाले समय फिर ये सोचने लगे, क्या होगा उस कौम का, अपने देश की खातिर घर गृहस्थी, जवानी, ज़िंदगी सब कुछ होम कर देने वाले पर भी हंसती है दुनिया और अपने लिए बिकने का मौका ढूंढती है। और ऐसा सोच करके वो काफ़ी दुखी हो गए। पंद्रह दिनों के बाद फिर जब उधर से उधर उनका गुजरना हुआ तो ये सोच रहे थे हलदार साहब कि प्रतिमा तो अवश्य प्रतिष्ठापित होगी, लेकिन उसके ऊपर चश्मा नहीं होगा, क्योंकि चश्मा तो कौन, क्या, कौन ले गया? तो चश्मा तो उनकी मृत्यु के साथ ही है, चश्मा बदलने वाला जो कार्यक्रम है ये खत्म हो गया। कैप्टन टीचर के मृत्यु के, माफ़ कीजिए कैप्टन चश्मा की मृत्यु चश्मा वाले की मृत्यु के बाद आज वहाँ रुकेंगे नहीं। मतलब इनके मन में आया कि अब मैं वहाँ रुकूँगा नहीं, क्योंकि बहुत दुखी थे। पान भी नहीं खाएँगे, मूर्ति की तरफ़ देखेंगे भी नहीं और सीधे सीधे निकल जाएँगे, वहाँ रुकना नहीं है उस कस्बे में। और पान भी कहीं और खाना है, उस पान की दुकान वाले के यहाँ पान नहीं खाएँगे। ड्राइवर से भी उन्होंने ऑर्डर कर दिया ड्राइवर को कि चौराहे पर रुकना नहीं, आज बहुत काम है, पान आगे कहीं और खा लेंगे। अब जो आँखें हैं, जैसे ही चौराहा आई तो ये नज़र जो है उधर रोक नहीं रोक पाए अपनी और मूर्ति की तरफ़ उनकी नज़र उठ गई, आँखें चली गई और जैसे ही उन्होंने मूर्ति को देखा बहुत अवाक रह गए। ऐसा देखा कि चीखें निकल गई, बोले रुको रोको जीप रोको इस, और जीप तो बहुत स्पीड में था। ड्राइवर ने ज़ोर से ब्रेक मारा, रास्ता चलते लोग जो हैं वहाँ पर देखने लगे और जीप से रुकते रुकते हलदार साहब वहाँ पर, जीप अभी रुक ही रही थी तब तक हलदार साहब वहाँ पर कूद बैठे और ठीक उनके सामने जाकर के, जो मूर्ति है उनके सामने जाकर के अटेंशन होके खड़े हो गए। देखा कि आँखों पर, ये नेताजी की आँखों पर क्या है, तो सरकंडे का चश्मा है, लकड़ी का बना हुआ एक चश्मा है और जो कि बच्चे बना लेते हैं, यानी कि बच्चों के द्वारा बनाया गया था इस चश्मे को। हलदार साहब बहुत दुखी हो गए, इतनी सी बात पर उनकी आँखें भर आई। तो इस तरीके से ये कहानी समाप्त हुआ। आपने ये कहानी सुन लिया, कहानी का ये सारांश था, डिटेल में मैंने पिछले क्लास में पढ़ाया है। अब यहाँ से हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को करते हैं। अब चलिए एक एक करके आप लोग आंसर, ओहो रवि जी को बुलाई, उनको जो पीडीएफ दिए थे वो नहीं लगाए हैं, चेंज कर दिए हैं। एक मिनट बस, आप लोग के पीडीएफ लग जाते तब तक आप लोग प्रश्न पूछिए और मैं आपका उत्तर करूँगी। चलिए जल्दी जल्दी प्रश्न कीजिए। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज की क्लास में करना है, कंटेंट रेडी है। रवि जी, अरे।
देखिए, आपको हम पीडीएफ भेजे थे, वो पीडीएफ आप नहीं लगाए हैं। आप दूसरा पीडीएफ लगा दिए हैं। जल्दी से इसको चेंज कीजिए और इसको लगाइए। हाँ जी, बिल्कुल कल पढ़ाई हो गया है और आज हम लोग इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को करेंगे और आप लोग इसके लिए रेडी रहिए। और चलिए आप लोग के जो प्रश्न है उसका प्रश्न पूछिए, तब तक मैं आपके आंसर करती हूँ। जल्दी जल्दी क्वेश्चन पूछिए। 2018 के Excise Constable के स्टूडेंट हैं। कॉल नहीं लगता है। कॉल नहीं करना है, मैसेज करना है आप लोगों को, मैसेज कीजिएगा। आपको हम जो पीडीएफ दिए थे वो लगाना था ना। नहीं, उससे नहीं होता है, पेज देखिए, एक्स्ट्रा कंटेंट ऐड किए थे उसमें। दोबारा करवा रहे नहीं, जो रिवीजन करा रही थी, कहानी था, आज मैंने शॉर्ट में आपको बता दिया है। हाँ कल वाल चलिए। <laughs> अख्तर अली, धन्यवाद। कॉल आप मत कीजिएगा, कॉल मैं रिसीव, मैं बार बार कहती हूँ, कॉल रिसीव नहीं करती हूँ, आप WhatsApp पर मैसेज कीजिएगा, जब मुझे जैसे ही समय मिलेगा रिप्लाई ज़रूर करूँगी। Double nine zero five nine one seven five one six, इसी नंबर पर मैसेज कीजिए, मैं आप लोगों का रिप्लाई करूँगी। नोट कर लीजिएगा इस नंबर को। मैम टेस्ट सीरीज कब से शुरू होगा? हिंदी का टेस्ट अभी नहीं, अभी आप लोग पहले पढ़ तो लीजिए, और अभी ही कैसे टेस्ट लगा दूँ, पहले पढ़ लीजिए फिर मैं टेस्ट लगा दूँगी। अख्तर अली धन्यवाद। देखिए कैप्टन का वास्तविक नाम कुछ नहीं दिया हुआ है, जितनी जानकारी बुक में है उतनी जानकारी मैंने दे दी, लेखक ने इतनी ही जानकारी दी है, ठीक है। टेस्ट सीरीज लेना है मैम Excise Constable के लिए, Excise Constable के लिए मैथ भी पढ़, जी मैथ अंकगणित से पूछा जाएगा, मैथ भी पढ़ना है आपको। पीडीएफ आपको मिलेगा, पीडीएफ के लिए इस नंबर पर आप संपर्क कीजिएगा, पीडीएफ पेड है। पीडीएफ के लिए मैंने एक ग्रुप बनाया है, उस ग्रुप में आपको ऐड होना होगा, हिंदी के ये ग्रुप होंगे और इस ग्रुप में ऐड होने के लिए इस पे मैसेज कीजिए, और इस, ये ग्रुप में ऐड होने के लिए आपको 300 पे करना होगा। ग्रुप के लिए मैंने पे किया, और जैसे जैसे क्लासेज जाएंगे वैसे वैसे पीडीएफ क्लास के साथ आपको पीडीएफ मिलते जाएगा। पेपर थ्री का नितेश जी, पेपर थ्री में आपको मैथ्स भी पढ़नी है, बिल्कुल पढ़नी है। टेस्ट सीरीज लेना है, टेस्ट सीरीज के लिए मैसेज कीजिए कि पेपर थ्री का जो टेस्ट लेना है आपको, Dhurina App पर टेस्ट लगा हुआ है तो आप वहां से आप टेस्ट ले लीजिएगा। चलिए अब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को करते हैं, आप लोग क्लास में बने रहिए। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन व्हाइट बोर्ड लगा रहे हैं, फाइल में आइएगा ना।
चलिए क्वेश्चन आंसर अब आप लोग करना शुरू कीजिए और मैं देखती हूँ कि जो कहानी मैंने बताया है, अब इसके कितने क्वेश्चन आप लोग कर सकते हैं। कहानी का नाम है नेताजी का चश्मा। क्वेश्चन है कि नेताजी की बगैर चश्मे वाली मूर्ति किसे बुरी लगती थी? जो नेताजी जिसमें चश्मे नहीं लगाए थे, जो ऐसी मूर्ति जो बगैर चश्मे वाली थी, वो किसको खराब लगता था? हलदार साहब को बुरा लगता था या पान वाले को बुरा लगता था या कस्बे वाले को या चश्मे वाले को? तो क्या आंसर हो जाएगा? जल्दी जल्दी आंसर कीजिएगा। क्या आंसर होगा? क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा चश्मे वाले को। चश्मे वाले का क्या नाम था? कैप्टन नाम था। और यही रीजन है ना कि चश्मे वाला जो था वो बार बार फ्रेम चढ़ा देता था और जब उसका ग्राहक आता था तो ग्राहक को चश्मा वो दूस, वो दे देता था, लेकिन उसके जगह पर उनसे माफ़ी मांगते हुए बोलता था, आपको मैं दूसरा चश्मा लगा देता हूँ और नेताजी को दूसरा चश्मा लगा देता था, लेकिन बगैर चश्मे का उनको रहने नहीं देता था। तो किसको खराब लगता था नेताजी का बगैर चश्मे वाला मूर्ति? ये तो ये नेता, ये चश्मे वाले को बुरा लगता था। नेक्स्ट प्रश्न है कि नेताजी की मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा चेंज कर दिया क्या? रुक जाइए, कुछ नहीं कीजिए, नहीं तो कोई कोई, कोई आ जाए, कोई इधर उधर हो जाएगा ना कुछ भी, ऐसे हो गया। नेताजी का मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा किसने लगाया? पान वाले ने, लेखक ने, हालदार साहब ने और किसी बच्चे ने? तो क्या आंसर हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, किसी बच्चे ने लगाया था। परेशान नहीं करना होता, ये कोई बात नहीं, मेरा क्लास चलने दीजिए, बाद में देखा जाएगा कैसे। तो हाल किसी बच्चे ने क्या किया था? नेताजी की मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा लगाया था। तो अगला प्रश्न है कि चश्मे वाले के प्रति पान वाले के मन में कैसी भावना थी? तो अब उपेक्षा की भावना थी, घृणा की भाव थी, उत्साह की भाव थी या प्रेम की भाव थी? तो चश्मे वाले के प्रति पान वाले के मन में ये उपेक्षा की भाव थी। क्या थी? उपेक्षा। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नेताजी की मूर्ति किसकी बनी हुई थी? पत्थर की बनी थी, संगमरमर की, लोहे की या कपास की? कपास की। किस चीज की बनी हुई थी? नेताजी की मूर्ति संगमरमर की बनी हुई थी। क्या चीज हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी जो है, नेताजी की मूर्ति संगमरमर की। नेक्स्ट प्रश्न है कि हालदार साहब जो है वो किस बात पर दुखी हो गए थे? तो हालदार साहब के दुखी होने का जो रीजन था वो ये था कि नेताजी की मूर्ति को देख करके या पान वाले को देख करके अपनी पत्नी के व्यवहार पर, तो नेताजी की दुनिया की स्वार्थी भाव पर देख करके, तो उनका नेताजी की मूर्ति को देख करके हालदार साहब का जो मन था क्या हो जाएगा? दुनिया के स्वार्थी भाव पर या पान वाले को देख करके।
क्या आंसर होगा? जल्दी से आंसर कीजिएगा, उपेक्षा। जी, पहला वाला का तो उपेक्षा हो जाएगा, बिल्कुल सही है। तो हलदार साहब का जो मन था वो दुखी था दुनिया के स्वार्थी भाव को देख करके। अगला प्रश्न है, हलदार साहब को कौन सी की, हलदार साहब की कौन सी आदत थी? इनकी आदत के बारे में बताना है कि इनकी आदत कौन सी थी। पान वाले को कोसने का आदत था या फिर मूर्ति को चश्मा पहनाने का? देखिए, मूर्ति को चश्मा पहनाने का आदत किसका था? ये कैप्टन चश्मे वाले का था। मूर्ति वाले चौराहे पर रुककर पान खाने की, तो ये सही है, चौराहे पर रुक करके वो पान खाते थे। मूर्ति वाले चौराहे पर रुक करके वो पान खाने की आदत थी। और ये ऑप्शन नंबर सी जिन्होंने आंसर किया है छह का, ये बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है कि हालदार साहब स्वभाव से कैसे थे? इनका नेचर क्या था? रोमांटिक थे, देशभक्त थे, घमंडी थे या सनकी थे? तो हालदार साहब खुद भी बहुत ज्यादा देशभक्त थे। तो क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। आपको क्या लगता है कि अगर आप इस चैप्टर को नहीं पढ़े रहेंगे तो इस आंसर को कर लेंगे? तो असंभव है इस आंसर को कर पाना। इसके लिए चाहे कहानी आसान हो या टफ, आपको एक बार पढ़नी जरूर है। याद रखिएगा इस बात को, चाहे पोयम आसान हो या टफ हो, एक बार आपको पढ़नी जरूर है। बिना पढ़े आप आंसर नहीं कर सकते हैं। लोग कैप्टन कह करके किसको पुकारते थे? तो कैप्टन कह करके वो चश्मे वाले को पुकारते थे। किसको कहते थे? तो चश्मे वाले को। अगला प्रश्न है कि चश्मे वाले को पागल किसने कहा था? हलदार साहब ने पागल कहा था या कस्बे वालों ने कहा था या पान वाले ने कहा था या लेखक ने कहा था? तो जो चश्मे वाले हैं उसको पागल किसने कहा था? तो चश्मे वाले को पागल पान वाले ने कहा था। ये लंगड़ा क्या जा, ये कैसे जाएगा फौज में, ये पागल है और ये वो देखो आ रहा है, आप उसी से पूछ लो और फोटो वोटो छपवा दो इसका पेपर में। ऐसी बातें कहने वाले कौन थे? तो ऐसा बात कहने वाला यही मोटा पान वाला था। ये मोटा था और बहुत खुशमिजाज था, लेकिन ये हमेशा उपहास करता था किसका? तो कैप्टन चश्मे वाले का। लेकिन लास्ट में जब कैप्टन चश्मे वाले की मृत्यु होती है तो ये भी दुखी था और ये रो रहा था और अपनी धोती के किनारे से अपनी आंखों को पोंछ भी रहा था और काफी दुखी था। नेताजी की मूर्ति की ऊंचाई कितनी थी? तो मास्टर साहब जो मोतीलाल जी हैं, जो ड्राइंग के टीचर हैं, तो मास्टर साहब ने क्या किया कि दो फुट ऊंची, ऊंचाई कितनी थी? तो दो फुट ऊंची मूर्ति थी। तो क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। और संगमरमर की बनी हुई मूर्ति थी। बहुत सुंदर मूर्ति इन्होंने बनाया था और देखने में काफी कोमल और कमसीन लग रहा था। लेकिन सबसे जो इसका एक ही प्रॉब्लम था कि उसमें चश्मे नहीं थे और चश्मा बनाना ये भूल गए थे। तो नेताजी की मूर्ति की ऊंचाई कितनी थी? तो ये दो फुट थी। नेताजी का चश्मा कहानी के किस भाव पर आधारित है? मानवता के भाव पर, ईमानदारी के भाव पर, प्रेम भाव पर या देशभक्ति के भाव पर? तो नेताजी का जो चश्मा वाली जो कहानी है, ये प्रेम, देशभक्ति के भाव पर ये आधारित है। इसमें देशभक्ति दिखाया गया है। कहानीकार स्वयं प्रकाश जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो मध्य प्रदेश का एक जगह था जिसका नाम है इंदौर। तो स्वयं प्रकाश जी का जन्म इंदौर में हुआ था। वर्ष आपको बताना है कि किस वर्ष में हुआ था, क्योंकि इस चैप्टर को मैंने पढ़ाया है बहुत अच्छे से। इनका बचपन और इनका नौकरी का ज्यादा समय जो बीता वो राजस्थान में बीता था। इन्होंने कई उपन्यास और कहानियों का लिखा है लिखा है। बहुत सारे कहानी संग्रह, लगभग तेरह कहानी संग्रह इन्होंने लिखा है। अगला प्रश्न है कि आप असली लंगड़ा किसको कहेंगे? तो असली लंगड़ा कौन है? कैप्टन को, लेखक को, पान वाले को या हलदार साहब को? तो असली लंगड़ा कौन है? तो हम ये इस कहानी का जो असली लंगड़ा है वो पान वाला है, क्योंकि इसका जो मानसिकता है वो संकुचित है और वो उतनी दूर तक नहीं सोच पा रहा था जितनी दूर तक हलदार साहब या कैप्टन चश्मे वाले सोचते थे। ये और ये कैप्टन चश्मे वाले का ये मजाक भी उड़ा रहा था। दिल्ली चलो नारा किसने दिया? तो जब आप नेताजी का मूर्ति देखते तो आपको दो चीजें याद आती, दिल्ली चलो और, और कौन सा, तुम मुझे खून दो। तो इस तरीके की चीजें जो हैं वो याद आती हैं। तो दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? तो ये सुभाष चंद्र बोस ने इसका नारा दिया है। अगला अगला प्रश्न है कि बस्ट से क्या तात्पर्य है? आपको मैंने बताया कि एक ऐसी प्रतिमा जो कि टोपी के नोक से शुरू होती है और कोट तक आती है, तो इस तरह की प्रतिमा जो है इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं बस्ट। तो बस्ट से मतलब क्या है? चश्मे वाली मूर्ति, कंधे से सिर तक की मूर्ति, चौराहे की मूर्ति और सेनानी की मूर्ति। तो किसका हो जाएगा? तो कंधे से सिर तक की मूर्ति जो ऑप्शन ये सही है। चौराहे पर मूर्ति किसने लगवाई थी? ग्राम पंचायत ने, नगर पालिका ने, कलेक्टर महोदया ने, विधायक ने। तो आपने पढ़ा कि यहाँ पर एक नगर पालिका भी हुआ करती थी और वो नगर पालिका थी तो कुछ काम भी कर लिया करती थी। अब जैसे कि पेशाब घर बनवाना, सड़कें मरम्मत करवाना, या फिर कबूतरों की छतरी बनवाना, या फिर अगर ये जो नगर पालिका थी कभी-कभी कभी सम्मेलन आयोजित कर लेती थी। और एक और बहुत बढ़िया काम किया था, चौराहे पर क्या किया गया था, बाजार के चौराहे पर सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा बनवाई गई थी मोतीलाल जी से, जो संगमरमर की थी और दो फीट उसकी ऊंचाई थी। चलिए, चौराहे पर मूर्ति किसने लगवाई थी? तो नगर पालिका ने लगवाई थी। तो क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी जो है ये सही है। चौराहे की सारी दुकानें बंद थी क्योंकि यहाँ पर हड़ताल था या फिर हलदार का तबादला हो गया था, रविवार था या कैप्टन की मृत्यु हो गई थी। तो कैप्टन की मृत्यु हो गई थी, ऑप्शन नंबर डी जो है सही है। हलदार साहब ने चीख करके जीप को रोका क्यों? क्यों उन्होंने जीप को रोका? तो मूर्ति बिना चश्मे की थी, मूर्ति टूट गई थी, मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा था, उनका पान खाने का मन था। देखिए, दो साल तक वो लगातार उनका काम था कि अपने काम, फैक्ट्री के काम से उस कस्बे से गुजरते थे और कस्बे से जैसे ही ये गुजरते थे तो वहाँ पर उस कस्बे में एक चौराहा हुआ करता था, वहाँ पर ये रुकते थे पान खाने के लिए और उसी चौराहे पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस का स्टेचू भी बस्ट मूर्ति लगी हुई थी और वहाँ पर ये रुकते थे। एक लेकिन लगातार रुकते मतलब इनका जो दो साल तक कंटिन्यू जो रहा, वहाँ रुक रुक मतलब आते थे, देखते थे और ये इनका देखते थे कि ये चश्मा जो है ये बार बार बदल रहा है। लेकिन एक बार जब ये आए वहाँ पर तो देखे कि चश्मा जो है आ, चश्मा जो है इसमें मतलब इस पे चश्मा नहीं है। तो ये रुके और पूछे कि चश्मा क्यों नहीं है? तो पता चला कि ये जो कैप्टन है, इनका देहांत हो गया है। और एक बार जब लास्ट वाला जो उनका पैराग्राफ था कि उस समय में जब ये अचानक से रुके तो देखे कि यहाँ पर चश्मा वाला जो है, चश्मा मतलब लगा हुआ है, लेकिन वो सरकंडे की चश्मी है, चश्मा है जिसको बच्चों के द्वारा बनाया जाता है। हलदार साहब, अब ये अगला प्रश्न है कि इस पाठ में गिराक लिखा हुआ था कि जैसे पान वाले ने कहा था कि गिराक आएगा और तो पाठ में गिराक शब्द का अर्थ क्या है, जिसको यूज़ किया था किसने? पान वाले ने। तो गिराक का मतलब क्या होता है? गायब हुआ, गिरा हुआ, दुकानदार या खरीदार। गिराक मतलब दोस्तों ग्राहक होता है। ग्राहक जो होता है वो खरीदार होता है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी। तो गिराक मतलब हो गया ग्राहक, जो कि खरीदने वाला होता है। तो गिराक आएगा चश्मा खरीदने तो वो उसको उसको मोटे फ्रेम वाली चश्मा दे देगा, दूसरा चश्मा उसके ऊपर ऊपर चढ़ा देगा। तो ये कौन कह रहा था? तो ये पान वाला का कहना था। कौन सी कहानी जो है इसमें स्वयं प्रकाश जी की है? आपको मैंने बताया था कि कुछ कहानी संग्रह का नाम था। जब मैंने आपको कभी ये लेखक परिचय में आपको बताया था तो सूरज अब निकलेगा, ये नहीं, सूरज जब निकलेगा नहीं, सूरज तब निकलेगा नहीं, सूरज कब निकलेगा, ये कहानी इन्होंने लिखा था स्वयं प्रकाश जी ने, जो कि लेखक है और इनका जन्म कब हुआ था, तो आपने आंसर किया उन्नीस सौ सैंतालीस, ये बिल्कुल सही आंसर है। और इसी तरीके से बारीकी से पढ़ना है, क्वेश्चन देखने सुनने में बहुत आसान लगेगा, लेकिन तब तक नहीं आएगा जब तक आप इसको पढ़ेंगे नहीं। ओरिजिनल चश्मे के बारे में पान वाले ने हलदार साहब को क्या बताया, तो वो चोरी हो गया है। हल, पान वाले से जब मैं हलदार साहब ने पूछा कि ओरिजिनल चश्मा इनका कहाँ गया, तो उन्होंने कहा कि वो चोरी हो गया, नगर पालिका ने वापस उतार ली, क्योंकि उसको बनवाई थी वो उतार ली, मास्टर बनाना भूल गया, कोई दुकानदार उसे घर ले गया। तो आंसर क्या मिला पान वाले का कि मास्टर बनाना भूल गया, जो मास्टर मोतीलाल जी हैं वही चश्मा नहीं बनाए। तो हलदार साहब सोच रहे थे कि वो चूँकि वो बोला था कि एक माह में मूर्ति बना के पटक देगा, तो इस कारण से जल्दीबाजी में वो चश्मा नहीं बनाया होगा, या फिर संगमरमर से कांच का चश्मा कैसे बनाए जो ट्रांसपेरेंट हो, पारदर्शी हो, जो दिखाया जाए, ये उसको नहीं आता होगा। यही रीजन है कि उसने मूर्ति पर चश्मा नहीं। अच्छा कोई बात नहीं, भावना देखना है कि कितनी भावना से इसने मूर्ति को बनाया। रियल ही वाला चश्मा क्यों ना लगा दिया हो? चश्मा लगा है ना, नेताजी हो गया कंप्लीट। चलिए, कस्बे में किस चीज़ को बनाने का कारखाना था ये बताइएगा। आपको मैंने बोला था कि कस्बे में क्या क्या था, वो आपको याद रखना है। यहाँ पर एक सिनेमा घर था, ओपन एयर सिनेमा घर, यहाँ पर एक हाई स्कूल था लड़कों के लिए, एक हाई स्कूल था लड़कियों के लिए, वहाँ एक फैक्ट्री था और किस चीज़ का था? तो वो सीमेंट बनाने का एक छोटा सा कारखाना था इस कस्बे में। ये आपको इतना ही बारीकी से आपको पढ़ना है। कहानी का मुख्य पात्र कौन था? तो पान वाला, हलदार साहब, मास्टर साहब और चश्मे वाला। तो पान वाला नहीं होगा, मुख्य पात्र कौन होगा? तो ये हलदार साहब जो थे इस कहानी के मुख्य पात्र थे। मास्टर जो होंगे मोतीलाल, एक दो बार इनका ज़िक्र है, बाकी चश्मे वाला जो कैप्टन चश्मे वाला है इसका भी कहीं कहीं ज़िक्र है, लेकिन जो मेन मुख्य पात्र है वो कौन है? वो हलदार साहब हैं। तो इस तरीके से आज की क्लास जो है यही समाप्त हुई और आज ऑब्जेक्टिव भी आपने क्लियर कर लिया इस चैप्टर से। हाँ वो किताब लेकर के आएगा, पीला रंग का किताब होगा पतला वाला। चलिए, कैसा लगा और आप लोग को समझ में आया या नहीं आया ये भी आंसर करिएगा। आ गया समझ में? ऑब्जेक्टिव कैसे पूछा जाएगा ये भी क्लियर हो गया। चैप्टर आपने पूरा कहानी समझ लिया। प्रियंका जी, आई आई ये चैप्टर समझ में आ गई अच्छे से? अब कैसा भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए आप लोग आंसर कर लोगे ना इस चैप्टर से? यस और नो में आंसर करेंगे। कैसा भी क्वेश्चन पूछा जाए आप आंसर कर लोगे या नहीं? निखिल छोटू जी कह रहे हैं सुपर। चलिए विकास बाबू जी कैसा लगा क्वेश्चन? चंदन जी, रंजीत जी, मनोज जी, सरिता टुडू जी, अख्तर जी, चलिए क्लास समझ में आ गया? हवलदार साहब सुपर, यस मैम, बहुत अच्छा लगा आपको। चलिए सीजीएल का, jssc CGL का हिंदी, अभी मैंने उसका बहुत बड़ा सिलेबस है। चलिए पहले इसको खत्म कर लें, exciseconstable वाला ग्रामर पढ़ा देंगे सीजीएल के साथ साथ। अगला जो चैप्टर होगा वो होगा कविता होगा, ठीक है ना। एक बार एक कविता एक कहानी, एक कविता एक कहानी, इस तरीके से बैलेंस करते हुए चलेंगे। तो अगला इस तरीके से आपको भी अच्छा लगेगा। और बहुत थक गए होंगे आप लोग केवल रीजनिंग, मैथ्स, जीके, ये वो Jharkhand GK पढ़ पढ़ के। ये जो लिटरेचर का जो पेपर होता है ना, ये त्योहार में संगीत की तरह होता है। जो त्योहार का जो थकान होता है या शादी विवाह में आप लोग गीत गाते हैं ना, तो उस थकान को खत्म, शादी विवाह में कितना मेहनत करना पड़ता है। तो जब आप अपने भाषा और साहित्य को पढ़ते हैं तो ये गीत की तरह होता है, वो आपकी थकान को ख़त्म करता है। तो आप इतना मेहनत कर रहे हो, आप अपनी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो जब भाषा और साहित्य अपनी जो भी आपने भाषा ले रखी है, खोरठा है, नागपुरी है, पंचपरगनिया है, उसकी कहानियों को पढ़ेंगे, उसकी कविताओं को पढ़ेंगे तो वो काफ़ी अच्छा लगता है। तो आप लोग को रिलीफ भी मिलता होगा, लगता होगा कि एक दुनिया पूरे अलग ही दुनिया में आप चले जा रहे हो। तो चलिए अब हम लोग अगला जो कविता होगा आपको ये पढ़ना है, ये तुलसीदास। सीमा दी वो पीडीएफ वाला ये करवाइए तो उसका अभी सबसे पहला ये काम है।
कि उसका ओपन करवाइए। आज से हम दीपिका मैम से बात कर ली है, पीडीएफ वाला जो है जितना उत्पाद सिपाही वाला जो पीडीएफ जाएगा उन लोगों को। राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, ये चैप्टर का नाम है, या और आप लोग को एक बार पढ़ के आना है। और ये पद पद है और कविता है, एक एक करके सारे पैराग्राफ को पढ़ेंगे और बहुत अच्छे से इसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। तो यही है तुलसीदास का लिखा हुआ है राम लक्ष्मण परशुराम। राम लक्ष्मण याद रखेंगे, नेक्स्ट टॉपिक यही होगा आप लोगों का। परश और एक एक करके इससे हम लोग क्वेश्चन आंसर भी करेंगे। परशुराम संवाद, ये अगला चैप्टर होगा, ये तुलसीदास का है। जोहार दोस्तों, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with Smriti में। आज की क्लास में हम लोग एक नया चैप्टर शुरू करेंगे और स्ट्रीमिंग चेंज कर दिया गया है, तो आप सभी यहाँ पर लाइव हो जाइए। और जो भी मेरे मित्र आज की क्लास में अभी लाइव अब तक नहीं हुए हैं तो सभी आप लोग जल्दी से जल्दी यहाँ पर क्लास को शेयर कर दीजिए और सभी कोई लाइव हो जाइए न्यू स्ट्रीमिंग के साथ। चलिए आ जाइए आप लोग। चलिए, तो आज की क्लास का जो टॉपिक है हिंदी भाषा का, जो कि पेपर टू का है, और ये सिलेबस है किसका, तो exciseconstable के आपकी किताब पढ़नी है क्षितिज भाग दो। इसमें क्षितिज भाग दो का चैप्टर नंबर टू है, ये राम लक्ष्मण और परशुराम के संवाद से है। इसके छह भाग हैं, रचनाकार हैं तुलसीदास। तो सबसे पहले हम लोग रचना जो जिन्होंने की उनके बारे में हम लोग जानेंगे। चलिए, जोहार, गुड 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 आफ्टरनून। तो सबसे पहले हम लोग तुलसीदास, क्योंकि जब भी हम लोग कोई चैप्टर का शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले हम लोग किसके बारे में जानते हैं, तो उस लेखक के परिचय के बारे में जानते हैं जिसने इसको लिखा है। तो लेख, good afternoon UK Dutta ji, good afternoon सभी, आप सभी जुड़ जाइए क्लास में। देखिए जो तुलसीदास हैं इनका जन्म हुआ किस वर्ष, तो 1532 से 1623, और यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है। और ये किसका काल था दोस्तों, तो ये मुगलों का था। मुगल इस समय में थे भारत में, और तुलसीदास का काल था 1532 से 1623। तो क्या अकबर के समय में थे? तो हाँ जी बिल्कुल, अकबर के समय में ये तुलसीदास जी थे। और तुलसीदास जी ने जो लिखी है वो है, इनकी जो सबसे प्रमुख रचना है वो है रामचरितमानस। और रामचरितमानस से ही यहाँ से कुछ पद लिए गए हैं, उस पद के बारे में आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं। थोड़ा सा लेखक परिचय में इनके जीवन के बारे में हम लोग जाने। आइए बैठिएगा क्लास में।
तो आज हम लोग पहला चैप्टर कर रहे हैं हिंदी का, ये है राम लक्ष्मण परशुराम का संवाद है। पहला चैप्टर नहीं, दूसरा चैप्टर है ये, क्षितिज भाग दो का, और ये exciseconstable के लिए हेल्पफुल होगा। अगर आप दसवीं कक्षा में पढ़ रहे हैं तो आपके भी चैप्टर का ये हिस्सा है। चलिए, इनके तुलसीदास जी के जीवन परिचय। जन्म कहाँ हुआ? उत्तर प्रदेश के बांदा जिले में। बांदा जिले का भी एक गांव था जिसका नाम था राजापुर, यहाँ पर तुलसीदास का जन्म हुआ था। तो क्वेश्चन एग्जाम में आपसे यहाँ से पूछा जा सकता है कि तुलसीदास जी का जन्म कहाँ हुआ था। लेकिन दोस्तों कुछ अन्य विद्वानों का एक अलग मत है। तो क्या मत है? तो कुछ का मानना है कि इनका जो जन्म स्थान है सोरो में है और ये जिला एटा में पड़ता है, और ये एटा कहाँ पर है? तो ये भी उत्तर प्रदेश में ही है, एटा में, और वो भी कहाँ पर? सोरो में। तो कुछ का ये मानना है। तो तुलसीदास जी 1532 से 1623 ईस्वी इनका ये जन्म जन्म स्थल के बारे में, और कब जन्म हुआ तो ये 1532 ईस्वी में। इसको आपको याद रखना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आएगा कि तुलसीदास जी का जन्म कब हुआ था। कब हुआ था? 1532 में। और उन्होंने ही इस किताब को लिखा है, और ये है राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, रामचरितमानस को लिखा और वहीं से इस पद को लिया गया है। इनका निधन हो गया दोस्तों 1623 ईस्वी में। कहाँ पर? काशी में। और काशी को अब हम लोग बनारस के नाम से जानते हैं। और वर्ष कौन सा था? उत्तर प्रदेश में, और वर्ष था 1623 ईस्वी में इनका देहांत हो जाता है। तो चलिए नोट्स के बारे में आपको बता दूंगी, बहुत ही जल्द आपको मिल जाएगा इसके नोट्स भी। इन्हें लोकनायक और लोक मंगल विधायक कहा जाता है। लोकनायक या लोक मंगल विधायक के नाम से भी हम लोग तुलसीदास को जानते हैं। इनकी जो श्रेष्ठ रचनाएं हैं उसमें एक रचना है रामचरितमानस। इसको हम लोग भारत का बाइबल भी कहते हैं। रामचरितमानस को क्या कहते हैं? भारत का बाइबल। यहाँ से भी क्वेश्चन आएंगे। अब देखिए, कवितावली भी इन्होंने लिखा, गीतावली भी रचना है इनकी तुलसीदास की, दोहावली भी इनकी रचना है, कृष्णा ये कृष्ण गीतावली और विनय पत्रिका, ये सभी किसने लिखा है? तो ये सब के रचनाकार तुलसीदास हैं। और ये सब आपको याद करना है, कवितावली, गीतावली, दोहावली, कृष्ण गीतावली और विनय पत्रिका। और बहुत आसान करके मैं आपको बताने वाली हूँ कि ये जो पद है, पहला पद आज की क्लास में आप पढ़ेंगे और देख रहे हो कि जैसे ही चैप्टर समाप्त हो रहा है वैसे ही इसके क्वेश्चन आंसर भी मैं आप लोग करा रही हूँ। इसकी भाषा क्या है? तो भाषा है अवधी और ब्रज, ये दोनों ही भाषाओं में लिखते थे। और रामचरितमानस को इन्होंने किस भाषा में लिखा है? तो अवधी में। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है कि तुलसीदास जो हैं ये रामचरितमानस को किस भाषा में लिखे, तो ये कौन सी भाषा है? ये अवधी।
फिर विनय पत्रिका और कवितावली की जो रचना इन्होंने की, ये ब्रज भाषा में की है। जितने कंटेंट आपको किताब में दिए गए हैं वहीं से क्वेश्चन आएंगे। अब हम लोग चैप्टर पर आते हैं। चैप्टर का नाम क्या है? चलिए, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, यही है आपके चैप्टर का नाम। और ये नंबर कौन सा है? भाग दो। और जब आप काव्य खंड में आते हैं तो काव्य खंड का जो दूसरा चैप्टर यही है, यही इसी का नाम है राम लक्ष्मण परशुराम। इसके पहले क्षितिज का भाग एक कराए थे, उसमें मैंने सूरदास के कुछ पद पढ़ाए थे। आज आप तुलसीदास जी के कुछ पद पढ़िए। तुलसीदास का सामान्य परिचय आपने जान लिया। अब इनके कौन से पद को आज की क्लास में मैंने शामिल किया है और जिसको मैं आसान करके आपको बताने वाली हूँ, तो पहले हम लोग इस पद को पूरा अच्छे से पढ़ लेते हैं। तो थोड़ा सा धैर्य रखिएगा और इस पद को पढ़िएगा। मैं जानती हूँ कि जब आप इस पद को पढ़ेंगे तो शायद आपको एकदम थोड़ी थोड़ी चीजें समझ में आए, पूरी चीजें समझ में ना आए। फिर एक बार मैं आपको इसको बताऊंगी, इसके शब्दार्थ को। फिर उसके बाद जब दूसरी बार तीसरी रीड करूंगी इसको, तो ये आपका एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा और एक एक चीजों के शब्दार्थ और इसका मन, मीनिंग, मतलब ये सब आप समझ जाएंगे। और यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने आपके लिए आसान हो जाएंगे। तो थोड़ा सा धैर्य रखना होता है, लेकिन हम लोग सिलेबस को पूरा करेंगे। और ये फ्री वाली क्लासेस जो हिंदी की क्लासेस चल रही है, जिसमें एक पैसा मैं आपके साथ आपसे लेने वाली नहीं हूँ, और ये इसका क्लासेस यूट्यूब पर आपको फ्री में मिलेगा। तो चलिए, और अगर मान लीजिए कि क्योंकि बहुत सारे मेरे मित्र होते हैं, उनको कोर्स चाहिए होता है, क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि शायद मैं इसको पूरा नहीं कराऊंगी, तो अगर आपको कोर्स लेना है तो स्टडी विथ Smriti का जो ऐप है वहां पर हिंदी के कोर्स लगे हुए हैं मात्र बीस रुपए में। ट्वेंटी रुपीज का आप लोग कह रहे थे कि मैम बहुत लोगों ने बहुत सारे फीस रखे हैं, हजार हजार रुपए तक रखा है, तो मैं किसी का कोर्स खरीदने वाला नहीं हूँ, आप मुझे फ्री पढ़ाओ, मैं आपको फ्री पढ़ाऊंगी। लेकिन ये जो कोर्स वाला जो आप लोग के मन में रहता है ना कि अगर आप कोर्स खरीदते हो तो वहाँ आपको ज़्यादा विश्वास रहता है, तो आज चलिए आप कोर्स ले लीजिए स्टडी विथ Smriti, मात्र बीस रुपए का ये कोर्स है और स्टडी विथ Smriti ऐप पर लगा हुआ है और इसको आप Playstore से डाउनलोड करके वहीं पर ये बैच ले लीजिए। बीस रुपए का त्रिशूल बैच है, उसको आपको लेना है। यहाँ ये जो क्लासेस है वहीं पर अपलोड कर दिए जाते हैं। तो एक कोर्स में सारे क्लासेस आपको मिलेंगे, एक जगह पे सारे क्लासेस मिलेंगे, तो ये हिंदी पढ़ना आपके लिए आसान हो जाएगा। चलिए थोड़ा दो पद के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। नाथ शंभु धनु भंज निहारा, हुई ही केऊ एक दास तुम्हारा। और ये आप प्रसंग के बारे में पहले आप लोग जान लें क्या प्रसंग है इसका, कि प्रसंग भी मैं आपको बता देती हूँ। ये किताब जो है क्षितिज भाग दो से लिया गया है और तुलसीदास के द्वारा लिखा गया है राम परशुराम लक्ष्मण संवाद। सीता स्वयंवर के सीता का स्वयंवर हो रहा था। तो आप सभी को पता है जगह जगह से राजाएं महाराजा जो है वो इस स्वयंवर में पधारे थे। तो सीता, और लिखा किसने है इसको, तो ये इसको लिखा है तुलसीदास जी ने। तो सीता के स्वयंवर के समय में शिव धनुष के टूटने पर तो सबको क्या करना था कि शिव धनुष पे प्रत्यंचा चढ़ाना था। तो राम जी को जब नंबर आया और राम जी ने धनुष पर जब प्रत्यंचा चढ़ाया तो वो धनुष टूट गया था। मैं दिखाती हूँ किस तरीके से, यहाँ मैंने उसके पिक्चर भी लगाए हुए हैं, देखें। जब राम जी को बोला गया कि आप धनुष पे इस प्रत्यंचा लगाइए, तो जैसे ही ये प्रत्यंचा लगाने वाले थे तब तक ये धनुष टूट गया। और जैसे ही टूटा तो वहां पर परशुराम जी आए, क्योंकि ये धनुष किसका था, तो ये शिव जी का धनुष था। तो वहां पर आए परशुराम जी जो बहुत क्रोधित थे। तो जब जैसे ही वहां पहुंचते हैं तो राम और लक्ष्मण और परशुराम के बीच में जो संवाद होता है तो उसी संवाद का ये आप पहला पद पढ़ रहे हैं। और कई पद हैं इसके, तो उसके बारे में भी आप जानेंगे। चलिए अब हम लोग एक एक करके इसको हम लोग करते हैं। तो राम पर लक्ष्मण परशुराम, तो यही था इसका क्रोध का वर्णन है उनके परशुराम जी के। लक्ष्मण उनके क्रोध वचनों का उत्तर व्यंग पूर्ण देता है, व्यंग करते हुए उनके क्रोध का उत्तर देता है। और क्रोध करते हुए जो प्रश्न पूछते हैं कि आखिर ये धनुष किसने तोड़ा, तो लक्ष्मण जी क्रोध करते हैं। लेकिन अब इस पहले हम लोग इसके बारे में अच्छे से पहले इस पद को पढ़ लेते हैं, ताकि अगर ये पद भी अगर आपसे पूछा जाए तो आप बता दो कि हाँ ये तुलसीदास जी की रचना है और रामचरितमानस से ली गई है और इस प्रसंग की है ये। नाथ शंभु धनु भंजनिहारा, होही केऊ एक दास तुम्हारा। आयसु का कहिया किन मोही, सुनी रिसाई बोले मुन, मुनि कोही। सेवकु सोजो करे सेवकाई, अरि करनी करी करिया लड़ाई। मुझे पता है कि आपको नहीं समझ में आ रही होगी, मैं आपको बताऊंगी, एक एक लाइन का मीनिंग आपको मैं बताऊंगी। सुनहु राम जेहि शिव धुनी तोरा, सहस बाहु सम सो रिपु मोरा। सो बिल गाऊ बिछाई समाजा, नाता मारे जेहि सब राजा। सुनी मुनि मुनि बचन लखु लखन मुस्काने, बोले परस बोले परसु धरही अवमाने। बहु धनुही तोरी लरिकाई, कबहू न असी रिस किन्ही गोसाई। एहू धनु पर ममता के ही है, सुनी रिसाई कह भुगु कल केतु। रे रे नृप बालक कालबस बोलत तोही न संभार, धनुही सम त्रिपु त्रिपुरा री धनु विदित सकल संसार। तो ये ये आप पद है जो कि रामचरितमानस से लिया गया है और ये राम लक्ष्मण और परशुराम के संवाद से है। चलिए इसमें कुछ शब्दार्थ हैं, इसको भी हम लोग देखते हैं। तो शब्दार्थ में है शंभु धनु, जो वर्ड आया हुआ है इसका मतलब होता है शिव का धनुष।
फिर भंजनिहारा मतलब होता है भंग करने वाला, रिसाई मतलब होता है क्रोध करना, रिपु का मतलब होता है जो शत्रु होता है, शत्रु को हम लोग रिपु कहते हैं। लड़ाई लड़ाई को यहाँ लड़ाई मतलब निकाला गया है। बिलगाऊ मतलब अलग करना, और लड़िकाई मतलब होता है बचपन में, लड़िकाई मतलब बचपन में। रीस मतलब होता है क्रोध, संभार का मतलब होता है संभाल कर, सोच समझ कर, और संभाल कर मतलब होता है संभार, परसु मतलब होता है फरसा। तो चलिए हम लोग एक एक करके इसको हम लोग डिटेल में जानते हैं। प्रसंग तो आपने जान लिया कि राम, लक्ष्मण और परशुराम के बीच में संवाद है। और कब? तो जब सीता और, और राम का जब स्वयंवर हो रहा था, सीता का स्वयंवर हो रहा था और राम जी ने धनुष को, शिव के धनुष को तोड़ दिया था, उस वजह से ये ऐसा माहौल बनता है। अब देखिए, पहला जो लाइन था वो क्या था? नाथ शंभु धनु भंजनिहारा। भंजनिहारा का आपने क्या मतलब निकाला है? तो अभी शब्दार्थ यहाँ क्या लिखा हुआ था? तो भंग करने वाला, यानी कि तोड़ने वाला। शंभु धनु मतलब शिव का धनुष, ठीक है। वो ही केहू एक दास तुम्हारा, दास मतलब आपका गुलाम होगा, आपका नौकर होगा, या आपकी बातों को मानने वाला होगा, आपकी भक्ति करने वाला होगा। तो हो कोई केहू एक दास तुम्हारा, तुम ये सारे वर्ड्स को अब हम लोग एक तरफ लेकर के आते हैं। कवि कहते हैं, कवि मतलब तुलसीदास, उनका कहना है कि लक्ष्मण कहने लगे, हे नाथ, शिवा शिव जी के धनुष को तोड़ने वाला अपना कोई एक दास, आपका कोई एक दास ही होगा। तो ऐसा किसने कहा? तो लक्ष्मण जी ने कहा। किससे कहा? परशुराम से। इसलिए कि परशुराम बहुत ज्यादा क्रोधित थे और इस क्रोध में आकर के उन्होंने प्रश्न किया कि ये धनुष किसने तोड़ा? तो लक्ष्मण जी ने जवाब दिया, हे नाथ, शिव जी के धनुष को तोड़ने वाला आपका कोई एक दास ही होगा, उसी ने आपके इस धनुष को तोड़ा होगा। अगला लाइन था कि आयुषु का कहिए किन मोही, सुनी रिसाई बोले मुनि को ही। तो इनका कहना था अर्थात क्या आज्ञा है? तो ये लक्ष्मण जी ने कहा क्या आज्ञा है, मुझसे क्यों नहीं कहते, आप मुझसे कहिए, क्या आज्ञा है, आप मुझसे कहिए। यह सुनकर मुनि रिसा करके बोले। तो जैसा ही उन्होंने ये सुना लक्ष्मण जी के बातों का, तो मुनि जो थे वो गुस्सा होकर के, क्रोधित होकर के बोले। अब क्या बोलते हैं मुनि, तो उसको हम लोग अगले लाइन में देखते हैं। सेवकु सोजो करे सेवकाई, अरि करनी करी करिय लड़ाई। तो कहने का मतलब है कि सेवक जो होते हैं वो सेवक होते हैं जो सेवा कर रहे होते हैं, लेकिन जो शत्रु होते हैं उनके साथ शत्रु जैसा व्यवहार करना चाहिए।
तो परशुराम का ये जवाब था किसको? तो लक्ष्मण को। और लक्ष्मण जी ने परशुराम से क्या कहा था? उन्होंने कहा कि ये धनुष उसने ही तोड़ा होगा जो आपके दास होंगे। और क्या बात है, बोलिए, मुझसे बोलिए। तो परशुराम गुस्सा हो गए, गुस्सा होकर के बोले कि सेवक तो वो होता है, अब तुम बोल रहे हो कि आपका कोई दास होगा, तो दास तो वो होता है, सेवक तो होता है जो सेवा करता है। और अगर तुम शत्रु वाला व्यवहार किए हो, शत्रु जैसा काम किए हो, तो उसके साथ शत्रुता जैसा ही पेश आना चाहिए, सीधापन से काम नहीं चलेगा। तो ये जवाब था परशुराम का। तो अगला पद जो है उसको अपन लोग देखते हैं। सुनहु राम जेहि शिव धनु तोरा, सहस बाहु समसो रिपु मोरा। तो परशुराम जी, हे राम, परशुराम जी ने कहा, हे राम सुनो, जिसने शिव के धनुष को तोड़ा है, ये जो शिव धनुष जिसने तोड़ा है वह सहस्त्र बाहु के समान। तो परशुराम के एक और दुश्मन थे जिनका नाम था सहस्त्र बाहु, उनकी कथा के बारे में भी आगे हम लोग जानेंगे, लेकिन उनका, उन्होंने तुलना किया है राम जी का किससे? सहस्त्र बाहु से, कि वह सहस्त्र बाहु के समान ही मेरा शत्रु है। जिसने भी धनुष तोड़ा है, हे राम, जिसने भी धनुष तोड़ा है वो सहस्त्र बाहु की तरह ही हमारा शत्रु है। तो अगले पद में इन्होंने लिखा, सो बिलगाऊ बिहाई समाजा, नाता मारे जेही सब राजा। कहने का मतलब है कि वो इस समाज को छोड़ करके अलग हो जाए। ये जो स्वयंवर चल रहा है जहाँ इतने सारे लोग इकट्ठे हो रहे हैं, वो जिसने ये धनुष को तोड़ा है वो इस समाज को छोड़े और इस समाज से एकदम अलग हो जाए, नहीं तो सभी राजा, जितने भी राजा यहाँ पर उपस्थित हैं इस स्वयंवर में, सभी मारे जाएंगे। ऐसा कहा किसने? परशुराम ने। अब आगे बढ़िए, अगला पद में देखिए, अगले लाइन में क्या हुआ है। सुनी मुनि वचन लखन मुस्काने। तो जो लक्ष्मण जी हैं वो मुस्कुराने लगे व्यंग में, क्योंकि ये व्यंग कर रहे हैं लक्ष्मण जी, वो मुस्कुराने लगे। बोले परशुधर ही अवमाने। तो मुनि के वचन को सुनकर के लक्ष्मण जी मुस्कुराए और परशुराम जी का अपमान करते हुए बोले। तो ये व्यंग कर रहे हैं, उनका अपमान कर रहे हैं, और लक्ष्मण जी अपमान करते हुए बोले, बहु धनु ही तोरी लड़काई, कबहू न असी रिस किन्हीं गोसाई। लक्ष्मण जी ने कहा कि जब हम लोग बहुत छोटे थे तो छोटे में तो हम लोगों ने बहुत सारे धनुष को तोड़ा था। और धनु ही कहा है, धनु ही का मतलब होता है छोटा छोटा धनुष। धनुष का भी कौन सा रूप? तो जो छोटा धनुष होता है वो। तो उनका कहना है कि जब हम लोग बचपन में धनुष चलाना सीख रहे थे, हम लोगों के हाथों में जब धनुष आई थी, तो ये धनुष हम लोग बहुत सारे ऐसे धनु ही हैं, छोटे धनुष जो थे उसको हम लोगों ने तोड़ा था। आपने उस समय तो इतना क्रोध नहीं किया था, अभी इस धनुष को हम लोगों ने तोड़ दिया तो ऐसा कौन सा पाप कर दिया जो आप इतना गुस्सा हो रहे हो? तो ऐसा कहा लक्ष्मण जी ने, किससे? तो परशुराम जी से।
तो बोला कि आप इतना, हम लोग तो बचपन में कितने सारे धनुष को तोड़ बैठे थे। हे गुसाई, लड़कपन में बहुत सारा धनुष तोड़ा, किंतु आप ऐसा क्रोध तो कभी नहीं किए। अगले पद में देखिए कि क्या जवाब मिलता है। यही धनु पर ममता के ही हेतु सुनी रिसाई कहा भृगु कुल केतु। तो अर्थात कहने का अर्थ यह है इस लाइन में कि इसी धनुष पर तो इतना ममता किस कारण से है? मतलब आप इतना सारा बचपन में तो हम लोग धनुष तोड़ दिए, अब ये एक धनुष जो हम लोगों ने तोड़ा, इतना आप ममता क्यों दिखा रहे हो, इतना क्रोधित क्यों हो रहे हो? यह सुनकर भृगु वंश के ध्वजा स्वरूप परशुराम जी ये कुपित हो गए, गुस्सा होकर के कहने लगे। जब लक्ष्मण जी ने अपमान करते हुए उनको ये सारी शब्दें कही तो इस पे परशुराम जी और क्रोधित हो गए और बोले, रे नृप, नृप बालक कालबस बोलत तो ही न सभार। अर्थात अरे राजपुत्र, काल के वश में होने के कारण तुम बोलने में कुछ भी होश नहीं है, तुम कुछ भी बोले जा रहे हो, यानी कि तुम काल के वश में हो, कुछ भी बोले जा रहे हो यहाँ पर आकर के। धनु ही सम त्रिपुरारी धनु विदित सकल संसार, अर्थात सारे संसार में विख्यात शिव जी का जो ये धनुष है वो तुमको कोई आम धनु ही जैसा लगता है क्या, जो तुम इस धनुष का तुलना तुम धनु ही से कर रहे हो? कहने का मतलब है सारे संसार में ये जो धनुष जिसने, जिसको तुमने तोड़ा है, ये पूरे संसार में विख्यात शिव जी के धनुष हैं, और धनुष क्या धनु ही के समान है क्या ये? तो इसी पे जो है गुस्सा हो गए हैं परशुराम जी। और यही था राम लक्ष्मण परशुराम का संवाद। एक तो आप इसको पहली बार हो सकता है कि आप पढ़ रहे हो और कुछ पद को मैंने तोड़ तोड़ के बताया है, अब हम लोग इसको पूरा एक जगह पर इकट्ठा करके अब एक जगह पर देखते हैं और इसको समझते हुए चलते हैं। अब चलिए एक एक करके मैं फिर से पद को पढ़ूंगी और फिर मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगी, और अब की तो आपको एकदम समझ में आ ही जाना है। चलिए यहाँ पर दिया हुआ है राम लक्ष्मण परशुराम संवाद। सबसे पहला क्या लाइन था? नाथ शंभु धनु भंजनी हारा, होई है केहू एक दास तुम्हारा। हे नाथ, क्योंकि परशुराम को कह रहे हैं लक्ष्मण जी, हे नाथ, इस शिव के धनुष को जिसने तोड़ा है वो आपका कोई दास ही होगा। आई बात समझ में? अगला लाइन है, आयसु का कहिया किन मोही, सुनी रिसाई बोले मोनी कोही। कहने का मतलब है कि ऐसा कह करके, ऐ-, ऐसा क्या है, मुझसे बोलिए। ये सुन करके जो मुनि थे, जो परशुराम थे, वो क्रोधित होकर के बोले, सेवकु सोजो करे सेवकाई, अरि करनी करी करिय लड़ाई। कहने का मतलब है कि सेवक तो वो होता है जो सेवा करता है, और जो शत्रु वाला काम करे उसके साथ शत्रुता, उसके साथ लड़ाई करनी होती है। सुनहु राम जय शिव धनु तोरा, सहस्त्र बाहु सम सो रिपु मोरा। तो हे राम, जिसने भी इस धनुष को तोड़ा है, शिव के धनुष को तोड़ा है, सहस्त्र बाहु की तरह सम, वो मेरा शत्रु है। सो बिल गाऊ बिहाई समाजा, नाता मारे जही सब राजा। इस समाज में जो हैं वो सभी यहाँ से हट जाएं, नहीं तो वो सब राजा जितने लोग इकट्ठे हुए हैं सभी मारे जाएंगे। सुनी मुनिवचन लखन मुस्काने, बोले परसु धरी अपमाने। ये इतना सुन करके जो लक्ष्मण जी थे वो मुस्कुराने लगे और बोले परशुर परशुराम जी का अवमानना करते हुए, बहु धनु ही तोरी लड़काई। हम लोगों ने बचपन में बहुत सारे धनुष को, धनु ही को तोड़ा है। कबहू नासी रिस किन्हीं गोसाई, किसी ने भी इतना क्रोध नहीं किया है। यही धनु पर ममता के ही हेतु, आखिर इसी धनुष पर इतना ममता क्यों है? सुनी रिसाई कहा भृगु कुल केतु। ये सुन करके जो भृगु कुल केतु यानी कि परशुराम जी जो थे, भृगु कुल के परशुराम जी और क्रोधित हो गए इतना लक्ष्मण जी के कहना सुन करके। रे नृप बालक कालबस बोलत तो ही न संभार। तुम काल के वश में हो और तुम क्या बोल रहे हो इसको तुम संभाल नहीं पा रहे हो, कुछ भी बोले जा रहे हो। धनु ही सम त्रिपुरारी धनु विदित सकल संसार। ये संसारों में, सकल संसार में विख्यात ये धन शिव का धनुष है, उसको तुमने तोड़ा है और इस धनुष का तुलना तुम धनु ही से कर रहे हो। यही पद है दोस्तों, और इसी पद को आपको पढ़ना था किसमें, तो ये ये तो पहला पद है, क्योंकि आज पहला चैप्टर शुरू हुआ है, कल ये चैप्टर हो जाएगा, इसका एक्सप्लेनेशन समाप्त हो जाएगा और परसों इसका क्वेश्चन आंसर हम लोग कर लेंगे। तो प्रतिदिन आप लोगों को क्लासेस में इकट्ठे होने हैं, ठीक है। अब हम लोग चौपाई को बहुत अच्छे तरीके से, और सुनिएगा आप लोग ध्यान से, क्योंकि इसको लिखा है किसने, तो तुलसीदास ने लिखा है। और इस कहाँ से लिया गया है, तो रामचरितमानस से लिया गया है। और ये चौपाई है, प्रसंग मैं आपको बता देती हूँ कि किस प्रसंग में इस चौपाई को लिखा गया है। तो ये चौपाई जो लिखी गई है, जब राम और लक्ष्मण जी सीता स्वयंवर में गए थे, तो वहां पर जब राम जी से बोला गया कि धनुष को, धनुष के ऊपर प्रत्यंचा चढ़ाना था, और जैसे ही राम जी ने प्रत्यंचा चढ़ाया तो ये धनुष क्या हुआ, ये टूट गया। और जैसे ही धनुष टूटा, और ये धनुष किसका था, ये शिव का धनुष था। तो इससे क्या हुआ कि ये परशुराम जो थे, ये यहाँ पर दिख, ये ये तो विश्वामित्र का चित्र है, लेकिन यहाँ जो परशुराम थे उपस्थित हो गए क्योंकि वो शिव के बहुत बड़े भक्त थे।
तो जब परशुराम उपस्थित होते हैं तो वो बहुत क्रोधित होते हैं और उनका जो मतलब उनका राम, लक्ष्मण और फिर परशुराम का संवाद चलता है। उस संवाद में जो आपको चौपाई पढ़नी है तो उसमें एक भाग आपने कर लिया। ऐसे तो मैंने कल की क्लास में भी बहुत कुछ बता दिया था, लेकिन चूँकि साउंड नहीं आ रही थी तो बहुत सारे मेरे मित्र थे जिनको आवाज़ जिनको आवाज़ क्लियर नहीं आ रही थी तो आज आप लोग क्लास कर लीजिए। लखन कहा हँसी हमरे जाना, सुनहु देव सब धनुष समाना। लक्ष्मण जो थे, वो कहे हंस करके कि हे लखन, हे, ये परशुराम, ये जो सारे धनुष है ना, ये सभी हम लोगों के लिए एक समान है। का क्षति लाभू जून धन तोरे। तो क्या हानि हो गया इस धनुष से? ये तो पुराना धनुष था। ये अगर टूट ही गया, ये क्षति हो ही गया तो प्रॉब्लम क्या हो गई? क्या हानि, क्या लाभ पुराना धनुष को टूटने से? देखा राम नयन के भोरे, और राम का जो नयन था, उसने ये देखा कि ये नया धनुष है। इनको धोखा हो गया था राम जी को। तो धोखेबस इनको लगा कि नया है और पुराना धनुष था, उठा लिए तो टूट गया। तो अगला जो लाइन है, छुअत टूट रघुपति नम दोषो। तो ये तो छूते ही, राम जी के छूते ही ये धनुष टूट गया था। तो इसमें राम जी का क्या दोष? तो रघुपति रघुपति हूँ ना दोषु, रघुपति का इसमें क्या दोष है? मुनि बिनु काज करिए कत रोसो। हे मुनि, बिना काज का, बिना काम का आप रोष कर रहे हो, आप क्रोधित हो रहे हो, इतना गुस्सा कर रहे हो, क्या ज़रूरत है इतना गुस्सा करने का? पुराना धनुष था, टूटने से क्या लाभ हानि? और हमारे राम जी के नेत्र ने देखा कि ये तो नया धनुष है, छूते लेकिन छूते ही उनके टूट चुका। बोले चितई परसु की ओरा, और जैसे ही परशुराम जी ने सुना ये बात को तो हाथ में फरसा लेकर के, अरे सट सुनो स्वभाव न मोरा, हे लक्ष्मण सुनो, क्या तुमने मेरे स्वभाव को नहीं जाना था? तो ये लाइन में लिखा हुआ था ये चौपाई में, बालकों बोलो बधऊ न तो ही, बालक समझ रहे हैं तुमको, इसीलिए तुमको माफ़ कर रहे हैं। केवल मुनि जड़ जान ही मोही, हमको केवल साधारण मुनि मत समझो, निरामुरी मुनि मत समझो, बाल ब्रह्मचारी है, बाल ब्रह्मचारी अति कोई, और बहुत अति क्रोध वाले हैं हम, अब बाल ब्रह्मचारी हैं। तो लक्ष्मण जी का कहना है कि यहाँ कुम्हड़ बतिया कोई नहीं है, जे तर्जनी देखे मरी जाही। अब आप इसको बार बार पढ़ रहे हैं तो आ रहा है ना समझ में, ये फिर ये भाषा भी समझ में आने लगा ना, जे तर्जनी देख के मर जाही, ऐसे ही मर जाएगा। देखी कुठारू सरासन बाना, देख कर अगर ये जो बाने मतलब हम जितना कुछ बोले कि कुठार को देख करके बोले, जो कुल्हाड़ी है बार बार दिखा रहे हो ना, इसको देख करके हम बोल रहे हैं। मैं कछु कहा सहित अभिमाना, अगर हम कुछ बोले थे इसको देख करके अभिमान के साथ हम कुछ बोले थे, ऐसा इन्होंने कहा लक्ष्मण जी ने। भृगतु समझू जनेऊ बिलोकी, जो कुछ कहू सहू रिस रोकी, सह रिस रोक करके, मतलब क्रोध को रोक करके हम सहे हुए हैं। और क्यों? तो भृगुसुत समझे, हमको ऐसा लगा कि आप भृगुकुल के हैं और आप जनेऊ को, जनेऊ बिलो की, आपका जनेऊ देखे और ये देखे कि आप भृगुकुल के हैं। यही देख करके तो क्या किए कि जो कुछ कहा हूं सब, आप जितना कुछ बोले हैं सब सह करके रह गए हैं। सहू रिस रोकी, बहुत क्रोध को पी करके रहे हैं, क्रोध को रोक करके रहे हैं, बहुत सह करके रहे हैं। इतना कुछ आप बोल दिए फिर भी हम सह लिए, लक्ष्मण जी बोल रहे हैं। सुर मई सुर हरिजन अरु गाई, जितने भी ब्राह्मण, देवता, भगवान, भक्त, गाय, ये सब जो हैं हमारे कुल, इन्हीं पर सु नर सुरा न सुराई, अपना सुर नहीं दिखाते हैं, न सुराई, वीरता नहीं दिखाते हैं। किस पर? गाय पर, देवता पर, ब्राह्मण पर। तो आपका जो ये भृगुकुल समझे, आपको जनेऊ धारण किए वो देखे, तो फिर हम अपना क्रोध अपने मन में रख लिए, क्योंकि हम लोग जो हैं, हम लोग जिस कुल के हैं उस कुल के लोग सूर, मैसूर, हरिजन और गाय, इन सब पर वीरता नहीं दिखाते हैं। बंधे पापू अब कीर्ति हारे, अगर उनको मारते हैं हम लोग तो पाप पड़ेगा, अगर उनसे हारते हैं तो अब कीर्ति होगी। एक गिलास पानी लेना। अगर उनसे हारते हैं तो क्या होगा? अपकीर्ति होगा। अगर उनके, उनको मारते हैं तो पाप होगा। मारतू हूं पाप परिय तुम्हारा, अगर आप हमको मारते भी हो ना, मारता हूं पा परिय तुम्हारा, अगर आप मुझे मारोगे भी तो भी हम आ करके आपके पैर पकड़ लेंगे, आपका पांव पकड़ लेंगे, आपको परिय तुम्हारी, आपके पैर पर गिर जाएंगे, आपके पांव को पकड़ लेंगे। कोटि कुलिस सम बचनु तुम्हारा, व्यर्थ धरहूं धनु बाण कुल। देखिए, कहा, कहने का मतलब है कि आपका जो वचन है वही हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। तो कहने का मतलब है कोटि कुलिस सम बचनु तुम्हारा, ये आपका जो वचन है ये हमारे लिए बड़ी बात है। व्यर्थ ही आप जो है ये धनुष, ये कुठार, ये सब आप धारण किए हो और तब से यही सारा चीज आप दिखाए जा रहे हैं। आपको क्या लगता है कि फूंक को मार करके आप पहाड़ को उड़ा लेंगे और हम लोगों को कुम्हड़ बतिया समझ के रखे हैं कि तर्जनी देख करके हम लोग मुरझा जाएंगे? तो ऐसा कहना है लक्ष्मण जी का। तो परशुराम जी से, जो बिलो की अनुचित कहे हो क्षमुह महामुनि धीर। अगर हम लोग इसको देख करके, ये जो धनुष है, ये कुठार है, इसको देख करके अगर हम लोग कुछ अनुचित कहे हो, अगर कुछ भी अनुचित कह दिए, क्षमुहु महामुनि धीर, हे महामुनि क्षमा कीजिए। अगर आप इस तीर, धनुष, ये कुठार को देख करके कुछ भी अगर गलत बोल दिए हो तो हे महामुनि आप मुझे क्षमा कीजिए।
सुनी सरोस भृगु समानी बोले गिरा गंभीर। और जैसे ही लक्ष्मण की ये वाणी को सुनते हैं, भृगु मुनि, भृगु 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 वंश मणि, यानी कि भृगु कुल के, यानी कि परशुराम बहुत गंभीर होकर के बोलते हैं। अब सुनिए कि परशुराम जी क्या बोलते हैं। लक्ष्मण जी ने तो अपनी सारी बातें कह दी कि कुठार देख करके तो हम लोग आप बोले, जो भी चीज़ बोले, ये आप बुरा मत मानिएगा। अब परशुराम जी क्या बोलते हैं, अब ये सुनिए। कौशिक सुनहु मंद यहु बालको। कौशिक किसको बोला गया? विश्वामित्र को। क्योंकि विश्वामित्र जो थे, वो उनके साथ ही राम लक्ष्मण वहाँ पहुँचे थे राम सीता के स्वयंवर में। और यहाँ जो आप चित्र देख रहे हैं, विश्वामित्र हैं। राम लक्ष्मण को ये के गुरु हैं ये। तो विश्वामित्र जो है यहाँ पर, उनको अब बीच में लेकर के आ रहे हैं परशुराम जी। परशुराम जी बोले कि हे विश्वामित्र, हे कौशिक सुनहु, मंद यहु बालक, ये बालक जो है ये मंद बुद्धि है, इसको समझ में नहीं आ रहा है कुछ भी। कुटिल कालबस निज कुल घालकु, ये जो है कुटिल है और ये काल के बस में है, कुटिल है काल बस में है। निज मतलब अपने कुल का ये घात करने वाला है, अपने कुल को ये खत्म कर लेगा, ये मंद बुद्धि है, ये कुटिल है, ये काल के बस में है, कुल को खत्म करने वाला है। भानुवंश यानी कि सूर्यवंशी, ये सूर्यवंशी है और सूर्यवंशी होते हुए भी राकेश कलंक को चंद्र पे कलंक के समान है। जैसे चाँद चाँद जो होता है इसके ऊपर एक धब्बा रहता है, जबकि ये है कौन से, तो ये सूर्य वंश के हैं, लेकिन चाँद पर धब्बा के समान है ये। लक्ष्मण जी को कह रहे हैं परशुराम जी। और इतना ही नहीं, और भी कुछ कहते हैं, निपट है ये, निरंकुश है, आबूद है और असंकु है। ये ये जो है ये बहुत उद्दंड, जो मेरे सामने ये जो खड़ा है लक्ष्मण, ये, ये उदंड है। क्या है? तो उदंड। आज सुबह से कुछ नहीं खाए थे। तो हे विश्वामित्र सुनो, यह बालक बड़ा कुबुद्धि है और बहुत ही कुटिल है और ये काल के वश में है। यह अपने कुल का घातक बन रहा है। यह सूर्यवंश रूपी चंद्र का कलंक है, चाँद पर कलंक है। यह जो है बिल्कुल उदंड, मूर्ख और निडर है। विश्वामित्र जी को लेकर के आए बीच में और परशुराम जी विश्वामित्र जी से बोल रहे हैं, ये बच्चा जो सही आदमी नहीं है, ये तब से कुछ ना कुछ बोले जा रहा है।
ये सही नहीं है, यही ना। तो काल कवालू हो ही छनिमाही, बहुत जल्द काल के गाल में ये समाने वाला है, काल का ग्रास बनने वाला है। काल कवालू, काल कवाल होने वाला है, ये काल का ग्रास बनने वाला है। हो ही है क्षण मानी, बहुत जल्द क्षण में ये काल के गाल में चला जाएगा। कहूं पुकारी खोरी मोह नाही, अब हम पुकार करके बोल रहे हैं, तेज आवाज में बोल रहे हैं, फिर हमको मत बोलना कि आपने बताया नहीं था, आपने चेतावनी नहीं दी थी, आपने पहले बोला नहीं था। अगर हम कोई एक्शन ले लेते हैं, परशुराम जी बोलते हैं, अगर हम कोई एक्शन ले लिए तो फिर आप मुझे मत बोलना, कहूं पुका, पुकार करके बोल दे रहे हैं। तुम हट कहूं जो चहूं उबारा, कही प्रतापु बलु रोष हमारा। तो कहने का मतलब है कि यदि तुम इसे बचाना चाहते हो, तुम हट कहूं जो चाहूं उबारा, अगर तुम चाहते हो चा, उबारना इसको, इसको बचाना चाहते हो विश्वामित्र, अगर तुम इसको बचाना चाहते हो तो बताओ, कहूं प्रताप, मेरा प्रताप के बारे में इसको बताओ और मेरे क्रोध के बारे में इसको बताओ कि हम कितने प्रतापी हैं, हम कितने क्रोधी हैं, क्योंकि तब से इसको समझा रहे हैं और ये समझ नहीं रहा है। तो इसको कौन समझाएगा? तो विश्वामित्र को बोलते हैं आप गुरु हैं, तो आप इसको समझाइए हम कितने क्रोधी स्वभाव के हैं और कितना ज्यादा मेरा प्रताप है। और ऐसा कहते हैं परशुराम जी विश्वामित्र से। लखन कहेउ मुनि सजसु तुम्हारा, और तुम ही अक्षत को बरने पारा। लक्ष्मण जी ने अब कहा, अब लक्ष्मण जी चुप नहीं बैठने वाले थे। लक्ष्मण जी कहे, लक्ष्मण लखन कहे मुनि सुजसु तुम्हारा, हे मुनि आपका जो सुजस है, आपने जो कीर्ति प्राप्त किया है, आपकी जो भी उपलब्धि है, आपका जो पुण्य है, प्रताप है, तुम ही अक्षत को बरने पारा, तुम ही वर्णन कर सकते हो, तुम ही वर्णन कर सकते हो। तुम्हारे प्रताप का वर्णन और कौन करेगा, आप ही करोगे वर्णन। और अपने मुंह तुम अपनी करनी, और अपने ही मुंह मियां मिट्ठू बनना होता है ना, कि अपने मुंह मियां मिट्ठू बनना मतलब क्या होता है कि अपने ही बारे में खुद ही बखान किए जा रहा, हम ऐसे हैं तो हम वैसे हैं, तो डींग हाँकना। तो अपने मुंह तुम अपनी करनी, अपने ही मुंह जो अपने करनी बता रहे हो। बार अनेक भांति बहुबरनी, कई बार तो अपने बारे में बता चुके हैं, अब बार बार बोले हैं और कई बार बोले हैं और अनेक बार बोले हैं, बार तब से तो यही किए जा रहा है। और तब से आप कर क्या रहे हैं, अपना ही बखान नहीं किया हम बड़ी क्रोधी हैं, ये मेरा फरसा है, ये मेरा कुठार है, हम मार दिए हैं, हम सहस्त्र बाहु को मार दिए हैं, पृथ्वी को राजा से रहित कर दिए हैं, तब से तो यही कह रहे हैं आप। तो कर क्या रहे हैं आप? कुछ भी अगर बचा कुचा वो भी बोल ही दीजिए।
नहीं तो अगले लाइन में यही है ना कि देखिए, नहीं संतोषु त पुनि कछु कहूं। अगर आपको इतना पर भी संतोष नहीं हुआ, नहीं संतोषु, अगर आपको इतना पर भी संतोष नहीं है तो जो बचा खुचा है, जो आपने नहीं कहा है, वो भी कहीं दीजिए। कछु कहूं, जनी रिस रोकी दूसरा दुख सहूं, अपने क्रोध को अंदर रोक रहे हैं। जनी रिस रोकी, अगर आप अपने क्रोध को अंदर रोकते हैं तो आपको असह्य पीड़ा होगा। तो पीड़ा मत सही है, पीड़ा सहने का क्या ज़रूरत है, अपने क्रोध को बाहर कीजिए, या जो बचा खुचा बात है वो भी कहिए दीजिए। अब वीर व्रती तुम धीर अछोभा, गारी देत न पावही शोभा। आप वीर हो, आप जो हो प्रतापी हो, आप धीर गंभीर हो, आप जो हो अक्षोभ हो, मतलब क्षोभ से रहित हो, तो आप इतने गुणवान हो, आप वीरता में हो, आप धीर हो, आप क्षोभ से रहित हो, तो आपके मुंह से गारी अच्छा नहीं लगता है। गारी देत ना पावहु शोभा, आपके मुंह से गारी अच्छा नहीं लग रहा है। आप बहुत वीर हैं, आप बहुत प्रतापी हैं, आप गाली मत दीजिए। सूर समर करही कही न जानवही आपू, विधमान रन पाई रिपु कायर कथही प्रतापु। सूर समर करही कही, अगर आप शूरवीर हैं तो आप कर्म करते हैं, आप क्या कीजिएगा, कर्म कीजिएगा। युद्ध क्षेत्र में क्या करना है, कर्म करना है। तो सूर समर करही कहीं न जान जनावही आपू, तो आप कर्म करेंगे। अगर मान लीजिए कि आप योद्धा हैं, आपको किसी रण क्षेत्र में भेज दिया गया, आप वहां क्या कीजिएगा, आपने बखान करना शुरू कर दीजिएगा? नहीं ना, आप उस, उस का सामना कीजिएगा, आप युद्ध कीजिएगा। विद्यमान रण पाई रिपु कायर कथी प्रतापु। अगर कोई ऐसा व्यक्ति जो कि युद्ध क्षेत्र में अपना बखान कर रहा है अपने शत्रु के सामने, तो वो कायर है, वो डरपोक है, वो कायर है। रण क्षेत्र में युद्ध करने के लिए होता है, बखान करने के लिए नहीं होता है। और तब से तो आप बखान किए जा रहे हैं। अगर आप हिम्मती हैं तो लड़िए उनसे, लड़ लीजिए। चौपाई, अगला चौपाई है, पांचवा चौपाई है, और इस, इस जो चौपाई में आपको छह चौपाई आपको पढ़नी है, और छह में भी आप पांचवा पे पहुंच गए हैं, एक और चौपाई बची है। तो ये अब देखिए क्या हो रहा है, अब, अब यहाँ पर सीता स्वयंवर में क्या चल रहा है। तुम तो कालू हाँक जनु लावा, बार बार मोही लागू बुलावा। अब लक्ष्मण जी कह रहे हैं कि आहे महामुनि, आप क्या कर रहे हैं, बार बार काल को हाँक करके मेरे पास लेकर के चले आ रहे हैं। बार बार आप मेरे को मरने मारने की धमकी दे रहे हैं, बार बार मारने की बात कर रहे हैं, मरने का बात कर रहे हैं। तो बार बार तो आप काल को क्या कर रहे हैं, बार बार मोही ला मेरे पास आप बुला ले रहे हैं काल को। सुनत लखन के बचन कठोरा, और इतना कठोर वचन जो लक्ष्मण जी ने बोला, इसको सुनते ही परसु सुधारी धरेउकर धोरा, अपने फरसे को सुधार करके अपने हाथों में लेकर के आए। तो परसु सुधारी धरेउकर धोरा, अपने फरसे को सुधार करके हाथ में इन्होंने ले लिया। अब जनी देई दोसु मोही लोगो, कटुबादी बालकू बज धोगो, बाल बिलोकी बहुत में बाचा, अब यहु मुरनी हार न साचा। कहने का मतलब है, सुनिए अब ध्यान से अब आप। अब जानी देई दोसु मोही लोगो, अब आप लोग सुनिए, अब हमको मत दोष दीजिएगा, अगर कुछ ऊंच नीच हुआ तो मेरे को दोष नहीं देना है। परशुराम जी बोलते हैं, अब जानी देई दोष मोह लोगो, अब आप लोग हमको दोष मत दीजिएगा। कटुवादी, ये बालक जो है ये बहुत कटुवादी है, ये बहुत कड़ा बोलता है, बहुत कड़वा बोलता है। कटुवाले, कटुवादी बालक बध जो जोगु, बध के, के लिए योग्य है, ये मरने योग्य है। बध जोगु, बध के योग्य है, मरने योग्य है। ये कटु बोलने वाला जो बालक है लक्ष्मण, ये मरने योग्य है, ये मरेगा, अब ये बचने वाला नहीं है। बाल बिलोकी बहुत में बाचा, बच्चा समझ करके हम उसको बहुत छोड़ दिए, अरे ये बच्चा है इसको छोड़ दो, बचपना में ये कुछ बोले जा रहा है, लेकिन अब नहीं, अब अगर कुछ भी हो जाता है मेरे को दोष नहीं देना है। अब जानी देई दोषु मोही लोगु, अब आप लोग हमको दोष मत दीजिएगा। कटुवादी बालक जो है ये बध करने के जोग है। बाल बिलोकी बहुत मन बाचा, बच्चा समझ करके हम बहुत सम, इसको संभाल लिए, अभी तक इसको छोड़ दिए। अब यहू मरनिहार न साचा, अब जो है अब ये मरने के मरने के में अब इसको कोई नहीं बचा सकता है, अब ये सचमुच मरने आ गया है, अब ये मर जाएगा, मार देंगे इसको। कौशिक कहा क्षमीय अपराधो, कौशिक कौन, तो ये कौन है, ये विश्वामित्र है। तो कौशिक बोले, कौशिक मतलब अचानक भी जब देखे कि परशुराम जी बहुत क्रोधित हो गए हैं और लक्ष्मण जी तो बाज भी नहीं आ रहे, ये भी चुप नहीं बैठ रहे हैं ना वही चुप बैठ रहे हैं। अब जो विश्वामित्र जो है ये कहे, हे मुनि क्षमा कीजिए। कौशिक कहा क्षमीय अपराध, इसके अपराध को क्षमा कर दीजिए, ये बालक है, ये इसके अपराध को क्षमा कीजिए। बाल दोष गुण गुना गुण गणही न साधु, गणना मतलब क्या करना है, उसको काउंट करना। तो बच्चों का जो दोष होता है बाल दोष, और उस, उसके जो गुण होते हैं, बच्चों का जो गुण होता है उसको उसको गिनते नहीं है। जो साधु होते हैं, साधु जो होते हैं बच्चे को दोष को नहीं गिनते हैं। आप क्षमा कर दीजिए, उसके अपराध को क्षमा कर दीजिए। खर कुठार में अकरुण कोही, आगे अपराधी गुरुद्रोही। अब जो मंजर है वो मंजर दिख रहा है। खर कुठार में मतलब कुठार जो है ये बहुत तेज धार वाला है, परशुराम के हाथ में जो कुठार है ये कैसा है? ये तेज धार वाला है। और अक्रून को ही मतलब, और ये जो है बहुत, जो जो गुरु जी हैं ये बहुत घोर क्रोध में है। तो हाथ में फरसा और क्रोध में गुरुजी मतलब परशुराम, और आगे अपराधी, और अपराधी कौन? तो लक्ष्मण। और गुरुद्रोही है, गुरु पे द्रोह, द्रोह का अपराध लगा है, गुरु पे द्रोह किया है इन्होंने, तो गुरुद्रोही और अपराधी सामने खड़ा है और हाथ में परशुराम का फरसा है और क्रोध में ये परशुराम जी हैं। तो अब ये जो तीनों जो है एकदम तीनों का संगम अब लग रहा है ऐसा कि अब कोई बचा नहीं सकता है लक्ष्मण को, मरने से अब कोई नहीं बचा सकता है। उत्तर देत छोड़ बिन मारे, केवल कौशिक सील तुम्हारे। तो जब कौशिक ने, विश्वामित्र ने कहा हे हे परशुराम इनको छोड़ दीजिए, ये अपराधी, इनके अपराध को क्षमा कीजिए, क्योंकि जो गुरु जो लोग होते हैं ना, साधु लोग होते हैं, ये लोग बच्चों के दोष को गिनते नहीं हैं। इनका उत्तर दिए परशुराम, बोले कि चलो छोड़ दिए इनको, मतलब लक्ष्मण को नहीं मारेंगे, बिनु मारे उसको छोड़ दिए। क्यों छोड़े? केवल कौशिक यानी कि विश्वामित्र के प्रेम सील के कारण। तो केवल विश्वामित्र आपके प्रेम के कारण मैंने छोड़ दिया इनको, नहीं मारेंगे। चलो उत्तर देत छोड़हूं बिनो मोरे, बिना मारे उत्तर देंगे और छोड़ दिए। क्यों? क्योंकि हे विश्वामित्र आपका प्रेम और सील के कारण मैंने इसको छोड़ दिया। नाता यही काटी कुठार कठोरे, नहीं तो इसी कुठार से ना इसको काट देते, नहीं तो इसको काट देते। गुरु ही उरीन होत श्रम थोरे, और गुरु का जो ऋण होता है उस ऋण से भी ये निकल जाता। गुरु का ऋण है इनके ऊपर, लक्ष्मण के ऊपर, तो आगे लक्ष्मण जी बोलेंगे कि हाँ मेरे ऊपर गुरु का ऋण है, आगे के लाइन में दिया हुआ है। तो गुरु के ऋण से भी ये उबर जाएगा और ये इसको हम मार देते और गुरु के ऋण से भी उबर जाता, लेकिन छोड़ दे रहे हैं। हे विश्वामित्र आपके प्रेम के वजह से इसको छोड़ रहे हैं, नहीं तो हम छोड़ने वाले नहीं थे। ये जो हाँ मेरे हाथ में कुठार है इसको काट देता। अगला दोहा है कि गाधी सुनु, ये दोहा है, ये चौपाई में कुछ कुछ दो लाइन के दोहे भी दिए हुए हैं। तो आप दो, इसकी विशेषता है कि चौपाई के साथ साथ रामचरितमानस में दोहा भी दिया हुआ है। तो दो लाइन का जो दोहा है उसको भी देख लीजिए। गाधी सुनु का हृदय हसी मुनि, हरि अरई सूझ, अयमय खाड़ न अखमय अज हो, न बुझ अबूझ। मतलब कहने का मतलब है कि जो विश्वामित्र हैं।
हृदय में मन ही मन हंस रहे हैं। अब क्यों मुस्कुरा रहे हैं? मन ही मन मुस्कुरा रहे हैं और सोच रहे हैं। अब मन ही, मुनि ही हर, ये जो मुनि है, ये परशुराम परशुराम है, इनको जो चारों तरफ़ हरा ही हरा दिखाई दे रहा है, हरी अरई सूझ, मुनि ही हरी अरई सूझ, यानी कि चारों तरफ़ हरा हरा इनको दिख रहा है, बड़ी अच्छा दिख रहा है, लेकिन ऐसा है नहीं। और ये सोच रहे हैं कौन? परशुराम जी सोच रहे हैं मन ही मन कि ये जो परशुराम है, परशुराम नहीं सोच रहे हैं, विश्वामित्र सोच रहे हैं, ये जो परशुराम है इनको जो चारों तरफ़ ये हरा हरा नज़र आ रहा है, ये ऐसा तो है नहीं। क्यों? अयमय खाड़ न अखमय अजहो न बुझ अबूझ। ये जो सामने राम लक्ष्मण के रूप में जो खड़े हैं, ये कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, ये साधारण क्षत्रिय नहीं है। ये जो सामने जो खड़े हैं राम लक्ष्मण, ये साधारण क्षत्रिय नहीं है, ये लोहे के समान है फौलाद, और ये खाड़ खड़क के समान है, खाड़ के समान है, खाड़ खड़क के समान है। ये वो खाड़ नहीं है जो कि गन्ने के रस से बनता है और मुँह में डालते ही वो पिघल जाता है, वो खाड़ नहीं है, ये खड़क वाले खाड़ हैं, फौलाद है ये, और ये लोह के समान है। यानी और ये जो मुनि है ये समझ नहीं पा रहे हैं कि मेरे सामने ये राम लक्ष्मण के रूप में ये कौन खड़ा है। विश्वामित्र तो जानते थे कि राम लक्ष्मण जो है साधारण पुरुष नहीं है, साधारण क्षत्रिय नहीं है, तो मन ही मन सोच करके ये मुस्कुरा रहे हैं विश्वामित्र। अब ये जो चौपाई है आपका, इसी में दिया हुआ है कि यह लोहमयी खाड़ के समान, जैसे खड़क वाला खाड़ है, ये मुँह में लेके गल जाने वाला खाड़ नहीं है, ये प्रभाव, इनके प्रभाव को जो है परशुराम नहीं समझ पा रहे हैं। नेक्स्ट लाइन है, कहेऊ लखन मुनि सीलू तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। लक्ष्मण जी ने कहा, अब लक्ष्मण जी कहते हैं, हे मुनि, परशुराम जी को, हे मुनि आपके बारे में कौन नहीं जानता है, पूरे विश्व में तो आप विख्यात हैं। कहेऊ लखन मुनि सील तुम, हे मुनि आपका जो सील है, आपका प्रताप है, आपका जो ये, वो को नहीं जानत विद्युत संसार, पूरे संसार में विदित है ये, पूरे संसार में ये विख्यात है। माता पिता उरीन भय नी के, गुरु ऋण रहा सोचू बड़ जी के। माता पिता का जो ऋण है वो तो हम लोग उतार दिए, माता पिता का जो ऋण था, जो हम लोगों के ऊपर कर्ज था, उसको हम लोग उतार दिए। लेकिन अब एक ऋण बच गया है, वो ऋण बचा है कौन सा? गुरु का ऋण। अब कहिए तो उसको भी उतार ही देते हैं। लक्ष्मण जी बोले, अब बोलिए उसको भी उतार ही दे, उसका समय आ गया है गुरु ऋण भी उतारने का। तो माता पिता के ऋण से हम लोग उतार चुके हैं, गुरु ऋण रहा, अब गुरु ऋण हम लोगों के पास रह गया है। सोच रहे हैं बड़ जी के, अब हम लोग ऐसा सोच रहे हैं कि मतलब इसको भी हम लोग कब उतार दें। सो जनु हमरे ही माथे काढ़ा, दिन चली गए ब्याज बढ़ बढ़ा। अब ये जो हमारे मन मतलब मत्थे बढ़ा बढ़ा हुआ है, ये जो गुरु का ऋण जो है, बोझ, कोई भी ऋण होता है बोझ के समान होता है ना, तो ये हमारे मत्थे मढ़ा हुआ है ये गुरु का ऋण। बहुत दिन बीत गया, पहले ये उतार देना चाहिए था, अब इसका ब्याज भी तो बढ़ रहा है, ये ऋण का ब्याज भी बढ़ रहा है, इससे ब्याज भी बहुत बढ़ गया है। यहाँ लिखा हुआ है दिन चली गए, बहुत दिन बीत गया, ब्याज बढ़ गया है, और अब अनिय व्यवहारिय बोलो, तुरंत दो मैं थैली खोलो। अब इतने जो लोग उपस्थित हैं इसमें से आप लोग में से कोई कहिए, कोई आप बताइए, हिसाब किताब कीजिए कि जो ऋण है इसका हिसाब किताब कर लो भाई, ये जो गुरु ऋण गुरु ऋण है ये अब नहीं चलेगा। अब किसी हिसाब करने वाले को बुला लाइए, अब बुलाइए तो मैं तुरंत थैली खोल करके दे देता हूं। अब इनका हिसाब कर ही दिया जाए। जब गुरु का ऋण का बात आ ही गया तो हमारे मत्थे भी मढ़ा हुआ था बहुत दिन से। ऐसा करते हैं, बहुत दिन बीत गया, ब्याज भी बहुत हो गया होगा, किसी आदमी को बुला लाइए जो कि हिसाब किताब कर दे कि कितना गुरु ऋण देना है, और हमारा भी थैली जो है ये खुला हुआ है गुरु ऋण देने के लिए। ऐसा लक्ष्मण जी कहते हैं, हमारे पास है थैली, चलो लुटा देंगे इनको, दे देंगे सब। सुनी कटु वचन कुठार कुठार सुधार, हाय हाय सब सभा पुकार। जैसे ही लक्ष्मण का ये बात सुने परशुराम, फिर उठ गया कुठार लेकर के मारने के लिए। सुनी कटु वचन कुठार कुठार सुधार, जैसे ही कटु वचन सुने लक्ष्मण का, फिर उठ गया मारने। लेकिन हाय सभा में हाय हाय की पुकार, ए रुको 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 रुको, अरे अरे क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, मार देगा ये। हाय हाय सब सभा, सभी सभा में लोग हाय हाय करना शुरू कर दिए। भृगुबर परसु देखाहु मोही, बिरप बिचारे बचहु नृप दोही। कहने का मतलब है कि यहाँ पर ब्राह्मण समझ, एक मिनट, लक्ष्मण जी के कड़वे वचन को सुन करके कुठार संभाला, सारी सभा हाय हाय करके पुकारने लगे। लक्ष्मण जी ने कहा, आप मुझे फरसा दिखा रहे हैं, भृगुवर यानी कि परशुराम, परशुराम आप हमको परसा फरसा दिखा रहे हैं। बिरबी बिचारे बचहु नृपदोही, आप मुझे और राजाओं के शत्रु मैं ब्राह्मण समझ करके आपको बचा रहा हूं। इनका लक्ष्मण जी का कहना था, परशुराम जी आप हमको फरसा दिखा रहे हैं और आपको हम ब्राह्मण समझ के बचा रहे हैं कि आप ब्राह्मण हैं, और हमारे कुल में कहा गया है कि ब्राह्मण पे उनको मारना नहीं है, नहीं तो पाप लगेगा। तो हमारे कुल में ये मना है आपके ऊपर हाथ उठाना, तो हम आपको ब्राह्मण समझ के बचा रहे हैं और बार बार आप फरसा लेकर के मेरे ऊपर उठ खड़े हो रहे हैं। मिले न कबहू सुभट रन गाढ़े, द्विज देवता धरही के बाढ़े। इनका कहना है कि आपको कोई रणवीर नहीं मिला, ये वो रणवीर सिंह वाला नहीं, रणवीर मतलब कि रण में वीर वाला, युद्ध क्षेत्र में वीरता दिखाने वाला, वैसा आपका का सामना आज के समय में नहीं हुआ है। लक्ष्मण जी कह रहे हैं कि मिले न का आपको कोई ऐसा कभी रण भूसुमट रण गाढ़े, मतलब कोई ऐसा रणवीर आपको नहीं मिला है, कोई ऐसा आपका सामना किसी से नहीं हुआ है। द्विज देवता घर ही बाढ़े, अपने घर में ही आप जो है अपना तेज दिखाते हैं, मतलब कि क्या बोलते हैं, अपने कुआं का मेढक होना। नहीं, आ, आपको कभी रणधीर बलवान वीर नहीं मिला है। हे ब्राह्मण देवता, आप घर ही में बड़े हैं, आप घर ही में बड़े हैं, थोड़ा बाहर का दुनिया देखिए, मेरे जैसे वीर लोगों का सामना कीजिए, आप घर में बड़े हैं। ये सुनकर अनुचित है, अनुचित है कह करके सारे लोग खड़े हुए हैं। सारा लोग वहां पे खड़ा हो गया सभा में, कहता हुआ कौन क्या से कहा, अनुचित है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, अनुचित है। तब श्री रघुनाथ जी ने इशारे से लक्ष्मण जी को रोक दिया। अब लक्ष्मण जी का बारी था, इतना चीज हो गया राम लक्ष्मण के बीच में, अब आए राम, लक्ष्मण और परशुराम के बीच में अब आए राम जी। इशारा से रोकी, अब रुको, अब आगे मैं नहीं बढ़ना, अब हम आते हैं। तो तब श्री रघुनाथ जी ने इशारे से लक्ष्मण जी को रोक दिया। लेखन उतर आहुति सरित भृगुबर कोपु कुसानो, बढ़त देखी जल सम वचन बोली रघुकुल भानु। तो कहने का मतलब है लक्ष्मण जी के उत्तर से, और ये आहुति के समान था ना, यज्ञ में आहुति दिया जाता है तो और कैसे आग जो है लहलहा के उठता है, लोग बोलते हैं ना आग में घी डालना, तो इनका जो बोली था लक्ष्मण जी का, ये आग में घी के समान था कि घी डाले जा रहे हैं और वो दम आग और हलहला के उठ रहा है। राम जी को लगा कि अब ये अति हो रहा है, अब रुक जाना चाहिए लक्ष्मण को। इशारा से उन्होंने लक्ष्मण को रोका। लक्ष्मण जी के उत्तर से जो एक आहुति के समान था, परशुराम जी के क्रोध रूपी अग्नि को बढ़ते देख करके आहुति दे जा रहे हैं लक्ष्मण जी, और इनका क्रोध रूपी अग्नि बढ़ रहा है, इसको देख करके रघुकुल के सूर्य श्री रामचंद्र जी जल के समान एकदम शांत शीतल करने वाले वचन बोले। अब राम जी अपने वचन को बोलते हैं। अब क्या बोलते हैं इसके आगे आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है, इतना ही आपको पढ़ना था। और ये आपका सारा चौपाई जो छह चौपाई है ये आप लोगों का सारा समाप्त हुआ। और ये राम लक्ष्मण का, राम लक्ष्मण का जो संवाद था परशुराम के साथ, राम सीता, ये सीता के स्वयंवर के समय में, उसके बाद ही इन लोगों का विवाह हो जाता है। और इसके बाद के जो घटनाएँ थी वो आपको नहीं पढ़नी है, ठीक है ना। इतना ही आपको। तो कैसा लगा आप लोगों को? ये पहली बार पढ़ रहे थे, पहले पढ़ चुके थे, पहली बार पढ़ रहे थे। एक बार और फिर कभी इसको रीड करा देंगे, ऐसे तो कई बार इसको रीड बता चुके हैं, एक बार और मैं आपको पढ़ा दूँगी। हाँ, ये हिंदी का करा देंगे पहले एक दो चार चैप्टर, तो दूसरा चैप्टर आपका खत्म हुआ। कल की क्लास में आप लोग क्वेश्चन आंसर कर लीजिएगा। तो क्वेश्चन आंसर मेरा रेडी है। जैसे कि पहला प्रश्न है, तो कल की क्लास में हम लोग प्रश्नोत्तर करेंगे, तो क्योंकि इसमें ज्यादा प्रश्न है, लगभग पचास प्रश्न आपको करने को मिलेगा इसी चैप्टर से। अब क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है देखिए, परशुराम के अनुसार लक्ष्मण इनमें से क्या है? मूर्ख है, कुबुद्धि है, कुटिल है, या उपयुक्त सभी है? क्या आंसर होगा? उपयुक्त सभी होगा ना। तो कथा ये नहीं पढ़े होते, ये चौपाई नहीं सुने होते तो आता आंसर नहीं आता। तो ये उनके परशुराम के अनुसार जो राम, ये जो लक्ष्मण है, ये मंद बुद्धि है, मूर्ख है, कुटिल है, कुबुद्धि है, इनके पास बुद्धि नहीं है, आप बहुत निडर हैं, और भी बहुत सारा चीज इनको कहते हैं। तो और उदंड है, उदंड भी बोले थे ना कि उदंड भी है, तो वो सब दिया रहे तो ये सभी इनके समान है। अब लिखा है अगला जो प्रश्न है, सूरवीर को अपनी शूरता डैश में प्रदर्शित करनी चाहिए, कहां पर? स्वयंवर के समय में, या अपने को औरों से बड़ा बताने के समय में, या युद्ध भूमि में, या फिर राजभवन में। सूरवीर को अपना शूरता कहाँ, शूरता कहाँ दिखाना है? युद्ध भूमि में ना। तो लिखा हुआ था ना इस चौपाई में कि सूरवीर युद्ध भूमि में अपनी शूरत, सूरत को दिखाते हैं, अपने वीरता को दिखाते हैं युद्ध भूमि में। और यहाँ ये जगह जो है, ये युद्ध, ये अगर आप हैं यहाँ पर परशुराम जी, अगर आप बहुत इतना क्रोध आ ही रहा है आपके सामने मैं जो खड़ा हूँ, तो आप अपनी वीरता का प्रदर्शन कीजिए। आप ही अपने बारे में बखान क्यों किए जा रहे हैं, अपने मुंह में मियाँ मिट्टू ही बने जा रहे हैं। तो सूरवीर को अपनी शूरता कहाँ दिखानी चाहिए? युद्ध भूमि में। तुम तो कालू हाँक जनु लावा, पंक्ति में निहित अलंकार, अलंकार के बारे में हम लोग कल भी जानेंगे। लक्ष्मण के लिए परशुराम ने गधी सुनु का प्रयोग किसके लिए किया था? देखिए एक वर्ड आया था गधी सुनो, कौशिक, ये गधी सुनो, गधी सुनो वर्ड इस्तेमाल किया गया था ये पर विश्वामित्र के लिए। अब चलिए वो वर्ड पे हम लोग चलते हैं जहां पर इस वर्ड को दिया गया था, बहुत ज्यादा दूर नहीं था।
गधी सुनो। लिखा है ना कि गधी सुनो का हृदय हँसी मनिहाई। मतलब ये जो विश्वामित्र हैं, उनको ही गधी सुनो कहा गया। विश्वामित्र जो हैं, ये मन ही मन हंस रहे हैं। हृदय से हंस रहे हैं कि ये जो मुनि जो है, ये जो सब जगह हरा हरा इनको समझ में आ रहा है, ऐसा है नहीं। ये जो राम लक्ष्मण है, ये समान, सामान्य ये नहीं है, क्षत्रिय नहीं है। ये अमय, ये खाड़ के समान, ये खड़क के समान है, ये लोहा के समान, ये फौलाद है और ये मतलब इनको वो समझ नहीं पा रहे हैं। तो ऐसा है यहाँ पर। चलिए तो अगली क्लास में आप लोग ये इसी तरीके के प्रश्नोत्तर जो है आप लोग कीजिएगा। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग एक क्वेश्चन और आप लोग से पूछ ही लेते हैं। चलिए, यहाँ इससे बताइएगा, ये जो राम लक्ष्मण संवाद आपने सुना, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, इसमें किस रस की प्र, प्रधानता है? हास्य रस, करुण रस, शांत रस या वीर रस? शांत रस था। वीर रस था ना? इसमें वीरता का प्रदर्शन हो रहा था। ये बोल रहा था हम वीर तो वो बोल रहा था हम वीर। तो वीर रस का प्रदर्शन था राम लक्ष्मण संवाद में। एक कुछ और प्रश्न ले लेते हैं। तो कल की क्लास में इसको आप लोग सब कर लीजिएगा। शिव जी के धनुष तोड़ने वाले की तुलना परशुराम ने अपने किस शत्रु से की है? इनका कोई शत्रु था पहले का, जिसको बोल रहे थे कि उनकी भुजाओं को मैंने काट डाला था? कौन थे शत्रु? हाँ? सहस्त्र बाहु बिल्कुल। इन्होंने दो बार ज़िक्र किया है। सहस्त्र बाहु के वो उसके समान मेरा शत्रु है। या सहस्त्र बाहु के तो भुजाओं को मैंने काट डाला था। बोले थे ना? तो सहस्त्र बाहु एक शत्रु थे इनके और उनके बारे में इन्होंने बड़े वर्णन किया है इस कथा में और इसकी तुलना दी है। राम ने धनुष किस धोखे से छू लिया था? क्या समझे थे राम ने धनुष को? चलिए, कि धनुष बहुत मज़बूत है, कि धनुष एकदम नया है, कि धनुष में उससे उठेगा नहीं या धनुष बहुत भारी है। धनुष जो है वो एकदम नया है। उनको यही धोखा लगा ना कि धनुष तो नया है। हाँ उनकी आँखों से धोखा हो गया उनके नयन से कि उनको लगा कि अरे ये धनुष तो एकदम नया है, लेकिन उठाए तो वो टूट गया। उनको क्या पता था कि टूट जाएगा, इसमें उनकी तो गलती है नहीं। और यही समझा रहे थे लक्ष्मण जी परशुराम को, लेकिन ना तो परशुराम समझने वाले थे और ना ही लक्ष्मण जी समझने वाले थे। तो राम ने ने धनुष को किस धोखे से छू लिया था? उनको ऐसा लगा था कि ये धनुष एकदम नया है। चलिए सुमित्रा जी, लालचंद जी, मिथाली मिथाली महतो जी, अजय उरांव जी, विनय दास जी, अगर ये प्लेलिस्ट में ये सारे वीडियो आपको यूट्यूब पर मिल जाएँगे। अगर मान लीजिए प्लेलिस्ट आपको देखने में दिक्कत हो रही है या कोई भी समस्या आ रही है, सारे वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। अगर दिक्कत हो रही है तो ये अपना ऐप है स्टडी विथ Smriti वाला, इस ऐप को डाउनलोड कीजिए स्टडी विथ Smriti, वहीं पर ये सारे क्लासेज जो हैं वहां पर एक बना हुआ है त्रिशूल बैच, उसमें आप ले लीजिएगा।
तो चलिए अब हम लोग क्लास को शुरू करते हैं और क्वेश्चन आंसर करते हैं राम लक्ष्मण परशुराम संवाद। और यहाँ मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर उस वीडियो को आपने सारा देखा है, ये सारे क्लास को किए हैं, तो इसका आंसर भी आप लोग जरूर कीजिएगा। जहां नहीं आएगा वो मैं आपको समझाते हुए चलूंगी पूरा, और फिर से एक बार एक पूरे अच्छे से। परशुराम के अनुसार लक्ष्मण इनमें से क्या है बताइएगा, क्या है इसमें? मूर्ख है, कुबुद्धि है, कुटिल है, क्या है? इनमें से सभी क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी जो है ये सही आंसर है। ये जो है उपयुक्त सभी, यही सही आंसर है कि राम लक्ष्मण परशुराम संवाद में चूंकि जो परशुराम थे वो उनके अनुसार लक्ष्मण जी मंद बुद्धि, कुटिल है और फिर क्या है, कुबुद्धि है। तो ये इसमें से सभी इसका आंसर हो जाएगा। और फटाफट आंसर कीजिएगा। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, कैसे हो आप सभी? देखिए ज्यादा से ज्यादा इसको ये आप लोग शेयर कीजिए ताकि जो हिंदी वाले बच्चे हैं वो सभी यहाँ पर जुड़ जाएं। चलिए अब अगला प्रश्न है कि सूरवीर को अपनी सुरता प्रदर्शित करनी चाहिए किस समय में? शूरवीर युद्ध भूमि में ना, सूरवीर को अपनी सुरता कहाँ प्रदर्शित करनी चाहिए? तो युद्ध भूमि में। जो आपने पढ़ा पिछले कक्षा में, उसमें आपने ये चीज पढ़ा था, जो सूरवीर होते हैं उनको अपनी वीरता कहाँ प्रदर्शित करनी होती है? युद्ध युद्ध में। और जो सूरवीर नहीं है, जो सिर्फ बड़ी बड़ी बातें करते हैं और डींग हाँकते हैं, तो वैसे लोग जो हैं वो अगर रण रण क्षेत्र अगर आता है तो रण क्षेत्र में वो सिर्फ अपनी डींग हाँकते हैं, सिर्फ अपना बखान करते हैं। और वीर पुरुष जो होते हैं वो लड़ाई लड़ते हैं, वो करनी करते हैं, वो कर्म करते हैं। ऐसा आपने इस चौपाई में आपने पढ़ा है। अगला है कि तुम तो काल हाथ जानो लावा, पंक्ति आप देखिए, चूंकि आप अलंकार पढ़े नहीं है इसीलिए इसका आंसर आप नहीं कर पाएगा, लेकिन अलंकार और छंद ये सब आपको पढ़ना है हिंदी वाले में। तो हिंदी में मैं आप लोग को पढ़ाऊंगी, बहुत जल्दी आपको ग्रामर का भी क्लास शुरू होगा। और चलिए क्वेश्चन आंसर करते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं, क्योंकि इसके बारे में आपको पता नहीं है इसमें से कौन से अलंकार होंगे, तो इसको हम लोग स्किप करते हैं। आपने पढ़ा भी नहीं है अलंकार। परशुराम ने गधी सुनो, क्या नाम है? गधी सुनो, गाधी सुनो का प्रयोग किसके लिए किया है? क्या उन्होंने स्वयं के लिए किया, विश्वामित्र के लिए? एक और शब्द का उन्होंने प्रयोग किया था पिछले कक्षा में आपने पढ़ा, वो कौन कौन सा शब्द था? कौशिक। तो ये ये शब्द अगर ये ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि परशुराम ने विश्वामित्र के लिए किस शब्द का प्रयोग किया, ऑप्शन में कौशिक भी दिया रहेगा तो भी सही है, गाधी सुनु दिया रहे तो ये भी सही है, तो ये भी वो संभव है, ये भी सही है। पांच रुपए का बैच कहाँ मिलेगा? देखिए पांच रुपए का बैच का नाम है झारखंड वाली, झारखंड वाली नाम है पांच रुपए के बैच का। और ये पांच रुपया, और ये आपको क्या मिलेगा? तो ये Dhurina App पर, इस ऐप को डाउनलोड कीजिए, D H U R I N A, ये ऐप पर, और मात्र पांच रुपए में।
चलिए, विश्वामित्र के लिए देखिए, विश्वामित्र के लिए गाधी गाधी सुनु शब्द जो है, इसका शब्द का इस्तेमाल किया गया है। देखिए, आपने जो चौपाई पिछले क्लास में पढ़ी थी, उसमें खाड़ पढ़े थे ना? खाड़। तो यहाँ लिखा हुआ है, अयम खाड़ न ऊख में। इस पंक्ति में अलंकार कौन सा है? तो इसमें श्लेष अलंकार है, और चूँकि अलंकार चूँकि आप पढ़े नहीं है तो इसको हम लोग जानेंगे कि किस तरीके से ये श्लेष अलंकार है। एक शब्द के कई मतलब यहाँ पर निकल रहे हैं, जैसे कि खाड़ मतलब एक खाड़ होता है जो जिसको कहते हैं खड़ग, तलवार। और एक खाड़ जो होता है उसको कहते हैं जो ये गन्ने से के रस से निकलता है, जैसे ही मुँह में डालते हैं वो गायब हो जाता है। तो इसमें श्लेष अलंकार है। अलंकार हम लोग पढ़ेंगे, जानेंगे आगे। राम लक्ष्मण परशुराम संवाद में किस छंद का प्रयोग हुआ है? इसमें चौपाई और दोहा, आप लोग देखें, दोहा भी दिया हुआ था और चौपाई भी दिया हुआ था। तो जहाँ पर दिया है चौपाई और दोहा, दोनों ही छंद का प्रयोग किया गया है। छंद अलंकार आपको पढ़ने हैं, अगले भाग में हम लोग करेंगे। देखिए, परशुराम के सिर पर अभी किसका ऋण शेष है? और उन्होंने बोला था परशुराम के सिर पर अभी किसका ऋण शेष है? तो ये गुरु का ऋण जो है ये शेष उनके ऊपर है। तो परशुराम के सिर पर अभी किसका ऋण शेष है? तो गुरु का। शिव जी को वो अपना गुरु मानते हैं, शिव जी उनके गुरु थे और श्री राम ने शिव जी के धनुष को तोड़ दिया, तो इनको लगा कि नहीं, गुरु दक्षिणा देना है, तो उनका हमको मद वध करना है जिन्होंने धनुष को तोड़ दिया है। लक्ष्मण ने ऋण चुकाने के लिए परशुराम से किसे बुलाने को कहा? और लक्ष्मण जी का भी कुछ ऋण था, तो परशुराम जी, ये लक्ष्मण जी ने किसे बुलाने को कहा है? ऑप्शन में है किसी मध्यस्थ को, हिसाब किताब के जानकार को, यही होगा ना कि किसी हिसाब किताब के जानकार को बुला लाओ। ये भी ऋण जो है चुका देते हैं और जो इसका थैला है वो भी खोल देते हैं, जितना लेना है ले लो। तो जो ऋण है उसको हम लोग चुका देते हैं। तो कोई हिसाब किताब के जानकार को बुलाइए। तो इस चौपाई में इसका अर्थ निकला था। तो ये किसका, किसको बुलाने की बात कही जा रही है? तो किसी हिसाब किताब के जानकार को। और ये भी आप देख रहे हैं कि कैसे क्वेश्चन राम परशुराम संवाद से कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद से। देखिए, अगला प्रश्न है कि लक्ष्मण के शब्द परशुराम के लिए क्या थे? क्रोधी रूप आग में जल के समान, शीतलता प्रदान करने वाला, जले पर नमक छिड़कने वाला, क्रोध रूपी अग्नि में घी की आहुति के समान, घी की आहुति के समान। बिल्कुल सही। जब लक्ष्मण जी बोल रहे थे और परशुराम जी के साथ संवाद चल रहा था, तो अब राम जी को ऐसा लग गया कि अब ये जो बोल रहा है इसको शांत कराना चाहिए, तो उन्होंने शांत कराया। उन ऐसा लग रहा था कि ये तो आहुति का काम कर रहा है लक्ष्मण का बोले, यानी कि ये क्रोधी रूपी अग्नि में घी की आहुति के समान है। तो लक्ष्मण के शब्द परशुराम के लिए क्या थे? तो क्रोध रूपी अग्नि में घी की आहुति के समान थे। ये पढ़े थे ना? ये चौपाई में आपने पढ़ा था। अगर ये तभी आप इसका आंसर कर सकते हैं जब आप पिछले वीडियो को देखे होंगे, पिछले क्लास को देखे होंगे, नहीं तो नहीं आंसर होगा। यही इसी रीजन से आपको चैप्टर पढ़ना होता है। बिना चैप्टर का केवल ऑब्जेक्टिव सोच लीजिएगा कि ऑब्जेक्टिव पढ़ के एग्ज़ाम निकाल ले तो संभव नहीं है। देखिए, अगला प्रश्न है कि राम के वचन परशुराम के लिए कैसा था? तो राम का वचन परशुराम के लिए कैसा था? जल के समान शीतल, शहद के समान मधुर, नीम के समान कड़वा या कड़वी ककड़ी के समान? कैसा था? राम का बात लास्ट में दिया था सबसे अंतिम लाइन में, जल के समान शीतल। जब राम जी रोके कि रुको, अब मुझे बोलने दो तो जब राम जी ने अपनी बोली शुरू की तो वो एकदम जल के समान शीतल उनकी बोली लगी। तो परशुराम जी के लिए वो जल के समान शीतल बोली थी। राम जी का जो शब्द था वो जल के समान शीतल था। चलिए, आप लोग अगर कोई भी चेटेट हो गया या फिर कोई भी अगर कोर्स को लेना है, कल लीजिएगा, आज नहीं लीजिएगा। चलिए, अगला है कि अगला प्रश्न है, इस, ये इसको रहने देते राम लक्ष्मण इस संवाद में कौन से रस की प्रधानता है? किस रस की? श्रृंगार रस की या फिर हास्य रस की, करुण रस की, क्या शांत रस की, कौन होगा? वीर रस की प्रधानता है। राम परशुराम संवाद में अगर कोई रस है तो वो वीर रस की प्रधानता है। तुलसीदास का जन्म कब और कहाँ हुआ था? मैंने लेखक परिचय में बताया है। तुलसीदास का जन्म कहाँ हुआ था? तुलसीदास का जन्म 1532 में उत्तर प्रदेश के बांदा में हुआ था। और भी एक अलग मान्यता है कि कुछ लोग मानना है, कुछ का विद्वानों का मानना है इनका जन्म एटा में हुआ था और कुछ विद्वान का मानना है कि इनका जन्म बांदा में हुआ था। और ये उत्तर प्रदेश में ही है, वर्ष था 1532 ईस्वी, ऐसा माना जाता है कि 1532 में तुलसीदास का जन्म हुआ था। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है कि तुलसीदास किस शाखा के प्रतिनिधि कवि थे? अगर उन्होंने रचनाएँ रची तो क्या कृष्ण के लिए रची या शिव के लिए रचनाएँ रची या दुर्गा के लिए रची रचनाएँ? तो यहाँ बल्लभ मार्गी शाखा, शिव मार्गी शाखा, कृष्ण मार्गी शाखा या राम मार्गी शाखा? तो राम मार्गी शाखा के लिए रचनाएँ रची ना, क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। तुलसीदास किस शाखा के प्रतिनिधि कवि थे? राम मार्गी शाखा के थे। ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, ये सही है। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? तो रचना में भी आपको मैंने बताया है लेखक परिचय में कि तुलसीदास ने कौन कौन सी रचनाएँ रची हैं, तो उसमें आपने पढ़ा रामचरितमानस लिखे हैं, कवितावली इन्होंने लिखा है, विनय पत्रिका इन्होंने लिखा है, लेकिन नहीं लिखा है तो उन्होंने क्या नहीं लिखा है? तो उन्होंने सुदामा चरित्र नहीं लिखा है।
दो लाख होने वाला है। जी विक्रम जी, मात्र कितने बच गए हैं? एक देखिए, आप मोबाइल लाए हैं? देखिए, नहीं, आपको नहीं दिखेगा, मैं ही देख के बताती हूँ, आपको सिर्फ़ एक निन्यानवे दिखेगा। मैं बताती हूँ, दो लाख में अभी कितने बचे हुए हैं, दो लाख होने में, आज हो जाएगा। सिक्सटी और बचे हुए हैं, साठ। और बहुत लोग अभी सब्सक्राइब किया है, अभी जो आप लोग देख रहे हो वीडियो, आप में से बहुत लोगों ने सब्सक्राइब किया है। अब मात्र साठ सब्सक्राइबर हम लोग दूर हैं, सिक्सटी। तो उल्टी गिनती शुरू है, आज हो जाएगी थोड़ी देर में। इवनिंग का बैच लेकर के आऊँगी ऑब्जेक्टिव के, तो उसमें ज़रूर हो जाएँगे। तो उस समय में हम लोग थोड़ा सा सेलिब्रेट कर लिया जाएगा, और जो केक वगैरह का सेलिब्रेशन होगा वो कल होगा। अभी गए हैं सारे स्टूडेंट ऑर्डर देने के लिए, तो केक वाला सेलिब्रेशन कल होगा, बाकी का और सब हम लोग। इनमें से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? तो रामचरितमानस, सुदामा चरित, कवितावली और विनय पत्रिका। तो सुदामा चरित को लिखे हैं नरोत्तम दास। किसने लिखा है? नरोत्तम दास ने लिखा है। पार्टी भी मिलेगा, आइए इंस्टीट्यूट में। चलिए कल आइए, कल बारह बजे। शिव जी के धनुष तोड़ने वाले की तुलना परशुराम ने अपने किस शत्रु से की है? तो किससे तुलना किए हैं? कौन से शत्रु से परशुराम ने अपनी तुलना की है? सहस्त्रबाहु, घटोत्कच, कर्ण और दुर्वासा ऋषि। क्या हो जाएगा आंसर? सहस्त्रबाहु। इनके एक शत्रु थे सहस्त्रबाहु, इनकी भुजाओं को इन्होंने काट डाला था। यही बोले थे ना कि इसके तो भुजाओं को मैंने, मेरे फरसा ऐसा है, इस फरसे से मैंने भुजाओं को काट डाला था, और तुम तो मेरे सहस्त्र बाहु के शत्रु के समान हो। सेवक तो वो होता है जो सेवकाई करता है। तो नहीं बोले कि दास मतलब दास हम को, को, वही धनुष तोड़ा होगा जो कोई आपका दास होगा। तो बोले दास तो वो होता है जो हमारा सेवा करेगा, और शत्रु वाला काम किए हो तो शत्रु हो। जैसे सहस्त्र बाहु मेरा शत्रु है, वैसे तुम भी मेरे शत्रु हो। तो परशुराम जी का ऐसा संवाद था। देखिए, राम ने धनुष किस धोखे से छू लिया था? उनको क्या लगा था कि उन्होंने धनुष को छू लिया? कि धनुष बहुत मजबूत है, कि धनुष एकदम नया है, कि धनुष उससे उठेगा नहीं, कि धनुष बहुत भारी है। क्या हो जाएगा आंसर? धनुष जो है ये एकदम नया है। राम जी के नयनों को ऐसा लगा ये जो धनुष है ये बहुत नया है एकदम, और नया समझ करके उन्होंने धनुष को उठाया और धनुष जो हो गया वो टूट गया। और इस, इससे उसमें राम की क्या गलती है, ऐसा कहा गया। इसमें राम की क्या गलती, राम के नयनों ने तो धोखा खाया, एकदम नया समझ बैठे। तो राम ने धनुष को किस धोखे से छू लिया था? वो धनुष एकदम नया है, याद रहेगा ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पे आते हैं। परशुराम ने अपने भुजाओं के बल से डैश कर दिया, क्या कर दिया? धरती को क्षत्रियों से रहित कर दिया, पृथ्वी को राजाओं से रहित कर दिया, या फिर क्षत्रियों का पालन किया, गरीब लोगों की सहायता की, या विश्व का विजय किया। क्या किया?
पृथ्वी को, धरती को क्षत्रियों से रहित कर दिया। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए जो है ये सही है, क्योंकि उन्होंने कहा कि मेरा ये जो फरसा है, हमने इस फरसे से या मैंने क्या किया है, इस धरती को क्षत्रियों से रहित कर दिया है, और बहुत बार तो मैंने ब्राह्मणों को सौंप दिया, और नहीं तो सहस्त्र बाहु के जो बाहुजाएं हैं मैंने उसको तक काट डाला। मेरा क्रोध ही इतना ज्यादा है और मेरे फरसा में इतना दम है और मेरे क्रोध इतने ज्यादा हैं, इस चौपाई ने परशुराम जी ने कहा। तर्जनी देख करके कौन मर जाता है? कायर व्यक्ति, कुम्हड़ बतिया, अहंकारी व्यक्ति या काशी फल? क्या हो जाएगा? कुम्हड़ बतिया। तो कोहड़ा का इसमें कहा गया है, तुलना किया गया किससे? तो कोहड़ा के बतिया से। आप लोग खाए हैं कि नहीं कोहड़ा? तो कुम्हड़ बतिया से तुलना खाए हैं? कोहड़ा नहीं खाए हैं? पीला रंग का होता है, उसी को कोहड़ा कहते हैं ना, कोहड़ा का बतिया, कोहड़ा, हम लोग तो उसी को कोहड़ा बोलते हैं। और कहीं कहीं पर कद्दू को भी लोग कोहड़ा बोलते हैं, सही बात है कि नहीं? अब आ, ये ये यहाँ जो कोहड़ा बोला जा रहा है, ये किस कोहड़ा की बात की जा रही है, आप बताओगे? मैम क्वेश्चन पहचान पढ़ने पढ़ने पढ़ना ही पढ़ नहीं पढ़ पा रहे हैं आप क्वेश्चन। तर्जनी देख करके कौन मर जाता है? तो कुम्हड़ बतिया। उनका कहना था कि आप क्या समझे हो, फूंक मार करके पहाड़ उड़ा दोगे, और कुम्हड़ बतिया हैं हम लोग कि तर्जनी देखते हुए मर जाएँगे, ऐसा थोड़ी ना है। आप आइए, आपको अभी तक कोई रणवीर पुरुष नहीं मिला था, आप घर ही में महान बनते हैं, आपको मेरे जैसा आदमी इंसान नहीं मिला आपको, इसीलिए आप कुछ भी बोले जा रहे हैं। हम तो लिहाज कर रहे हैं आपका कि आप ब्राह्मण हो, आप यज्ञोपवीत धारण किए हो, तो आपका तो हम लिहाज कर रहे हैं, लेकिन आप है कि कुछ भी बोले जा रहे हैं। तब राम जी को बीच में आना पड़ा। तर्जनी देख करके कौन मर जाता है? तो कुम्हड़ बतिया। इसमें कुम्हड़ बतिया से तुलना की गई है। रघुकुल के लोग किन किन पर दया करते हैं? किस किस पर दया करते हैं रघुकुल के रोग लोग? तो गरीबों पर, महिलाओं पर, ब्राह्मणों पर, या फिर देवता, ब्राह्मण, ईश्वर, भक्त, गाय। क्या हो जाएगा? क्या आपको बताया गया कि उनका क्या? हाँ,
देवता ब्राह्मण ईश्वर।
ये ऑप्शन नंबर डी जो है ये सही है। रघुकुल के लोग जो हैं किन किन पर दया करते हैं? तो ये देवता पर दया करते हैं, ब्राह्मणों पर, ईश्वर के भक्त और गाय पर ये लोग दया करते हैं। और कहने का तात्पर्य ये था लक्ष्मण जी का कि ये बार बार बात बात में आप ये कुल्हाड़ी, फरसा ये क्यों दिखा रहे हैं, तीर धनुष? क्योंकि हम लोग तो कहा गया है हम लोग को जिस ऐसे कुल से आते हैं कि जिस कुल में देवता, ब्राह्मण, ईश्वर, भक्त, गाय, ये सब पे हम लोग हाथ नहीं उठाते हैं। अगर आप रुक गया क्या दिख रहा है ना?
अगर आप जो हैं, अगर मेरे को मारते भी हैं तो भी हम लोग आपके पैर पर आकर के गिर जाएँगे, क्योंकि हम लोग आपके साथ लड़ाई नहीं लड़ सकते, नहीं तो पाप पड़ेगा। अगर आप से हार भी जाते हैं तो भी हम लोग का जो है मतलब गलत प्रभाव पड़ेगा। तो हम लोग आपका मतलब आपका बोली जो है हमारे लिए वही बहुत बड़ी बात है। ये बार बार आप धनुष और ये फरसा ये जो दिखा रही है सही बात नहीं है। हम लोग देवता, ब्राह्मण, ईश्वर, भक्त, गाय, इन सब पर दया करते हैं, ये दया के पात्र हैं। तो यह कौन कहता है कि धनुष तोड़ने वाला तुम्हारा ही कोई दास होगा? ये किसने कहा? ये लाइन किसने कहा था कि ये जो धनुष तोड़ा, हाँ? राम कहे, राम ने कहा, लक्ष्य, ये कौन कहा कि धनुष तोड़ने वाला तुम्हारा ही कोई दास होगा, विश्वामित्र या परशुराम? तो ये राम जी कहे कि ये धनुष तोड़ने वाला आपका ही कोई दास होगा। तो फिर क्रोध से परशुराम जब बोले तब लक्ष्मण जी बोले क्या बात है, हमसे कहिए। नहीं बोले क्या बात है, हमसे बोलिए कि क्या प्रॉब्लम है आपको। अगर ये पुराना धनुष था, ये टूट ही गया तो क्या लाभ क्या हानि। आ, वो राम जी का इसमें क्या दोष है, क्योंकि राम जी तो इनको नया समझ करके उठा लिए थे, आई तो निकला पुराना और टूट गया, इसमें राम जी की क्या गलती है? तो लक्ष्मण जी ये बात बोले थे। लक्ष्मण द्वारा परशुराम को कायर बताने पर, देखिए लक्ष्मण के किस बात से परशुराम जो है क्रोधाग्नि भड़की, मतलब गुस्सा हो गया परशुराम, किस बात पर? लक्ष्मण ने परशुराम को कायर बताया, शिव जी को धनुष को धनु ही कहा बिना बात के बोलने पर, और लक्ष्मण द्वारा धनुष तोड़ने पर। क्या होगा इसका सही आंसर बताइएगा? धनु ही कहा ना, इसी पे होगा ना, तो ऑप्शन बी जो है ये सही है। देखिए शिव जी का जो धनुष था, उनका क्या कहना था लक्ष्मण जी का कि अरे बचपन में तो ऐसे हम लोग कितने सारे धनु ही को तोड़ दिए हैं, क्योंकि हम लोग उसी से सीख, वही सीखते आए हैं, धनुर्विद्या लिए हैं, तो बचपन से हम लोग कितने सारे धनुष को तोड़े हुए हैं, और इसी धनुष पे आपको क्या ममता है, ऐसा क्या इस धनुष में है जो आप इतना क्रोध कर रहे हैं, खामखा आप क्रोध कर रहे हैं, ये तो पुराना धनुष था, टूट गया तो टूट गया। तो इसी पर भड़क गया परशुराम कि अरे तुम इस धनुष का तुलना तुम धनु ही से कर रहे हो, और धनु ही मतलब होता है छोटा धनुष, और ये पूरे विश्व में विख्यात शिव जी का ये धनुष है, ऐसे ही बोले ना, पूरे विश्व में विख्यात ये शिव जी का धनुष है, और तुम उसका तुलना धनु ही से कर रहे हो। इसी उसके उसी पर वो गुस्सा हो गया कि अरे बाप रे, ये तो तुच्छ समझ रहा है, ये तो शिव जी का धनुष को ये तुच्छ समझ रहा है। राम ने जिस धनुष को तोड़ा वो किसका था? राम ने जिस धनुष को तोड़ा है वो किसका मतलब वो धनुष किसका था? लक्ष्मण जी का था, परशुराम का था, राजा जनक का था, तीनों लोग के स्वामी शिव जी का था। किसका था ये धनुष? तो ये तीनों लोग के स्वामी क्या इनको बोला जाता है? तीनों, ऐसे गलत आँख बना दिए है, नहीं, ऐसे आँख बनता है। चलिए, तीनों लोग के स्वामी कौन है? तो शिव जी। इनका ही त्रिनेत्र होता था ना, ये त्रिनेत्र, ये तीनों लोग के स्वामी हैं और ये इनका नाम क्या है? ये शिव हैं। और शिव जी का ही धनुष जो है, राम ने जिस धनुष को तोड़ा वो किसका था? तो तीनों लोग के स्वामी शिव जी का ये धनुष था। तो जिन्होंने आंसर किया है डी, ये बिल्कुल सही आंसर है डी, एकदम सही है। चलिए, शिव जी का ये धनुष था। अगला, ये लास्ट क्वेश्चन है, भृगुकुल केतु कौन है? ये लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यहां लिख देते हैं भृगुकुल केतु, ये किसे कहा गया है? श्री राम को, लक्ष्मण को, श्री विश्वामित्र को, परशुराम को, किसको कहा गया है? हाँ बिल्कुल सही है, जिन्होंने आंसर किया डी, आपने आंसर किया डी यानी कि परशुराम, ये बिल्कुल सही है, भृगुकुल केतु। और क्लास में हम लोग आज की जो कहानी पढ़ने वाले हैं ये गद्य भाग की है, ये बाल गोविंद भगत। जैसा मैंने पिछले क्लास में आपको बताया था कि बाल गोविंद भगत ये कहानी है, इसमें जो मुख्य पात्र हैं वो है बाल गोविंद। अब इनकी कथा में क्या क्या और भी ज्यादा डिटेल है, चूंकि कहानी है पहले ही मैं बता दूंगी तो सारा इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा। तो कहानी को पहले पढ़ना है किस तरीके से, तो इसके जो लेखक हैं इनके परिचय से, और यहाँ से भी क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछे जाएंगे और क्वेश्चन किस तरीके से आएंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी जैसे ही ये चैप्टर समाप्त होता है। कोशिश रहेगी इस आज की क्लास में पूरी कहानी मैं आपको बता दूं। तो बाल गोविंद भगत क्षितिज भाग दो का, और लेखक इसके हैं राम वृक्ष बेनीपुरी। क्या ना लेखक है? तो बाल गोविंद भगत के लेखक कौन है? तो ये है राम वृक्ष बेनीपुरी। इनका जन्म हुआ था 1899 में, 1899 में इनका जन्म हुआ था। और ये कहाँ पर? तो बेनीपुर में। बेनीपुर जो है वो भारत के बिहार जिले में मुजफ्फरपुर में ये गांव है। Thank you. Muzaffarpur में एक गांव है और ये गांव है बिहार में बेनीपुर, यहीं पर इनका जन्म हुआ था। तो यहाँ से भी प्रश्न आ सकता है कि राम वृक्ष बेनीपुरी का जन्म कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था? तो बेनीपुर में। और इन्होंने कहाँ तक की पढ़ाई की थी? तो इन्होंने दसवीं तक की पढ़ाई की थी, की थी। दसवीं तक ये पढ़ाई करे थे, दस तक। कहाँ तक? दस तक इन्होंने पढ़ाई करा था। फिर 1920 में राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन में इन्होंने सक्रिय भूमिका निभाया और अनेक बार ये जेल भी गए, अलग अलग समय में ये कई बार जेल भी गए हैं। नाम क्या है? राम वृक्ष बेनीपुरी। और कहानी कौन सी पढ़ रहे हैं? तो बाल गोविंद भगत। किताब का नाम है क्षितिज भाग दो, एग्जाम का नाम है Excise Constable. चलिए, अब निधन इनका हो गया था 1968 में और जन्म हुआ था अठारह में। अठारह में ही रांची की भी स्थापना हुई थी। रांची जिला की स्थापना अठारह में। और उसी समय में राम वृक्ष बेनीपुरी का भी जन्म हुआ था। अनेक तरह के दैनिक, साप्ताहिक और फिर मासिक पत्र पत्रिकाओं का इन्होंने सफल संपादन किया। इनमें से जो मुख्य रूप से है, आपको ये पूछिए, मुख्य रूप से कौन से है? किसान मित्र, तरुण भारत, युवक, बालक, जनता, योगी, जनवाणी और नई धारा। ये सब कुछ ही कुछ ऐसे मासिक पत्र पत्रिका है या दैनिक पत्र पत्रिका है जिसका संपादन किया है राम वृक्ष बेनीपुरी ने। राम वृक्ष बेनीपुरी के जो संपूर्ण इतिहास है, जिसको कहते हैं बेनीपुरी रचनावली, ये बेनीपुरी रचनावली जो है ये आठ खंडों में प्रकाशित है। कितने खंड में? तो आठ खंडों में इसका प्रकाशन किया हुआ है। और इसमें से भी जो महत्वपूर्ण है वो है चीता का फूल। तो आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि चीता के फूल किसकी रचना है, तो आपको क्या आंसर करना है? तो आंसर यही हो जाएगा, राम वृक्ष बेनीपुरी जो है इन्होंने चीता का फूल कहानी इन्होंने लिखा है। जंजीरें और दीवारें ये संस्मरण है, और माटी की मूर्तें ये एक रेखा चित्र है। पर्वतों के देश में एक उपन्यास है, और पैरों में पंख बांधकर ये यात्रा वृतांत है। यात्रा और ये सब है जो राम वृक्ष बेनीपुरी की रचना है। कुछ इनकी साहित्यिक विशेषता ये है कि जो स्वाधीनता की नई चेतनाएं हैं और मनुष्यों की चिंता, चिता तथा इतिहास का युगांतकारी व्याख्या करते हैं। अब इनको कलम का जादूगर भी कहा जाता है। तो राम वृक्ष बेनीपुरी इतनी सारी विशेषताओं के बारे में जाना। अब एक एक करके इसको शॉर्ट में आप लोग जानिए। देखिए, राम वृक्ष बेनीपुरी जो है, ये इनका जन्म कब हुआ था? तो अठारह सौ निन्यानवे में। अब इनकी इनकी जन्म कहाँ हुआ था? तो बेनीपुरी नामक जगह पर। और ये कहाँ पर है? तो ये बेनीपुरी है मुजफ्फरपुर में। और ये मुजफ्फरपुर कहाँ पर है? तो ये आपका बिहार में, ये बिहार का एक जिला है मुजफ्फरपुर, यहीं पर इनका जन्म हुआ था। इनकी जो रचना है ये है बाल गोविंद भगत, ये आप लोगों को पढ़नी है, बाल गोविंद भगत। अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इसी कहानी को हम लोग पढ़ते हैं। यहाँ पर सबसे पहले जो जिनके ऊपर कहानी फिल्म कहानी लिखा गया है ये है बाल गोविंद जी। तो यहाँ पर उनका चित्र मैंने लिखा दिया हुआ है। और इनकी विशेषताओं के बारे में सबसे पहले इस कथा में सबसे पहले पैराग्राफ में दिया हुआ है। जब आप किताब पढ़ेंगे तो जो पहला पैराग्राफ है उसमें ये इनकी विशेषताओं के बारे में दिया हुआ है। अब क्या क्या इनकी विशेषता है? तो इनका जो कद है वो मंझोला कद है, ना तो बहुत लंबे और ना तो बहुत छोटे। तो कद कैसा है? तो मंझोला बीच वाला इनका कद है, तो मंझोले कद के हैं ये बाल गोविंद। गोरे चिट्टे हैं, देख रहे हैं आप लोग चित्र में भी आप देख रहे होंगे कि इनका रंग कैसा है, तो ये गोरे रंग के हैं।
उम्र कितना है? साठ से ऊपर के उम्र के हैं, यानी कि ये बुज़ुर्ग हैं, ठीक है ना? साठ से ऊपर की इनकी उम्र है। लंबी दाढ़ी, चूँकि यहाँ पर मैं दाढ़ी नहीं बना पाया, चलिए, इनकी दाढ़ी कैसी है? तो लंबी है और जटा जुट इनमें नहीं है। जैसे कि अक्सर आप साधु वगैरह को देखते होंगे तो उनकी मतलब जटाएँ होती हैं बालों में तो इनकी बालों में जटाएँ नहीं है। किंतु हमेशा चेहरा जो है वो एकदम सफ़ेद बालों से, सफ़ेद रंग के बालों से यहाँ पर ये जगमगाया रहता है तो दाढ़ी उनकी सफ़ेद है। क्योंकि चित्र में उस तरीके का चित्र मुझे मिल नहीं पाए, जैसे बाल गोविंद जी हैं, लेकिन मैंने पूरी कोशिश की है। ध्यान से सुनिएगा, ये कहानी आपको अच्छे से याद कर लेनी है, या फिर इसको समझ लेना, क्वेश्चन यहीं से पूछा जाएगा। ये कपड़े कम पहनते थे, बहुत ज़्यादा कपड़े ये नहीं पहनते थे। अब कपड़ों में भी आखिर अगर कम पहनते थे तो पहनते क्या क्या थे? तो ये कमर में एक लंगोटी पहनते थे, सिर में कबीर पंथी एक मतलब यहाँ टोपी, ये कबीर पंथी टोपी, जैसे कबीर जो है, ये कबीर जैसा टोपी लगाया करते थे, वैसे ही टोपी ये बालों में सर पे अपने लगाए रहते थे। बाल गोविंद जो है कबीर पंथी टोपी। जाड़े के समय में क्या करते थे, एक काली कमली ऊपर से, मान लीजिए बहुत कम कपड़े पहनते थे, और फिर हम सर में टोपी रहता था और लंबी दाढ़ी, रंग गोरा और कद जो है वो मंझोला। लेकिन जब ठंडे का समय आता था तो ठंडा के समय में तो वैसे ही रहेंगे नहीं। Dhurina App पर पेपर टू का क्लास मंडे से शुरू हो जाएगा और चंदन दुबे सर जो है वो क्लास लेंगे और मंडे से आप लोग के क्लासेस वहाँ पर चला करेंगे। चंदन दुबे सर जो है वो क्लास लेंगे। चलिए, जाड़े के समय में एक काली कमली जो है ऊपर से ओढ़े रहते थे। काले रंग का जो ब्लैंकेट होता है जिसको कंबल कम, और कंबल को यहाँ कौन सा वर्ड यूज़ किया गया? कमली। तो काले रंग के कंबल को ठंडे के दिनों में ये क्या करते थे? ओढ़ लेते थे। मस्तक पर हमेशा रामानंद चंदन। अब रामानंद चंदन किस तरीके का होता है तो चलिए इसको अब हम लोग जानते हैं। देखिए, अक्सर जो लोग होते हैं ना, आप देखे होंगे कि सर पे इस तरीके का और पूरे ललाट से लेकर के यहाँ तक नाक तक का वो चंदन का टीका होता है। तो ये हमेशा अपने ललाट पर, अपने सर पर कैसा टीका लगाए रहते थे, तो मस्तक पर ये हमेशा रामानंद चंदन जो लगाते थे, जो नाक के एक छोर से ही औरतों के, के टीके की तरह, जैसे औरत कैसे सिंदूर का टीका लगाते थे, उसी तरीके का ये टीका जो है रामानंद चंदन। अक्सर आप देखे होंगे जो इस मार्ग के लोग होते हैं रामानंद मार्ग के, तो वैसे लोग वैसा चंदन का टीका लगाते हैं, तो उसी तरीके का चीटा टीका ये लगाते थे। और हमेशा ये गले में कैसा माला पहनते थे, तो ये गले में तुलसी माला हमेशा पहना करते थे गले में।
तुलसी का माला भी आप देखे होंगे, एक ब्राउन कलर का माला होता है और उसको लकड़ी के जैसा दिखेगा, तुलसी माला उसको कहते हैं। तो हमेशा गले में तुलसी की जड़ों का एक बेडौल माला, क्योंकि वो ऐसी मोतियों वाला माला नहीं होता है कि जो कि एकदम बहुत अच्छे तरीके से सजा करके उसको बनाया जाए। बेडौल होती है, वैसी माला वो गले में धारण करते थे। खेती बाड़ी किया करते थे, इनके परिवार भी हुआ करते थे, परिवार भी रखते थे, खेती बाड़ी भी करते थे। भगत साधु थे थे भगत साधु, लेकिन साधु के सभी परिभाषाओं में खरे उतरने वाले कबीर को साहब मानते थे। साधु की जो भी परिभाषा होती है ना, उन सारी परिभाषाओं में ये खड़े उतर जाते थे। ये थे बाल गोविंद और ये कबीर को अपना गुरु मानते थे। और आपने देखा कि हमेशा सर में कैसा टोपी लगा के रखते हैं तो ये कबीर पंथी टोपी हमेशा सर में ये लगा के रखा करते हैं, कबीर पंथी टोपी। कबीर की गीतों को हमेशा ये गाया करते थे। अब कब मतलब ये आप परिचय देख रहे हैं बाल गोविंद का। तो हम कैसा गीत गाते थे तो हमेशा कबीर के, अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि बाल गोविंद जो है किस तरीके का गीत गाया करते थे तो ऑप्शन में अगर रहेगा कि दुर्गा जी का गीत गाते थे या विष्णु जी का या शिव जी का या कबीर के गीतों को गाते थे तो क्या आंसर हो जाएगा? तो बाल गोविंद जो है वो कबीर के गीतों को ये गाया करते थे। किसके गीतों को? कबीर के गीतों को। उनके आदर्शों पर, और जो कबीर के आदर्श हैं उनके आदर्शों पर ये चलते थे। कभी भी ये झूठ नहीं बोलते थे, हमेशा ये सच बोला करते थे और खरा व्यवहार करते थे। ये नहीं कि दो पांच तीन पांच वाला काम नहीं करते थे, एकदम खरा खरा, सही तो सही और गलत तो गलत, ऐसा व्यवहार ये रखते थे। और इन किन के बारे में आप जान रहे हैं तो ये बाल गोविंद का परिचय एक बार मैं और अच्छे से बता दूंगी ताकि ये कहानी आपका क्लियर हो जाए। देखिए, आप लोग जैसा पिक्चर देखते हैं तो कोई जरूरी नहीं है कि पिक्चर में आप बहुत इंटरेस्ट के साथ देखते हैं, इंटरेस्ट नहीं आता है तो आप छोड़ देते हो, तो ये पिक्चर नहीं है, ठीक है ना। लेकिन और ये कहानी है, और क्यों आप पढ़ रहे हैं, क्योंकि आपको एग्जाम क्रैक करना है ना, तो एग्जाम क्रैक करना है तो इसके हर एक लाइन पे फोकस करना है, किस लाइन से कैसा क्वेश्चन पूछ दिया जाए आप भी नहीं जानते हो। जितना साधारण प्रश्न उतना ही टफ इसका आंसर। कहानी नहीं पढ़े रहिएगा तो आंसर नहीं कर पाएगा, इसीलिए मैं बार बार डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है। कहानी अगर बहुत बढ़िया नहीं भी लग रही हो, फिल्मों जैसी नहीं लग रही हो, तो भी पढ़नी है, ठीक है ना, पढ़ना है। लेकिन ये कहानी है बहुत इंटरेस्टिंग। अभी तो आप बाल गोविंद का परिचय देख रहे थे कि ये गोरे दिखते हैं, ये गा, गालों, इनके गाल पे बहुत बड़े बड़े साधु की तरह सफेद दाढ़ी है, साधु के जैसा जीवन व्यतीत करते हैं, लेकिन गृहस्थ जीवन जीते हैं, यानी कि इनका परिवार भी है, ऐसा नहीं कि इनका परिवार नहीं है। किसी से दो टुक बात करने में संकोच नहीं करते हैं, एकदम बेधड़क बोलते हैं। अगर किसी से बात करनी हो तो वो संकोच नहीं करेंगे, एकदम बेधड़क ये बाल गोविंद बोलते हैं। गृहस्थ में थे, इनका परिवार अपना था, ये गृहस्थ जीवन जी रहे हैं।
लेकिन जो है साहब की मतलब जो, लेकिन सब चीज़ साहब की थी। गृहस्थ जीवन है तो गृहस्थ जीवन में क्या होता है कि अक्सर मान लीजिए कि अगर घर का पुरुष जो है वो कमा रहा है तो वो किसके लिए कमाता है? तो अपने परिवार के लिए, अपनी पत्नी के लिए, अपने बाल बच्चों के लिए, इन्हीं के लिए कमाता है ना। अगर ये कुछ भी कमा के आया सौ रुपये, दो सौ रुपये तो किस पे, किसको दान देता है? अपने परिवार को वो समर्पित करता है। लेकिन बाल गोविंद ऐसे नहीं थे। ये जो भी चीज़ अर्निंग करते थे, जितनी भी चीज़ें इनकी थी, वो सब पहले साहब की हुआ करती थी। अब साहब मतलब कौन? आप सोच रहे होंगे कि आखिर बाल गोविंद के जीवन में ये साहब कौन थे? तो देखिए, साहब के दरबार में ये लाते, उनके घर से चार कोस दूर पर था एक कब, कबीर पंथी मठ। वहाँ पर कब, कबीर पंथी मठ जो है, कबीर के वहाँ पर मूर्ति बने हुए थे मतलब वो मठ था जो कि कबीर मत को मानता था। तो वहाँ पर ये जाते थे, जो भी इनके पास मान लीजिए कुछ अनाज है, इनके खेतों में धान हुआ। अब ये धान को क्या करेंगे कि ये कबीर पंथी मठ में जाएँगे और यहाँ से अगर उनको जो प्रसाद के रूप में मिल गया, उसको वो घर लेकर के आते और उसी से वो अपना गुजर बसर करते थे। तो ये पहचान थी, ये परिचय था किसका? तो ये बाल गोविंद का। गृहस्थ जीवन में रहते हुए भी इनका सारा कुछ साहब को था। सा, सबसे पहले कोई भी चीज़ पहले साहब के दरबार में लाते और दरबार में लाने के बाद ये क्या करते थे? यहाँ पर वहाँ से जाते और घर के से चार कोस दूर पर था कबीर पंथी मठ और दरबार में ला करके चढ़ावा चढ़ाते, वहाँ से प्रसाद के रूप में जो मिलता उसको वो घर लेकर के आते। अब देखिए, जो उन्हें प्रसाद के रूप में मिलता उसको घर लेकर के आना। इन सब के ऊपर मैं लेखक, यानी कि लेखक कहते हैं, राम वृक्ष बेनीपुरी। यही लेखक का नाम क्या था? इनका नाम था राम वृक्ष बेनीपुरी। यही लेखक थे। ये कहते हैं कि ये सारा चीज़ देख रहे थे। बाल गोविंद के जीवन को ये बहुत अच्छे से देख रहे थे। इन पे मुग्ध थे। तो ये सबके ऊपर मैं लेखक मुग्ध था उनके मधुर गान पर। ये गाना बहुत अच्छा गाते थे। बाल गोविंद जो थे, इनकी गाना बहुत अच्छी थी और उस पर ये राम वृक्ष बेनीपुरी मुग्ध थे, जो सदा सर्वदा ही सुनने को मिलती थी। हमेशा ये राम वृक्ष बेनीपुरी इनके गाना को सुना करते थे। अब किस तरीके का गाना था? सब ये जब आषाढ़ का रिमझिम आया, आषाढ़ के मौसम में, अभी जैसे कि मौसम चल रहा है किसका? तो जून माह का, और ये आषाढ़ का भी समय है। इसी समय में धान की रोपनी होती है खेतों में। खेतों में क्या हो जाता है? धान रोप दिया जाता है।
और कहीं कहीं पर हल चलाए जाते हैं। ये सीजन ही होता है बरसात का, बादल से बारिश हो रही है, ये गांव, समूचा गांव जो है ये वर्षा में हो गया है और धान की खेती हो रही है और कहीं पर हल चलाए जा रहे हैं, कहीं पर धान के पानी भरे खेतों में बच्चे उछल कूद रहे हैं और कहीं कहीं पर जो धान के जो खेत हैं वहां पर बच्चे उछल रहे हैं। आसमान में बादलों से घिरा, धूप का नाम नहीं है, बादलों से पूरा घिरा हुआ आसमान है। आषाढ़ का महीना है, बच्चे खेतों में उछल कूद रहे हैं और बादलों से घिरा हुआ है, लेकिन बादलों से घिरा हुआ है आसमान, धूप का नामो निशान नहीं है, ठंडी पुरवाई चल रही है। ये उस समय का जिस जो वातावरण है, जिस तरीके के परिवेश हैं, उसका चर्चा हो रहा है। और ये माह कौन सा है? आषाढ़ का। इसके बाद एक एक करके अलग अलग माह का वर्णन किया हुआ है, किस माह में क्या हो रहा है, किस माह में आपकी सारी परेशानी जो है। पॉलिटिकल साइंस का क्लास मैम आज का स्पेशल Jharkhand GK बैच कैसे परचेज कर सकते हैं? Dhurina App Download कीजिए। चलिए पांच मिनट का समय, कहानी सुना रही हूँ इसीलिए बीच में मैं ब्रेक नहीं कर सकती। Dhurina App पे जीके का टाइम बताइए। क्लास में सब लास्ट तक बने रहिए, सारा चीज मैं आपको बता दूंगी, क्योंकि कहानी है ना, बीच बीच में नहीं तोड़ सकती, नहीं तो रिदम रुक जाता है और जो कहानी सुन रहे हैं उनको अच्छा नहीं लगेगा। तो कहानी सुन लीजिए, कहानी को खत्म करना है, वीडियो के लास्ट में सारा डिटेल्स मैं आपको बता दूंगी। कहीं धान का पानी से भरा हुआ धान का खेत, उसमें बच्चे खेल रहे हैं। बादल से पूरा आसमान जो है बादल से ढका हुआ है, धूप का एकदम नामो निशान नहीं और ठंडी ठंडी पुरवाई चल रही है। ऐसे समय में एक स्वर तरंग झंकार सी कर उठी। देखिए कुछ पहचान इनकी थी बाल गोविंद की जो रह गई थी। किसी से वो बेवजह झगड़ा नहीं करते थे बाल गोविंद, किसी भी चीज को छूते नहीं थे, यानी कि दूसरे की चीजों को ना छूते थे ना उसको व्यवहार में लेकर के आते थे। कभी भी दूसरे की खेतों में इस शौच के लिए नहीं जाते थे बाल गोविंद, ये इनका पहचान है। कभी ये बाल गोविंद जो थे किसी दूसरे के खेत में शौच के लिए नहीं जाते थे, किसी से बेवजह झगड़ा भी नहीं करते थे। और ये वहां समय आया आषाढ़ का और कहीं पर धान के खेत जो है ये पानी से भरे हुए थे। ऐसे समय में और ये माहौल, ये परिवेश, ऐसे समय में क्या हुआ कि एक स्वर तरंग झनकार सी कर उठी। अचानक से कानों में कुछ स्वर आया, कुछ आवाज आई और वो सभी को एकदम झंकृत कर गई।
ये क्या है? तो जो लेखक है वो सोचने लगे, ये कौन, ये कैसी आवाज़ आई, ये क्या है, कौन है, यह पूछना ना पड़ेगा। तो कौन है ये नहीं पूछना है। जब कानों में आवाज़, अरे ये क्या हुआ, लेकिन कौन है ये पूछना नहीं, क्योंकि सबको पता है कि ये कौन होगा। समूचा शरीर जो है कीचड़ से लथपथ है लोगों का, क्योंकि लोग मौसम ही बरसात का है। बच्चे जो है जैसे ही कानों में आवाज़ आती है संगीत की, बच्चे जो हैं खेलते हुए झूम उठते हैं, सारे बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं। मेड़ पर जितनी भी खड़ी औरतें हैं उनके होठ जो है वो कांप उठते हैं और वो गुनगुनाने लगती हैं, वो भी गाना गाना शुरू कर देती हैं। जब धान खेतों में लगाया जाता है ना दोस्तों, उस समय का माहौल ही अलग होता है। उस समय में बाल गोविंद की गाने की आवाज़, क्योंकि ये कबीर पंथी थे और कबीर के गाना को गा, गाया करते थे, तो ये जब गाना गाना शुरू किए और खेतों में इस तरीके का परिवेश है, तो जो महिलाएँ जो है मेड़ पर काम कर रही हैं वो सब भी गुनगुनाने लगी, उन सब के भी जो है होठ जो है वो जो है वो कांपना शुरू कर दिए। हलवाहे जो हल जोत रहे थे, हलवाई हलवाई के पैर ताल से उठने लगे, ये लोग डांस करना शुरू कर दिए थे। रोपनी जो धान की रोपनी कर रहे थे वो उनकी उंगलियाँ अजीब क्रम से चलना शुरू कर गई, कर दी थी, क्योंकि अब गाना बजना, गाना आना शुरू हो गया था। अब जो है बाल गोविंद गाना गाना शुरू कर दिए थे। उंगली जो है वो एक एक धान के पौधों को पंक्तिबद्ध करके खेत में बिठा रही थी। जितने भी किसान हैं वो ऐसा कर रहे थे। उनकी कंठ एक एक शब्द को संगीत जीने, मतलब जी, संगीत के जीने पर चढ़ा करके कुछ को ऊपर स्वर्ग की ओर भेज रहा था और कुछ को इस पृथ्वी की मिट्टी पर खड़े लोगों की कान की ओर। उनके जो संगीत जो मुँह से निकल रहे थे बाल गोविंद के, कुछ तो स्वर्ग लोक में जा रहे थे और कुछ यहाँ पर पृथ्वी पे खड़े हुए मिट्टी में जो लोग थे उनके कानों तक आ रहे थे। और वो कौन थे? तो वो किस खेतों में काम कर रहे बच्चे, महिलाएँ, पुरुष, ये सभी थे, सब उनका गाना को सुन रहे थे। अब आया माह भादो का, ये तो आषाढ़ का माह था, तो आषाढ़ के मौसम में क्या होता है, बरसात होता है। लेकिन अब आया माह भादो का। आपको पता है झारखंड में भादो के माह में एक त्योहार मनाया जाता है जिसको करम त्योहार के नाम से जाना जाता है। अब इस मौसम में क्या चल रहा था भादो के मौसम में, तो ये किस तरीके के गाना को गुनगुना रहे थे। थोड़ी देर पहले ही मूसलाधार वर्षा खत्म हुई थी, बहुत मूसलाधार वर्षा रुकी, अब थोड़ी ही देर पहले रुकी थी ये मूसलाधार वर्षा। बादलों की तड़प और बादलों की गरज में अपने कुछ नहीं सुना हो किंतु, मतलब आपने ये, मतलब जब हो सकता है कि जब आषाढ़ का माह था, लोग खेतों में काम कर रहे थे, बाल गोविंद जो है गाना गुनगुना रहे थे। उस समय में बिजली गरज रही होगी और फिर जो बादल बादल, बादल गरज रही होगी या बादल तड़प रही होगी, शायद आपने कुछ ना सुना हो। लेकिन मौसम आया भादों का, बरसात होना थोड़ा कम हुआ, रुका। अब झिल्ली की झनकार या दादरों की टरटर भगत के खंजड़ी वादन और गायन को अपने कोलाहल में डुबोने में सक्षम नहीं है। अब जो है आप सुने होंगे कि झिल्ली झिंगुर की आवाज आती है। अक्सर आप लोग देखे होंगे बरसात के बाद से खेतों से झिंगुर की आवाज आती है, आती है कि नहीं? हाँ या ना में जो भी गांव में गुड आफ्टरनून, जो आप लोग गांव में रहते हैं आप सुने होंगे कि झिल झिंगुर की आवाज आती है और दादुरों की टरटर, दादुर कहते हैं मेढक को, तो मेढक जो है वो टरटर कर रहे हैं, झिंगुर जो है बोल रहा है। तो अब ये जो झिंगुर और मेढक की जो टरटर है या झिंगुर की झंझन की आवाज है, झंकार है, अब ये आवाज दबाने वाली नहीं थी कबीर की। बिजली की कड़क शायद दबा दी हो, लेकिन इनकी आवाज उनके संगीत को नहीं दबाने वाली थी और अपने कोलाहल में डुबोने में सक्षम नहीं थी ये। अब ये संगीत आता है कानों में लोगों के और ये म्यूजिक जो संगीत आ रही है, जो ये गाना गा रहे हैं, गाना कौन सा गा रहे हैं? गोदी में पियवा चमक उठे सखिया चिहुक उठे ना, ऐसा गाना ये गुनगुना रहे हैं। फिर से एक बार मैं गा के बताती हूँ। गोदी में पियवा चमक उठे सखिया चिहुक उठे ना, ये ऐसा गाना ये गा रहे हैं, गा रहे हैं। और ये गाना कौन गा रहा है? तो ये बाल गोविंद गा रहे हैं। और अक्सर बाल गोविंद जो है ना इस तरीके के डफली बजाते रहते हैं, डफली बजा करके ही गाना गाते हैं। इसका मतलब होता है गोदी में पीवा चमक उठे सखिया चिहुक उठे ना, इसका मतलब होता है उसे पी, मतलब पी, पिया तो गोद में है ही, किंतु वह समझती है वह अकेली है, मतलब पति गोद में है फिर भी उसको ऐसा एहसास हो रहा है कि वो अकेली है, वो चमक उठती है, चिहुक उठ जाती है। चिहुकना मतलब अचानक से अगर कोई आवाज आ जाए या फिर अचानक से कोई आ जाता है तो जो मतलब एहसास होता है तो उसको कहते हैं चिहुक जाना। अचानक से चिहुक उठती है तो इसी गाने में गोदी में पीवा चमक उठे सकिया चिहुक उठे ना, ऐसा वो गाना गुनगुना रहे हैं। सारा संसार निःशब्दता में सोया हुआ है, अब पूरा संसार सोया है, एकदम गहरी नींद ले रहा है। भगत की संगीत जाग रही है और जो बाल गोविंद भगत हैं वो गाना गा रहे हैं।
जगा रहा है और वो सबको जगा रहे हैं। वो गाना गा रहे हैं, ये गाना सबको जगा रहा है। और गाना वो कौन सा गाना गाते हैं? तेरी गठली, गठरी में लगा चोर, मुसाफिर जाग जरा, ये गाना गुनगुना रहे हैं। तो ये गाना कौन गुनगुना रहा है? अगर आपसे प्रश्न पूछ दिया जाए कि दो लाइन दे दिया जाए आपको, कहा जाए कि तेरी गठरी में लगा चोर, मुसाफिर जाग जरा, तो ये जो है, ये गाना पंक्ति या गाना किसने गाया? तो ये किसने गाया है? तो ये गाया है बाल गोविंद भगत ने। और इसके लेखक कौन है? तो लेखक है राम वृक्ष बेनीपुरी। इस कहानी को लिखा है इन्होंने। देखिए, माह बीता आषाढ़ का, माह बीता भादो भादो का, फिर माह आया कार्तिक का। ये कार्तिक का जो माह आता है ना, इस समय में झारखंड में एक त्योहार मनाया जाता है, इसको कहते हैं सोहराई, या फिर एक एक और त्योहार होता है, इसी को कहते हैं बंदना। ये त्योहार है और इसी समय में दीपावली वगैरह, गोवर्धन पूजा, चित्रगुप्त पूजा वगैरह जो होता है वो इसी कार्तिक माह में मनाया जाता है। इस समय में ना धान की फसल जो है वो कटने, कट गई होती है और उसके बाद ये सारे त्योहार आते हैं। और कार्तिक आया नहीं, ये एक माह है, और कार्तिक आया नहीं कि बाल गोविंद भगत की प्रभातियां शुरू हो गए। तो प्रभाती, और इस मौसम में जब माह कार्तिक आता है उस समय में क्या गाया जाता है, तो उसको कहते हैं प्रभाती। तो क्या बोलते हैं? प्रभाती। तो अभी जैसे ही कार्तिक माह आया नहीं कि बाल गोविंद ने क्या गाना शुरू कर दिया, तो ये प्रभाती गाना शुरू कर दिए, और जो फागुन तक ये चलता है। तो नवंबर से लेकर के ये जो प्रभाती गाया जाता है सुबह सुबह की बेला में गाया जाता है, और कब से कब तक? तो ये कार्तिक माह से शुरू होता है और फागुन माह तक। फागुन माह में झारखंड एक त्योहार मनाया जाता है, इसको होली या फागुन का त्योहार भी कहते हैं। तो ये दीपावली से लेकर के होली तक इस प्रभाती को गाया जाता है, और इस प्रभाती को भी जो है बाल गोविंद भगत गाया करते थे। अब देखिए कि इन दिनों ये क्या करते थे, सवेरे सवेरे उठ जाते थे, एकदम सुबह सुबह। आपको पता भी होना चाहिए कि ये कार्तिक माह में अक्सर क्या करते हैं, अक्सर महिलाएं क्या करती हैं, सुबह सुबह एकदम सूरज निकलने के पहले महिलाएं क्या करेंगी, नहा लेंगी, और नहाने के बाद वो नदी किनारे, मतलब ना तो नदी के किनारे जाती हैं नहाने के लिए, या नहाती हैं घर में ही, और उसके बाद वो दीपदान करती हैं, पूजा पाठ करती हैं, फिर शाम में उसी तरीके से भजन कीर्तन चलता है। अक्सर कार्तिक का माह बहुत ज्यादा भक्ति से सराबोर होता है, क्योंकि धान की खेती जो है वो हो गई रहती है, धान का फसल कट गया रहता है, तो अब पूजा पाठ का कार्यक्रम बहुत तेजी से चलता है। तो इन दिनों वह सवेरे उठते, बाल गोविंद जो है क्या करते, सुबह सुबह उठ जाते, न जाने किस वक्त जाग करके वो चले जाते थे। न, न, ये जो आप देख रहे हो चित्र, ये नदी के किनारे, पता नहीं कब वो सुबह सुबह जाकर नदी के किनारे पहुंच जाते थे।
स्नान को जाते वहाँ पर नदी के किनारे, गाँव से दो मील की दूरी पर वहाँ से जाते और नहा करके लौटते। और ये जो नदी का किनारा था वो कहाँ था? तो गाँव से ये दो मील की दूरी पर था। जहाँ इनका गाँव था वहाँ से दो मील की दूरी पर था। वहाँ आप जाते और नहा धो करके लौटते। और ये गाँव से लेकिन बाहर नहीं था। पोखरे के ऊँचे भीड़े पर ये आते और वहाँ पर क्या करते कि अपनी खजड़ी खजड़ी ये छोटी सी ढपली जैसी है, ये जो आप देख रहे हैं चित्र, इसको क्या कहते हैं? तो इसी को कहते हैं खजड़ी, ठीक है ना? तो ये इसको लेकर के वहाँ पहुँच जाते थे। खजड़ी को ऑफलाइन क्लासेस होता है हाँ बिल्कुल होता है, आप लोग क्लास में बने रहिए। तो खजड़ी को लेकर के बाल गोविंद जो है ये नदी के पोखरा के पास आ जाते हैं और वहाँ पर आ करके बैठते और वहाँ पर अपना गाना जो है टेरने लगते, यानी कि गाना गाने लगते वो, ठीक है ना, गाना को गाने लगते। तो ये हो गया किस माह में? तो ये माह था कार्तिक का। फिर माघ माघ का महीना आया। ये माघ का माह जो होता है ना, वो ठंड का माह होता है। इस माघ माह में ये क्या करते थे? देखिए शुरू से मैं आपको एक बार रिवाइज करा देती हूँ। सबसे पहले तो आपने बाल गोविंद भगत की आपने जीवन के, आपने लाइफ के बारे में देखा कि उनका जीवन किस तरीके का है। इनके जी, ये बोर्ड तो जल्दी काम ही, उनके सबसे, मैं यहीं पर लिखती हूँ, चलिए। तो सबसे पहले आपने इनके जीवन के बारे में देखा कि इनका जीवन किस तरीके का है। फिर आपने इनके देखा कि ये माह जब आता है अश्विन का, तो इस समय में ये क्या करते हैं। फिर आप देखें कि भादो का माह आता है, तब इन्होंने किस तरीके से गाना गाते हैं। फिर माँ आपने देखा कि जब कार्तिक का माह आता है तब ये किस तरीके से गा रहे हैं। अब माह आ गया किसका? माघ का माह आ गया। अब माघ के माह में क्या होता है तो ठंड बहुत ज्यादा पड़ती है। अब ये देखना है कि आखिर ठंड पड़ रही है तो इस समय में ये गीत किस तरीके से गुनगुना रहे हैं। और यही कहानी का पूरा आधार है दोस्तों। लेकिन अंत जो है इसका बहुत दुखद है, मार्मिक है, फिर भी आप देखिएगा। दांत किटकिटाने वाली भोर में, सुबह में, अब माघ का महीना होता है ना, बहुत ज्यादा ठंड पड़ती है, जनवरी फरवरी का समय होता है, इतना ठंड पड़ता है, इतना ठंड पड़ता है, तो दांत किटकिटाने वाली भोर में उनके संगीत मुझे पोखरे पर ले गया। और कहाँ चला गया ये? ये जो पोखरे के पास ये गाना गाया करते थे, तो ये जो गाना यहाँ गा रहे हैं पोखरा के पास, तो इनका संगीत उनको कहाँ ले गया? पोखरे के पास। और किसको? तो लेखक को। अभी आसमान के तारों के दीपक बुझे नहीं थे। यानी कि आप सुबह सुबह भी आप देखते होंगे ना कि तारा जो है वो बहुत थोड़ा सा, जब तक सूरज एकदम निकलने वाला होता है और लालिमा जब तक नहीं आती तब तक आप तारा को आसमान में देखते रहते हैं। तो वही दे रहा है कि अभी आसमान के तारों के दीपक बुझे नहीं थे, पूरब में लोही लग गई थी। देखिए सूरज का जब उगने का समय होता है तो उस समय में इस तरीके का एक आ, आसमान जो होता है वो लाल हो जाता है, लोह में एकदम लोहे के रंग का जो होता है वैसा आसमान हो गया था। हाँ, बाद आसमान जो था पूरब में अब लग रहा था कि अब सूरज निकल जाएगा, अब सूरज निकल जाएगा, ऐसा प्रतीत हो रहा था। खेत खलिहान पर और बागीचा पर सभी पर ये लोही जो है ये छा रहा था और रहस्य से आवृत ये सारा माहौल था उस समय में, सारा वातावरण था। ये क्या कर रहे थे बाल गोविंद, ये क्या किए कि कुश की चटाई थी, तो कुश की चटाई पर पूरब की तरफ मुंह करके, देखिए ये घर है इधर, ये पूरब का चीज हो गया ना ईस्ट, यहाँ पर ही आपका सूरज निकलेगा। तो ये क्या किए कि पूरब की तरफ मुख करके क्या किए, काली कंबली ओढ़े, मुख था किधर, पूरब की तरफ, सूरज की तरफ निकलते हुए उगते हुए सूरज की तरफ। और क्या किए कि कुश की चटाई पर बैठे। कुश का चटाई जो होता है वो लकड़ी का बना हुआ चटाई होता है, उसको कुश की चटाई कहते हैं। काली कंबली, और आपने शुरुआत में ही देखा था कपड़े ये कम पहनते थे, लेकिन जब ठंडे का मौसम आता था तो ये काले रंग के कंबल को ओढ़ लिया करते थे। तो क्या ओढ़े, तो ये काले रंग के कंबली को, कंबल को ये ओढ़ लिए। तो काली कंबली को ओढ़े बाल गोविंद भगत अपनी खंजड़ी लिए बैठे थे। तो ये बाल गोविंद भगत है और ये इनकी खंजड़ी है, इसको लेकर के कुश की चटाई पर पोखरे के पास ये बैठे हुए थे और ठंड कड़ाके की थी, जम के ठंड थी और आसमान में लालिमा लग गया था, सूरज निकलने वाला था। गाते गाते ये मस्त हो जाते थे। बहुत बेहतरीन, बहुत ही अच्छा और कानों को मधुर लगने वाला ये संगीत, गाते गाते मस्त हो जाते और खुद भी मस्त हो जाते थे। इतने सुरूर में ये आ जाते थे गाना गाते गाते कि ये कंबली तो बार बार सिर के नीचे ही सरक जाती। होता है ना कि बहुत धुन में अगर कोई है तो तो उनका कंबल जो सर से ऐसे ओढ़े हुए थे वो बार बार नीचे गिरते जाता था, इतने सुर में आ जाते थे। तो और किंतु तारे की छांव में भी उनका मस्तक के श्रम बिंदु जब तक चमक चमक ही पड़ते थे। और जब तारा भी चम, तारा आसमानों में तारा भी गया नहीं था और उस तारे की चमक से उनका जो ललाट है, ये मस्तक है, वो भी चमक जाता था। इस उस समय के माहौल, उस परिवेश के बारे में बताया जा रहा है। अब माह का ठंडे का मौसम चला गया, अब मौसम आया गर्मी का, जो कि अभी कड़ाके का गर्मी यहाँ चल रहा है, ऐसा मौसम था और बहुत कड़ाके की गर्मी है। Please JSSC CGL Hindi paper two को भी पढ़ाइए ना यूट्यूब पर, ठीक है, कोशिश करती हूँ। मुझे देखिए बहुत सिलेबस थोड़ा बड़ा है, मुझे Excise Constable का मैंने जिम्मेदारी लिया है तो इसको मैं करा रही हूँ। ग्रामर जो होगा काफी हद तक मैं करा दूंगी Paper 1 के भी, लेकिन Excise Constable ये सीजीएल के सारे अच्छा इसको पढ़िए। गर्मी का दिन था, पहले एक सिलेबस कंप्लीट कीजिए, सिलेबस कंप्लीट भी तो कराना है ना। जब उधर Jharkhand GK, आपको पता है कि आज Jharkhand GK में कितने बच्चों ने इनरोल किया है? बताइएगा। तीन हजार से चार हजार बच्चों ने आज Jharkhand GK लिया है, पांच रुपए वाला, पांच रुपए वाला। हाँ चलिए, गर्मी मौसम कैसा था? तो बहुत गर्मी वाला था। तैंतीस डिग्री टेम्परेचर आप बोल रहे हैं, इकतालीस डिग्री हमको नहीं लगता है, बहुत गर्मी है रांची में बाबा, बहुत। और पानी भी नहीं है, बहुत मुश्किल से पानी। गर्मियों में सांझा, तो गर्मी का जी दिन जब आता है ना, देखिए ठंडे के दिन में याद रखिएगा, जो बता रही हूँ ध्यान से सुनिएगा। कार्तिक का महीना तो क्या गाया गया? प्रभाती। तो यानी कि ठंड के दिनों में आप क्या गाते हो? तो प्रभाती गाते हैं। और जैसे ही मौसम गर्मी का आता है तो इस समय में आप क्या गा रहे हैं? तो इस समय में सांझा गा रहे हैं, सांझा। और ये शाम के समय में गाया जाता है। गर्मियों में शाम के समय में सांझा गाया जाता है, शाम के समय में सांझा। याद रखिएगा, क्वेश्चन यहाँ से पूछ देगा। तो गर्मियों में सांझा, और ये सांझा कहाँ जाता गाया जाता है? तो घर के आंगन में। और ये प्रभाती गाने कहाँ चले जाते थे? तो नदी के किनारे, पोखरा के पास ये प्रभाती गाने चले जाते थे। और सांझा कहाँ गा रहे हैं? तो घर के आंगन में। और मौसम कौन सा है? तो गर्मी का। और इस समय में गांव के कुछ प्रेमी भी यहाँ पर एकजुट जाते हैं। ये घर के गांव, घर के और गांव के प्रेमी क्या करते थे, मतलब जो गाना का, जो गाना उनका बहुत पसंद करते थे, वो भी सभी चले आते थे आंगन में। खंजड़ियां और करतालों की भरमार हो जाती थी। तो जो और भी लोग गाना चाहते हैं, गुनगुनाना चाहते हैं, बजाना चाहते हैं, सभी इनके आंगन में पहुंच जाते थे। और यहाँ पर खंजड़ी और करताल, इसकी तो इतनी भरमार हो जाती थी। और एक पद बाल गोविंद कहा जाते और उनकी प्रेमी मंडली उसको दोहराती थी। एक बार बाल गोविंद गाते और इनकी जो प्रेमी मंडली थी उसको दोहराना शुरू करती थी। एक बार ये बोले, दूसरी बार वो बोले। तो ऐसे ही गाना जब कोरस में गाया जाता है तो अक्सर ऐसे ही होता है। तो इस तरीके से ये सांझा जो है ये गा रहे हैं, मौसम गर्मी का है। फिर एक समय आया दोस्तों, बाल गोविंद भगत की संगीत साधना का चरम उत्कर्ष देखिए। अब तक आपने ये देखा कि जो बाल गोविंद भगत हैं कितना मस्ती में, कितने सुरूर में और कितना सुर में ये गा रहे हैं। चाहे मौसम जो भी हो, ये इनकी गाना जो है वो रुकने वाली नहीं है। चाहे माह कार्तिक का हो, चाहे भादों का हो या आषाढ़ का हो या फिर माघ का माह हो या गर्मी का मौसम हो, लेकिन ये गाना गाते ही हैं। आषाढ़ के समय में ये खेतों में गा रहे हैं, कार्तिक के समय में ये नदी के किनारे गा रहे हैं, और भादों के समय में ये आ, आ, भादों में कहाँ गा रहे थे? एक मिनट, हाँ, भादों के समय में ये जगह तो नहीं दिया हुआ, लेकिन इस समय में बारिश जो है वो रुक गई थी और बारिश रुकने के बाद ये गान जो मतलब झ-, झिंगुर की झनकार या जो मेढक की टरटर है वो भी नहीं रोक रही थी और इस समय में ये गाया, गाना ये गा ही रहे थे। फिर मौसम आया गर्मी का, तो ये गर्मी के मौसम में ये घर के आंगन में गा रहे हैं और वो गाना था सांझा। अब जानेंगे इनके गा-, गाने का जो चरम उत्कर्ष है उसके बारे में हम लोग जानते हैं। इनके गाने का चरम उत्कर्ष हुआ ये ऐसा कि बेटा सुस्त और बो-, बोधा सा था। इनका जो बेटा था, एक बेटा था, आप यहाँ चित्र में देख रहे होंगे, बहुत सुस्त था। मतलब कोई कोई बच्चा होता है ना कि बहुत ज्यादा चंचल नहीं होता है, सुस्त होता है। और बोधा सा मतलब कि बहुत ज्यादा उसको समझ नहीं है ना, मतलब ना समझ जैसा, सुस्त, मतलब एकदम, अ, बहुत ज्यादा समझदार बच्चा नहीं था। तो स्पेशल चाइल्ड जिसको आप बोल सकते हो, तो स्पेशल चाइल्ड जैसा था। यही कारण था कि जो बाल गोविंद भगत जो है इनको बहुत माना करते थे। उस बच्चे से, अपने बच्चे से इनको बहुत ज्यादा प्रेम था, खासकर इसलिए भी क्योंकि ये बच्चा थोड़ा सुस्त हुआ करता था, बोधा जैसा बच्चा था। इनका ऐसा मानना था कि ऐसे आदमियों पर जो थोड़े सुस्त हैं, जो स्पेशल टाइप के लोग हैं, तो ऐसे आदमियों पर ही ज्यादा नजर रखनी चाहिए। ऐसा बाल गोविंद मानते थे। उनको बहुत ज्यादा प्यार करना चाहिए क्योंकि ये निगरानी और मोहब्बत के ज्यादा हकदार होते हैं। इन पर ज्यादा निगरानी करती है, करनी होती है, इनको ज्यादा प्रेम से रखना होता है क्योंकि ये ज्यादा हकदार होते हैं उसके जो स्पेशल बच्चे होते हैं। बड़ी साध से उसकी शादी कराई थी। तो इनका जो बेटा था जो थोड़ा सुस्त था, लेकिन बहुत प्रेम, मतलब बहुत सो-, बहुत अच्छे से इन्होंने अपने बेटा का विवाह करवाया। बहू बहुत ही सुभग थी और सुशील थी, बहुत अच्छी बहू इनको मिली थी। बेटा सीधा साधा, बहू बहुत सुशील, बहू भी बहुत अच्छी थी, बहुत अच्छी थी, बहुत गुणी थी बहू। बेटा अचानक से बीमार हो जाता है इनका जो बेटा था ये अचानक से बीमार पड़ता है। इसकी खबर रखने की लोगों को कहाँ फुर्सत थी। फुर्सत यहाँ त होगा, मतलब अब क्योंकि ये तो गाना ज्यादा गाया करते थे, कब का माँ जिसका भी हो, चाहे समय मौसम जलवायु जैसी भी हो, लेकिन इनका गाना रुकने वाला नहीं था। और बेटा चूंकि बीमार चल रहा था तो उसको भी देखने की फुर्सत इनको बहुत ज्यादा नहीं थी। किंतु मौत तो अपनी ओर सबका ध्यान खींच कर ही लेती लाती है। अगर मान लीजिए कि कोई बीमार है और उस ठीक है बीमार है बीमार है उधर हम ध्यान नहीं दे रहे हैं, लेकिन अचानक से उस व्यक्ति की अगर मृत्यु हो जाती है तब तो ध्यान जाएगा ही ना, तब तो ध्यान जाएगा कि हाँ अरे वो मर गया।
कि वही लिखा हुआ है, किंतु मौत तो अपनी ओर सबको ध्यान खींच करके लेकर के आती ही है। हमने सुना बाल गोविंद बेटा का, बाल गोविंद भगत का बेटा मर गया। ये राम वृक्ष बेनीपुरी कह रहे हैं, हमने सुना कि बाल गोविंद भगत का बेटा मर गया। कौतूहल वश उनके घर गया और इनको कौतूहल था, अरे उसका बेटा मर गया। तो उसके घर पहुँच गए लेखक, देख करके वो काफ़ी दंग रह गए। सफ़ेद कपड़े से जो बेटा था, ये आप जो चित्र देख रहे हैं, ये वाला जो चित्र है, ये उनका बेटा सफ़ेद कपड़े से वो ढका हुआ, कपड़ा इसका सफ़ेद था। कुछ फूलों को वहाँ पर फैला दिया गया था। कुछ फूल जैसे आप ये चित्र में भी देख रहे हैं कहीं कहीं कुछ फूल है, ये कुछ कहीं कहीं फूल जो है वो रख छीट दिया गया था। तोड़ करके उसको बिखरा दिया गया था और इन, ये इनको ये फूल भी लगाया करते थे तो वहीं से मान लीजिए कहीं से ऐसा नहीं था कि खरीद के आया था, बाहर बाज़ार से फूल आ गए थे, उन्होंने अपने बागीचे में फूल लगाया था, वहीं से तोड़ करके आया और इस पर बिखरा दिया गया। तुलसी दस दल भी वहाँ पर रख दिए गए, क्योंकि इसका बेटा जो है इसकी मृत्यु हो गई थी, बाल गोविंद के बेटा की मृत्यु हो गई थी। और बाल गोविंद जो है, अब इनको देखे ही ये कर क्या रहे थे उस समय में? बाल गोविंद जो थे वो गीत गाए जा रहे थे, वो गाना गाए, बेटा मर गया है यहाँ पर। आप चरम उत्कर्ष देख रहे हैं बाल गोविंद के गीत का, बेटा मरा पड़ा हुआ है और बाल गोविंद जो है ये गीत गाए जा रहे हैं, गाए जा रहे हैं। गाते गाते कभी क्या करते थे, पतोहों को नजदीक, पतोह जो इनका बहू को पतोह बोला जाता है। अब आप लोग के यहाँ क्या बोला जाता है मुझे नहीं पता, आप लोग कमेंट कीजिएगा बहू को क्या बोलते हैं। तो अक्सर गाँव देहात में होता है कि बहू को क्या बोला जाता है, पतोहू। तो गाना गाते थे बाल गोविंद जी, कभी कभी वो क्या करेंगे, रोती इनकी पतोहू जो थी रो रही थी, तो रोते रोते वो गाना गाते गाते ये क्या चले जाएँगे, पतोहू के पास चले जाएँगे और उत्सव मनाने को कहते और बोले तुम उत्सव मनाओ। और बताइए पतोहू जो है ये बेट इस, इसका पति मर गया है, तो उसके पास जाते तो बोलते हैं कि उत्सव मनाओ। तो किस बात का उत्सव भाई, मृत्यु हो गई है हस्बैंड का। तो बोलते थे कि तुम उत्सव मनाओ, आत्मा का परमात्मा से मिलन हो गया है। जो आत्मा थी बेटे की, अब वो परमात्मा से जाकर के मिल गई है, इसका उस उत्सव मनाना है। विरहनी अपने प्रेमी से जाकर के मिल गई, यानी कि आत्मा को क्या कहा जा रहा है, विरहनी, और प्रेमी किसको कहा जा रहा है, ईश्वर को। तो विरहनी जो है वो अपने प्रेमी से जा करके मिल गई, इसलिए तुम उत्सव मनाओ। वो बार बार पतोहू के पास जा करके बाल गोविंद ऐसा कहते थे। लेखक जो हैं वो सोचने लगे, लेखक सोच रहे थे, कभी कभी सोचता हूँ ये पागल तो नहीं हो गया है। उनको ऐसा लगता था कि कहीं अरे बेटा मर गया है इसका और ये ऐसी बात कर रहा है, उत्सव मनाओ, और बहू को जा करके बोल रहा है उत्सव मनाओ। कभी कभी सोचता हूँ ये पागल तो नहीं हो गए हैं, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है कि वो पागल हुए हैं। जो ये बोल रहे हैं कि उत्सव मनाओ, उनमें उनका विश्वास बोल रहा है, ईश्वर के प्रति जो इनकी आस्था है, जो विश्वास है, वो ये बोल रहा है। वह चरम विश्वास जो हमेशा ही मृत्यु पर विजयी होता है, एक ऐसा विश्वास जो मृत्यु पर विजय है। ईश्वर पे इतना ज्यादा विश्वास है कि उनके सामने मृत्यु भी तुच्छ है। तो ये उस उस चरम को ये प्राप्त कर चुके हैं। और ये कौन है? तो इनका नाम है बाल गोविंद। तो उस चरम तक ये जा चुके हैं। बेटे की क्रियाक्रम को वो तूल नहीं दिए। बहुत ज्यादा, जैसे कि अक्सर होता है कि किसी की मृत्यु हो जाती है तो बहुत ज्यादा क्रियाक्रम में लोग बहुत खर्च करते हैं, बहुत लंबे समय तक वो क्रियाक्रम की विधि विधान करते हैं। तो ये ज्यादा वैसा कुछ किए नहीं, बहुत ज्यादा तूल नहीं दिए क्रियाक्रम को। पतुहों से ही उन्होंने क्या किया, बहू से ही उन्होंने आग दिलाई, बेटे की आग बहू दी। श्रद्धा की जैसे ही श्राद्ध की जो अवधि होती है वो जैसे ही पूरी हुई, पतोहू को भा, के भाई को उन्होंने बुलाया, यानी बहू के भाई को बुलाया और बोले उनसे कि आप इसको लेते जाओ, बहू को लेते जाओ, यह आदेश देते हुए कि वो दूसरी शादी कर देना और इसकी दूसरी शादी कर दो, इसको ले जाओ और इसकी दूसरी शादी कर दो। Ma'am CGL Hindi language paper का वीडियो नहीं, हाँ कल से क्ला, क्लास मंडे से आप लोग का शुरू होगा। चंदन दुबे सर मंडे से क्लास लेंगे। तो रो कर पतुहू बोली, पतुहू को के भाई को बुला करके बोले कि पतु तू इसको लेकर के जाओ। अब पतुहू जो है वो रो करके पतुहू बोली, चली जाऊंगी तो बुढ़ापे में आपको जो है आपके लिए भोजन कौन बनाएगा? आप बोल रहे हो मेरे को चले जाओ, तो हम चले जाएंगे तो आपके लिए भोजन कौन बनाएगा? अगर आप बीमार पड़ जाइएगा तो कौन चुल्लू भर पानी देने वाला है आपको? मैं पैर पड़ती हूँ आपके, मुझे अपने चरणों से अलग मत कीजिए, आपके हम पैर पड़ते हैं, आप चरणों से अलग मत कीजिए। लेकिन बाल गोविंद ने कहा कि इसको ले जाओ अपने साथ, इसका ब्याह कर देना, इसका शादी कर देना। ये बोलती है मैं नहीं जाऊंगी, आपके लिए भोजन कौन बनाएगा, आपको पानी कौन देगा, अब मैं आपके चरणों में रहूंगी, लेकिन मुझे जाने के लिए नहीं बोलिए, मैं नहीं जाऊंगी। लेकिन भगत का जो निर्णय था वो अटल था, वो नहीं माने, वो बोले कि नहीं, आ तुमको जाना पड़ेगा, तू जा, नहीं तो मैं ही जो है इस घर को छोड़ करके चला जाऊंगा, तुमको जाना पड़ेगा, नहीं तो मैं कहीं चला जाऊंगा। और उन्होंने ये दलील दिया। इनके दलील के आगे जो है इनकी एक न चली, जो बहू थी उसका एक भी नहीं चला। बाल गोविंद भगत की मौत उन्हीं के अनुरूप हुई, जैसा वो चाहते थे वैसे ही इनका भी मौत हो गया बाल गोविंद का। अब किस तरीके से हुआ, तो चलिए ये लास्ट पैराग्राफ है, इसको देखिएगा। भगत हर वर्ष क्या करते थे, गंगा स्नान के लिए जाते थे। गंगा जी में वो कहाँ जाते थे, स्नान करने के लिए। स्नान पर उतनी आस्था ये नहीं रखते जितना कि संत समय समागम और लोक दर्शन पर। उनको स्नानों पर उतना आस्था नहीं था, लेकिन उनको लगता था कि जब हम वहां जाएंगे ना तो बहुत सारे संत से मिलना होगा, सभी संतों से मिलेंगे और वहां पर हम देखेंगे, दर्शन करेंगे, तो उनको उसमें ज्यादा रुचि थी। वो अक्सर स्नान करने कैसे जाते थे, पैदल जाया करते थे, वो गाड़ी घोड़ा से नहीं जाते थे। कबीर तीस, तीस कोस पर गंग, करीब तीस कोस पर कहाँ गया थी, गंगा थी। तीस कोस पर गंगा मिलती थी जहां पर वो स्नान करने जाते। साधु को संबल लेने का क्या हक और गृहस्थ किसी से भिक्षा क्यों मांगे। इनको लगता था कि अगर हम साधु हैं तो हम किसी से सेवा क्यों कर, हम मतलब हम किसी से मदद क्यों लें, और हम गृहस्थ हैं तो हम किसी से भिक्षा क्यों मांगे, हम तो गृहस्थ हैं, कोई साधु वैसे तो है नहीं कि हम भिक्षा पर मेरा जिंदगी चलेगा, तो हम तो हैं गृहस्थ, तो हम किसी से भिक्षा क्यों मांगे। अतः वो क्या करते, इसी कारण से वो घर से खा करके चलते थे। अब तीस कोस पर तो गंगा था, तो घर से क्या करते थे, खा करके चलते थे, फिर घर पर ही वो अलॉट करके आ भी जाते थे। रास्ते पर खंजड़ी बजाते थे, रास्ते पर क्या बजाते, वो खंजड़ी, और गाते, जहां प्यास लगती वो पानी पी लेते थे। चार पांच दिन आने जाने में लगता था, वो तीस कोस दूर जो जाते थे चार पांच दिन इस यात्रा में लग जाता था, जाने में आने में चार पांच दिन का समय लगता था। किंतु लंबे उपवास में भी वही मस्ती करते थे, लंबा उपवास भी रखना पड़ता था क्योंकि वो घर से ही खा करके निकलते थे, लेकिन और इस उपवास में भी उनको, उन्होंने वही मस्ती करते थे। जैसा मस्ती आपने देखा कि कार्तिक माह में, भादो माह में, गर्मी के ऋतु में, अश्विन माह में हमेशा ये मस्ती क्या कर रहे हैं। इस बार लौटे तो तबीयत कुछ सुस्त थी, इनकी तबीयत बहुत अच्छी नहीं थी, सुस्त हो गई। खाने पीने के बाद भी इनकी तबीयत सुधर नहीं रही थी, बहुत ज्यादा सुधार नहीं, कितना भी अच्छा खान पान किए लेकिन तबीयत में सुधार नहीं था। थोड़ा बुखार आने लगा था इनको, किंतु नेम व्रत को छोड़ने वाले नहीं। बुखार आ रही है लेकिन अब कहा जा रहा है कि भाई बुखार है तुमको मत नहाओ या इतना नेम धर्म करने की क्या जरूरत है, लेकिन ये नहीं मानते थे। थोड़ा बुखार आने लगा था किंतु नेम व्रत को छोड़ने वाले थे नहीं।
वही दोनों जून गीत गाना गाएंगे ही, दोनों समय में ये गाना गाएंगे ही, चाहे कितना भी बीमार हो, कितना भी बुखार लगी हो, स्नान करेंगे ही, स्नान ध्यान करेंगे ही, खेती बाड़ी को देखेंगे तो सब काम करेंगे भी, और तबीयत भी खराब हुई है तो दिन प्रतिदिन और भी तबीयत खराब होती जाएगी ना, तो आराम नहीं करते थे ये, बहुत ज्यादा व्यस्तता रहती थी, आराम ये करते नहीं थे, किंतु ये हंस करके टाल देते। कोई भी अगर कहता था थोड़ा आराम कर लीजिए या ये सब छोड़िए, लेकिन वो हंस करके टाल देते थे। किंतु मालूम होता है जैसे तागा जो है टूट गया। अब उस उन मतलब इनके जीवन का जो धागा है ये पूरा खींचे जा रहे थे, लेकिन धागा जो है वो टूट गया। माला का एक एक दाना बिखरा हुआ था, जो भोर में लोगों ने गीत नहीं सुना। अचानक एक दिन सुबह सुबह, क्योंकि ये दोनों समय सुबह शाम गाना गाया करते थे, लोगों ने गीत नहीं सुना। सुबह का समय था, कानों में गीत की आवाज नहीं आई। जा करके देखा तो बाल गोविंद भगत नहीं रहे, मृत्यु हो गई थी इनकी। सिर्फ उनका शरीर जो है वो पड़ा हुआ था, सिर्फ उनका पंजर पड़ा हुआ था। तो इस तरीके से बाल गोविंद भगत की मृत्यु हो गई। आपने इनके बारे में जाना, इनके गीतों का जो चरम उत्कर्ष या जो भक्ति है उसके उत्कर्ष को आपने जाना कि ये जो इनका अपना जिंदगी जीने का अपना अलग तरीका था, और उसी तरीके से जिंदगी जीते जीते जैसा इनको मौत होना था उस तरीके से इनकी मौत हुई। तो ये कहानी हुई संपूर्ण, और कल इसका प्रश्नोत्तर करेंगे। जोहार दोस्तों, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज की क्लास में मैं आप लोगों को हिंदी जो विषय है और ये आपको exciseconstable का पेपर टू का भाग है, इसमें एक कहानी आपको पढ़नी थी, बाल गोविंद भगत। इसके क्वेश्चन आंसर कराने वाली हूँ। और कुछ दिनों के बाद क्लासेस हो रही है, तो ऐसा मतलब हो सकता है कि ये क्लासेस जो हैं ज़्यादा दिन के बाद होने के कारण हो सकता है ये कहानी आप भूल गए हो। तो बहुत तेज़ी से फटाफट इस कहानी को हम लोग पहले जानते हैं और फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर भी करेंगे। तो आज एमसीक्यू का दिन है और आज हम लोग डिटेल में नहीं पढ़ेंगे और जल्दी जल्दी जो जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है उसको मैं बताते हुए चलती हूँ। अब जैसे बाल गोविंद भगत, ये इसके रचनाकार कौन है? तो इसके राम वृक्ष बेनीपुरी ने इस किताब, इनके ये जो कहानी है इसको लिखा है। इसमें जो मुख्य पात्र है वो है बाल गोविंद। अगर आपने पिछले क्लास नहीं देखी है तो आपने आप देख लीजिए, यूट्यूब पर वो वीडियो पड़ा हुआ है, और नहीं तो अगर आप स्टडी विद Smriti ऐप पे जाएंगे तो स्टडी विथ Smriti का ऐप है, उसमें भी आपको ये इसके वीडियोस मिल जाएंगे। देख, बाल गोविंद भगत कैसे थे? तो ये मंझोला कद का, गोरे चिट्टे, उम्र कितना? साठ से ऊपर। और प्रश्न पूछ दिया जाए कि बाल गोविंद भगत की उम्र कितनी है, तो ये कितनी है? तो साठ साल से ऊपर का इनका उम्र है। तो बाल गोविंद भगत का उम्र कितना है? तो साठ साल। रंग कैसा है? तो ये गोरे रंग के हैं। इनके बाल कैसे है? तो ये उनके बाल पके हुए बाल हैं। दाढ़ी लंबी है और कपड़े कम पहनते थे, और जब ठंडा का दिन आता था तो ये काला रंग का कंबली जो है इसको ओढ़ लेते थे।
और मस्तक पर हमेशा किस तरह का, का चंदन, अगर पूछा जाए कि कैसा चंदन वो लगाते थे मस्तक पर, तो वो वहां पर रामानंद चंदन, वो हमेशा इस तरीके का चंदन होता है, रामानंद चंदन वो हमेशा अपने मस्तक पर लगाए रहते थे। गलों में तुलसी का जो जड़ होता है उसका माला वो हमेशा पहने रहते थे, वो थोड़ा आड़ा तिरछा बेडौल माला हुआ करता था। खेती बाड़ी करते थे यानी किसानी करते थे और परिवार भी रखते थे। ऐसा नहीं है कि जैसे साधु लोग जिसका इनका जैसा व्यवहार था वैसा साधु जैसा था, लेकिन ये साधु जैसे साधु थे नहीं, परिवार भी इनके हुआ, परिवार भी रहते थे। ये भगत साधु थे, साधु के सभी मतलब गुण थे इनमें। कबीर को ये साहब मानते थे। अगर प्रश्न पूछ दिया जाए कि ये कबीर को क्या, मेरी आवाज आ रही है ना यस और नो में, पीडीएफ आप ऑफर वाला क्लास लिए है उसका क्या होगा? अच्छा पूजा जी आप कह रहे हो बहुत वेट करवाए। देखिए वीडियोस हम लोग लगा दिए थे समय पे, थोड़ा सा कुछ हो रहा था प्रॉब्लम, इस वजह से नहीं आ रही थी। कबीर को साहब मानते थे, तो अगर प्रश्न पूछा जाए, क्योंकि आज एमसीक्यू का दिन है तो मैं बता दे रही हूँ कि कहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। अब आपसे प्रश्न पूछ दिया जाए कि बाल गोविंद भगत जो है वो कबीर को क्या मानते थे, तो आप क्या बोलोगे कि साहब मानते थे। ठीक है, ये आंसर करना। आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग जानते हैं कबीर के गीतों को ये गाते थे, बहुत ज्यादा अच्छा से गाना गाते, उसको गा, उनके गीतों को गाते थे और वो कभी झूठ नहीं बोलते थे। इनका एक परिचय था, पहचान है, वो कभी झूठ नहीं बोलते थे, बहुत खरा खरा व्यवहार करते थे, सही तो सही, गलत तो गलत, किसी को भी दो टूक बात करने में संकोच, किसी से बात करने में संकोच नहीं करते, बहुत सही से बात करते थे। गृहस्थ थे लेकिन जो जो साहब की चीज थी वो उन्हीं की थी। जैसे मान लीजिए कि खेती की है, अगर उनको क्या करना है कि फसल घर लेकर के आनी है तो वो कहाँ लेकर के जाएंगे, पहले साहब के पास उनके दरबार में ले जाते थे। ये एक प्रकार का कबीर पंथी मठ था। कैसा मठ था? तो आपसे प्रश्न पूछा जाए कि अगर इनके यहाँ कोई कृषि होती थी, खेती होती थी, कोई फसल होता था या अनाज होता था, उसको ये कहाँ लेकर के जाते थे? तो एक प्रकार के कबीर पंथी मठ में, यानी कि साहब के दरबार में। तो साहब का दरबार, साहब किसको मानते थे? तो ये कबीर को मानते थे। और इनका दरबार मतलब जहां पर उनके मठ हुआ करते थे वहां पर ये जाते थे और फसल को चढ़ाते थे। और ये जो है ना, इतना सीधा साधा इनका जिंदगी था कि किसी भी चीज को, किसी और के चीज को ये कभी छूते नहीं थे। और यहाँ तक अगर इनको शौच भी करना जाना हुआ तो ये दूसरे के खेतों में कभी शौच करने नहीं जाते थे। ये इनका परिचय है। जो उन्हें प्रसाद के रूप में उनको मिलता था कबीरपंथी मठ से, उसको वो घर लेकर के आते और उसी से अपना घर चलाते थे। इन मतलब ये जो गाना जो गाते थे, देखिए अलग अलग भा, भाग में इसको करके दिया हुआ, अलग अलग मौसम पर। अब जैसे कि खेती का समय है और खेतों में किस जो है फसल जो है ये बोई जानी है। अब खेतों में जब फसल बोई जा रही है उस समय में क्या माहौल है, किस तरीके का वो गीत वगैरह गुनगुना रहे हैं, तो इसको आप लोग देखेंगे। और मौसम कैसा है, तो ये आषाढ़ का मौसम है। और जो अभी का मौसम चल रहा है दोस्तों, ये भी आषाढ़ का ही मौसम है।
नीरज सिन्हा जी, आप क्या पूछ रहे हो? ऑफ़र वाला क्लास का क्या होगा? और नीरज निशांत जी, ऑफ़र वाले आज क्लास जो सीजीएल के जो क्लासेस लगे हैं तो आज हिंदी का क्लास लगा हुआ है। क्योंकि ये जो क्लास चल रहा है आप लोगों का, ये यूट्यूब पर फ्री क्लासेज हैं Excise Constable के। और इसके वीडियो मैं Dhuri study with Smriti app पर अपलोड कर देती हूँ। वहाँ लाइव क्लास नहीं जाता है, यही क्लास लाइव आपको यूट्यूब पर होता है, यूट्यूब पर फ्री क्लास। आप समझ रहे हो ना, यूट्यूब पर फ्री क्लासेस। और ये क्लास अगर आपको एक जगह पर चाहिए, इकट्ठे चाहिए विदाउट एनी किसी भी इसका क्या बोलते हैं एडवर्टीजमेंट का, तो आप स्टडी विद Smriti से ले सकते हैं। जैसे होता क्या है कि आपको ऐसा लगता है कि हम कोर्स लेंगे तो ही सब सही है, तो वहां पर कोर्स लगे हुए हैं, बीस रुपए का बैच लगा हुआ है। अगर आप, ये आपकी इच्छा के ऊपर है, आप लेना चाहो तो भी, नहीं लेना चाहो कोई जरूरी नहीं, कोई जबरदस्ती नहीं है। अगर आप लेना चाहते हैं तो उसको ले सकते हैं आप। इन सब के ऊपर मैं लेखक, जो लेखक थे वो तो मुग्ध थे उनके मधुर गीतों में, बहुत अच्छा वो गाना गाते थे। और जो सदा सर्वदा ही सुनने को इनको हमेशा मिलता था। आषाढ़ का मौसम, मौसम कैसा होता है, रिमझिम का मौसम होता है, बादल जो है वो बारिश कर रही होती, बारिश हो रही होती है और किसान जो है फसल जो है वो धानों के खेत में वो फसल बोए रहते हैं, तो कहीं पर हल चला करता है, कहीं धान का पानी भरे खेतों में बच्चे उछल रहे हैं। आप उस समय का जो वातावरण है, जो माहौल है, वो चीज वर्णन किया जा रहा है। कहीं खेतों में बच्चे उछल रहे हैं, बादलों से घिरा हुआ है ये पूरा हमारा आसमान, और वहां पे पुरवाई जो है ये बह रही है, और यहाँ पर धूप का कोई नामो निशान नहीं है। मौसम आषाढ़ का ऐसा ही होता है दोस्तों। ऐसे समय में एक स्वर झनकार की तरह से कर उठी, और ये क्या था, ये कौन है, ये पूछना ना पड़ेगा, ये किसकी आवाज है ये पूछना नहीं, क्योंकि सभी जानते हैं गा कौन रहा है, तो बाल गोविंद भगत। अब देखिए बच्चे खेलते हुए ऐसा चीजों में झूम उठे, जैसे ही कानों में आवाज गई, संगीत गया, बच्चे झूम उठे। मेड़ पे जितनी औरतें थी जो कि धान बोने के काम में लगी हुई थी, उनके होठ जो है वो कांपने लगे, वो गुनगुनाने लगे। हलवाहों का जो पैर था वो उस ताल पे थिरकना शुरू कर दिया। रोपनी करने, जो रोपनी कर रहे थे उनकी उंगलियां जो हैं वो अजीब तरीके से वो उंगलियां उनकी चलने लगी थी। फिर फिर हुआ उंगली एक एक धान पे, धान के पौधे को पंक्तिबद्ध खेत में बिठा रही थी, और उनकी कंठ एक एक शब्द के संगीत जीने पर मतलब वो जिन्हें वो बहुत ऊपर जा रही थी, आसमान में स्वर्ग में जा रही थी, या फिर पृथ्वी की जो मिट्टी पर खड़े हुए जो लोग हैं उनके कानों में उनके संगीत जो है बाल गोविंद भगत के संगीत आ रहे थे। अब भादों का समय आया। देखिए दोस्तों फास्ट मैं इसलिए करा रही हूँ क्योंकि ये आपको मैंने पढ़ा चुके हैं, ये मैं आपको सिर्फ इसलिए करा रही हूँ कि ऑब्जेक्टिव के लिए आपको सब कुछ याद आ जाए, और एक बार और रीड कर लेने से चैप्टर बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। एक तरीके से ये रिवीजन हो रहा है ऑब्जेक्टिव के लिए। भादों की वो अंधेरी अधरतिया, अब भादों का मौसम आया, भादों के माह में अंधेरी रात, और उस अंधेरी रात में भी ये गाना गा रहे हैं, गुनगुना रहे हैं। थोड़ी देर पहले ही, मतलब कुछ समय पहले ही मूसलाधार बारिश कम हुई है, रुकी है। बादलों की तड़प और बादलों की गरज में हो सकता है कि आप कुछ सुन नहीं पाए हो अच्छे से, लेकिन जो अभी झिंगुर की, देखिएगा अक्सर बरसात के बाद मेढक के टरटराने का आवाज़ आता है और झिंगुर के बोलने का आवाज़ आता है। तो झिंगुर जो है उसकी झंकार जो है वो अब इनके संगीत को नहीं रोक सकती है और मेढक के टरटराने का जो आवाज़ है वो इनके संगीत को अब नहीं रोक सकता है। खंजड़ी वादन, खंजड़ी ये है जो एक डपली की तरह ये बजाया करते थे, यहाँ मैं चित्र में आपको दिखा रही हूँ, इसी को ये खंजड़ी कह रहे हैं। तो खंजड़ी की आवाज़ आ रही है ये वाला चीज। तो आपको अगर कोई वाद्य यंत्र पूछा जाए कि ये कौन से वाद्य यंत्र जो है बाल गोविंद जी बजाया करते थे, तो ये क्या बजा रहे थे, तो ये खंजड़ी बजा रहे थे, इसको आपको याद रखना है। क्वेश्चन आंसर कैसे करना है वही मैं आपको बता रही हूँ। और गाना कौन सा गा रहे हैं, गोदी में पियुआ और चमक उठे सखियां चिहुक उठे ना, इस तरीके के संगीत गा रहे हैं। और उनके संगीत है तेरी गठली गठरी में लगा चोर मुसाफिर जाग जरा, तो ये ऐसे ये संगीत गा रहे हैं। और ये मौसम था भादों का। अब महीना आया दोस्तों कार्तिक का, और ये कार्तिक का माह जो होता है ये फसल कट गई होती है और मौसम अब ठंड का आना शुरू होता है और इस माह में स्नान करने का बहुत अधिक महत्व है। तो ये बाल गोविंद भगत जो थे ये स्नान के लिए नदी किनारे जाते थे। तो कार्तिक का माह आया, बाल गोविंद भगत की प्रभातियां, और इस समय में जो संगीत गाए जाते हैं वो प्रभाती उसको कहते हैं। तो बाल गोविंद भगत क्या गा रहे हैं, तो प्रभातियां गा रहे हैं जो फागुन तक चला करती हैं। तो कब तक, तो होली, मतलब होली तक चली गई ये प्रभाती इनकी और ये संगीत। और शुरू कब हो रहा है, कार्तिक में। कार्तिक का माह होता है अक्टूबर नवंबर का, उसी समय में अक्टूबर नवंबर से लेकर के मार्च तक इनकी प्रभातियां जो है वो सुबह सुबह। और अक्सर प्रभाती कब गाया जाता है, सुबह के समय में। इन दिनों वह सवेरे उठते, कार्तिक माह में ये सुबह सुबह उठते और ना जाने किस वक्त जाग करके, मतलब कोई देख भी नहीं पाता था, इतना सुबह में ये उठते थे। वो स्नान नदी के किनारे चले जाते थे स्नान करने के लिए, जो इनके गांव से कितने मील की दूरी पर था, याद रखिएगा दो मील की दूरी पर था। वहां से ये नहा धोआ लेते थे, नदी के किनारे जाते हैं, वहां से ये नहा धोआ लेते हैं। और गांव के बाहर में ही एक पोखरा भी हुआ करता था, और ये जो पोखरा हुआ करता था, इस पोखरे में एक जगह ऊंचा मेड़ बना हुआ था। इस मेड़ पर ये अपनी खंजड़ी को लेकर के बैठ जाते थे और गाना शुरू कर देते थे। तो मेड़ पर खंजड़ी को लेकर के बैठ जाए और वहां पर ये गाना गाना शुरू करते हैं। फिर माह, ये का माह था कौन सा, कार्तिक का। अब माघ, माघ का माह है। माघ के माह में बहुत कड़ाके की ठंड पड़ती है दोस्तों। आएगा माघ तो जान ही जाइएगा, और ऐसे पिछला माघ तो आप भूले नहीं होंगे। तो बहुत मौसम जो होता है एकदम ठंड का मौसम होता है। दांत जो होता है वो किटकिट किटकिट किट, बहुत ज्यादा ठंड होती है तो दांत होता है किटकिट आने लगता है। उनका संगीत मुझे पोखरे पर लेकर के आ जाता है। ये जो ये जो पोखरा के पास जहाँ पर वो गाना गाते थे, तो यहाँ पर उनका संगीत जो है खींच लिया जाता था इनको। अभी आसमान के तारों के दीपक बुझे नहीं, और पूरब में लोही लग गई थी। पूरब में, पूरब में लोही लग जाना मतलब सूरज में रोशन, मतलब सूरज अब उगने वाले का समय रहता है तो लोहा के समान लालीपन जो है बादलों में आ जाता है। उसी को कहा जा रहा है कि पूरब में लोही लग गई थी। खेत खलिहान घर बागीचा सभी पर जो है कुहासा छा रहा था, सब पे कुहासा छा रहा था और रहस्य से आवृत सारा सारा वातावरण जो बहुत रहस्यमय हो गया था। कुश की चटाई पर एक लकड़ी की बनी हुई चटाई होती है, उस पर ये पूरब की तरफ़ मुख करके काली कमली, कंबल का रंग क्या था? तो वो काला था और अक्सर आपने पिछले बार में पढ़ा था, ये जो रंग कंबल ओढ़ते थे उसका रंग क्या होता था? तो काले रंग का कंबल होता था, ये ओढ़ते थे और हाथों में खंजड़ी लेकर के बजाना शुरू कर, इतना ज़्यादा मंत्र मुग्ध हो जाते थे कि उनके ये बजाते बजाते उनके सर से कंबल जो है वो नीचे गिरने लगता था और उनके जो ललाट वगैरह है वो सब कुछ चमकने लगे थे। फिर मौसम आया गर्मी का, गर्मी कड़ाके की गर्मी। इस समय में घर के आँगन में ये गीत गाया करते, इसके लिए बाहर नहीं जाते थे, घर के आँगन में। बहुत सारे लोग वहाँ पर इकट्ठे हो जाते थे घर के आँगन में और एक पद मतलब बाल गोविंद जी जो है गाते थे और दूसरा पद जो है उसी पद को बाकी के लोग जो है वहाँ सभी इकट्ठे हो जाते थे तो सभी उसको गुनगुनाते थे। तो इस तरह से गर्मी का दिन बीता। फिर अब आया बाल गोविंद भगत की संगीत साधना का चरम उत्कर्ष। अब देखिए इस साधना में इतने लीन थे ये संगीत के कि उसका उत्कर्ष देखिए कि इनके जो पुत्र थे, देखिए बेटा इनका ना, ये बेटा जो था वो काफ़ी सुस्त हुआ करता था, बोधा जैसा था, जो कि मतलब बहुत ज़्यादा एक्टिव जो बच्चे होते हैं ना, वैसे एक्टिव बच्चा नहीं था। लेकिन इस कारण से बाल गोविंद उनको बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। उनका ऐसा मानना था कि ऐसे बच्चे जो हैं वो ज़्यादा प्यार के हकदार होने चाहिए, वो वो ज़्यादातर निगरानी और मोहब्बत मोहब्बत जो है उनको ज़्यादा उनका मिलना है। तो इस कारण से अपने बेटा को जो लोदा बो, बोदा और इसके जैसा था, सुस्त था, उसको काफ़ी ज़्यादा प्यार करते थे। सभी मतलब उनकी, उन्होंने शादी करवा दी थी अपनी बेटे की और बहुत बेटी, बेटा की जो बीवी मिली थी, यानी कि इनकी जो बहू थी, वो बहुत सीधी सादी, बहुत सुशील और बहुत अच्छी बहू मिली थी। लेकिन एक बार अचानक क्या हुआ कि बेटा उनका बीमार पड़ गया। लेकिन किसी के पास उतना समय नहीं था कि वो ध्यान दे कि बेटा बीमार है, क्योंकि सारे लोग तो गाने वगैरह में लगे हुए थे। लेकिन मौत जो होता है वो सबके ध्यान को खींची लेकर के आता है। अचानक इनके बेटा का की मृत्यु हो गई। और हम लेखक कहते हैं कि हमने सुना कि बाल गोविंद भगत के पुत्र की का देहांत हो गया। तो ये भी देखने चले आए, मिलने चले आए। तो इन्होंने क्या देखा कि बेन का जो बेटा है जिसकी मृत्यु हो गई है वो पड़ा हुआ है, सफ़ेद रंग की चादर उस पर उड़ाई हुई है। आसपास जो है कुछ फूल जो है जो घर के बागीचे में ही था, उस फूल को, को तोड़ के ला करके यहीं पर बिखरा गया था। और वहीं पास में बैठ करके बाल गोविंद जो है वो अपने डब डब ये क्या नाम खंजड़ी को बजा रहे हैं और वो गीत गा रहे हैं। और पतोहू जो है वहाँ पर बहुत रो रही है, आँसू बहा रही है। आप यहाँ देख रहे हैं कि इनकी पतोहू जो है बहुत ज़्यादा आँसू बहा रही है और इनका बेपुत्र जो है ये पड़ा हुआ है, मृत्यु हो गई है इनकी। और यहाँ पर बाल गोविंद जो है अपने खजड़ी को लेकर के बजाने के लिए आए हैं। गाते गाते वो क्या करते थे, कभी कभी अपने पतोहू के पास आ जाते थे और उनसे बोलते थे क्यों रो रही हो, आत्मा का परमात्मा से मिलन हो गया है, जो ये बिरहनी जो है वो अपने प्रेमी के पास जा चुकी है, तो इसमें रोने वाली क्या बात है, खुश हो जाओ, हंसो।
तो लेखक को ऐसा लगा कि कभी-कभी सोचता हूँ कि ये पागल तो नहीं हो गए बाल गोविंद भगत, लेकिन नहीं, ये इनके ईश्वर के प्रति जो आस्था है, ये इनका विश्वास जो है वो ये ऐसा बोल रहा है। इनका विश्वास का ये चरम था ईश्वर के प्रति। बेटे का जो श्राद्ध है बहुत सिंपल तरीके से संपन्न हुआ। पतोहू से आग दिलवाया गया और पतोहू के जो भाई हैं उसको बुलाया गया और भाई को बोला गया कि आप इसको अपने साथ लेते चलो पतोहू को, और वो अपने साथ ले और आदेश दिए कि इसकी दूसरी शादी कर देना। लेकिन इनकी पतोहू जो थी वो बहुत रोने लगी और रोते रोते हुए बोली कि चली जाऊँगी तो आपको खाने के लिए देगा कौन, आपको मतलब आप अगर बीमार पड़ जाएँगे तो आपको चुल्लू भर पानी देने वाला भी तो कोई होना चाहिए, तो मैं, मैं आपके पैर पड़ती हूँ कि कृपया मुझे अपने भाई के साथ ना जाने दें। तो वो उनका कहना था भगत का कि तुम जाओ, अगर आप नहीं जाओगे तो मैं ही घर छोड़ करके चला जाऊँगा। बाल गोविंद भगत का ऐसा कहना था, अगर तुम नहीं जाओगी तो मैं चला जाऊँगा। ये दलील उसके सामने नहीं चला और बाल गोविंद भगत जो है उसका भी मत जो है वो एक तरीके से उनके अनुरूप हुआ जैसा ये चाहते थे। भगत हर वर्ष स्नान के लिए जाया करते थे और जब स्नान के लिए जाते थे तो खाना पीना जो है ना वो पहले से ही खा लेते थे, तो किसी से मांगते नहीं थे और वो अपना खाना खा करके निकले। लेकिन लंबा उपवास हो गया इनका, इस कारण से बीमार पड़ गया, घर वापस आए, कितना भी कोशिश की इनकी जो सेहत थी वो नहीं सुधर रही थी और दिन प्रतिदिन इनका सेहत डाउन होते जा रहा था, क्योंकि समय पर इनको नहाना ही था, सब सब गाना गाना ही था, स्नान करना ही, सब कुछ वैसे ही कर रहा था। तो टाइम टेबल में थोड़ा परिवर्तन लाना जरूरी होता है जब आदमी स्वस्थ नहीं रहता। लेकिन फिर भी इन्होंने कोई परिवर्तन नहीं लेकर के और इनका देहांत हो गया, इनकी मृत्यु हो गई और सिर्फ उनका पंजर शरीर जो है ये पड़ा हुआ था। तो ये कहानी का सारांश हो गया। अब आप तो पिछले क्लास में पढ़े थे पूरा कहानी डिटेल में और अभी इसका रिवीजन भी कर दिया, सारी चीजें क्लियर हो गई। अब चलिए क्वेश्चन आंसर करते हैं। अब आप सभी बताइए कि आप सभी क्वेश्चन आंसर के लिए तैयार हैं कि नहीं। अगर तैयार हैं तो थंब का निशान बनाइए, जल्दी से मुझे बताइए कि आप सभी इसके लिए तैयार हो कि नहीं। चलिए जल्दी से और वीडियो को शेयर कर दीजिए क्योंकि अब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है ये शुरू होने वाला है। जीके जीएस मैथ और कुछ? मैम मेहंदी का वीडियो। चलिए छोटू लाल जी, चंदन कुमार जी, एम आर एम के जी, चलिए यादव जी, चलिए शुरू करते हैं अब हम लोग क्वेश्चन आंसर। बाल गोविंद भगत आत्मा और परमात्मा के बीच में कैसा संबंध मानते थे?
बाल गोविंद भगत जो हैं वो आत्मा और परमात्मा इनके बीच में किस तरीके का संबंध मानते थे? पिता पुत्री का, प्रेमी प्रेमिका का, भाई बहन का या माँ बेटी माँ बेटी का? तो आपने पूछ समझ, आपने को मैंने बताया था कि ये अपनी पतोहू जो इनकी रो रही थी तो उनको समझा रहे थे कि तुम क्यों रो रही हो, तुम खुश हो, क्योंकि आत्मा का परमात्मा से मिलन हो गया, बिरानी का प्रेमी से मिल, मिलन हो गया। तो बाल गोविंद भगत आत्मा और परमात्मा में कौन सा संबंध बता रहे थे? तो प्रेमी और प्रेमिका का संबंध बता रहे थे। ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल आदित्य जी एकदम सही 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 आंसर है। अब लग रहा है कि यहाँ जो चैप्टर आप लोग पढ़ रहे हैं वहां से आप आंसर कर सकते हैं, नहीं ये आंसर दिया हुआ है। चलिए, तो आप, मेरा मकसद आप लोगों से टेस्ट लेने का नहीं है, क्वेश्चन आंसर कैसे आएगा ये पूछने का है कि यहाँ से क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं। टेस्ट जब लेना होगा तो ले लूंगी। बेटे की मृत्यु के बाद बाल गोविंद भगत की आखिरी दलील क्या थी? जब बेटे का मृत्यु हो गया तो बाल बाल गोविंद भगत के आखिरी दलील क्या थी? तो पतोहू का शिक्षा दिलवा देना, पतोहू को घर से निकाल देना, पतोहू से घृणा करने लगना या पतोहू का पुनर्विवाह कर लेना। तो बाल गोविंद भगत ने क्या किया कि पतोहू के भाई को बुलाया और उनसे बोला भाई से कि ऐसा कीजिए कि आप इसको लेते हुए जाइए अपने साथ और इनका विवाह जो है किसी और से कर दीजिएगा, ऐसा इन्होंने कहा। तो क्या कहे थे? पतोहू का पुनर्विवाह करवाना, ये इनका इच्छा था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पर आते हैं। बाल गोविंद भगत की मृत्यु का क्या कारण था? क्यों मर गए, क्यों इनका मृत्यु हो गई? दुर्घटना से, ऐसा था कि कोई एक्सीडेंट वगैरह हो गया था, या फिर भूख लगने से, भूखे प्यास से मर गए, या फिर बेटे के कारण, बेटे के कारण इनकी मृत्यु हो गई, या फिर बीमारी से मर गए। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये बीमारी से मरे थे। अगला प्रश्न है कि बाल गोविंद भगत के गांव के लोगों का मुख्य धंधा क्या था? व्यापार करना, पठन पाठन करना, खेती बाड़ी करना या दस्तकारी करना। तो इनके गांव में जो लोग थे उनका मुख्य धंधा क्या था? वो लोग खेती बाड़ी किया करते थे। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी, वो खेती बाड़ी करते थे। अगला प्रश्न है, बाल गोविंद भगत शीर्षक पाठ के लेखक का क्या नाम है? किसने इस किताब, इस का प्रश्न, मतलब ये जो कहानी है बाल गोविंद भगत, इसके लेखक कौन है? यशपाल, सर्वेश्वर दयाल, राम वृक्ष बेनीपुरी या स्वयं प्रकाश? क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राम वृक्ष बेनीपुरी जो है ये बाल गोविंद भगत के लेखक, जो शीर्ष पाठ के जो लेखक हैं यही है, शीर्षक पाठ के लेखक। अब देखिए अगला प्रश्न है कि बाल गोविंद भगत की आयु कितनी थी? तो आपको शुरुआत में ही बताया गया कि ये बहुत गोरे थे और सफेद दाढ़ी थी इनकी, और इन ये जो चंदन जो टीका लगाते थे वो रामानंद चंद जो टीका था वो लगाया करते थे, और इनकी उम्र साठ से अधिक थी। ये चीज आपसे आपको मैंने शुरुआत में ही बताया था। उम्र कितना था? तो बाल गोविंद भगत की आयु साठ से अधिक इनकी आयु थे। बाल गोविंद भगत जो टोपी पहनते थे वो टोपी किस तरीके का था?
चूँकि कबीर को ये मानने वाले थे, कबीर को ये साहब कहते थे तो कबीर की टोपी जिस तरीके की होती थी, उनके जैसी थी। तो कैसा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी, ये कबीर पंथी टोपी जो है वो लगाए करते थे। अब जैसे आप देखे होंगे कि गांधी जो, गांधी के बातों को, उसूलों को जो मानता है, उनकी टोपी होती है गांधी टोपी। वैसे ही भगत सिंह की एक अलग तरह की टोपी हुआ करती थी, लेकिन ये जो टोपी लगाते थे बाल गोविंद भगत तो वो कबीर दास की जो पंथ, कबीर दास, कबीर पंथी टोपी जैसा होता है, वैसा टोपी ये लगाया करते थे। अगला प्रश्न है, बाल गोविंद कबीर को क्या मानते थे? बाल गोविंद कबीर को क्या मानते थे? साहब या फिर गुरु, शिष्य या मित्र। क्या साहब बोलते थे ना कि कोई भी चीज़ जो है वो साहब की है, वो साहब के दरबार में जाते और चढ़ावा चढ़ाते, अगर उनके यहाँ खेत में जो भी उपजता और वहाँ से प्रसाद के रूप में जो इनको मिलता वो अपने घर वापस लेकर के आते हैं। तो बाल गोविंद भगत जो है वो कबीर को क्या मानते थे? तो वो कबीर को साहब मानते थे। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये सही हो जाएगा। बाल गोविंद भगत किनके आदर्शों पे चलते थे? किसके आदर्शों पर बाल गोविंद भगत चलते थे? तो ये कबीर दास के आदर्शों पर बाल गोविंद भगत जो है, क्योंकि इसी को ये साहब मानते थे, इनकी ही गीतों को ये गुनगुनाया करते थे और इन्हीं के मठ में जा करके वो फ़सल जो है अपने जो जो उनके यहाँ उपजता था उसको वहाँ दान करते थे। बाल गोविंद भगत अपनी फ़सल को पहले कहाँ लेकर के जाते थे? अपनी फ़सल को पहले कहाँ लेके जाते थे? मंदिर में, गुरुद्वारा में, मस्जिद में या कबीर पंथी मठ में? कबीर पंथी मठ होगा आंसर। और देखिए दोस्तों, अगर आप इस चैप्टर को नहीं पढ़े होते तो आप कैसे इसका आंसर करते ये बताइए। इसीलिए चैप्टर पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि देखने में तो बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन चैप्टर पढ़ना ज़रूरी है, तभी आप इसको पढ़ समझ सकें। लेखक बाल गोविंद भगत की किस विशेषता पर अत्यधिक मुग्ध थे? बोले ना लेखक कि मैं इनकी एक विशेषता जो है उस पर काफ़ी मुग्ध था तो वो कौन सी विशेषता थी? चलिए, लेखक बाल गोविंद भगत की किस विशेषता से मुग्ध था? मुग्ध था मतलब बहुत ज़्यादा मतलब वो खींचे चले जाते थे, अक्सर ये चीज़ सुनते थे तो तो उनके मधुर गान पर, वो गाना जो बहुत अच्छा गाते थे ना, उस गान पर ये मंत्र मुग्ध हो जाते थे और ये कौन थे? तो ये लेखक थे। तो लेखक जो है, ये बाल गोविंद भगत की मधुर गान पर ये मुग्ध हो जाते थे। लेखक ने रोपनी किससे कहा? रोपनी किसको कहा? रोपण को, धान की रोपाई को, धान की कटाई को या धान की खेती को? तो धान की रोपाई हो रही थी ना, उसी को क्या कहा? रोपनी कहा। तो ऑप्शन जो है बी है, ये सही है। अगला प्रश्न है कि बाल गोविंद भगत खेत में क्या करते थे?
केवल गीत गाते थे या खेतों की मेड़ पर बैठते थे, धान के पौधे लगाते थे या उपदेश देते थे? तो यहाँ पर गीत गाते थे। खेतों पर जा करके ये क्या करते थे? ये गीत गाते थे। बाकी के जो लोग थे वो वहाँ रुपाई कर रहे हैं, तो ये खेतों पे जा करके गीत गा रहे हैं। अगला प्रश्न है कि बाल गोविंद भगत ने संगीत का मतलब को लेखक ने, बाल गोविंद भगत के संगीत जो है उसको लेखक ने क्या कहा है? बिन, लहर, उपदेश और जादू। तो इनका जो संगीत है वो एकदम जादू की तरह मंत्र मुग्ध कर देने वाला है इनके जो संगीत है। बाल गोविंद भगत के गीतों में कौन सा भाव व्यक्त होता है? अगर इनकी गीतों को आप सुन रहे हैं तो वो कौन सा भाव है? तो ईश्वर भक्ति का भाव है ना। वो कबीर पंथी थे, कबीर पंथी गीत जो है वो गाया करते थे, तो उसमें कौन से भाव आ रहे हैं? तो ईश्वर के प्रति जो भाव है वो इनके गाना में आ रहा है। बाल गोविंद के गीतों को सुन करके, बाल गोविंद के गीतों को सुन करके वहां उपस्थित सभी लोग क्या करते थे? वहां जो लोग उपस्थित होते थे वो लोग क्या करते थे? तो वहां झूम उठते थे या उठ करके सारे लोग चले जाते थे या फिर साथ में गाने लगते थे या इनमें से कोई नहीं। तो वहां पर सभी लोग जो हैं वो उनकी गीतों को सुन करके एकदम झूम उठते थे। आपने पढ़ा है ना इस किताब में, झूम उठते थे। भगत जी की बहू उन्हें छोड़ करके क्यों नहीं जाना चाहती थी? मतलब वो क्यों नहीं जा, वो उनको भगत सिंह, भगत जी जो थे, मैं बाल गोविंद भगत, उन्होंने बहू जब बेटे की मृत्यु हो गई तो बहू के भाई को बुलाया और बोला कि आप इसको लेकर के जाओ और इसका पुनर्विवाह करवा दो। तो क्यों ऐसा करना चाहते थे भगत जी? बहू मतलब भगत जी को बहू नहीं छोड़ के जाना चाहती थी, क्योंकि बहू को पता था कि ससुर की चिंता थी, क्योंकि उनको खाना बना करके कौन देगा, इसी वजह से ना नहीं जान जाती थी। ससुर की बहुत ज्यादा चिंता होती थी कि अगर वो बीमार पड़ेंगे तो उनको चुल्लू भर पानी देने वाला भी कोई नहीं है और आप मुझे भेज रहे हैं भाई के साथ, कृपया आप अपने चरणों में मुझे पड़े रहने दीजिए, मैं नहीं जाऊंगी यहाँ से, ऐसा कह रही थी इनकी बहू, क्योंकि ससुर जी से इनको बहुत मोह था। और ये ऐसा नहीं था कि जमीन जायदाद का लालच था या पति से प्रेम बहुत ज्यादा था या सामाजिक मर्यादा के कारण, ऐसा नहीं। ससुर जी के साथ उनका भाव जुड़ा हुआ था, उनको लग रहा था कि ये बूढ़े हैं, बुजुर्ग हैं और इनका सेवा कौन करेगा, मुझे भी भेज दे रहे हैं। बाल गोविंद का व्यवसाय क्या था, वो करते क्या थे? खेती, दुकानदारी, पुस्तक विक्रेता, इसमें से कोई नहीं। तो इनका खेती किसानी, आप लिखा हुआ था कि ये खेती किसानी करते थे, लेकिन गांव के मेड़ पर जाकर के ये गाना गाते थे। भगत जी भजन गाते समय में क्या अपने साथ बजाया करते थे? आपको मैंने चित्र में भी दिखाया है कि अगर भगत सिंह जो भगत, बाल गोविंद भगत जो थे, अगर ये बजाते थे तो ये क्या बजाते थे? तो ये खंजड़ी बजाते थे दोस्तों। ऑप्शन नंबर डी जो है ये सही है। मैंने क्या बताया था, खंजड़ी बजाते थे। भादों की रात कैसी होती है? तो आपको मैंने अभी बताया भादों की रात एकदम घनघोर अंधेरी, और उस रात में भी ये गाना गाया करते थे पोखरा के पास जा करके, तो ये अंधेरी रात होती है। भगत किताब के में जो कहानी दिया हुआ है उसके आधार पर आपको आंसर करना है। अब आपके अनुसार आंसर नहीं होना चाहिए। आंसर कैसे मैच करना है? तो किताब की कहानी, तो किताब की कहानी मैंने आपको बता दिया है। अब भगत जी अपने बेटे का खास ख्याल रखते थे, क्यों? क्योंकि काफी चतुर था? नहीं। बहुत ईमानदार था? नहीं। ये प्रतिभावान था? नहीं। ये सुस्त और बोदा था। अब हो सकता है कि आप जिसको जानते होंगे वो बहुत एक्टिव होगा, लेकिन कहानी में जो बाल गोविंद भगत के जो बेटा हैं वो काफी सुस्त है और बोदा है। तो आपको ऐसे आंसर करना है। तो आज जो है जितना क्वेश्चन आंसर मुझे यहाँ से लाना था ये मैंने करा दिया। अब आप लोगों जो है अब इसका रिवीजन कर लीजिएगा, एक बार और वीडियो देख लीजिएगा ताकि आपका रिवीजन हो जाए। काव्य में भी किसकी किताब कहाँ कविताएं, और वो है जयशंकर प्रसाद। हो सकता है कि आपने इनका नाम भी सुना होगा, एसी ऑन कर दीजिएगा। हो सकता है कि आपने इनका नाम भी सुना होगा, नाम है इनका जयशंकर प्रसाद। मैं चित्र आपको दिखा देती हूँ, यही है जयशंकर प्रसाद। और ये एक छायावादी कवि हैं। कौन से कवि हैं? तो ये छायावादी, यानी कि जो रचनाएं ये लिखते हैं, जो जो कविताएं ये लिखते हैं, उसके कई मतलब निकलते हैं और उन मतलब को समझेंगे आप तो काफी अच्छा लगेगा। और इनकी ये कविता पढ़ के मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छी लगने वाली। लेकिन क्लास की शुरुआत में हम लोग जानेंगे इन्हीं के जीवन परिचय के बारे में, इनके द्वारा जो लिखे गए उपन्यास, इनके द्वारा लिखी गई कहानियां और इनके द्वारा लिखे गए काव्य, उन सब के बारे में हम लोग जानेंगे। और ये भी जानेंगे इनकी जन्म कब हुई, इनका देहांत कब हुआ और ये कहाँ इनका जन्म हुआ था, और इनका शिक्षा के बारे में भी हम लोग जानेंगे कहाँ से इन्होंने शिक्षा ग्रहण किया था, क्योंकि कवि के परिचय से भी प्रश्न जो है ये पूछा जाता है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं कवि परिचय को, और ये है हमारे जयशंकर प्रसाद जी। अब चलिए ये जाने आपको क्या लगता है कि कौन से जिल राज्य से ये आते होंगे जयशंकर प्रसाद। कमेंट करके कमेंट कीजिएगा, बताइएगा, कमेंट करके बताइएगा मुझे इसके आंसर कि आखिर ये जयशंकर प्रसाद आते किस राज्य से हैं। ये इनका जन्म 1889 से लेकर के 1937 तक, ये अर्थात कहने का मतलब ये है कि अठारह में इनका क्या हुआ, जन्म हुआ 1889। इस समय में झारखंड के इतिहास में क्या चल रहा था, तो यहाँ पर बिरसा मुंडा का आंदोलन हो रहा था। ये शुरुआत हो गई थी बिरसा के आंदोलन की, भगवान बिरसा के आंदोलन की ये शुरुआत हो गई थी अठारह सौ पंचानवे में, माफ कीजिएगा अठारह सौ पंचानवे में बिरसा मुंडा। लेकिन इसके तुरंत पहले जन्म तो इनका हो गया था 1875 ईस्वी में, लेकिन इसके पहले ये समय था सरदारी विद्रोह का, जो कि आने वाले समय में बिरसा मुंडा के विद्रोह में ये शामिल हुआ था। तो ये अठारह सौ नवासी उन्यासी क्या है, नवासी नवासी, ठीक है ना, से लेकर के उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी तक। ये कौन सा पाठ है? तो पाठ तीन। दो पाठ आपने कर लिया है, कौन कौन सा? तो सूरदास वाले पाठ कर दिया आपने, तुलसीदास वाला पाठ आपने कर लिया है। और आज जो पाठ है ये पाठ तीन है और ये, ये पाठ है जयशंकर प्रसाद और इनकी कहानी जो है आत्मकथ्य, ये आपको पढ़नी है। जयशंकर प्रसाद एक श्रेष्ठ कवियों में से, हिंदी के जो श्रेष्ठ कवि हैं उनमें से एक है जयशंकर प्रसाद और ये छायावादी कवि हैं। इनके जीवन परिचय को हम लोग देखें तो इनका जन्म हुआ 1889 में, ये बनारस में हुआ था और ये उत्तर प्रदेश में है। बिल्कुल सही मुकेश उरांव जी, बिल्कुल सही आपने आंसर किया है। क्या है? तो बनारस में यानी कि उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ और यहाँ पर एक बहुत ही अच्छे परिवार में इनका जन्म हुआ था। लेकिन इनके और इनके पिताजी का नाम था देवी प्रसाद। शिक्षा इनका एक बहुत अच्छे स्कूल में इनको मतलब एडमिशन दिलाया गया, ये क्वींस कॉलेज है। लेकिन आठवीं तक ही ये पढ़े, उसके बाद इनकी पढ़ाई किसी कारण से छूट गई थी। तो इन्होंने पढ़ाई कहाँ तक किया? तो आठवीं तक। किसी कारण से फिर भी ये घर में ही रह करके इन्होंने अलग अलग भाषाओं का अध्ययन किया। जैसे कि संस्कृत भाषा इन्होंने पढ़ी, हिंदी भाषा इन्होंने पढ़ा, फारसी का अध्ययन, इसका अध्ययन इन्होंने घर में ही रहकर किया। तो जन्म कब हुआ? 1889। इनको, इनके पिताजी का नाम देवी प्रसाद, जन्म हुआ बनारस में। शिक्षा इन्होंने ली क्वींस कॉलेज में एडमिशन लिया, लेकिन आठवीं तक ही पढ़े, बाद में छूट गई। और घर में इन्होंने संस्कृत, हिंदी और फारसी जो है ये पढ़ाई किया। निधन इनका हो गया 1937 में, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में इनका देहांत हो गया। इनके प्रमुख काव्य जो है वो कौन कौन से? देखिए दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन आएगा। हाँ नहीं नहीं, इस किताब से सीजीएल के, ये सीजीएल के लिए नहीं है, ये exciseconstable के लिए है। सीजीएल के लिए दूसरी किताबें पढ़नी है, उसका सिलेबस मैं डिस्कस कर दूँगी। कुछ किताबें भी मैं आपको दिखा दूँगी कि कौन कौन सी किताबें आपको पढ़नी है। देखिए इनका निधन हो गया कब? उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में, 1937 में। तो कुछ कविताएँ जो इन्होंने लिखी, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आएगा, इनमें से कौन सी किताबें या कौन से काव्य है या कौन सी रचनाएँ हैं जो जब जयशंकर प्रसाद के द्वारा रचित है, ऐसे क्वेश्चन आएँगे, इसके लिए आपको तैयार रहना है। तो चित्रधार, ये काव्य रचना है इनका, चित्रधार, झरना, कानन कुसुम, आँसू, लहर और कामायनी। इसमें से जो कामायनी जो इनका काव्य है, ये काव्य कृति जो है श्रेष्ठतम, और ये हिंदी साहित्य का श्रेष्ठतम काव्य कहा जाता है इसको, कामायनी। और इसकी रचना किसने की? तो यही जयशंकर प्रसाद थे। और जेपीएससी के अगर प्रतियोगिता परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं तो इनकी कामायनी के कुछ सर्ग जो है आपको पढ़ने हैं और ये आपको जानना है। चलिए, श्रेष्ठतम काव्य कृति कामायनी रही। और नाटक में इन्होंने जो लिखा है अजातशत्रु, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त। अगर आप सीजीएल में, आप jssc CGL में अगर हिंदी लिए हुए हैं तो आपको यहाँ चंद्रगुप्त भी पढ़ने हैं। इन्हीं का ध्रुव स्वामिनी किताब है, ये सभी इनके नाटक हैं। उपन्यास, ये कंकाल, तितली और इरावती, ये इनके उपन्यास हैं। और कहानी संग्रह है आकाशद्वीप, इंद्रजाल और आंधी, ये इनका कहानी संग्रह है। तो ये हो गया परिचय। और आपको, आप पता ही है कि कल की क्लास जो होगी उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ से सॉल्व किए जाएंगे। और जित पहले हम लोग आज के काव्य जो है वो पढ़ लेते हैं। तो ये हो गया कवि के, कवि का परिचय। अब हम लोग कविता पे आते हैं। तो जिनकी कविता है वो आपको पढ़ना है आत्मकथ्य, यही कविता है। हो सकता है कि आप जब दसवीं कक्षा में होंगे तो इस कविता को आप पढ़े होंगे, और हो, ये भी हो सकता है कि आप पढ़े भी होंगे तो इसके शब्दार्थ हो सकता है कि आप भूल गए हों। तो वही मैं आपको याद करा देती हूँ अपनी शब्दों में, अपनी भाषा में, और बहुत ही आसान करके। एक बार तो पहली बार तो आपको एक बार कविता पढ़ना होता है। हो सकता है कि आप पहली बार इस कविता को पढ़ रहे हैं तो आपको एक बार मैं रीड करके बता दूंगी कविता, फिर उसके बाद इसके शब्दार्थ भी बता दूंगी, फिर अपनी भाषा में बहुत आसान करके बताऊंगी, लेकिन शुरुआत उल्टा करूंगी। सबसे पहले मैं अपनी भाषा में आसान करके मैं आपको बताती हूँ। देखिए, ये जो प्रसंग है, जिस प्रसंग में ये कविता लिखी गई है, इसमें जो कवि हैं यानी कि जो जयशंकर प्रसाद हैं, ये अपने जीवन के बारे में बता रहे हैं, अपने अभावपूर्ण जीवन, जो जिंदगी में जो इन्होंने अभाव देखा है उसका ये वर्णन अपनी कविताओं में कर रहे हैं। इनके दोस्तों ने कहा कि तुम अपने जीवन के बारे में बताओ, तो ये अपने जीवन के बारे में बता रहे हैं और किस तरीके से बता रहे हैं वो देखने वाली चीज है। देखिए, कविता जो होती है ना, तो अब आपके जीवन के एकदम छोटे से पहलू को लिया जाता है और उसको इतने खूबसूरत तरीके से उसका वर्णन किया जाता है कि एकदम आप मंत्र मुग्ध हो जाते हैं। और जयशंकर प्रसाद की जो कविताएं हैं होती हैं, ये छायावादी तरीके से होती हैं। अब देखिए, मधुप गुणगान कर कहा जाता है, कौन कहानी यह अपनी। मधुप गुणगान, इसका मतलब जो होता है, मधुप गुणगान मतलब होता है कि एक काल्पनिक भंवरा से आप ले सकते हैं, एक ऐसा भंवरा जो कि मन रूपी है, मन रूपी एक भंवरा। तो मधुप गुणगान कर कह जाता है कौन कहानी यह अपनी, मुरझाकर गिर रही पत्तियां। जैसे कि ये जो पेड़ की पत्तियां हैं वो क्या हो रही हैं, तो ये मुरझा करके ये पेड़ की पत्तियां जो हैं वो गिर जा रही हैं। ये मुरझा करके गिर रही हैं पत्तियां, देखो कितनी आज घनी, और बहुत ज्यादा ये पत्तियां आज गिर रही हैं। अब देखिए, इनकी कहानी कविताएं जो होती हैं वो होती हैं छायावादी। अब यहाँ तो आप लिख रहे हो ऐसा पेड़ के बारे में चर्चा हो रही है जिसकी पत्तियां मुरझा करके गिरे जा रही है, गिरे जा रही है, आज बहुत ज्यादा गिर रही है, और आज बहुत ज्यादा, आज घनी मतलब आज बहुत ज्यादा ये पत्तियां गिर रही हैं।
मधुप गुणगान मतलब कि जो मन रूपी भंवरा है, ये गुणगान कर रहा है और कोई कहानी कह रहा है अपना। गुणगान करते हुए एक भंवरा जो है, वो कहानी कह रहा है, लेकिन छायावादी कवि मतलब कुछ और निकलता है। जो जितने सीधे साधे आप मतलब समझ रहे हो ना, उतने सीधे साधे मतलब है नहीं। लेकिन हाँ आसान करके मैं आपको बताऊँगी, इसके अर्थ भी मैं आपको समझाते हुए चलूँगी। चलिए, ये दिया हुआ है, इस गंभीर अनंत नाली लाल नीलिमा में असंख्य जीवन इतिहास। एक मतलब असम अनंत नीलिमा, एकदम ऐसा जिसका मतलब जिसका कोई अंत नहीं है। ऐसे विस्तृत क्षेत्र में, ऐसा अनंत नीलिमा में असंख्य जीवन का इतिहास है। और इसमें जीव लोगों के जीवन का इतिहास कितना है? ये है असंख्य, ये असंख्य जीवन का इतिहास है। और आज जो है मन रूपी जो भंवरा है बहुत गुणगान कर रहा है और जो पत्तियाँ जो है वो मुरझा करके बहुत घनघोर गिर रही हैं। और ये असंख्य ये असंख्य अनंत विस्तृत क्षेत्र है और यहाँ पर असंख्य जीवन का इतिहास है। यह लोग करते ही, मतलब यही नहीं है, मतलब मैं आपको समझाऊँगी, ये सिंपल तरीके से इस वर्ड को मैं बता रही हूँ। छायावादी कवि है तो मतलब कुछ और है। यह लोग करते ही रहते हैं अपना व्यंग मलिन उपहास, तब भी कहते हो कह डालूं दुर्बलता अपनी बीती, तुम सुनकर सुख पाओगे देखोगे यह गागर रीति। कहने का मतलब है कि देखिए प्रसंग क्या है, पहले इसको देखें। आखिर ये कविता जयशंकर प्रसाद ने क्यों लिखी है, ये जानना जरूरी है। जयशंकर प्रसाद जो है ये इस काव्यांश में, मतलब ये कव, कव, काव्य के अंश में जीवन के यथार्थ और अभाव पक्ष की मार्मिक अभिव्यक्ति की है। जयशंकर प्रसाद जो लेखक हैं, इस कविता के माध्यम से अपने जीवन का यथार्थ चित्रण, एकदम जो सच सच बात है ना, वो सारे इन्होंने रखा है। और अपने जीवन का बहुत ही मार्मिक, मार्मिक मतलब होता है कि आप जैसे ही सुनोगे आँखों से आँसू छलक जाएगा, मतलब आपका एकदम जो मन जो है वो बहुत ज्यादा दुखी हो जाएगा, लेकिन हाँ बहुत आप तकलीफ में आ जाओगे। मार्मिक है ये, ये मार्मिक अभिव्यक्ति करते हैं अपने जीवन की, और वो भी किस पक्ष की, जो अभाव पक्ष की। बहुत देखिए दोस्तों, आम जीवन से हम लोग रिलेट करते हैं। जैसे कि मेरा, अगर मेरे बारे में हो सकता है कि आप बहुत कुछ नहीं जानते हो, नहीं जानते हो ना, जो देख रहे हैं कोई जरूरी नहीं है कि वही सच होता है, यही सच है। मेरे जीवन का कुछ ऐसा भी पहलू होगा जो आप बोलोगे कि आप सुनाइए मैम अपने जीवन का कोई पहलू, तो मैं अपने जीवन के बारे में बता रही हूँ। और मेरे जीवन जो है, जो वैसे क्षण को मैं बता रही हूँ जो अभाव वाला क्षण था, उसका मैं जब वर्णन करती हूँ तो आपकी आँखों से आँसू छलक उठते हैं। यही प्रसंग है, यानी कि जयशंकर प्रसाद जो अपने जीवन का भाव बताते हैं और वैसे पक्ष का वर्णन कर रहे हैं जो अभाव वाला पक्ष है। मान लीजिए बहुत सारे लोगों के जीवन में ऐसा होता है कि पैसे की कमी उन्होंने देखा, या उनके पेरेंट्स नहीं हैं, या मतलब ऐसा कोई मतलब उनको देखभाल करने वाला कोई नहीं है, या बहुत जीवन एकदम गरीबी में बीता है, कुछ ऐसा बताने को जीवन केवल दुख ही दुख में कटे हैं, सुख का क्षण क्षण बहुत कम आया है। वैसे चीजों को अगर वर्णन किया जा रहा होता है तो माहौल होता है एकदम गमगीन हो जाता है, मार्मिक माहौल हो जाता है। उस वही उसी तरीके से जयशंकर प्रसाद जो ये लाइन लिखते हैं, मधुप गुणगान कर रहा, तो मधुप गुणगान मतलब मेरा मन रूपी जो भंवरा है वो हमेशा गुणगान करके अपनी कहानी बता जाता है। वो हमेशा भंवरा जो है कैसे गुनगुन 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 करता है, तो उसी तरीके से इनका जो मन रूपी भंवरा है वो हमेशा अपनी कहानी को बता जाता है। और आज मेरा मन बार बार अपने जीवन की कहानी का वर्णन करने के लिए बेचैन हो रहा है और मैं चाहता हूँ कि अपने जीवन की जो कहानी है उसको मैं बयां करूं, उसको मैं बताऊं, उसको लोगों के समक्ष रखूं, ऐसा कभी कभी कहते हैं। आज मेरे मन की भाव रूपी पत्तियां जो हैं, आपने पढ़ा पत्तियों का जिक्र था, तो उनका कहना है कि जो मेरा भाव रूपी पत्ती है, मेरे मन का जो भाव रूपी पत्ती है वो गिर रहा है। अब वो भावनाएं जो है वो गिर रही हैं, वो आपको दिख रहा है, वो भावनाएं आ रही हैं सामने। इस गहन सीमाहीन विस्तार में अर्थात पृथ्वी पर अनेक जीवन का इतिहास है। लोग इस इतिहास को पढ़ करके आलोचना करते हुए निंदा या मजाक करते हैं। और ये भी आपने सुना होगा दोस्तों, जैसे कि आपने बोला कि मैम अपने जीवन के बारे में थोड़ा बताइए, तो तो मैंने बताना शुरू किया। देखिए मेरे जीवन में ना बहुत ऐसे ऐसे क्षण भी मैंने देखे हैं जो बहुत ही अभाव वाले क्षण हैं। तो आप जो हो मेरी आलोच, बहुत बार आप दूसरे का तकलीफ सुन करके भी ना उसका मजाक उड़ाना शुरू करते हैं और बोलते हैं कि अरे ये ऐसे ही बात बना रहे, या फिर क्या किस बात का भाव, इनको तो ये चीज मिल जाता था, वो चीज मिल जाता था, तो आलोचना भी होने लगती है। तो ये बात सच है, बहुत बार होता है ना कि मैंने तो अपनी बातें बता दी, अपने दिल की बातें बता दी, अपने मैंने इतिहास के बारे में बता दिया, और आप जो है उसका शिकायत लेकर के बैठ गए और उसकी आलोचना करने लगे, उसको उस आप हंसी उसका उड़ाने लगे, मजाक उड़ाने लगे। तो लोग अक्सर क्या करते हैं, इतिहास को पढ़ करके आलोचना करते हुए निंदा या मजाक करने लगते हैं। ऐसा होता है। तो अगर आप मेरे से पूछे कि मैम अपने इतिहास के बारे में बताइए, जैसे लेखक के बारे में बोला गया कि आप अपने जीवन के बारे में बताइए, ये बोलते हैं कि अक्सर लोग जीवन के इतिहास को सुनने के बाद उसका निंदा करते हैं, उसका मजाक उड़ाते हैं। तब भी मेरा मन चाहता है, लेखक बोलते हैं तो भी मेरा मन चाहता है, मैं जानता हूँ कि आप मेरे जीवन के बारे में सुनोगे तो आप मजाक उड़ाओगे, हंसी उड़ाओगे, फिर भी मैं चाहता हूँ कि मैं अपने जीवन का जो भी दुर्बलता है, जो वीक पॉइंट है मेरे लाइफ का, उसको मैं वर्णन एक कविता लिख करके करूँ। तो ये आत्मकथ्य है, अपनी खुद की इनकी कविता है। तो बोला कि आप कितना भी मजाक उड़ा लो, कितना भी निंदा कर लो, फिर भी मैं अपनी कविता, अपने जीवन की जो दुर्बलता है उसको मैं लिख करके आप तक पहुंचाऊंगा और कविता के रूप में इसको अभिव्यक्त करूंगा। ऐसा लेखक कहते हैं। क्या सभी इस मेरे जीवन की कहानी को सुन सकेंगे? मैंने बोला कि आप चाहे कुछ भी कर लो, आज तो मैं अपने जीवन के बारे में आपको बता के रहूंगी। क्या आप सुन पाओगे मेरे इस इतिहास को या मेरे जीवन के इस दुर्बलता को? अगर आप सुनने के लिए तैयार हो तो चलिए मैं कहता हूँ, मैं बोलता हूँ। तो अगर मैंने अपने जीवन की दास्तान को बयां किया, अगर मैंने अपने जीवन के बारे में बोला, तो तुम मेरे जीवन रूपी सागर जो है उसको खाली पाओगे। अगर मेरे जीवन के बारे में जब आप सुनोगे तो समझोगे कि ये सागर जो है ये खाली पड़ा हुआ है, ये यूं ही था सब कुछ। ये मेरा जो गागर है, मेरा जो साग, मेरा जीवन रूपी सागर को आप खाली पाओगे। मेरे जीवन में ऐसा कुछ भी नहीं है जो कि विशेष है, बहुत ज्यादा कुछ खास है, ऐसा कुछ मेरे जीवन में नहीं है। आप सामान्य जनों की तरह मेरा भी जीवन जो है वो दुर्बलताओं से भरा हुआ है। तो यही पहला वाला जो कविता का जो लाइन था, इसका मतलब यही निकलता है। व्याख्या भी आती है, नहीं व्याख्या नहीं आती है, लेकिन अगर मैं आप लोगों को कविता करके बताऊंगी और इसके यहीं से क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन ये व्याख्या से आपसे पूछा जाएगा, जो व्याख्या है इससे क्वेश्चन पूछा जाएगा, या कविता की लाइन दे दी जाएगी और पूछा जाएगा कि इसके लेखक कौन है। ठीक है, तो चलिए मैं एक बार और इसके बारे में, और जब तक आप व्याख्या नहीं समझेंगे तब तक जो है इसका आंसर करना संभव नहीं है, आप आंसर नहीं कर पाइएगा, क्योंकि ये जो कवि हैं जयशंकर प्रसाद, ये छायावादी कवि हैं, इनकी कविताएं ये लिखने में कुछ और, समझने में कुछ और होती हैं। ये हो गए महादेवी वर्मा हो गई, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हो गए, तो ये सभी छाया लिखते कुछ और है, मतलब कुछ और निकलता है। चलिए अब इनके लाइंस को फिर से हम लोग जानते हैं। मधुप गुणगान कर कह जाता है कौन कहानी यह अपनी। मन का जो भंवरा होता है वो गुणगान करके कह जाता है, अपनी कहानी को कह रहा है। मुरझा कर गिर रही पत्तियां देखो कितनी आज घनी। ये जो मेरा मन का जो भाव है ना, वो आज मुरझाई हुई पत्तियों की तरह ये बाहर निकल रहा है, गिर रहा है, और आज मैं अपने आप को रोक नहीं पा रहा हूँ। अपने मन की बातों को रखने के लिए, अपने जीवन की दुर्बलताओं को बताने के लिए मैं अपने आप को नहीं रोक पा रहा हूँ। मैं बोलना चाहता हूँ, मैं लिखना चाहता हूँ अपने जीवन के बारे में।
इस गंभीर अनंत नीलिमा में एक अनंत जो है ये विस्तार है और यहाँ पर असंख्य अनेक लोगों का इतिहास, मान लीजिए मेरा भी इतिहास है, आपका भी इतिहास है, उनका भी इतिहास है, उनका भी इतिहास है, यहाँ पर अनेक इतिहास लोगों के जीवन के पड़े हुए हैं। यह लोग करते रहते हैं अपना व्यंग मलिन उपहास, और ये लोग जो है अपनी इतिहास को बता करके अपनी निंदा करवाते हैं, अपना मजाक करवाते हैं। कहने का मतलब है कि आप अगर किसी के इतिहास को सुन लेते हैं तो आप उसका निंदा करने लगते हैं, अपना व्यंग करने लगते हैं, आप उसका उपहास उड़ाने लगते हैं। तब भी कहते हो कह डालूं दुर्बलता अपनी बीती। अगर इस इतना पर भी अगर आप कह रहे हो कि मैं अपना इतिहास आपको बताऊं और अपने जीवन की दुर्बलताओं को बताऊं, तो सुनो, तुम सुनकर के सुख पाओगे, देखोगे यह गागर सागर रीत। क्या तुम मेरी उन दुर्बलताओं को सुन पाओगे? सुन पाओगे? क्योंकि मेरा जीवन जो है वो एकदम आम आदमी की तरह ही है, दुर्बलताओं से भरा हुआ है। बहुत सारे मेरे जीवन में कष्ट हैं और ये कष्ट जो है जो मतलब वो जो आम आदमी, मेरा कोई जीवन बहुत विशेष नहीं है। तो इस लाइन का मतलब यही निकलता है। ये व्याख्या हो गया। अब अगला जो लाइन है वो दिया हुआ है, किंतु कहीं ऐसा ना हो कि तुम ही खाली करने वाले अपने को समझो, मेरा रस ले अपने भरने वाले। मतलब मैं जो आगे मैं इसके बारे में व्याख्या बता दूंगी आपको, ये लाइंस पहले सुन लीजिए जो दूसरी लाइन है। और यहाँ पर तीन जो है पैराग्राफ आपको इस कविता के पढ़ने हैं आत्मकथ्य के। तो किंतु कहीं ऐसा ना हो कि तुम ही खाली करने वाले अपने को समझो, मेरा रस ले अपने भरने वाले। यह विडंबना अरि सरलते तेरी हंसी उड़ाऊं मैं, भूले अपनी या प्रवंचना औरों को दिखलाऊं मैं। ये जयशंकर प्रसाद की लिखी हुई लाइन है जो आत्मकथ्य से है। उज्जवल गाथा कैसे गाऊं, मतलब अपने जीवन के जो उज्जवल गाथा है, मतलब अपने जीवन के जो जीवन बहुत अच्छे पल है, कैसे मैं उस गाथा को गाऊं। मधुर चांदनी रातों की, और रातों की जो मधुर चांदनी है उसकी उसकी गाथा मैं कैसे गाऊं। अरे खिलखिलाकर हंसते होने वाली उन बातों की, और जो बहुत अच्छा जीवन मैंने गुजारा है, खिलखिला करके हंसी वाला जो जीवन गुजारा है उसको मैं कैसे कहूं। मिला कहाँ वह सुख जिसका, कहाँ मिल पाया वो सुख मुझे वो। मैं स्वप्न देखकर जाग गया। ये तो सिर्फ स्वप्न में चल रहा था, मैं इसका सिर्फ सपना देख रहा था, एक बहुत अच्छे जीवन का मैं कल्पना कर रहा था, और ये सपना टूट गया और मैं जाग गया। आलिंगन में आते आते मुस्किया कर जो भाग गया, और जो सुख मेरे जीवन में आने वाला था, जो मेरे बाहों में आ करके भी वो मुस्कुरा करके भाग गया। सुख मैंने देखा कहाँ, सुख जो है वो आया, आया था सुख, लेकिन कहाँ आया था?
वो सुख हमारे सपने में आया था। सुख कहाँ आया था? तो सपने में। आँखें खुली और ये सपना भी गायब। हमारे आलिंगन में, हमारे बाहों में आते आते ये मुस्कुरा करके ये सुख भाग गया था। चलिए हम लोग एक बार और इसको जानते हैं अच्छे तरीके से इसका व्याख्या। कवि जो है ये प्रश्न करता है, ठीक है ना, ये प्रश्न कर रहे हैं और प्रश्न करता हुआ कहता है कि मेरे मन कहीं ऐसा ना हो, मन को बोलता है, हे मन, मेरा मन कहीं ऐसा ना हो कि तुम ही मेरे भावों को खाली कर दो। मन जो है भावों को खाली, मन से बोलता है, हे मन कहीं ऐसा ना हो कि तुम ही मेरे भावों को मेरा जो भाव है मेरे अंदर, जो फीलिंग्स है, वो फीलिंग को ऐसा ना करो कि तुम खाली कर दो। मेरे भाव को ऐसा ना हो कि तुम खाली कर दो, जिससे सभी आनंद प्राप्त कर अपने हृदय को उस रस से भर ले। अर्थात मेरी गाथा सुन करके मेरी हँसी उड़ाने, उड़ाएँ। मतलब ऐसा ना हो कि मेरी जो गाथा सुन ले, जो मेरी कहानी सुन ले, वो उसका हँसी उड़ाना शुरू कर दे। अगर मैं अपनी कहानी कहता हूँ तो यह धोखा होगा। अगर मैं अपने जीवन के बारे में बताऊँ तो यह धोखा होगा, क्योंकि हो सकता है कि मेरे भावों की अभिव्यक्ति तेरी हँसी बन जाए। मैं अपनी भाव के बारे में बताऊँ, आप मज़ाक उड़ाओ मेरा, आपकी हँसी बन जाए मेरी भावों की अभिव्यक्ति। और कहीं ऐसा ना हो कि मैं अपने जीवन के बारे में बताऊँ और मेरे साथ ही धोखा हो जाए। मैं चाहूँ कि आपको मैं आ, मतलब आपको मत, मैं अपने जीवन की गाथा कह रहा हूँ और आप मेरी मज़ाक उड़ा रहे हो। मैं अपने जीवन में मैंने अपने जीवन में बहुत सारी गलतियाँ की हैं, मैंने अपने जीवन में अनेक भूल की है, मैं कई बार छल कपट धोखे का शिकार हुआ हूँ। क्या मैं अपनी गाथा को लिख करके इस पूरी दास्तान को क्या मैं दूसरे को दिखाऊँ? मतलब जीवन में मैंने इतना दुख पाया है, मेरे साथ बहुत सारा छल कपट हुआ है, क्या ऐसा है कि ये जो मेरी जो दास्तान है ये मैं दूसरे को दिखाऊँ या फिर दूसरे को कैसे दिखाऊँ? मैं जीवन में पवित्र चांदनी रातों की कहानी कैसे कहूँ? मेरे जीवन में जो चांदनी रात आई थी उसकी कहानी मैं कैसे कहूँ? क्योंकि मेरे जीवन में केवल हँसी ही नहीं थी, केवल हँसी रहता तो मैं सुनाता। मेरे जीवन में तो मैंने अपने जीवन में बहुत सारे अभाव देखे हैं, बहुत सारा दुख भी देखा है, बहुत तकलीफें मैंने देखी हैं। कई बार जीवन में सुख के क्षण भी आए हैं, ऐसा नहीं कि सुख मैंने नहीं देखा, सुख के क्षण आए हैं, लेकिन वो सुख जो था वो बहुत अस्थाई नहीं था, वो क्षण भंगुर था। क्यों? क्योंकि सुख जो था वो क्षणिक था। कभी कभी मैंने कई सुखद जीवन के मैंने सपने देखे हैं और लेकिन जागने के बाद वो जो है वो हमसे दूर हो गया, वो सपने खत्म हो गए और जीवन की मतलब मुस्कुरा करके वो मेरे से मेरे बाहों में आया, लेकिन मुस्कुरा करके वो मेरी बाहों से निकल गया, भाग गया। और सुख पाने के सपने लेता है लेकिन सुख क्षणिक और अस्थायी है।
मेरा जो सुख था वो क्षणिक था और वो अस्थायी था। चलिए एक बार मैं और बता देती हूँ आपको, फिर यह समझ में आ जाएगा। किंतु कहीं ऐसा ना हो कि तुम ही खाली करने वाले अपने को समझो, मेरा रस ले अपने भरने वालों। नेक्स्ट है कि यह विडंबना अरे सरलते तेरी हँसी उड़ाऊं मैं। कहीं ऐसी ना हो कि ये विडंबना हो जाए कि मैं अपना ही हँसी उड़ा लूँ, आपको मैं अपने जीवन के बारे में बताऊँ और आप मेरा मज़ाक उड़ाना शुरू कर दो। भूले अपनी या प्रवंचना औरों को दिखलाऊं मैं, और वो कैसे मैं अपने जीवन के बारे में, इस तकलीफ़ के बारे में दूसरे को मैं दिखाऊँ। उज्जवल गाथा कैसे गाऊं, अपने जीवन की उज्जवल गाथा, अच्छे वाले जीवन में कैसे गाऊं। मधुर चांदनी रातों की, अपने मधुर चांदनी रातों के बारे में मैं कैसे बताऊँ। और अरे खिलखिलाकर हंसने वा, हंसने वाली उन बातों की। और मेरे जीवन में मैंने इतने सारे अभाव मैंने देखे हैं और इतना सारा मैंने तकलीफें देखी हैं, अगर मैं बताऊँगी तो आप लोग मजाक उड़ाओगे, तो ऐसे दास्तान को मैं आपको कैसे सुनाऊं। मिला कहाँ वह सुख जिसका, ऐसा सुख मुझे मिला कहाँ। मैं स्वप्न देख कर जाग गया और मैं स्वप्न ही देखता रह गया, और मैं जागा तो जागा तो आलिंगन में आते आते ही हमारे जो जीवन में जो सुख आने वाले थे वो मुस्कुरा करके भाग गया। तो यही तो है व्याख्या, हो तो गया। अब तीसरा जो लाइन है, तीसरा, ये तीसरे लाइन के बाद आपका क्वेश्चन आंसर का होगा। एक बार और मैं फास्ट रिवीजन करा दूँगी, चूँकि हो सकता है कि पहली बार आप पढ़ रहे हो, तो अब इसके बाद एक बार और आप लोग पढ़ लीजिएगा तो हो जाएगा क्लियर। इसके बाद मैं रिवीजन कराऊँगी तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। फर्स्ट टाइम आप पढ़ रहे हैं तो यहाँ तक। आत्मकथा, आप लोग कौन सी बुक लिए हैं? ये बुक है क्षितिज, क्षितिज भाग दो, इसी की कविता थी ये। और कोई प्रश्न आप लोगों के कल के क्लास में आप लोग क्वेश्चन आंसर कर लीजिएगा कल की क्लास में, और इसका मैं फास्ट रिवीजन करा दूँगी। दो आपने पैराग्राफ पढ़ा है इस कविता का, तीसरा पैराग्राफ ये कल होगा और कल ही क्वेश्चन आंसर भी हो जाएगा और कल ही रिवीजन क्लासेस भी हो जाएँगे। जोहार दोस्तों, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with Smriti में। आज की क्लास में मैं आप लोगों को जो पढ़ाने वाली हूँ वो ये है जयशंकर प्रसाद की एक कविता, जो है जयशंकर प्रसाद की एक कविता जो है आत्मकथ्य। लेकिन क्लास को शुरू करने के पहले जयशंकर प्रसाद के जीवन परिचय पिछले क्लास में आपने पढ़ा था, और आज जो है ये एमसीक्यूज के क्लास है, यानी कि क्वेश्चन आंसर आज की क्लास में होगा। लेकिन जैसा कि आप सभी को पता है कि जब मैं आप लोगों को क्वेश्चन आंसर कराती हूँ तो उसके पहले एक बार रिवीजन भी कराती हूँ, ताकि एक भी कहीं भी आपकी गलती ना हो। क्लियर? तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। अब जयशंकर प्रसाद के जीवन परिचय जो आपने कल पढ़ा था, आज याद कर लीजिए।
इनका जन्म जो हुआ था 1889 में, ये हुआ था कहाँ पर? बनारस में। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि इनका जन्म क्या कहाँ हुआ था, तो जन्म क्या होगा, कहाँ हुआ था, तो ये बनारस में। वर्ष अगर पूछा जाए तो कब होगा? 1899, 1889, ठीक है। फिर इनके पिताजी का नाम अगर पूछा जाए कि जाए कि जयशंकर प्रसाद जी के पिताजी का क्या नाम था, तो ये थे देवी प्रसाद। अगर ऐसा प्रश्न पूछा जाए कि इन ये किस तरीके के कवि हैं, तो ये छायावाद कवि हैं। छायावाद लिख मतलब इसका मतलब एकदम आसान शब्दों में समझिए कि बहुत ज़्यादा रहस्यमय लाइंस होते हैं इनके, और अगर जो बोलना जो चाहते हैं उसको मतलब वो एक छाया की तरह आपको दिखता है, वो लिखा कुछ और होता है, उसके मतलब मीनिंग्स कुछ और भी निकलते हैं। तो ऐसे कवियों की लिस्ट है बहुत सारी, जैसे महादेवी वर्मा हैं, जयशंकर प्रसाद हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं, तो ऐसे लेखकों के लिस्ट हैं। तो उसी में एक जयशंकर प्रसाद जो बहुत मतलब बड़े विद्वान हुआ करते थे और इन्होंने संस्कृत, हिंदी और फारसी जो है इसकी पढ़ाई करी थी घर में ही, क्योंकि आठवीं क्लास से इनकी शिक्षा जो है ये छूट गई थी, आठवीं तक इन्होंने पढ़ा था, लेकिन एडमिशन इन्होंने लिया था क्वींस कॉलेज में, जो कि बनारस के क्वींस कॉलेज में इन्होंने एडमिशन लिया था। काव्य कृतियां, क्योंकि ऐसा प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि कौन-कौन सी रचनाएं हैं जो जयशंकर प्रसाद के द्वारा रचित हैं, तो जो कविताएं इन्होंने लिखी हैं वो है चित्रधार, झरना, कानन कुसुम, आंसू, लहर और कामायनी। इसमें से जो कामायनी है वो श्रेष्ठतम काव्य कहा गया है। कुछ कवि उपन्यास भी इन्होंने लिखा है और ये उपन्यास है कंकाल, तितली और इरावती। कुछ नाटक भी इन्होंने लिखा है, ये है अजातशत्रु, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त और ध्रुव स्वामिनी। ऐसा अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि निम्न में से कौन सा ऐसा नाटक है जिसे कि जयशंकर प्रसाद ने लिखा है, तो ऐसे प्रश्न यहाँ से आ सकते हैं, इसीलिए आपको इनके नाटक जो किताब में मेंशन है वो सारे आपको पढ़ने हैं। अगर आपसे कहानी संग्रह पूछा जाए तो आकाशद्वीप, द्वंद्व जाल और आंधी जो है, आंधी, ये इनके कहानी संग्रह है। अब इस कविता को हम लोग फिर से एक बार इसकी मीनिंग को समझते हैं और इसको यहीं से क्वेश्चन आंसर जो है इसकी शुरुआत हो जाएगी। देखिए लिखा हुआ है कि मधुप गुणगान कर कह जाता है कौन कहानी यह अपनी। तो ये मधुप मतलब होता है भंवरा, लेकिन यहाँ मतलब यहाँ सिर्फ आपको जैसा पता मैंने बताया आ, कि यहाँ भंवरा जो है वो मन को भंवरा कहा गया है। जैसा कि आप देखेंगे जैसा भंवरा है तो ये भंवरा क्या करता है कि फूल फूल पर जाते हैं, फूल के पास जो फूल होता है उसमें बैठते हैं, उसमें मंडराते हैं और अपनी कहानी कह जाते हैं। उसी तरीके से ये जो मन जो है, ये मन एक भंवरा की तरह है, जो लोगों के जो गुनगुना करके ये मन जो है वो कह जा रहा है वो एक अपनी कहानी। मुरझाकर गिर रही पत्तियां देखो कितनी आज घनी। इसके कई मीनिंग्स निकल रहे हैं दोस्तों। जैसा कि अगर साधारण तरीके से आप देखिए तो एक वृक्ष है, जिसकी पत्तियाँ जो हैं बहुत अधिक, बहुत तेज़ी से ये मुरझा करके गिर रही हैं। देखिए जैसे ये वृक्ष है, इसकी पत्तियाँ कैसे गिर रही हैं, मुरझा करके ये जो देख रहे हैं आप, इसकी पत्तियाँ गिर रही हैं। लेकिन अगर इसको आप जीवन से भी जोड़ सकते हैं कि एक जीव, हमारा जीवन, और ये जयशंकर प्रसाद खुद के बारे में लिख रहे हैं कि मेरा जीवन जो है अब वो, अब मतलब एक मेरी उम्र हो रही है, लेकिन फिर भी जो मेरा जीवन है वो एक अपनी कहानी कह रहा है, मुरझा करके गिर रही है और बहुत घने तरीके से गिर रही है। और ये भी कह सकते हैं कि इनके मन के जो भाव हैं वो भी बहुत तेज़ी से प्रकट हो रहे हैं। एक मिनट पानी पी लो। चलिए अब इसके बारे में अब आप देखिए, मैं आपको हिंदी आज पढ़ा रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि आप बीच बीच में इसमें ऐसा नहीं हो सकता है कि मैं आपके प्रश्न लूँ, आपके उत्तर करूँ, यहाँ पर ये संभव नहीं है। मैं सब पढ़ा लूँगी, लास्ट में आपके प्रश्नों का उत्तर करूँगी जो आप मुझसे, क्योंकि आज मैं आपसे प्रश्न पूछूँगी, लास्ट में आप हमसे प्रश्न पूछेंगे। तो यहाँ दिया हुआ है कि इस मुरझाकर गिर रही पत्तियाँ देखो कितनी आज घनी, तो इनके जीवन रूपी जो वृक्ष है उस वो जो है वो मुरझा रहा है, इसकी पत्तियाँ जो है वो मुरझा रही हैं और बहुत तेजी से ये जो है ये जीवन जो है वो आगे बढ़ रहा है और ये तेजी से ये क्रिया जो है वो हो रही है। और इसके मैं आपको शुरुआत में मैं आपको बता दूँ कि ये कविता जयशंकर प्रसाद ने लिखी क्यों है। जयशंकर प्रसाद के ने जैसे कि ये लेखक हैं और एक मतलब संपादक, ये एक पत्रिका थी जिसका इन संपादक संपादन हो रहा था, उसमें संस्मरण लिखना था। जितने कवि हैं सबको बोला गया कि सभी अपने अपने जीवन के बारे में आप लोगों को कुछ लिखना है। तो जयशंकर प्रसाद से कहा गया, उनके सभी मित्रों ने भी कहा कि हाँ भाई ये सही बात है, तुम अपने जीवन के बारे में कुछ लिखो। जयशंकर प्रसाद को बहुत दबाव दिया गया इस चीज के लिए कि आप अपने जीवन के आप कुछ पल जो है, जो बीते हुए पल हैं, आप उसके बारे में बताइए। उस तब जयशंकर प्रसाद जो है वो लिखना लिखना तो चाहते नहीं थे, लेकिन ये लाइन में ये यही दर्शा रहे हैं कि हम लिखना नहीं भी चाह रहे हैं और लिख भी रहे हैं, ये इसी लाइन को दर्शाया जा रहा है। क्योंकि छायावादी कवि हैं तो ऐसा नहीं है कि जो लाइंस के मतलब निकल रहे हैं उत्तर वही है, इसका मतलब कुछ और निकल रहा है। तो मैंने जो इसका जो मतलब किस दशा में ये लिखी गई है कविता, ये मैंने आपको बता दी। ए, उनका कहना है कि इस गंभीर अनंत नीलिमा में, मतलब ये हमारा जो पृथ्वी है वो इतना विस्तृत है, ये हमारा आस, आ, आ, आसमान है, इसके नीचे कितने सारे लोग रह रहे हैं। अब इस असंख्य जीवन का इतिहास है, इसमें कितने सारे लोग रह रहे हैं, उन सभी का एक ही अपना ही इतिहास है और वो असंख्य इतिहास है। इस इतने सारे इतिहास के बीच में मैं क्या लिखूं? लोगों के जीवन के बारे में पढ़ने के लिए बहुत कुछ है आपके पास, आप उनकी पढ़िए। आप मेरे से क्यों बोल रहे हो बार बार कि अपने जीवन के बारे में आप कुछ लिखो?
लिखा हुआ है नेक्स्ट लाइन में कि यह लोग करते ही रहते हैं अपना व्यंग मलिन उपहास। कहने का मतलब है कि जिन, जिन्होंने अपने जीवन के इतिहास के बारे में लिखा है, लिख तो उन्होंने दिया है, लेकिन उनका बहुत ज़्यादा उपहास उड़ाया जाता है, बहुत सारी बातें जो हैं वो बनाई जाती हैं, उनका व्यंग किया जाता है तो उन्होंने उनके इतिहास का। तब भी कहते हो कह डालो दुर्बलता अपनी बीती, यानी कि अब भी अब तुम कह रहे हो, अपने दोस्तों से कहते हैं कि अब भी तुम कह रहे हो कि मैं अपने जीवन के बारे में कुछ कह दूं, कुछ लिख डालूं, अपने जीवन की जो दुर्बलता है उसको भी मैं लिख डालूं। मान लीजिए कि मेरे जीवन में अगर कोई कमी है, मैं आपको बता देता हूँ, बता देती हूँ, तो आप जो है हो सकता है कि आप मेरा उपहास उड़ाना शुरू कर दो, तो क्यों लिखूं मैं अपने जीवन के बारे में। ऐसा ही ये समझा रहे हैं अपने दोस्तों को, अपने मित्रों को कि क्या लिखूं, ऐसा लिख क्या दूं मैं अपने। तुम सुन करके सुख पाओगे, देखोगे यह गागर रीति। अभी तो तुमको बड़ा लग रहा है कि मेरा जीवन बहुत अच्छा है और जब सुनोगे तो तुमको काफी अच्छा लगेगा, लेकिन जब इसको समझोगे, मेरे जीवन के बारे में जितना ही जानोगे, तो अब तुमको दिखाई देगा कि ये जो गागर है वो बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है, इसमें कुछ नहीं है। मेरा जीवन जो एकदम सामान्य है, बिल्कुल जैसे सामान्य लोग रहते हैं, एकदम मेरा जीवन कुछ भी ऐसा लिखने वाला नहीं है कि लिख देंगे और तुम पढ़ोगे और बहुत तुमको सुख मिल जाएगा। इसका मतलब यही है। चलिए अब हम लोग अगले लाइन में देखते हैं, अगले लाइन्स में क्या दिया हुआ है। किंतु कहीं ऐसा ना हो कि तुम ही खाली करने वाले, अपने को समझो मेरा रस ले अपने भरने वाले। तो कहीं ऐसा ना हो कि ये जो मेरे जीवन की जो व्यथा है वो तुम सुनते जाओ, हे मन, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे जीवन के भाव ही सुनते सुनते तुम ही इसके रस जो है ये खाली कर दो, मेरा मैं अपने बारे में बताते जाऊं और तुम सुनते जाओ, और मेरे जीवन का जो भी रस है, जो भी मेरे जीवन के भाव हैं, वो सारा तुम ले लो और तुम ये तुम तुम ये कर लो। यह विडंबना अरे सरलते तेरी हंसी उड़ाऊं मैं। और ये क्या विडंबना है कि अपने जीवन के बारे में मैं लिख दूं और अपनी ही हंसी मैं उड़ा लूं। ये ऐसा क्या है कि अरे सरलते तेरी हंसी उड़ाऊं मैं, मतलब क्या मैं अपनी ही हंसी उड़ा लूं और क्या लिख दूं ऐसे। और जब भी तुम सुनोगे मेरे जीवन के बारे में तो तुम भी हंसी उड़ाओगे, क्योंकि मेरा जीवन बहुत ही सरल है, सादा है और मतलब कुछ भी ऐसा अनोखा नहीं है। उज्जवल गाथा कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की। और इनका कहना है कि मेरे जीवन में ऐसा नहीं है कि आ, मेरा जीवन बहुत ही ज़्यादा सुख से भरा हुआ जीवन रहा है, इसमें बहुत सारे तकलीफ भी आए हैं, मेरे साथ काफ़ी छल कपट भी हुआ है बहुत सारे, लेकिन कुछ जो जीवन की गाथा है ऐसी जो उज्जवल है, जो बहुत अच्छी है, जो मैं आपको सुना सकता हूँ और मैं सुना रहा हूँ। उज्जवल गाथा कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की, अपने जो ऐसे भी दिन मैंने देखे हैं जो काफी अच्छे दिन रहे, तो वो उज्जवल गाथा को मैं आपको कैसे सुनाऊं। अरे खिलखिला कर हंसते हंस, हँसते होने वाले उन बातों की। और वो दिन जो मैंने देखा है, जब मैं बहुत खिलखिला कर हंस रहा था, मेरे ज़िंदगी बहुत खुशमय था, सभी चीज़ें बहुत अच्छी चल रही थी। मिला कहाँ वह सुख? सब कुछ अच्छा चल रहा था, चल रहे वाला बहुत उज्जवल गाथा, लेकिन वो सुख मैं भोग ही कहाँ पाया? बहुत क्षणिक था, बहुत छोटा सा वो समय था। मिला कहाँ वह सुख जिसका मैं स्वप्न देख कर जाग गया। मतलब ये सब कुछ मैं स्वप्न में ही देख रहा था, ऐसा होगा, ये जीवन मेरे इतने अच्छे हो सकते हैं, मेरा जीवन ये सारे स्वप्न में चल रहे थे, सुख कहाँ मिला? और जैसे ही मुझे ऐसा लगा कि मिलने वाला, मैं नींद से जाग गया, मेरे स्वप्न जो थे वो टूट गए। आलिंगन में आते आते मुस्किया कर जो भाग गए। तो आप जैसे कि ये मुस्किया जो शब्द है, वो शब्द अक्सर हम लोग गाँव और या फिर इस तरीके के आम बोलचाल भाषा में इसको इस्तेमाल करते हैं। क्या बात है जी, तुम मुस्कुरा मुस्कुरा क्यों रहे हो? मुस्किया मतलब मुस्कुरा पूरा नहीं बोल करके क्यों मुस्किया जा रहे हैं, मुस्कियाए जा रहे हैं, ऐसा वर्ड इस्तेमाल करते हैं। तो ये वही वर्ड है, आलिंगन में आते आते हमारे ये जो सुख था, ये हमारे आलिंगन में आते आते जो है ये मुस्किया कर जो भाग गया और मतलब मुस्कुराया और भाग गया, मतलब मेरे ऊपर व्यंग कर दिया, मेरा मजाक उड़ा दिया वो और भाग गया। तो ऐसा लाइन से ये दूसरे वाले दिया हुआ है। तीसरा जो है वो लाइन जो आपको पढ़ना है, जिसके अरुण कपोलों की मत वाली सुंदर छाया में। अब ये जो है अपनी प्रेयसी, अपनी प्रियतमा, इसका ये वर्णन कर रहे हैं जयशंकर प्रसाद जी, जिसके अरुण कपोलों की। तो अरुण कपोलों मतलब कि इनके जो गाल थे, लाल लाल गाल, जैसे देख रहे हैं कि इनके गाल जो है लाल लाल जो गाल हैं, अपने प्रियतमा के बारे में, अपनी प्रेयसी के बारे में ये बता रहे हैं, बखान कर रहे हैं, जिसके तो एक मतलब जिसके अरुण कपोलों मतलब लाल कपोल लाल गाल की मतवाली सुंदर छाया में, मतलब इतनी सुंदरता थी उनके अंदर कि अनुरागिनी उषा लेती थी निज सुहाग मधुमाया में। कि ये जो उषा जो है, उषा की किरण किसको बोलते हैं? उस ये मतलब अनुरागिनी उषा, ये होता है जैसे कि रात खत्म हो गया और सुबह होने वाला रहता है, तो उसकी जो लालिमा होती है वो लालिमा भी इन्हीं से निज सुहाग मधुमाया में तो इनसे लेती थी लालिमा। जो हमारी प्रियसी थी या हमारी जो प्रियतमा थी, इनसे ही उधार वो ले लेती थी। ये ऐसा तुलना कर रहे हैं अपनी प्रेयसा के, प्रेयसी का सुंदरता का तुलना कर रहे हैं। इनकी लालिमा, इनके गालों की लालिमा ऐसी थी कि अनुरागिनी उषा ले लेती थी निज सुहाग मधुमाया में, उसकी Smriti पाथे पाथे बने। जब मैं इनको याद करता हूँ, अपनी प्रियतमा को, अपनी प्रेयसी को जब मैं याद करता हूँ, देखिए ये बोलना चाह रहे हैं कि मैं लिखना नहीं चाहता अपने जीवन के बारे में, लेकिन तुम बहुत ज्यादा अगर कुछ कह रहे हो तो ऐसा कुछ भी मेरे जीवन में नहीं है जिसको तुम सुन लोगे तो बहुत सुख तुमको मिल जाएगा, क्योंकि हमारा जीवन तो एकदम गागर की तरह, एकदम खाली गागर की तरह है। लेकिन हमारे जीवन में एक महिला आई थी जो प्रेयसी मेरी थी, उसके लाल गाल थे और उससे उधार लिया जाता था जो अनुरागिनी उषा मतलब सुबह की जो किरणें हैं वो इनसे लालिमा उधार लेती थी। और ये जो इनकी जो यादें हैं मेरे जीवन में, जब मैं इनको याद करता हूँ तो इनकी Smriti पाथेय बनी। पाथेय मतलब होता है कि रास्ता दिखाने वाला। मान लीजिए कि आप किसी रास्ते पे जा रहे हैं और आपको कोई पता नहीं है कि आपको किस तरफ जाना है, इस तरफ जाना है, इस तरफ जाना है या इस तरफ जाना है, आपको पता नहीं है। तो एक ऐसा अचानक से कोई व्यक्ति आ गया जो कि आपको रास्ता दिखाया और सही रास्ता दिखाया और बोला कि नहीं, आपको इस रास्ते जाना चाहिए और इस रास्ते जाइएगा तो यहाँ पर ही आपको वो जगह मिल जाएगा जो जगह आप जाना चाहते हैं। तो वो इंसान क्या हो गया, वो पाथेय हो गया जिसने मुझे रास्ता दिखाया। तो उनकी जो Smriti है, उनकी जो यादें हैं, वो पाथेय हैं, मतलब वो मुझे रास्ता दिखाने वाली हैं। थके पथिक की पंथा की, मतलब कि जो थका हुआ एक व्यक्ति है और वो जा रहा है, वो यात्री है और उसको रास्ता दिखाने वाला कोई नहीं, वो भटक गया है, तो उसको रास्ता दिखाने वाला उनकी Smriti है। मतलब मेरे जीवन का कि आगे बढ़ने, इनकी जो स्मृतियां हैं हमारे जीवन को रास्ता दिखाती हैं। ये, ये इनकी यादें हैं मेरे जीवन में और इनको मैं याद करता हूँ। और सीवन के उधेड़ कर देखोगे क्यों मेरी कंथा की। देखिए कंथा का मतलब होता है अंतर्मन। तो कहना है इनका अपने मित्रों से ये कह रहे हैं का क्या जरूरत है तुमको, क्यों उधेड़ रहे हो मुझे। नहीं बोलते हैं कि अब दुखते हुए जो नस है उस पे हाथ क्यों डाल रहे हो, या फिर जो घाव जो है वो अब सूख रहा है उसको कुरेद क्यों रहे हो, फिर से वो उसको हरा क्यों कर रहे हो, अरे सूख रहा है घाव उसको सूखने दो। अब ये जो सिल गई थी कोई चीज, सिलाई की गई थी, सीवन मतलब सिला किए, सिलाई किया हुआ चीज, क्यों सीवन को उधेड़ कर देखोगे, क्यों मेरे जीवन को उधेड़ रहे हो जिसकी सिलाई मैंने कर दी, स्टिचिंग मैंने कर दी है, अब उसको तुम फिर से खोलने की कोशिश कर रहे हो, मेरे जीवन को देख के क्या करोगे, क्यों मेरी कंथा मतलब मेरे अंतर्मन को देख करके क्या करोगे। कंथा मतलब होता है अंतर्मन। क्यों मेरे अंतर्मन में झांक रहे हो, क्या जरूरत है उस सिलाई को खोलने की, उधेड़ने की जरूरत क्या है। छोटे से जीवन की कैसी बड़ी कथाएं आज कहूं, मेरा जीवन एकदम ओह, मेरा जीवन एकदम छोटा, और अपने छोटे से जीवन के बारे में मेरे क्यों इतना कुछ जानना चाहते हो, बड़ी कथाएं मैं क्या कह दूं, बहुत बड़ी बड़ी कथाएं हैं, क्या कह दूं अपने जीवन के बारे में। क्या यह अच्छा नहीं कि औरों की सुनता मैं मौन रहूं, ये तो अच्छा है ना कि मैं किसी और का सुनता रहूं और मैं खुद मौन रहूं, ये ज्यादा अच्छा है ना कि आप सुनाओ मैं सुनूं, मेरे क्यों उधेड़ रहे हो, मेरी बातें क्यों जानना चाहते हो, यही इसीलिए कि तुम मेरी मजाक उड़ाओगे, मेरी हंसी उड़ाओगे मेरे जीवन के बारे में जान करके। बहुत लोगों के बारे में जीवन जानने के लिए पढ़ा है, उनकी सुनो, उनकी जानो, मैं ही क्यों, मेरा जीवन तो बहुत सिंपल सादा और बहुत ही मतलब उतना कुछ भी नहीं है जो कि मैं आपको, और वैसा रस तो बिल्कुल भी आपको नहीं मिलेगा जो कि आपको लगे कि जीवन आपको बहुत खुशी मिलेगी वो सुन करके। सुनकर के तुम क्या भला करोगे मेरी भोली आत्मकथा, मेरी जो आत्मकथा है बहुत भोली है, और तुम क्या भला कर, तुम क्या करोगे सुन करके। मेरी जीवन की, मेरा जीवन की जो, मेरी जो आत्मकथा है ये बहुत भोली है। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो लेखक है उनकी आत्मकथा कैसी है, तो आपको आंसर करना होगा उनकी आत्मकथा बहुत भोली है। तो ऐसा क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। अभी समय भी नहीं थकी सोई है मेरी मौन व्यथा, और अब, अब समय नहीं है कि मैं इतना कुछ अपने जीवन के बारे में बोलूं, क्योंकि मेरी जो कथा है, मेरी जो व्यथा है, मेरे जीवन का जो भी दुख दर्द है वो सारा अब सोया पड़ा हुआ है, और मैं इसको मतलब अब इसको मैं फिर जगाना नहीं चाहता। अब जो चीज सोया है उसको सोए रहने दो, जगाने की क्या जरूरत है। अब समय भी नहीं रहा कि मैं इसको कूरे दूं। अब मान लीजिए कि आपको कोई घाव हो गया, अब घाव हो गया, अब समय के साथ वो भर रहा है, अब अचानक से कोई आया और उसको कुरेद दिया तो वो तकलीफ हो जाएगी, फिर, फिर उसको सूखने में समय लगेगा। तो इनका कहना है कि आप कुरेदोगे मुझे, मैं अपने जीवन के बारे में बताऊंगा उसकी व्यथा, और फिर उसके बाद उसको फिर सूखने में समय लगेगा। अब इतना समय हमारे पास नहीं बचा हुआ है कि अभी समय भी नहीं है, थकी सोई है मेरी मौन कथा। तो ऐसा ये पूरे कविता जो आपने पढ़ लिया, Smriti का मतलब होता है याद। आप अपने, आप Smriti, Smriti मैम से आप पढ़ रहे हैं तो Smriti का मतलब होता है याद, पाथेय मतलब होता है संबल, पथिक मतलब होता है राही, पंथा मतलब होता है रास्ता, और कंथा मतलब होता है अंतर्मन। अब चलिए इसके बारे में कैसा लगा आपको ये बताइएगा, सारी चीजें आपको समझ में आई कि नहीं आई। गुड इवनिंग जी के ज्ञान सागर जी, ये कविता आपको समझ में आई या नहीं आई? यस और नो मेरे रेखा जी आंसर कीजिएगा। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन आंसर करते हैं। अब क्वेश्चन आंसर का समय है, तो आप लोग को समझ में आया? यस और नो में आंसर करेंगे। अच्छा अच्छा, बाल गोविंद कथा जो है पूरा डिटेल स्टोरी जो है मैं डाल दूंगी उसको। रेखा जी समझ में आई ना? चलिए जल्दी से बताइएगा, सारी चीजें आपको समझ में आई? यस और नो, फिर आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन आंसर की तरफ। फिर मैं बताऊंगी कि यहाँ से कैसे प्रश्न जो है आपसे पूछे जाएंगे। यादव जी को समझ में आ गया, या, या, आदित्य जी को और सत्यराम यादव जी को, विनय जी को, आप सभी को समझ में आ गई। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और क्वेश्चन आंसर करते हैं। अब तो क्वेश्चन आंसर जब आप कीजिएगा तो और भी क्लियर हो जाएगा। कवि कैसा स्वप्न देखकर जाग गया, बताइएगा। स्वप्न देखकर जाग गया, कैसा स्वप्न देख करके जाग गया?
चलिए, सबको समझ में आ गया, अब आंसर करते जाइए। कवि कैसा स्वप्न देख करके जा गया? डरावना स्वप्न देख रहा था या फिर बहुत ही सुखद, बहुत ही अच्छा स्वप्न देख रहा था, या दुखद, बहुत दुखी वाला स्वप्न देख रहा था, या फिर ऐसा स्वप्न जिसका उन्हें प्राप्ति ही ना हो। इन्होंने कहा ना कि मैं मतलब वैसा मैं, मैं स्वप्न से जाग गया और वो चीज़ मुझे मिला ही नहीं। ऐसे ही इन्होंने अपने कविता में लिखा है ना कि वैसा स्वप्न मैंने देखा जो कि मुझे मिला ही नहीं, हाथ मलते में रह गया और वो चीज़ मेरे आलिंगन में आते आते मुस्कुरा करके मेरे से हाथ से निकल गया। यही आपने पढ़ा था ना कि आया, वो मेरे आलिंगन में आया, लेकिन आलिंगन में आते आते वो मेरे आलिंगन से निकल गया। वो किस तरीके से? स्माइल करके, मुस्कुरा करके, मेरा मज़ाक उड़ा करके वो चला गया। क्या लिखूं मैं अपने जीवन के बारे में? ऐसे ही कहा है ना, क्या लिखूं, क्या ऐसा लिख दूं? मेरा जीवन जो है एक गागर की तरह है, और वो ऐसा गागर जो कि खुला, मतलब इसमें जल नहीं है, ये खाली गागर है। क्या सुख पाओगे तुम मेरे जीवन के बारे में सुन करके? कोई सुख नहीं मिलने वाला है। अगला प्रश्न है कि कवि ने भोर को कैसा माना है? जो भोर है, जो सुबह है, उसको कैसा माना है? तो सुखद माना है, सुहावन माना है, प्रेम और लाली से मुक्त माना है। तो ये कैसा माना है? उपयुक्त सभी, इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कवि अपने जीवन की सुख Smriti को किस रूप में देखता है? अपनी सुखद Smriti को ये कैसा देखता है? मतलब इनकी जो यादें हैं, जैसा बोला ना कि ये एक मेरी Smriti है, जो मेरी यादें हैं, और उस यादों के सहारे मैं अपने जीवन जी रहा हूँ, और वो ऐसा जी, वो Smriti जो है वो मुझे रास्ता दिखाने वाली Smriti है, और उसी Smriti के सहारे मैं जिंदा हूँ, मैं जी रहा हूँ, और ये मेरे जीवने का सहारा है, ये Smriti, ये यादें मेरे जीवन की यादें। तो कवि अपने जीवन के सुखद Smriti को किस रूप में देखता है? पाथे अर्थात जीवन का एक सहारा के रूप में। ऐसे ही होगा ना। Option number A, Dinesh ji, study with Smriti app में वीडियो हाँ डाल डल जाएगा, क्योंकि रवि जी जो हैं, जो स्टडी विद Smriti को हैंडल करते हैं, वो उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा खराब है, गर्मी बहुत ज़्यादा थी और उन्होंने काफ़ी मेहनत किया था रामगढ़ वाले प्रोजेक्ट में, तो उनकी तबीयत खराब हो गई है, तो तीन दिनों से वो बीमार चल रहे हैं, इसीलिए वीडियो वहाँ पर अपलोड नहीं हो पा रहा है। जैसे ही वो ठीक हो जाते हैं, क्योंकि मौसम ही चल रहा है, सीजन ही ऐसा है दोस्तों, बीमार होने वाला, आप लोग भी समझ नहीं पा रहे होंगे, तो लू लग गया है उनको और प्रॉब्लम्स थी उनको यहाँ पर, तो अभी आज आए थे लेकिन फिर छुट्टी में चले गए। जैसे ही वो आते हैं वीडियो वहाँ पर अपलोड कर दिया जाएगा। आप समस्या, आप मैं, मुझे लग रहा था कि आपको दिक्कत हो रही है, बहुत सारे मेरे मित्र हैं जिन्होंने वो कोर्स खरीद के रखे हैं, वीडियो अपलोड कर दिए जाएँगे। पाथे और नोट्स भी मैं ई बुक में डाल दूँगी जहां से आप पढ़ सकते हैं। पाथे अर्थात जीवन का एक सहारा, तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल सही है। अब हम लोग अगले प्रश्न में आते हैं, सीवन को उधेड़ने का अर्थ क्या है? क्या बोले कवि कि मेरे जो सीवन है उसको क्यों उधेड़ रहा है? जो सिला हुआ चीजें हैं मान लीजिए ये कपड़ा है, अब इसको यहाँ से जोड़ दिया गया, अब सीवन है, इसको जोड़ा गया है, तो आप इसको क्यों अलग उधेड़ रहे हो? अब मेरे जीवन में जो चीजें हैं जो छुपी हुई हैं, जो दबी हुई हैं, उसको क्यों उधेड़ रहे हो? तो सीवन को उधेड़ने का क्या अर्थ है? तो मन में छिपी हुई पुरानी बातों को फिर से याद करना। जो बातें पुरानी हो गई हैं, जो बातें छिपी हुई हैं, उसको क्यों जानना चाहते हो? रहने दो जहां पर है। अब समय नहीं बचा है कि मैं जो है फिर से उस घाव को हरा कर दूं और फिर से उस तकलीफ में आ जाऊं और फिर से मैं संभल जाऊंगा। सारी चीजें अब सो गई हैं, जो तकलीफ भी थी वो भी अब मैंने खत्म कर दिया अपने जीवन में। अब ये जो हमारी अच्छी वाली Smriti है उसी के सहारे मैं जीवन को जी रहा हूँ। दुख वाली चीजों को भी उधेड़ दे रहे हो, जरूरत ही नहीं है। सीवन को उधेड़ने का क्या अर्थ है? तो मन में छिपी पुरानी बातों को फिर से याद करना। तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर आते हैं। कथा का प्रयोग कवि ने किसके लिए किया है? तो कंथा यहाँ पर होगा, कंथा। तो कंथा मतलब क्या होता है? कंथा का प्रयोग कवि ने क्यों किया है? तो बोला है कि मेरे जो अंतर्मन है, तो क्यों उधेड़ रहे हो, सीवन को क्यों खोल रहे हो, मेरे अंतर्मन को, मेरी कंथा को क्यों जानने का प्रयास कर रहे हो? तो अपने अंतर्मन के लिए बोला कि मेरे मन में जो बातें हैं उसको मन ही में रहने दो, उधेड़ क्यों रहे हो? और क्यों ऐसा बोल रहे हैं? क्योंकि इनके मित्रों ने कहा है कि तुम अपनी आत्मकथा लिखो, अपने जीवन के बारे में बताओ। तो ये बोल रहे हैं कि क्या बताऊं, क्या ही बताऊं अपने जीवन, है ही क्या मेरे जीवन में। सामान्य बहुत भोला सा जीवन है हमारा और बहुत ही सिंपल सा, जैसे तुम्हारा जीवन वैसा मेरा जीवन। ऐसा जान करके कौन सा तुमको सुख मिल जाएगा? और तुमको अभी ना लग रहा है कि बड़ी मजा आएगा, लेकिन जब सुनोगे तो एकदम खाली गागर है, खाली गागर, कुछ वैसा चीज नहीं है जो मैं आपको बता सकूं। मजाक ही उड़ाओगे सुनोगे तो, मजाक जैसे कि और का इतिहास सुनते हो तो मजाक उड़ाते हो, मेरी भी इतिहास से सुनोगे तो मजाक उड़ाओगे। जहां लोग बैठे होंगे चार पांच, तो तुम अपने तकलीफ की जगह मेरी तकलीफ सुनाना शुरू कर दोगे। अरे फला जो थे, जयशंकर प्रसाद जो थे, उनके जीवन में तो ये घटना घटी थी, आपसे आपकी तकलीफ पूछी जा रही है और आप मेरा तकलीफ सुनाना शुरू कर दोगे, तो ये चीज नहीं होना है। कंथा का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? कथा का शाब्दिक अर्थ अगर देखा जाए तो इसका मतलब होता है गुदड़ी। क्या होता है? गुदड़ी। छोटे से जीवन की कैसी बड़ी कथाएं आज कहूं। कवि ने लिखा है ना कि जीवन है छोटा सा और इसकी कथाएं हैं बड़ी सी। तो अब छोटे से जीवन की कैसी बड़ी कथाएं आज कहूं, इस पंक्ति से जयशंकर प्रसाद के किस स्वभाव के बारे में पता चलता है?
अपने जीवन को ये काफी छोटा बता रहे हैं और बोल रहे हैं कि छोटे से जीवन की बहुत सारी बड़ी बड़ी कथाएं हैं, तो इससे उनके बारे में क्या पता चल रहा है, ये बड़े कवि नहीं थे। आपको ऐसा लग रहा है कि अगर ऐसा बोल दिए तो इसका मतलब है कि बड़े कवि नहीं थे, या फिर ये बहुत विनम्र थे और उनको अहंकार छू तक नहीं सकता था, उन्होंने अभी अभी साहित्य जगत में कदम रखा था। छोटा जीवन कहने से क्या तात्पर्य है? अगर इन्होंने अपने जीवन को छोटा कहा तो इसका मतलब क्या ये छोटे कवि थे, या फिर इनको बहुत ज्यादा मतलब इनको साहित्य जगत में अभी तुरंत इन्होंने पैर रखा था, या वे अपने आप को बहुत बड़ा साहित्यकार समझते थे, या फिर ये बहुत विनम्र थे और उनको अहंकार छू तक नहीं सका था। क्या आंसर हो जाएगा? तो ये बहुत विनम्र थे और इनको अहंकार छू तक नहीं सका था। जिन्होंने आंसर किया है बी, ये बिल्कुल सही आंसर है, ऑप्शन नंबर बी एकदम सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कवि ने अपनी कथा को कैसा माना है? कवि अपनी कथा को कैसा मानते हैं? टेढ़ी मेढ़ी, मतलब उनको लग रहा है कि बहुत टेढ़ी मेढ़ी मेरी कथाएं हैं, या बहुत भोला और सीधा साधा इनका कथा है, या फिर बहुत रहस्यमय, मतलब ऐसा रहस्य जो आप समझ नहीं सक रहे हैं, आपको पता ही नहीं चल रही है अरे ये इंसान है कैसा, ये क्या है, ये कितना जीवन इनका रहस्यों से भरा हुआ है, या फिर प्रेरणा वाला, प्रेरणा बहुत मिल रहा है, ये इन्होंने ऐसा कर दिया, इन्होंने वैसा कर दिया। जैसा आप बहुत सारे लोगों की कथाओं को सुनते होंगे, बहुत प्रेरणा मिलती होगी। तो कैसा मानते हैं अपने जीवन को, ये कैसा मानते हैं? तो कैसा? तो बिल्कुल भोली और सीधी साधी। बोले कि मेरी जीवन जो है ये बहुत भोली है, एकदम सीधी साधी है, ना तो टेढ़ी मेढ़ी, ना रहस्यमयी और ना ही प्रेरणादायक है। कवि की मौन व्यथा हृदय में क्या कर रही है? जो कवि का जो मौन व्यथा है, मतलब कि तकलीफ, मतलब व्यथा मतलब तकलीफ, जो इनका कष्ट था, ओहो, तो ये जो तकलीफ है वो हृदय में क्या कर रही है, कहाँ जा, वो क्या कर रही है? थक कर सो रही है, हृदय को पीड़ा दे रही है, तक दर्द दे रही है, किसी भूचाल की प्रतीक्षा कर रही है, जागने का इंतजार कर रही है। वो चाहते थे क्या कि जाग जाए, उनके अंदर जो इन्होंने तकलीफ को दबा दिया था, उस तकलीफ को क्या ये जगाना चाहते थे? तो नहीं। कोई भूचाल का इंतजार कर रहे थे कि कोई मतलब ये लकड़ी रख दिया गया है, सिर्फ अब माचिस की तिल्ली की जरूरत है, कोई आया माचिस लगाया और उसमें आग लग गया, क्या ऐसा कुछ करना चाहते थे? नहीं। हृदय की कोई को पीड़ित नहीं, ऐसा नहीं था कि इनके जीवन में जो इन्होंने दुख दुख दर्द देखा है उसी पीड़ा में ही अपनी जीवन दे रहे हैं, देख रहे हैं और उसी पीड़ा के सहारे ही अपनी जिंदगी जो गुजार रहे हैं, ऐसा नहीं था। वो जो तकलीफ थी वो थक कर सो गई है, अब उसको कुरेदने की ज़रूरत नहीं है। अब समय नहीं रहा, अब कुरेदोगे तो शायद न संभल सको। तो अब हमारे पास समय नहीं है। जो पत्तियाँ हैं, जो पेड़ की वृक्ष है, जो पत्तियाँ हैं, अब वो गिर रही हैं, मुरझा रही हैं। अब जो सो रहा है उसको सोने दो। अब जो ज़िंदगी में Smriti में गुजार दूँगा किसी की यादों में और अपनी प्रेमिका की यादों में ही अपनी ज़िंदगी में गुजार लूँगा। अब ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, मत कुरेदो मुझे, मेरे अंतर मन को मत उधेड़ो। क्या ज़रूरत है उसको जानने का? जयशंकर प्रसाद किस वाद के प्रवर्तक कवि थे? वो कौन सी, किस तरीके के कवि थे वो? प्रयोगवाद, प्रगतिवाद, हालावाद या छायावाद? तो आपने शुरुआत में ही पढ़ा था कि ये छायावादी कवि हैं। देख रहे हैं, लिखते कुछ और है, मतलब कुछ और निकलता है, बोलना कुछ और चाह रहे हैं, लिख कुछ और रहे हैं, तो ये हो गया छायावाद। प्रसाद जी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 1889 में बनारस में, 1936 में लखनऊ में, 1880 में दिल्ली में, 1881 में दिल्ली में। तो जयशंकर प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? तो 1889 में बनारस में इनका जन्म हुआ था। क्या लिख रहे हो आप सब? लाइक करो, नहीं करते हो। चलिए, अगर <laughs> क्लास अच्छी लगी हो, देखिए मेरे तरफ से मेरे कुछ मित्र हैं जो अपील कर रहे हैं, अगर क्लासेस अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि हिंदी की क्लासेज या झारखंड जी की क्लासेज और करंट अफेयर्स मैं लिख रही हूँ दोस्तों, लिख के जैसे ही समाप्त हो जाता है मई माह का करंट अफेयर्स मैं आप लोग को दे दूँगी और पूरा झारखंड का करंट अफेयर्स भी मैं लिख रही हूँ, उस पर भी मेहनत चल रहा है। आत्मकथ्य कविता में मधुप, शुरू में मधुप गुणगान करके ऐसा लाइन था ना, मधुप, तो मधुप का प्रयोग कवि ने किसके लिए किया है? तो भंवरा के लिए किया है या कवि ने अपने मन के लिए किया है? तो इन्होंने चूँकि छायावादी कवि है ना, तो इन्होंने तुलना किया है किससे? भंवरा से। अब जैसे आपने देखा कि जो भंवरा होता है तो ये क्या करता है, ये फूल फूल पे जाता है, ये मंडराता है और उस फूल फूल पे बैठता है और भंव, भंव, ये तो उसी तरीके से मन होता है, मन बड़ी चंचल होता है, वो सभी के जीवन को जान, जानना चाहता है। तो इन्होंने तुलना किससे किया है? मधु का, तो अपने मन से किया है। तो कवि ने अपने मन के लिए भंवरा शब्द जो है उसका इस्तेमाल किया है। तो आज की कथा जो है कविता, कविता को आप कथा ही की तरह सुनते हो और ये समाप्त हुआ। अब चलिए, अब हम लोग आपके प्रश्न लेते हैं। उम्मीद है कि आप लोग को समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आई होगी अभी भी तो एक बार वीडियो को फिर से देख लीजिएगा।
देखिए, कविता पूरा याद करना ज़रूरी नहीं है। हाँ इतना इतना तो ध्यान रहना ही चाहिए कि अगर ये लाइन आपको दे दिया जाए और पूछा जाए कि ये किस कविता का भाग है तो उसके आंसर आप कर सकते हैं। अगर कोई लाइन दे दिया जाए, उसके मीनिंग्स आपसे पूछ लिए जाए तो उसका मतलब आप आंसर कर सकते हैं। अगर कोई वर्ड्स दे दिया जाए, उसका क्या मतलब निकल रहा है, उसके अंतर करने में आप सक्षम हैं। अब आप बताएँगे कि जो चीज़ आज मैंने पढ़ाया है आपको या सिखाया है, वो चीज़ आपको समझ में आया है या नहीं आए हैं। अगर किताब की बात की जाए तो ये क्षितिज भाग दो किताब का ही ये भावार्थ था और इसी से मैंने किताब से ही मैंने कविता ली थी। और अगला जो टॉपिक होगा वो भी मैं आपको बता देती हूँ। और ये जयशंकर प्रसाद आत्मकथ्य है जो कविता, लेकिन अगला जो होगा वो गद्य भाग होगा। अब उसमें आप क्या पढ़ने वाले हैं? तो उसमें आप पढ़ेंगे आ, आ, कहानी कहानी वाला भाग। तो कहानी में आपने क्या क्या पढ़ लिया है? तो यहाँ मैं नोट कर देती हूँ। तो कहानी में आपने पढ़ लिया है नेताजी का चश्मा, याद है कि नहीं? याद है ना? यस और नो में आंसर कीजिएगा। नेताजी का चश्मा ये आपने पढ़ लिया है। फिर दूसरा जो है कहा पहला दूसरा जो है बाल गोविंद भगत, ये भी आपने पढ़ लिया है, बाल गोविंद भगत, ये भी दूसरा ये चैप्टर था, ये आपने पढ़ लिया है। अब जो तीसरा चैप्टर है वो आपका रहेगा अगले क्लास में। तो ये ये है यशपाल का। यशपाल ये रचना लिखे हैं इन्होंने इन्होंने कहानी लिखी है। और ये कौन सी कहानी है? यशपाल की लिखी कहानी लखनवी अंदाज। ये वाला जो है इसको हम लोग अगले क्लास में पढ़ेंगे, लखनवी अंदाज। आप लोग भी एक बार पढ़ के आइएगा और मैं आप लोगों को पढ़ा दूँगी और यहाँ से क्वेश्चन आंसर भी करा दूँगी। और चूँकि छोटा कहानी है तो कोशिश करूँगी क्वेश्चन आंसर भी उसी दिन करा देने का। तो इसकी तैयारी आप लोग करके आइएगा। और जो जब आप लोग ये पढ़ लीजिएगा लखनवी अंदाज, तो समझिए कि इस किताब का पचास प्रतिशत भाग आपने कवर कर लिया इसकी बुक की, आपने फिफ्टी परसेंट ये जब आप पढ़ लीजिएगा तो ये वाला ये सेक्शन जिस दिन आप पढ़ लिए उस दिन आपको ये जानना होगा कि ये आप लोगों का ये लखनवी अंदाज पढ़ने के बाद इस ये बुक आपकी 50 परसेंट समाप्त हो गई है। और दोस्तों, आज मैं आप लोगों को हिंदी जो पेपर टू का भाग है और ये exciseconstable के लिए है, तो इसका अगला भाग हम लोग करने वाले हैं, तो ये है चैप्टर नाइन। और चैप्टर नाइन में आपको यशपाल जो लेखक हैं, आप लोग को वीडियो शेयर कर दीजिए आप लोग, ताकि हिंदी के जो भी बच्चे हैं जिन्होंने हिंदी को माध्यम बनाया है ये exciseconstable के प्रतियोगिता परीक्षा के लिए, तो वो सभी जुड़ जाए। तो अगला ये वाला जो चैप्टर है आपका ये है, इसका नाम है यशपाल। और ये पार्ट कौन सा है? तो ये नौ। किताब का नाम क्या है? तो ये क्षितिज भाग दो। तो इस किताब की ही ये कहानी है। तो इस कहानी को पूरा सुनेंगे और कोशिश रहेगी कि आज ही इसका क्वेश्चन आंसर भी मैं आप लोगों को करा दूँ। तो कहानी सुनने के लिए आप लोग रेडी रहिए। लेकिन कहानी के पहले मैं लेखक परिचय भी आपको बता देना चाहती हूँ, तो कि जो कहानी आपको पढ़नी है उसका नाम है लखनवी अंदाज।
और लखनवी अंदाज के लेखक हैं यशपाल। और लेखक परिचय से भी प्रश्न जो है एग्ज़ाम में पूछा जाता है। तो यशपाल जो है, इनका जन्म कहाँ, कब हुआ था? तो ये 1903 ईस्वी में। झारखंड में एक प्रमुख व्यक्तित्व जो जयपाल सिंह मुंडा थे, उन उन जो हॉकी प्लेयर और इन्होंने राजनीति में भी भूमिका निभाई, उनका भी जन्म इसी वर्ष हुआ था जिस वर्ष यशपाल का जन्म हुआ था। तो ऐसे ही इसको आप लोग याद रखिएगा। क्लास का प्लेलिस्ट मैंने बना दिया है हिंदी उत्पाद सिपाही के नाम से, उस प्लेलिस्ट में आप सर्च कीजिए, सारे वीडियो वहीं पर अपलोड हैं। तो जन्म परिचय 1903 में, ये इनका जन्म हुआ पंजाब का एक जगह था फिरोजपुर छावनी, पंजाब के फिरोजपुर छावनी में इनका जन्म हुआ और इनकी शिक्षा जो हुई, जो आरंभिक शिक्षा हुई वो कांगड़ा में हुई। ये कांगड़ा अभी वर्तमान में ये हिमाचल प्रदेश में है और वहां पर इनकी प्रारंभिक परीक्षा हुई, लेकिन आगे चल करके लाहौर नेशनल कॉलेज में इन्होंने बीए की जो डिग्री है ये हासिल किया। चित्र मैं आपको दिखा दूं कौन है यशपाल, तो ये चित्र जो आपके सामने है यही है यशपाल। इनका जन्म हुआ 1903 ईस्वी में, लेकिन इनका जो ये पढ़ाई जो हुई इनकी ये कांगड़ा में हुई थी, याद रखेंगे। तो आपसे यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि इनको इन्होंने शिक्षा कहाँ से प्राप्त की, तो ये कहाँ से प्राप्त किए थे, कांगड़ा से। लेकिन बीए की डिग्री इन्होंने ली थी कहाँ, लाहौर नेशनल कॉलेज से। इनका देहांत हो गया दोस्तों उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी, उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में, 1976 में। और जब ये लाहौर नेशनल कॉलेज में ये पढ़ाई कर रहे थे तो वहीं पर इनका जो परिचय हुआ वो सुखदेव और भगत सिंह से भी इनका परिचय हुआ, उनके साथ के ही ये थे। 1976 आते आते इन, इनका देहांत हो गया। लेकिन इनकी इन्होंने बहुत सारी साहित्यिक रचनाएं रची हैं, जैसे कि उपन्यास लिखा इन्होंने, कहानियां लिखी इन्होंने। तो कौन कौन सी कहानियां लिखी पहले इसको भी हम लोग जान लेते हैं। इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं ये है ज्ञानदान, पिंजड़े का उड़ान, और ये आपको याद रखना है ताकि एग्जाम में अगर पूछा जाए कि इसमें से कौन सी रचनाएं जो हैं वो यशपाल की है या नहीं है, तो ये आपको पूछना है। ये, ये बात, ये पिंजड़े का उड़ान, धूलिया, तर्क का तूफान, फूलों का कुर्ता, तो ये सभी कहानियां इन्होंने लिखी है। और ये यथार्थवादी कवि हैं। यथार्थ मतलब इनको जो जीवन में जो सच में जो चीजें घट रही होती हैं, जो सच्चाई जो चीज होती है उसी को ये दिखाते हैं, यथार्थ वाली चीजों को ये दिखाते थे अपनी रचनाओं में। और ये यथार्थवादी रचना मतलब लेखक हैं। इनकी कुछ उपन्यास है जैसे कि झूठा सच। क्या उपन्यास है? झूठा सच। आपको विभाजन की त्रासदी इसमें बहुत ही मार्मिक रूप से उसमें प्रस्तुत की गई है। अमित, दिव्या, दादा, कामरेड, मेरी तेरी उसकी बात, ये सभी मतलब उपन्यास की रचना जो है किसने किया? यशपाल ने। अब हम लोग एक जो आज की कहानी है वो है लखनवी अंदाज। कहानी का नाम है क्या? तो लखनवी अंदाज। इस लखनवी अंदाज कहानी में आपको ज्यादातर जो चीज मिलेगा वो होगा ट्रेन का सफर। जैसे कि ट्रेन में कुछ लोग हैं जो सफ़र कर रहे हैं और खीरा के बारे में आपको पता चलेगा, खीरा की भी के इर्द गिर्द ये सब कुछ, ये जो कहानी है वो घूम रहा है। और दो पात्र जो मुख्य रूप से हैं वो कौन कौन से हैं, तो ये तो आपको मिलेंगे लखनऊ के नवाब और दूसरा जो है वो एक लेखक जो जिन्होंने ये कहानी को लिखा है, यानी कि यशपाल खुद। तो वो जो ट्रेन में सफ़र कर रहे थे, सामने लखनवी अंदाज वाले एक नवाब बैठे हुए थे, तो उनका अंदाज किस तरीके का था उसको बयां कर रहे हैं और किस तरीके की दिखावे की ज़िंदगी होती है उसको भी ये बयां कर रहे हैं अपने इस लेखन में। तो चलिए अब हम लोग इस कहानी को पढ़ते हैं और कहानी को जानते हैं, क्योंकि इसी कहानी के बीच के लाइनों से आपसे क्वेश्चन जो है ये पूछा जाएगा। तो बिना कहानी पढ़े आप इसका आंसर नहीं कर पाइएगा, ये गारंटी के साथ है। इसीलिए कहानी जैसी भी हो, बहुत इंटरेस्टेड हो या नहीं हो, आपको अच्छी लग रही हो या नहीं हो, आपको पढ़ना ही पड़ेगा, कड़वे घूंट की तरह हो चाहे कुछ भी हो, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूंगी बहुत ही अलग अंदाज में आपको इस कहानी के बारे में बताने की। तो आपने परिचय में देख ही लिया कि ये क्या, इसमें आपको ट्रेन के बारे में जिक्र होगी। तो चलिए किस तरीके की जिक्र है, तो चलिए, मुफस्सिल की पैसेंजर ट्रेन चल पड़ने को उतावली फुंकार रही थी। तो जो ट्रेन होती है आवाज देती है, तो ये कैसी ट्रेन थी, तो ये अब एकदम चलने को आतुर थी, एकदम खुलने के लिए बेचैन थी। और ये ट्रेन कैसी थी, तो ये मुफस्सिल, तो मुफस्सिल मतलब होता है कि जो केंद्रीय नगर है उस केंद्रीय नगर के आसपास के क्षेत्रों में जाने वाली जो ट्रेन होती है, जिसको पैसेंजर ट्रेन के नाम से जाना जाता है। मान लीजिए कि पटना है या रांची है, तो रांची के आसपास के क्षेत्रों में इर्द गिर्द जाने वाली जो ट्रेन है तो उसको क्या कहेंगे, उसी को कहेंगे मुफस्सिल। तो वो उसी ट्रेन पर जो लेखक हैं वो बैठते हैं। अब किस तरीके से, तो देखिए, और ये ट्रेन खुलने वाली है तो उतावली है किस चीज के लिए, तो चल पड़ने के लिए उतावली और फुंकार भर रही है, आवाज दे रही है। आराम से सेकंड क्लास में जाने के लिए दाम अधिक लगते हैं। अगर इस तरीके की ट्रेन में अगर आप जाना चाहते हैं, पैसेंजर वाली ट्रेन जो है, मुफस्सिल वाली ट्रेन, और आप जब उसका सेकंड क्लास की टिकट कटाते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा खर्च करना पड़ता है। जैसे कि अभी आप फर्स्ट थर्ड एसी में जाइए तो उसमें जो खर्च होता है, सेकंड एसी में जाइए उसमें दोनों के खर्च में अंतर होते हैं। आपको ज़्यादा सुविधा चाहिए तो आप सेकंड एसी का टिकट लेते हैं, ये तो उसकी खर्च ज़्यादा होती है। तो इन लेखक जो हैं ये चाहते थे आराम से जाना, तो इसके लिए इन्होंने क्या किया, सेकंड क्लास की इन्होंने टिकट खरीदी। तो आपसे ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि इस कवि कहानी में जो लेखक हैं या जो रचना लिख रहे हैं, जो इस कहानी को लिख रहे हैं, उन्होंने कौन सा टिकट लिया है। तो सेकंड क्लास की टिकट ली, फर्स्ट क्लास की टिकट ली, तो ऐसे भी प्रश्न आ सकते हैं। तो क्वेश्चन यहाँ से ऐसे निकलेगा। तो आराम से जाने के लिए इन्होंने क्या किया, एक सेकंड क्लास की इन्होंने टिकट ली, और टिकट सेकंड क्लास की इसलिए ले ली क्योंकि एक तो सबसे पहली बात कि आराम से जाना चाहते थे और चूँकि लेखक थे तो ये एकांत में नई कहानियाँ बुनते हुए जाना चाहते थे। आप लेखक के बारे में जानेंगे तो ये हर एक चीज़ पर इन्होंने कहा, ये कहानी लिख सकते हैं। तो वो चाह, और चिंतन उनको करना बहुत ज़रूरी होता है, एकांत का पल होना ज़रूरी होता है। तो ये खुद लेखक हैं और ये सफ़र करना चाहते थे चाहते थे कि शांति से, एकांत से मैं इस सफ़र को करूँ और इस, वो सोच सकते हैं अच्छे चीज़ों को और साथ में प्राकृतिक दृश्यों को भी देखते हुए जाना चाहते थे। और ट्रेन का टिकट इसीलिए इन्होंने सेकेंड क्लास का लिया है। तो अगर कारण पूछा जाए तो यही कारण था। लेकिन गाड़ी जो थी दोस्तों वो छूट रही थी, मतलब वो जब स्टेशन पे पहुँचे प्लेटफॉर्म पर तो गाड़ी छूटने वाली थी। आप देख रहे हो यहाँ पर लेखक दौड़ के गाड़ी पे चढ़ते हैं, गाड़ी अब छूटने वाली है और लेखक क्या कर रहे हैं तो दौड़ के गाड़ी पे चढ़ने वाले हैं। सेकंड क्लास के एक छोटे डब्बे को खाली समझ करके वो दौड़ करके उसमें चढ़ गए। जो मतलब जिस डब्बे में वो चढ़े तो वो सेकंड क्लास का छोटा डब्बा था, उसमें वो दौड़ करके चढ़ गया क्योंकि ट्रेन एकदम खुलने वाली थी। लास्ट आवर में ये पहुँचे थे सेकंड जो क्लास है उसका टिकट कटा करके। एक बर्थ पर लखनऊ के नवाबी, जो इसको मैं थोड़ा सा छोटा करती हूँ, सारे कंटेंट आ जाए बोर्ड पर। देखिए उस ट्रेन पर एक बर्थ, जो बर्थ था उस पर देखा इन्होंने कि कौन बैठा हुआ है, तो लखनऊ के नवाबी नस्ल के, तो न, लखनऊ जो है नवाबों के लिए बहुत ज्यादा विख्यात है। उस नवाबी नस्ल के चित्र भी आपको मैं दिखा देती हूँ ताकि आप अच्छे से समझ सकते हैं। तो नवाबी नस्ल इनका दिख रहा है और नवाबी नस्ल के एक सफेद पोश सज्जन बहुत सुविधा से, मतलब काफी आराम से पालथी मार करके बैठे हुए थे। तो दोनों पैर को मोड़ करके, अक्सर आप देखेंगे कि साधु संत होते हैं उस तरीके से बैठते हैं, या फिर आप खाना खाने जमीन पर बैठते हैं तो जो पालथी मार करके बैठते हैं उसी तरीके से ये पालथी मार करके ये जो नवाब हैं लखनवी नस्ल के नवाब, और ये बैठे हुए हैं एक बर्थ पर आराम से। जैसे ही लेखक चढ़े तो इन्होंने यही दृश्य जो अपने सामने देखा। एक और उनके सामने जो नवाब जो थे, इनके सामने एक तौलिए पर, देख रहे हैं आप इसको, तौलिए पर क्या था, ताजे चिकने खीरे, यहाँ पर खीरा रखा हुआ था, ताजा था, बहुत चिकना एकदम खीरा वहाँ पर रखा हुआ था उस तौलिए पर। लेखक के अचानक डब्बे में आने से सज्जन जो थे उनका एकांत, चूँकि वो एकांत में बैठे हुए थे सज्जन यानी कि नवाब, तो जैसे ही लेखक ट्रेन पर चढ़े उनके अचानक आ जाने से बस इनका एकांत में विघ्न पड़ गया। मतलब वो तो आराम से जा रहे थे, इनको लग रहा था कि अब बर्थ में कोई आए, कोई इस बॉगी में कोई नहीं आएगा, लेकिन लेखक पहुँचे तो इनका एकांत जो था वो टूट गया और उनके विघ्न पड़ गया और बहुत असंतुष्ट हुए। मतलब नहीं होता है कि इनको बहुत बुरा लगा कि क्यों आ गए ये, ऐसा कुछ इनको, इनके मन में, नवाब के मन में ये चल रहा था कि उनका एकांत भंग हो गया था। नवाब साहब संगति के लिए उत्साह नहीं दिखाए। और अनुमान, मान लीजिए कि अगर आप ट्रेन पे बैठे हैं, आपके सामने वाले सीट पर कोई ऐसा व्यक्ति बैठा हुआ है जो आपके आने से बहुत संतुष्ट नहीं है, बहुत उसको बुरा लग रहा है, आप ट्रेन पे चढ़ गए, तो और वो बहुत अनमना उसका मन था, वो नहीं चाहता था कि आपसे दोस्ती है या या आपसे बातचीत करना, आपसे घुलना मिलना। तो नवाब इसी मूड में थे, वो घुम घुलना मिलना नहीं चाहते थे। नवाब साहब ने संगति के लिए उत्साह नहीं दिखाया, मतलब उन्होंने ये उत्साह नहीं दिखाया कि अरे चलो आओ बैठो, आप तुमसे बात करता हूँ, तो इसके लिए उन्होंने उत्साह नहीं दिखाया। लेखक भी उनके सामने की जो बर्थ थी उस पर बैठ करके आत्मसम्मान में आंखें चुरा ले। अब चूंकि लेखक थे, अब वो आए, वो सीट पर आकर के बैठ गए और उन्होंने मतलब उस, उनको बुरा मतलब मतलब आत्मसम्मान, उनको सम्मान दिया सामने वाले को खुद ने, लेखक ने, और उन्होंने आंखें चुरा ली और फिर सामने वाले बर्थ पर जाकर के, सीट पर जाकर के वो बैठ गए। तो ये देखो, खाली बैठे बैठे वो सोच रहे थे, क्योंकि लेखक थे, हमेशा उनके मन में ये बातें आते रहती थी, वो सोच रहे थे खाली बैठे बैठे सीट पर। अब सोच क्या रहे थे, चलिए Dhurina App में मेरा आईडी ब्लॉक हो गया है, सुधीर चौधरी जी मुझे मैसेज कीजिएगा, मैं ओपन करवा दूंगी। चलिए, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. चलिए क्लास को हम लोग, कल तो आपने हिंदी की क्लास नहीं करी थी तो आज आप लोग कर लीजिए। देखिए, खाली बैठे कल्पना करने की पुरानी आदत थी, चूंकि लेखक थे, इनकी आदत थी बैठे बैठे कल्पना करते रहे। अक्सर आप देख लेखकों को जानते होंगे इस तरीके के। नवाब साहब की असुविधा और संकोच के कारण का अनुमान लगने लगे। इनको ऐसा लगने लगा कि चलो क्यों आखिर ये नवाब साहब क्यों असुविधा में है, मतलब वैसे ही सोच रहे थे कि आगे इनको क्या कष्ट हो गया मेरे से, आखिर वो हमसे संकोच क्यों कर रहे हैं, ऐसा लेखक सोच रहे थे। लेखक सोच रहे थे कि संभवतः मतलब वह मतलब अनुमान लगा रहे थे बैठे बैठे कि क्या क्या प्रॉब्लम हो गया इसको मेरे आने से। संभव है नवाब साहब ने बिल्कुल अकेले यात्रा कर सकने के अनुमान में किफायत के विचार से सेकंड क्लास का टिकट खरीद लिया हो। मतलब ऐसा वो सोच रहे थे कि हो सकता है कि ये जो नवाब साहब हैं ये बचत करना चाह रहे होंगे और बहुत आराम से भी सफर करना चाहते होंगे, तो इस वजह से इन्होंने ट्रेन के सेकंड क्लास की टिकट इन्होंने खरीदी होगी। और मतलब और अब गवारा नहीं हो रहा है इनको कि शहर का भी एक जो सफेद पोश है वो आ करके मंझले दर्जे में सफर करता, मतलब उनको मंझले दर्जे का में वाले ट्रेन में के बॉगी में सफर करते हुए देख उनको अच्छा नहीं लग रहा था। इन मतलब लेखक को शायद ऐसा सोच रहे थे लेखक कि हो सकता है कि नवाब के मन में यही सब चल रहा हो कि मेरे सामने कोई शहर का कोई और अन्य व्यक्ति जो सफेद पोश है और वो आकर के बैठ गया, और वो भी मझ, मझले दर्जे का ये बॉगी हुआ करता था, जो सेकंड क्लास जो था वो मझले दर्जे का बॉगी था, तो इनको पसंद नहीं आ रहा था कि मेरे सामने आकर के कौन बैठ गया हो, यही सब सोचते हुए जा रहे थे।
और ये भी सोच रहे थे लेखक कि अकेले सफ़र का वक्त काटने के लिए ही ये खीरे खरीदे होंगे, क्योंकि नवाब के सामने एक तौलिए पर क्या रखा हुआ था? तो खीरा रखा हुआ था। तो खीरा देख करके भी ये सोच रहे थे कि सफ़र, मान लीजिए आप ट्रेन का सफ़र करते हैं तो बहुत लोग मूंगफली खाता है अमरूद खाता है और भी चिप्स वगैरह मिलते रहते हैं तो सफ़र कट, काटने का बहुत अच्छा एक तरीका होता है कि ये सब कुछ आदमी खरीदता है और वो सब खाते हुए कैसे सफ़र बीत जाता है पता ही नहीं चलता है। लेकिन दोस्तों, ये जो खीरा खा रहे थे, हो सकता है कि सफ़र काटने के लिए इन्होंने खीरा खरीदा हो, अब किसी सफ़ेद को पोस के सामने खीरा कैसे खाएँ? मान लीजिए कि अगर मान लो कोई ऐसा नवाब है और नवाब मूंगफली खरीद के खा रहा है फोड़ फोड़ के खा रहा है तो देखने में थोड़ा अजीब लगेगा। तो नवाब के मन में ऐसा लगा कि हो सकता है कि खीरा कैसे खाएँ अब इसके सामने, अब हो सकता है ये संकोच कर रहा हो। ऐसा सब कुछ ये लेखक के मन में ये सारी बातें चल रही थी कि अब हम लोग खीरा, हम खीरा कैसे खाएँगे, क्योंकि खीरा लेकर के बैठे हुए थे। ओह, नवाब साहब ने सहसा हमें संबोधन किया। तो लेखक को नवाब साहब बोले, ओह मतलब उनको कुछ बोलना चाह रहे थे। आदाब अर्ज़ है मतलब उनको सलाम किए, उनको नमस्कार किए और नवाब जी कहते हैं कि आदाब अर्ज़ है, जनाब खीरे का शौक फरमाएँगे। तो चूँकि नवाब के सामने खीरा रखा हुआ था, वो अब खाने वाले थे तो वो सोचे कि चलो ये इससे भी पूछ ही लेते हैं। आप लोग भी कभी कभी ट्रेन में सफ़र किए होंगे तो सामने वाला जो होगा तो कुछ खा रहा होगा तो कभी कभी आपको ऑफ़र किया होगा कि आप भी खाओगे। ऐसा ही नवाब साहब के सामने उन्होंने देखा लेखक को तो अब इनसे रहा नहीं गया नवाब को, बोले कि ओह, आदाब अर्ज़ है मतलब नमस्कार, कि जनाब खीरे का शौक फरमाएँगे, यानी कि आप खीरा खाएँगे, ऐसा पूछा जा रहा है नवाब की तरफ़ से। नवाब साहब का सहसा भाव परिवर्तन, क्योंकि पहले तो ये बात करना चाह नहीं रहे थे लेखक से, और अचानक ही इनके भाव में परिवर्तन हो गया। ऐसा परिवर्तन देख करके नवाब साहब के इसने भांप लिया। मतलब कौन? लेखक तो है। देखिए, लेखक के बारे में कहा जा सकता है कि जहाँ ना पहुँचे रवि, वहाँ पहुँचे कवि। तो लेखक जो है वो आप आप अगर सोच रहे होगे, आपके मन में कोई बात चल रहा होगा तो लेखक उसको बहुत जल्दी जान जाता है। और इन्होंने अपने मतलब अचानक इनका भाव में परिवर्तन होना, अब लेखक जो था इसको भांप लिया। सराफत का गुमान बनाए रखने के लिए जनाब दिए मतलब मतलब वो चाह रहे थे कि सराफत जो है वो हमारी बनी रहे, इसीलिए इन्होंने पूछ लिया और बोला कि लेखक भी अपना सराफत जो है वो संभाल के रखना चाहते थे। तो सराफत का बुना मतलब गुमान बनाए रखने के लिए उन्होंने लेखक ने जवाब दिया। जवाब क्या दिया? शुक्रिया, किबला शौक फरमाएँ।
ऐसा इन्होंने कहा। मतलब आप आप शौक फरमाइए, मुझे नहीं खाना है। मतलब आ, शुक्रिया। और उन्होंने जो चूँकि पूछे थे इनको ऑफ़र किया था खीरा खाने के लिए उसके लिए इन्होंने धन्यवाद भी किया। तो धन्यवाद के लिए इन्होंने कौन से शब्द इस्तेमाल किए हैं? वो है शुक्रिया। तो किबला शौक फरमाइए आप खाइए इसको मैं नहीं खा पाऊँगा इनका कहना था और शुक्रिया भी इन्होंने कहा। तो और इन्होंने नवाब से कहा नवाब साहब ने क्या किया कि नवाब साहब ने क्या किया कि एक पल खिड़की से बाहर देखा। ये जो नवाब साहब है, ट्रेन की जो खिड़की है तो खिड़की से नवाब साहब बाहर देखते हैं, ठीक है? आप सभी भाव को समझिएगा। नवाब साहब किधर देख रहे हैं? खिड़की के तरफ़। मन में एकदम दृढ़ निश्चय इन्होंने किया नवाब साहब ने। और जो नीचे जो तौल, खीरा के नीचे जो तौलिया रखा हुआ था, उसको झाड़ करके सामने क्या किया? उन्होंने अच्छे से बिछा लिया। तौलिया को क्या किया? अच्छे से बिछाया। सीट के नीचे से एक लोटा निकाला, ठीक है ना? देखिए, उसने अपने सीट के नीचे क्या रखा था? एक लोटा रखा हुआ था। और लोटे को उठा करके दोनों खीरों को खिड़की से बाहर हाथ निकाल करके खीरा को उन्होंने धोया। अक्सर आपने लोगों ने ट्रेन में देखा होगा कि अगर आप अगर कोई फल खरीद रहे हैं, उसको धोना है तो आप खिड़की से बाहर हाथ निकाल करके बॉटल से पानी का डाल करके उसको धोते हैं। उसी तरीके से नवाब साहब ने क्या किया कि इनके सीट के नीचे एक लोटा रखा हुआ था, उसमें जल भरा हुआ था। इन्होंने लोटा निकाला, खीरा को क्या किया, खिड़की से बाहर किया और इनको धोया और तौलिए से बहुत अच्छे से उस खीरे को पोछा। और फिर जेब से इन्होंने क्या किया, एक चाकू निकाला। नवाब साहब के पास जो था, जेब में एक चाकू रहता था और उन्होंने चाकू निकाला और इन्होंने दोनों खीरा का सर काटा। अक्सर आप लोग देखेंगे कि जो खीरा होता है ना दोस्तों, ये खीरा का जो सर होता है, इसको काटना होता है। जैसे ये वाला जो सेक्शन है, इसको आप जब तक नहीं काटिएगा तब तक इसमें और काट करके भी क्या करना होता है, इसको और भी अच्छे से इस तरीके से कट करना होता है और जो कटे हुए भाग है उसको अच्छे से ऐसे ऐसे मैश करना होता है, तो उससे उसमें से अंदर से झाग निकलती है। इससे क्या होता है कि उसका जो कड़वापन होता है खीरा का, वो खत्म हो जाता है। ये चीजों ने आपने आप, मतलब ये चीज आपने देखा था। तो खीरों को इन्होंने क्या किया, खीरा को इन्होंने काट काटा और उसको अच्छे तरीके से इस तरीके से रब किया और रब करने के बाद उसमें से झाग निकाला। वही प्रोसेस को यहाँ लिखा हुआ है इस कहानी में कि दोनों खीरों के इन्होंने सर काटे, उन्हें गोद करके झाग निकाला और एहतियात के तौर पर उसको छील करके, मतलब सारा खीरा को अच्छे से छीला, एहतियात से छील करके और उस छिलका को फेंक करके करीने से क्या किया उन्होंने, तौलिए पर बहुत सुंदर से सजाया। देखिए कितना खूबसूरत अच्छा दिख रहा है, टेस्टी दिख रहा है और इस तरीके के खीरा को खाने का भी मन कर रहा है, देखने में नहीं लालच लग रहा है। और गर्मी के दिन में इस मौसम का तो ये फेवरेट फल है। खीरा देखते और इस तरीके का नमक और उसमें मिर्च बुरका हुआ, ये देखने में कितना टेस्टी लगता है।
अब आगे दिया हुआ है कि एहतियात से छिलका को फेंक करके करीने से तौलिए पर इन्होंने क्या किया, इसको सजाया और सुर्ख लाल मिर्च और नमक उस पर से छिड़के। तो क्या छिड़का गया है इस पे? तो इस पे लाल मिर्च और इस पे नमक छिड़के गए हैं। देख रहे हैं ना खीरे पे क्या छिड़का इन्होंने, नमक और लाल मिर्च। इस प्रक्रिया से नवाब जैसे ही ये सारा काम कर रहे थे, कट कर रहे थे, छिल रहे थे और उस पर नमक और मिर्च जो छिड़क रहे थे, इस प्रक्रिया से इनके मुख में, मतलब जो नवाब साहब का जो मुंह है उसमें रसास्वादन की कल्पना से प्लावित हो रहा था। नवाब साहब का मुख खीरे के रस रसास्वादन कि ये सोच रहे थे, कल्पना कर रहे थे कि जब मैं इसको खाऊंगा तो ये कितना टेस्टी लगेगा, ये कितना स्वादिष्ट लगेगा। और यही कल्पना करते करते इनका मन प्लावित हो रहा था, मतलब जल में ऐसे डूब, मतलब मतलब प्लवन मतलब क्या, प्लावित मतलब जल में तैरना। तो इनका मन जो है यही सारी चीजों को सोच करके मन मन ही मन और खुश हो रहे थे और इनका मन में ये सारी चीजें तैर रही थी और इनका जो मुंह में पानी भी आ रहा था। तो ये क्या है? तो ये हो गया खीरा जिस पे नमक और मिर्च छिड़के हुए थे। और इसकी पूरी प्रोसेस किसने, इस प्रक्रिया को किसने तैयार किया था? तो ये जो नया नवाब साहब है इन्होंने इस प्रक्रिया में इस तरीके से खीरे को काटा था। अब जो है लेखक जो हैं, अब याद रखिएगा लेखक देख कैसे रहे हैं, तो लेखक देख रहे हैं कनखियों से। तो कनखियों से कैसे देखा जाता है? जैसे इधर आप ऐसे देख रहे हैं कनखियों से, तो प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि लेखक किस तरीके से देख रहे थे, गुस्से में देख रहे थे या कनखियों से देख रहे थे या बहुत ज्यादा खुश होकर के देख रहे थे या मतलब किस तरीके से वो देख रहे थे। क्वेश्चन ऐसे ही निकल के आता है। तो लेखक कैसे देख रहे थे? तो कनखियों से देख रहे थे। तो कनखियों से देख भी रहे थे और सोच भी रहे थे, चूंकि लेखक है मन में हमेशा कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चलते रहता है, तो सोच भी रहे थे। मियाँ रईस बनते हैं, मतलब नवाब जो हैं उनको कहा, उनको बारे में सोच रहे थे, मियाँ बड़ी रईस बनते हैं। तो मियाँ बड़ी रईस बनते हैं, लेकिन लोगों की नजरों से बच सकने के ख्याल में अपनी असलियत पर उतर आए हैं। तो ये पूरी कोशिश कर रहे हैं कि कैसे लोगों की नजरों से बचना है, और बचते हुए भी ये पूरी अपनी असली जितनी अपनी असलियत है उस पर ये मियाँ उतर आए हैं। और ऐसा सोच रहे थे कौन? ऐसा सोच रहे थे लेखक। फिर नवाब साहब ने फिर क्या किया कि एक बार लेखक की ओर देखा, क्योंकि सामने अब लेखक बैठे हुए हैं, तो नवाब साहब फिर बोले, लेखक पहले तो एक बार ऑफर कर चुके थे कि आप शौक फरमाएंगे क्या, खीरा खाएंगे क्या, तो पहले तो वो पूछ चुके थे। फिर एक बार इन्होंने क्या किया, लेखक की तरफ देखा नवाब साहब ने, वल्ला बोले, वल्ला शौक कीजिए मतलब खाइए, क्योंकि वो खुद खाने जा रहे थे तो फिर पूछे एक बार, आप भी खाइए। लखनऊ का बालम खीरा है तो ये खीरा कैसा है? तो ये लखनऊ का खीरा है। उनका कहना था, शौक फरमाइए, ये लखनऊ का खीरा है। मतलब यहाँ के खीरे बहुत स्वादिष्ट हुआ करते होंगे, ऐसा मतलब इनके मन में होगा। और उनको बताना चाह रहे थे कि खाइए खाइए, ये लखनऊ का खीरा है। तो लेखक ने एक बार फिर, लेखक से एक बार फिर जो है नवाब जी ने पूछ लिया। अब लेखक जो थे, उन, वो देख रहे थे खीरा को। अब जैसे आप भी देख ही रहे हो खीरा को, ये देखने में कितना सुंदर, कितना स्वादिष्ट लग रहा है। तो लेखक भी खीरा देख रहे थे। नमक मिर्च छिड़का खीरा देख करके इनके मुंह में भी पानी आ रहा था। अब ऐसा नहीं था कि इनको मन नहीं था खाने का या फिर यूं ही ये भी कुछ कह रहे, लेकिन इनके मुंह में जैसे ही खीरा देखे, इनके मुंह में जो है पानी आना शुरू हो गया। और पानी आ रहा था लेकिन इनकार कर चुके थे पहले, तो ये ना कर चुके थे। मान लीजिए आपसे आप आए, आते आते बैठे और आपके लिए चाय बोला गया कि चाय पीजिएगा, आप बोले नहीं नहीं मैं चाय नहीं पीऊंगा, आप लोग पीजिए ना। लेकिन जब चाय आया तो बस आपके मुंह में पानी आना शुरू हो गया। अब बोले कैसे, क्योंकि एक बार तो आप मना कर चुके थे, अब फिर अब बोलेगा हाँ दीजिए, तो लोग बोलेगा कि लालच में आकर के ये चाय फिर से मांग रहा है। सेम वही किस्सा लेखक के सामने हुआ। लेखक बोले कि अरे अरे लेखक सोच रहे थे पहले तो इनकार कर चुके हैं, अब हम मेरे आत्मसम्मान का सवाल है, अब तो फिर अब तो, लेकिन इनके मुंह में पानी आ रहा था, अब तो आत्मसम्मान का सवाल था। अब लेखक ने उत्तर दिया। अब लेखक ने क्या उत्तर दिया खीरे को देखते देखते, शुक्रिया, इस वक्त तलब महसूस नहीं हो रही, मतलब धन्यवाद आपको, बहुत इच्छा नहीं हो रही है। तलब मतलब होता है कि बहुत तीव्र इच्छा। तो बोले कि धन्यवाद आपको, इस अभी इच्छा नहीं हो रही हो रही है। मेदा, मतलब मेदा मतलब होता है आमाशय, तो शब्दार्थ जो है याद रखते जाइएगा। मेदा मतलब होता है आमाशय, नहीं बोलते कि मेरा पेट खराब है या मेरा पेट ठीक नहीं है। बहुत लोग बहाना खाने का अगर पूछा जाए बहाना बना रहे मेरा मेरा पेट ठीक नहीं है, तो ये झूठ का बहाना बना रहे थे क्योंकि इनके आत्मसम्मान पे आ गया था, एक बार तो पहले मना कर चुके थे। तो शुक्रिया, इस वक्त तलब महसूस नहीं हो रही है। मेदा मतलब आमाशय भी जरा कमजोर है, पेट थोड़ा खराब है। किबला शौक फरमाए, आप शौक फरमाइए ना, आप खाइए ना, मतलब मैं तो नहीं खाऊंगा, मेरा पेट थोड़ा ठीक नहीं है, आप शौक फरमाइए, आप खाइए, धन्यवाद। तो धन्यवाद को ये क्या कहते हैं, शुक्रिया। तो धन्यवाद ना करके क्या बोलते हैं, क्या, शुक्रिया, शुक्रिया। नवाब साहब सतृष्ण आंखों से, मतलब तृष्णा वाले आंखों से, सतृष्ण, तृष्णा के साथ आंखों से नवाब साहब नमक मिर्च के संयोग से चमकती खीरे, खीरा, तो ये जो खीरा है तो इसमें किसका संयोग है, तो नमक और मिर्च लगा हुआ है। अब इस खीरा को नवाब साहब देख रहे हैं अपनी आंखों से। नमक मिर्च के संयोग से चमकती खीरे की फांकों की ओर देखते हुए खिड़की से बाहर देख करके दीर्घ निश्वास लिया। मतलब कि ये खीरा देखे अपनी आंखों से, खीरा देखे, फिर खिड़की की तरफ देखते हैं, ट्रेन वाली खिड़की की तरफ, और फिर बहुत तेज दीर्घ मतलब लंबा, मतलब सांस लेते हैं ऐसे।
ठीक है, खीरा देखते हैं, खिड़की देखते हैं ट्रेन का, फिर एक लंबी सांस लेते हैं। फिर अब देखिए लंबी सांस लेने के बाद इन्होंने क्या किया, खीरा का फांक उठाया। क्या किया इन्होंने, खीरा का फांक उठाया और उठा करके होठों तक ले गए, मुँह तक ले गए। खीरा का फांक उठा करके कहाँ ले गए, अपने होठों तक ले गए। फांके को सूंघा और जो खीरा का फांक है उसको इन्होंने सूंघा, सिर्फ सूंघा, खाया नहीं, सिर्फ इन्होंने सूंघा और स्वाद के आनंद में पलकें मूंद गई। मतलब ऐसे करते हैं ना, सूंघते हैं और आँखें ऐसे बंद बंद हो गई सूंघते हुए। खीरा को इन्होंने सूंघा और इत स्वाद के आनंद में इनकी आँखें जो है वो मुंद गई, बंद हो गई। तब नवाब साहब ने फांक को क्या किया, अब देखिए खिड़की से फेंक दिया। ये खाए नहीं और फांक क्या किए, खिड़की से इन्होंने फेंक दिया फांक को, खाया नहीं इन्होंने, सिर्फ उसका महक का आनंद लिया। खीरा निकाले, उनको महका और खीरा को क्या किया, खिड़की से फेंक दिया। देखिए खिड़की से फेंक रहे हैं। नवाब साहब खिड़की खिड़की से फांकों को फेंके जा रहे थे, नाक के पास लाते, खिड़की से बाहर फेंकते। इसी तरह प्रक्रिया में जितना इन्होंने खीरा काट काटा था, महकते थे, फेंकते थे, महकते थे, फेंकते थे, नाक के पास ले जाकर कर वासना से रसा स्वादन कर खिड़की से बाहर फेंकते थे। यही प्रक्रिया चल रही थी, खिड़की से बाहर फेंकने वाली। फेंकते जा रहे थे, फेंकते जा रहे थे। नवाब साहब ने सारे जो खीरे थे क्या किया, सारे खीरों खीरों को इन्होंने काटे और इतना प्रेम से इन्होंने काटा था, उसका जो कसैलापन था उसको निकाला था और अंततः क्या किया इन्होंने, खिड़की से फेंक दिया। सारा खीरा इन्होंने क्या किया, फेंक दिया खिड़की से सारा खीरा। तौलिए से हाथ और मुँह पोंछ लिया। मतलब जब खाने के बाद लोग क्या करता है, तौलिया से क्या करता है, हाथ पोंछता है, मुँह पोंछता है। प्रक्रिया पूरा वही था खाने वाला, लेकिन मुँह के अंदर ना जा करके उसको उन्होंने क्या किया था, फेंक दिया था। तौलिया से हाथ पोछा इन्होंने, अपनी पूरा मुँह पोछी और फिर गर्व से गुलाबी आँखों से हमारी ओर देखा, बहुत तन करके, नवाब थे ना, तो तन करके इन्होंने क्या किया, लेखक की तरफ इन्होंने देखा। अब क्या हुआ आगे देखिए, मानो कह रहे हो, मतलब इतना तन करके देखे कि जैसा कि वो कह रहे हो कि यह है खानदानी रईसों के तरीके, मतलब चूँकि हम तो खानदानी रईस हैं और हमारा ये तरीका है, हमने इतने बेहतरीन तरीके से इसको कट किए, सब किए, और मैंने सिर्फ इसको सूंघा और सूंघ करके मैंने इसको फेंक दिया, और ये नवाबों का ये तरीका है, यही हमारे खानदानी रईस होने की ये पहचान है, मैंने इसे खाया नहीं, ठीक है ना, ये रईस रईस होने का पहचान ये बता रहे हो, ऐसा लेखक के मन में ये चल रहा था। अब क्या होता है कि जो नवाब साहब हैं वो खीरे की तैयारी और इस्तेमाल से थक करके लेट गए, काफी थक गए थे, क्योंकि थे तो ये नवाब ही, इतना तो काम करते नहीं थे, लेकिन ये जो इतनी तैयारी किए, इतना प्रोसेस किए, महके फेंके, इतना थक गए थे कि थक करके वो ट्रेन में क्या किए, ये लेट गए, ठीक है ना, ये जैसे ही ये लेट गए, ठीक है। JSSC Jharkhand excise constable, जी बिल्कुल।
मैम, आप बहुत अच्छे क्लास दे रहे हैं हिंदी के। चलिए, थके और नवाब साहब जो है वो लेट गए। नवाब साहब खीरे की तैयारी और इस्तेमाल से थक गए, लेट गए। हमें तस्लीम तस्लीम का मतलब होता है, अगर आपसे प्रश्न पूछ दिया जाए कि तस्लीम का मतलब क्या होता है तो तस्लीम का मतलब होता है सम्मान में। क्या हो जाता है? सम्मान में। तो त, हमें तस्लीम में सिर खम कर लेना पड़ा, मतलब उनके सम्मान में अपनी जो सर, सर, सर है उसको उन्होंने नीचे कर लिया, सम्मान दिया उन्होंने नवाब साहब का। चूंकि नवाब है, देख रहे हैं इतना बड़ा अच्छा शौक पाल के रखे हैं, इन्होंने सिर्फ खीरा को सूंघ करके फेंक देते हैं, इनके रईस होने का जो एक पहचान है, तो उन, इन्होंने भी उनका मान रखा और इन्होंने उनका सम्मान किया और उस अपने शरीर को जो है इन्होंने झुकाया। लेकिन सोच रहे हैं, चूंकि लेखक हैं तो ये सोच रहे हैं, इनके मन में चल रहा है, यह है खानदानी तहजीब, इनके मन में भी चल रहा है, वो इसी को कहते हैं खानदानी तहजीब। नफासत और नजाकत, कि क्या नफासत है इनका और क्या नजाकत है इनका, ये लेखक के मन में ये चीज चल रहा है। अब गौर कर, लेखक जो है ये काफी गौर कर रहे थे, मतलब पूरा निगाह इनका नवाब साहब पर था, उनकी एक्टिविटी पर था, काफी गौर फरमा रहे थे लेखक भी। खीरा इस्तेमाल करने के इस तरीके को देख रहे थे कि कैसे ये खीरा को इस्तेमाल कर रहे हैं, कैसे खीरे की सुगंध ये ले रहे हैं और कैसे स्वाद की ही कल्पना कर रहे हैं और संतुष्ट हो जा रहे हैं। मतलब स्वाद ही का कल्पना करके इनको संतुष्टि मिल जा रही है। इसका बहुत बढ़िया या इस, मतलब बहुत सूक्ष्म तरीका है ये, इसको कहा जा सकता है स्वाद लेने का बहुत बढ़िया तरीका और बहुत सूक्ष्म तरीका। तो बहुत बढ़िया को क्या लिखा है किताब में, नफीस, बहुत नफीस तरीका है। तो नफीस मतलब क्या हो जाता है, बढ़िया। और एब्स्ट्रैक्ट एक वर्ड यूज किया गया है इस कहानी में, तो उसका मतलब होता है सूक्ष्म, बहुत ही एब्स्ट्रैक्ट और बहुत ही नफीस तरीका है, और उसी को एब्स्ट्रैक्ट कहा गया है या सूक्ष्म, मतलब नफीस को ही एब्स्ट्रैक्ट भी कहा गया है। ये कहा लेखक ऐसा सोच रहे हैं और बहुत गौर से देख रहे थे, परंतु यह ऐसे तरीके से उदर की तृप्ति हो सकती है। मान लीजिए ये तरीका तो ठीक है, आप बहुत अपना नफासत दिखाया, आपने अपना नजाकत दिखाया, अपने रईस होने का पहचान बताया, लेकिन आप इस तरीके से खीरा को सूंघेंगे और फेंक देंगे, सूंघेंगे फेंक देंगे, तो आपका पेट का जो तृप्ति है वो शांत हो जाएगा। देखिए पेट जो होता है ना वो खाना मांगता है, ठीक है ना। जैसे अभी समय कितना हो रहा है, तीन बज रहा है, अब भूख लगी है जोरों से, तो पेट जो होता है वो भोजन ढूंढता है, उसको भोजन चाहिए। वो इस तरीके से महक करके फेंक देने से वो पेट की जो शांत, मतलब वो जो पेट आपका जरूरत मांग रहा है वो खाना मांग रहा है। लेखक ऐसा सोच रहा है, परंतु क्या ऐसे तरीके से उदर की तृप्ति हो सकती है?
लेकिन नवाब साहब को देखिए, जो नवाब साहब ट्रेन में सोए मतलब अपने बर्थ पर सोए हुए हैं नवाब साहब। अब इनको देखिए, नवाब साहब की ओर से भरे पेट मतलब ये इतना तक दिखावा कर रहे हैं कि मेरा पेट एकदम भर हो गया है। भरे पेट के ऊँचे डकार का शब्द सुनाई दिया। आप बताइए, जब आप पेट भर जाता है तो हम लोग डकार लेते हैं। अब ये महक से ये इतना अपना नजाकत नफासत दिखा रहे हैं, अपने रईसी दिखा रहे हैं, ये ये भी होने का दावा कर रहे हैं कि इनको ढकार भी आ रही है। तो देखिए, नवाब साहब की ओर से भरे पेट के ऊँचे डकार का शब्द सुनाई दिया। मतलब उनकी आवाज़ आई लेखक के कानों में डकार का, जो कि खाने के बाद आता है, पेट भरने के बाद आता है। और नवाब साहब ने लेखक की ओर देख करके कह दिया। नवाब साहब जो हैं, देखे कि लेखक के मन में तो चल रहा है कुछ ना कुछ, उनके तरफ़ देखे और बोले। नवाब साहब क्या बोलते हैं कि खीरा बहुत लजीज होता है, बहुत अच्छा, बहुत टेस्टी होता है ये खीरा। लजीज मतलब स्वादिष्ट होता है। खीरा बहुत स्वादिष्ट होता है, बहुत लजीज होता है। लजीज होता है, लेकिन होता है सकील। सकील का मतलब यहाँ दिया हुआ है किताब में कि आसानी से न पचने वाला, मतलब ऐसा चीज़ जो हम लोग आसानी से नहीं पचा सकते हैं। तब इनको ढकार आ रही है, चूँकि पच नहीं पाया इनका खीरा, तो ढकार लिए, देखा कि लेखक ने उस आवाज़ को सुन लिया, तो ये कह रहे हैं कि खीरा होता तो स्वादिष्ट है, लेकिन बहुत आसानी से नहीं पचना है, पचता है, ये बहुत सकील होता है। और नामुराद मेदे मतलब अमाशय, नामुराद अमाशय पर ये काफ़ी बोझ डालता है, मतलब ये सही से पचने वाला नहीं होता है, जो हमारा आमाशय है उस पर काफ़ी ये बोझ डालता है ये खीरा, तो खाए भी नहीं है, केवल महक से इतना कुछ इनका हो रहा है। लेखक जो है उनका ज्ञान चक्षु खुल गया। लेखक तो लेखक ही हैं, अब इनके दिमाग खुल गया। हम जैसे ना लोग बोलते हैं ना कि ये घटना देखने के बाद ऐसा मेरा दिमाग खुला है कि आगे जो है दूध भी मतलब छाछ भी जो है वो फूक फूक के पियेंगे, ऐसा बोलते हैं ना, मेरा ज्ञान चक्षु खुल गया। तो लेखक का क्या खुल गया? तो ज्ञान चक्षु खुल गया। तो नवाब के ऐसा रई, रईसी पर को नजाकत नफासत को देख करके तो लेखक के क्या खुल गए? तो ज्ञान चक्षु खुल गया। तो प्रश्न आपसे मैं पूछूँगी तो आंसर कीजिएगा, क्या कीजिएगा कि उनके लेखक के ज्ञान चक्षु खुल गए थे उसको देख करके उन्होंने पहचाना। अब उन्होंने क्या पहचाना, क्या दिमाग इनको मिल गया, क्या ज्ञान चक्षु इनके खुल गए। तो देखिए ये है नई कहानी के लेखक, मतलब आजकल जो लेखक कहानियाँ को लिख रहे हैं वो ऐसे ही लेखक हैं। आजकल की कहानी के जो लेखक हैं वो ऐसे ही होते हैं। कैसे? तो खीरे की सुगंध और स्वाद की कल्पना से पेट भर जाने का डकार आ सकता है। अगर मान लीजिए खीरे का सुगंध लेकर के हमारा पेट भर गया और हमारा डकार भी आ गया, तो फिर बिना विचार किए, बिना कोई घटना घटे या बिना किसी पात्र का लेखक की सिर्फ़ इच्छा अगर हो तो वो एक नई कहानी क्यों नहीं लिख सकता है? वो कहानी बन सकती है, कहानी लिखा जा सकता है। तो इनको क्या ज्ञान मिला इस कहानी से? लेखक को क्या ज्ञान मिला है नवाब के इस जीवन से, जो कि इन्होंने देखा उस ट्रेन में? तो यही ज्ञान मिला कि अगर मान लीजिए कि अगर लेखक कोई कहानी लिखता है तो अगर इसके पास अगर कहानी लिखने के लिए कोई पात्र नहीं है, यदि इनके पास अगर कोई घटना नहीं है जिसको देख करके ये कोई कहानी लिख रहे हो, या फिर कोई पात्र नहीं है जिसके लिए ये कहानी लिख रहे हो तो भी कहानी लिखी जा सकती है, क्योंकि केवल महक से, केवल क्या चीज़ से, केवल महक से और स्वाद की कल्पना करके ही पेट भरा जा सकता है और डकार आ सकती है। तो हम लोग भी कहानी ऐसा लिख सकते हैं। तो ये नए कहानी जो लिख रहे हैं आजकल लोग, तो ना तो कोई वैसी घटना घट रही है तो उस पर भी घटना घटी भी नहीं, फिर भी वो सिर्फ़ कल्पना करके, वो सोच करके वो कहानी लिख दे रहे हैं। तो हम लोग कहानी लिख सकते हैं, ऐसा जो है इसका पाठ में कहा गया है। तो आज की क्लास में आपने क्या पढ़ा? तो एक कहानी पढ़ा और ये कहानी था लखनवी नवाब। तो लखनवी जो, माफ कीजिएगा, लखनवी अंदाज, ये कहानी आप सभी को कैसी लगी ये बताइएगा। जी पचास रुपए के जी रॉयल आलोक जी कह रहे हैं कि खीरा मिल रहा है पचास रुपए के जी, और पचास रुपए के जी खीरा मिल रहा है, और इस खीरा को खा करके देखिए अब खा भी नहीं रहे, क्या कर रहे हैं, महक रहे हैं, फेंक दे रहे हैं। तो इस ये न, हम लोगों का अगर बच्चा या अगर आप लोग भी करें ना, कितना बड़ा नफासत है इसका। ऐसा नफासत मत करो, खाओ कि पेट में जाए ताकि शरीर में लगे। ये क्या है कि आप फेंक रहे हैं, खिड़की खिड़की से बाहर फेंक दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों एक ट्रेन चली है, ये कहते कौन सी ट्रेन है, इस ट्रेन का नाम बताइएगा आप सभी कमेंट करके, जल्दी से कमेंट कीजिए। ये रांची से पटना ये ट्रेन जो है वो चलेगी और इसकी शुरुआत जो पहली मतलब इसका तो ट्रायल अभी हो चुका है, लेकिन अभी 27 तारीख से यानी कि 27 जून से ये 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 ट्रेन जो है ये खुलने वाली है रांची पटना। तो ये आप बताएँगे इस ट्रेन पर जो बच्चे बैठेंगे वो स्पेशल वो दसवीं कक्षा के बच्चे होंगे, और वो कौन सी ट्रेन जो है ये नया खुलने वाली है और जो है रांची और बिहार वासियों को, झारखंड वासी और बिहार वासियों को ये सौगात मिल रहा है। अच्छा, ये चंदन कुमार जी कह रहे हैं कि कितने रुपए केजी है, तो ये साठ रुपए केजी है। क्लास कैसा लगा? वंदे भारत, जी बिल्कुल, ये वंदे भारत ट्रेन है और दसवीं कक्षा में पढ़ने वाले बच्चे को सबसे पहला दिन जो है ये इस ट्रेन में उनको चढ़ने का मौका मिलेगा, वंदे भारत एक्सप्रेस। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब हम लोग जानेंगे क्वेश्चन आंसर के बारे में। आप लोग क्वेश्चन आंसर के लिए रेडी हैं? तो रेडी हैं तो थम थम दिखाइए, क्योंकि आज ही क्वेश्चन आंसर भी कर लेना है। तो पहला प्रश्न है, आज पहला क्लास था बट पढ़ने में मजा आ गया। एम के उत्तम जी, अगर चैनल अच्छा लगा होगा क्लास तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब क्लास अच्छा लगा होगा तो लाइक करके जाइएगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कहना है हाँ मैम के क्लास तो बच्चे देख लेते हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं। तो चलिए अब हम लोग जानेंगे प्रश्नोत्तर। कौन सी पैसेंजर ट्रेन चल पड़ने के लिए उतावली में फुकार भर रही थी? जल्दी से आंसर कीजिएगा, फटाफट जल्दी से आंसर। एम के उत्तम जी जल्दी से आंसर कीजिएगा, रॉयल आलोक जी आंसर कीजिए। तो वो कौन सी ट्रेन थी, जल्दी से आंसर करेंगे। तो राजधानी थी, जनशताब्दी थी, गरीब रथ थी या वंदे भारत थी? कौन सी ट्रेन थी, कौन सी मुफस्सिल, कौन सी ट्रेन थी, आंसर कीजिए करेंगे। तो कौन सी पैसेंजर ट्रेन चल पड़ने के लिए उतावली में फुकार कर रही थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जी बिल्कुल, जिन्होंने आंसर किया है डी, ये मुफस्सिल ट्रेन थी। और जो मुफस्सिल ट्रेन किसको कहा जाता है? केंद्रस्थ नगर के इर्द गिर्द के स्थान को जाने वाली ट्रेनें। जैसे मान लीजिए कि रांची से कोई ट्रेन खुल रही है और आसपास की जगह पर लोहरदगा जा रही है या फिर लातेहार जा रही है या फिर खूंटी जा रही है, तो आसपास के क्षेत्रों में अगर कोई ट्रेन जा रही है तो वैसी ट्रेन को मुफस्सिल ट्रेन कहेंगे। और जो नवाब साहब और जो लेखक हैं वो इसी ट्रेन पे बैठे हुए थे। अब चलिए अगले प्रश्न का उत्तर कीजिएगा। किस दर्जे में यात्रा करने के अधिक दाम लगते थे? तो कौन से दर्जे में यात्रा करने के कहानी के आधार पर। अब आप ऐसा नहीं बोल दीजिएगा कि third AC, fourth, third AC, first AC, second AC, ऐसा नहीं। कहानी के आधार पे आपको आंसर करना है, नहीं तो अगर आप कहानी नहीं पढ़े रहेंगे तो आंसर भी आप गलत करके आइएगा। चलिए कौन से दर्जे में? झारखंड का नोट्स चाहिए तो इस नंबर पर संपर्क कीजिए, double nine zero five nine one seven five one six. ये JSSC CGL के जो नोट्स हैं, ये झारखंड जीके वाले, तो ये आपके जो नोट्स हैं वन टू हंड्रेड फिफ्टी में है, ऑफर में चल रहा है, तो इसको आप ले सकते हैं। यही फोन पे, पेटीएम, गूगल पे का नंबर। किस दर्जे में यात्रा करने के लिए अधिक दाम लगते हैं? तो ऑप्शन आपने कहा दूसरे दर्जे के, बिल्कुल सही आंसर किए हैं, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर बी। चलिए हम लोग अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न है, लेखक कौन से डब्बे में चढ़े थे? दूसरे दर्जे के एक छोटे से डब्बे में, प्रथम दर्जे के एक बड़े से डब्बे में, तृतीय दर्जे के एक छोटे से डब्बे में, या इनमें से कोई नहीं। जो लेखक थे जिनका नाम था यशपाल, वो कौन से डब्बे में चढ़े थे? तो दूसरे दर्जे के एक छोटे से डब्बे में, जिन्होंने आंसर किया है ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि ट्रेन अब खुलने वाली थी और अपनी फुकार भर रही थी, और जो थे लेखक जो दौड़ करके उस ट्रेन पे चढ़े, और ट्रेन पे जैसे ही उन्होंने चढ़ा तो ये द्वितीय दर्जे की एक छोटे से डब्बे थे, उसी डब्बा में एक बैठे हुए थे कौन? लखनवी अंदाज में एक नवाब जो थे वो पालथी मार करके बैठे हुए थे, सामने तौलिया पर खीरा रखा हुआ था और वो खीरा खरीदे थे किस लिए? क्योंकि उनका रास्ता जो है, सफ़र जो है वो आसानी से कट सके और इस बीच में वो खा सके। लेकिन सामने जैसे ही लेखक पढ़े तो अब इनको लगा कि वो क्या सोचेगा ये कि नवाब होकर के भी ये खीरा खा रहा है, तो ये हो सकता है इनको अपना अपना अपमानित ना होना पड़े। तो वो क्या किया, खीरा सूंघ रहे थे, फेंक रहे थे, सूंघ रहे थे, फेंक रहे थे, अपना नवाबी स्टाइल में वो फेंके जा रहे थे। तो लेखक किस डिब्बे में चढ़ा? तो दूसरे दर्जे के एक छोटे से डब्बे में लेखक चढ़ा था। नेक्स्ट प्रश्न है कि बर्थ पर कहाँ के नवाब बैठे हुए थे? जो बर्थ था उस पर कहाँ के नवाब बैठे थे? तो बर्थ बंबई के, आगरा के, झारखंड के या लखनऊ के, कहाँ के नवाब बैठे हुए थे उस बर्थ पर? तो लखनऊ के नवाब होगा जिन्होंने आंसर डी किया है, ये बिल्कुल सही है। लखनऊ लखनवी और नवाब के अंदाज में एक वहां के नवाब जो थे वो उस बर्थ पे बैठे हुए थे, पालथी को मार करके, और उनका पूरा जो क्रियाकलाप भी था वो उसी अंदाज में था, खीरा महक रहे थे, सूंघ रहे थे, खिड़की से फेंक रहे थे। और यहाँ तक कि जब वो सोए उसके बाद उनको को ढकार भी आ रही थी और कहे कि खीरा जो होता है वो होता तो बहुत लजीज है, लेकिन होता है सकील, जो कि पेट के मतलब आमाशय को जो है उसमें बहुत ज्यादा बोझ बोझ डालता है, ऐसा नवाब जो है वो कह रहे थे। चलिए हम लोग अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न है कि नवाब साहब जो हैं वो संकोच में क्यों पड़ गए? मतलब वो ऐसा संकोच में क्यों पड़ गए थे? खीरे जैसी वस्तु का शौक करते देखकर, मतलब ऐसा ना हो कि लोग समझे कि ये भगवान खीरा जैसा शौक, खीरा जैसा एक छोट तुच्छ तुच्छ सा चीज, आप लोग को लग रहा है ना कि ये पचास रुपया किलो मिल रहा है, साठ रुपया किलो मिल रहा है, नवाब के लिए पचास रुपया साठ रुपया कौन सी बड़ी बात है, लेकिन एक नवाब ये खीरा जैसा तुच्छ चीज खा रहा है तो ऐसा देख करके, और सामने वाला देख रहा है कि ये नवाब है, ये खीरा खा रहा है, तो ऐसा देख करके जो संकोच में नवाब पड़ जाते हैं। तो क्या आंसर हो जाएगा? पांच का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, खीरे जैसी वस्तु का शौक करते हुए, मतलब शौक करते हुए देखे जाने के कारण ये संकोच में आ गए कि ये भगवान ये नवाब है, खीरा खा रहे हैं। चलिए ऐसा नहीं हो कि लेखक के मन में ये सब बात आने लगे। लेखक नवाब की ओर कैसे देख रहे थे, किस नजर से देख रहे थे? मैंने आपको आंसर कराया है इसका, और ऐसे तो पढ़ाया मैंने सारा है। अब देखिए क्वेश्चन कैसे निकल कर आता है। लेखक नवाब साहब की ओर कैसे देख रहे थे? मान लीजिए कि लेखक हैं, इन्होंने नवाब साहब की तरफ किस तरीके से देखा, तो कनखियों से देखा। तो कनखी से कैसे देखा जाता है? तो इस तरीके से देखा जाता है। आप लोग देखे हैं कि नहीं कनखी से देखना, इसी को कहते हैं ना, कनखी से देखा जा रहा है। अगर आप कैसे देख रहे थे? कनखियों से। जिन्होंने आंसर किया ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है कि नवाब कैसे देख रहे, नवाब को कैसे देख रहे थे लेखक, कनखियों से। अगला प्रश्न है कि लेखक ने धन्यवाद की जगह पर कौन से शब्द का इस्तेमाल किया?
तो जब इनसे पूछे नवाब कि खीरा खाइएगा, खीरा का शौक फरमाइएगा कि ये खीरा जो है, खीरा का शौक फरमाएँगे, तो लेखक ने धन्यवाद की जगह किस शब्द का प्रयोग किया? एक मिनट, एक कॉल आया है। हेलो, हाँ बस हो गया। तो लेखक जो हैं वो लेखक ने धन्यवाद की जगह किस शब्द का प्रयोग किया? थैंक्स बोले, धन्यवाद बोले, शुक्रिया बोले या बहुत बढ़िया बोले? क्या बोले? थैंक्स बोले ना, शुक्रिया बोले, बिल्कुल सही। इन्होंने धन्यवाद की जगह कौन सा शब्द इस्तेमाल किया है? शुक्रिया। लेखक जो है खीरा क्यों नहीं खा पाए? लेखक खीरा क्यों नहीं खाए? तो आत्मसम्मान के कारण। कहीं कोई नशे में, अब ट्रेन में क्या होता है कि अगर ट्रेन में आपसे कोई ऑफर किया, मूंगफली खाइएगा, चनाचूर गरम खाइएगा या फिर भूंजा खाइएगा, घुगनी आता है दोस्तों। बहुत सारे लोग ऑफर करते हैं खाने के लिए, लेकिन हम लोग क्यों नहीं खाते हैं कि ऐसा लगता है कि उसमें कोई नशे का सामान जो है उसमें डाल दिया हो और हमको खिला देगा। और अक्सर ट्रेन में ऐसा होता है, बेहोशी पड़े हमारा सामान लेकर के ट्रेन में गायब। तो लेखक खीरा क्यों नहीं खाना चाहते थे? इनके आत्मसम्मान की बात थी। पहले एक बार मना कर दिए थे कि हम नहीं खाएँगे, अब फिर ये बोल देंगे कि खा लेंगे तो इनका आत्मसम्मान जो है वो उस पर ठेस पहुंचेगा ना। तो आत्मसम्मान के कारण लेखा जो है, लेखक जो है वो खीरा नहीं खाए थे। कहानी लखनवी अंदाज के लेखक कौन है? लेखक का नाम बताइए कि लखनवी अंदाज जो कहानी है इसके लेखक का नाम क्या है? तो राम वृक्ष बेनीपुरी, यशपाल, मोहन राकेश या महादेवी वर्मा। तो क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यशपाल जो है ये इसके लेखक हैं। अगला प्रश्न है कि लेखक यशपाल कैसे लेखक हैं? छायावादी, इसके पहले आपने एक लेखक के बारे में पढ़ा था जयशंकर प्रसाद, उस वो जो कवि थे वो छायावादी कवि थे। यथार्थवादी, रहस्यवादी, तो ये लेखक जो है किस तरीके के लेख, मतलब कैसे लेखक हैं, कैसी रचनाएं ये रचते हैं? तो ये यथार्थवादी रचनाएं ये रचते हैं। अगला प्रश्न है कि लेखक यशपाल का जन्म जो है वो कहाँ पर हुआ था? तो लेखक यशपाल का जन्म हुआ दिल्ली में, पंजाब में, झारखंड में या उत्तर प्रदेश में? तो लेखक यशपाल का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका यशपाल का जन्म पंजाब में हुआ था। क्या आंसर हो जाएगा? पंजाब। लेखक यशपाल का जन्म किस वर्ष हुआ था? वर्ष आपको बताना था, तो कब हुआ था? तो 1903 में। इनका देहांत कब हुआ? तो 1976 ईस्वी में। और 1903 में भी कहाँ जन्म हुआ? तो ये पंजाब में इनका जन्म हुआ। निम्न में से कौन सा उपन्यास के रचनाकार जो हैं वो यशपाल हैं, जिन्होंने यशपाल ने ही लिखा है इसको उपन्यास को। तो झूठा सच, दिव्या, दादा, कामरेड, कामरेड होगा यहाँ पर, और इनमें से सभी। तो क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। ये सारी साहित्य जो है इसके रचनाकार जो थे वो यशपाल थे। तो ये आज की क्लास जो है वो यहीं पर समाप्त हुई। और आपने क्या पढ़ा आज की क्लास में? की कहानी जो है वो है लखनवी अंदाज। और अब अब ये चित्र जो आपने को मैंने पहले दिखाया है, क्या ये चित्र जो है इसके आधार पे ही पूरा था कि नहीं? खीरा था और एक ट्रेन था। ट्रेन में अक्सर लोग खीरा खाया करते हैं इस मौसम में। और आप में से किनको ट्रेन में क्या खाना पसंद है ये बताइएगा। ट्रेन के सफ़र में आपको पसंद क्या आता है? चलिए, ओके छोटू लाल जी, कहानी कैसा लगा और कहानी से प्रश्न उत्तर आपने कर लिया। तो आज की क्लास में आपने एक चैप्टर समाप्त कर लिया। अगली क्लास में अब आप लोग को जो पढ़ाऊँगी वो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का उत्साह होगा, उत्साह। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का उत्साह, ये सभी आप लोग पढ़ के आइएगा। ये कविता है और इस कविता को उस दिन पढ़ेंगे और उससे क्वेश्चन आंसर भी उसी दिन कर लेंगे, इसके शब्दार्थ भी हम लोग उसी दिन कर लेंगे। जोहार दोस्तों, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के इस क्लास में आप लोग पढ़ेंगे हिंदी भाषा और ये आप लोग को पढ़ना है हिंदी भाषा की जो किताब आप लोग को बोली गई है क्षितिज और कृति का भाग दो। इसमें मैं आप लोग को क्षितिज भाग दो की एक कविता, एक और ये कविता लिखी गई है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के द्वारा। बारिश हो रही है बहुत तेज, आवाज आ रही है मेरी? चलिए जोहार। तो बारिश बहुत तेज हो रही है इसलिए कुछ यहाँ का नेटवर्क का प्रॉब्लम भी चल रहा है। आ, अगर किसी तरह की कोई दिक्कत होगी, मेरी आवाज़ आ रही है ना? गुड इवनिंग, कैसे हो आप सभी? तो पूरी इस पूरे क्लास में, क्लास थोड़ा सा लंबा जाएगा और चूंकि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जो हैं, जैसा इसके पहले वाले क्लास में आपने पढ़ा जयशंकर प्रसाद के बारे में, वो छायावादी कवि हैं। उसी तरीके से सूर्यकांत त्रिपाठी निराला भी जो है अपनी कविताओं के माध्यम से लिखते कुछ और है, कहना कुछ और चाहते हैं। तो उनके लिखते कुछ और है, कहना कुछ और चाहते हैं, तो उनके चलिए क्लास, हेलो नमस्कार। थोड़ा थोड़ा दिक्कत होगा, हो सकता है बारिश बहुत तेज हो रही है यहाँ पर। और इस बरसात के मौसम में हम लोग जो कविता आज पढ़ने वाले हैं ये भी बादलों से संबंधित ये कविता है। लेकिन पहले हम लोग सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के जीवन परिचय के बारे में जानें, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आता है। जो जिनका नाम मैं ले रही हूँ, जिस लेखक का और जो कवि का, वो है यही सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। और इनके जीवन परिचय। अब चलिए, इनका जन्म कहाँ हुआ था, किस वर्ष में ये जन्म हुआ था? तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म हुआ था अठारह सौ निन्यानवे में और इन, इनका निधन हो गया उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। और अठारह सौ निन्यानवे में ही रांची की स्थापना हुई थी। ये बात आप लोगों को पता है ना, रांची की स्थापना किस वर्ष हुई? तो ये हो गया था अठारह सौ निन्यानवे। और उसी समय में सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का भी जन्म हुआ था और इनका देहांत हो गया दोस्तों उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। कहाँ पर? इनको उप, इनका जो निराला निराला जो आप लोग बोलते हैं वो ये इनका उपनाम है। और ये हिंदी साहित्य के ये सशक्त कवि हैं। इनका जन्म हुआ बंगाल में। बंगाल में एक जगह है मेदिनी, मेदिनीपुर, मेदिनीपुर एक जगह का नाम है। वहां पर अठारह में। मूल रूप से अगर देखा जाए तो ये कहाँ के रहने वाले थे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला? तो यूपी के। और यूपी में भी कहाँ पर? तो गढ़कोला, ये जिला है उन्नाव, उन्नाव जिला के गढ़कोला में ये उत्तर प्रदेश के ये निवासी थे मूल रूप से, लेकिन इनका जन्म हुआ कहाँ पर? तो ये बंगाल में इनका जन्म हुआ है। रांची में तो बहुत तेज बारिश, मानसून आ गया है, तो अब बारिश नहीं भी हो रही थी तो भी आप कह रहे थे बारिश। देखिए ये बारिश के बारिश, अब पूरा पूरा वीडियो आप लोग पूरा देखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है आज की क्लास। इन्होंने शिक्षा लिया नौवीं तक और ये महिषा दल जगह है, वहां से इन्होंने शिक्षा लिया। और इन्होंने घर में ही रह करके, जैसे इसके पहले आपने जयशंकर प्रसाद के बारे में जाना था कि हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी की कक्षाएं, फारसी की, उन्होंने घर में ही इन्होंने पढ़ाई करी थी। उसी तरीके से स्वाध्याय से स्वयं इन्होंने पढ़ाई किया किसका? संस्कृत, बांग्ला, अंग्रेजी, इसका ज्ञान सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने लिया था। संगीत और दर्शन शास्त्र के भी ये ज्ञाता थे। और इनका प्रवृत्ति मतलब ये जो थे रामकृष्ण परमहंस और विवेकानंद के विचारों में से इनका गहरा प्रभाव पड़ा था। रामकृष्ण परमहंस और विवेकानंद के विचारधारा पे मतलब इनके ऊपर बहुत ज्यादा उसका गहरा प्रभाव पड़ा था। पारिवारिक जीवन जो था बहुत दुखों और संघर्षों भरा था इनका जीवन, लेकिन हाँ उस जीवन परिचय में हम लोग उतना डिटेल में नहीं जाएंगे। अब हम लोग इनके निधन के बारे में जाने कि इनका निधन कब हुआ था, तो उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। कुछ इन्होंने किताबें लिखी थी जैसे परिमल, गीतिका, तुलसीदास, अनामिका, कुकुरमुत्ता, अनिमा, वेला और गीत कुंज। कुछ उपन्यास इन्होंने जो लिखे वो अप्सरा, अलका, निरुपमा, प्रभावती, ये सब जो है रेखा चित्र इनका है कुलीमार, विलेसपुर और बकरीहा, ये सभी रेखा चित्र हैं। कहानी संग्रह लिली, सखी, सग, सुक, सुकुल की बीबी और चतुरी चमार, ये सब आपको याद रखना है। ये सारे जो है कुछ ऐसी किताबें हैं जो इन्होंने, जो ऐसी रचनाएं हैं जो लिखा है इन्होंने। देखिए ये जो पूरी कहानी कविता है उत्साह, वो इसी बादलों बादलों पर आधारित है, लेकिन ये बादल के माध्यम से कहना क्या चाहते हैं उसको भी हम लोग जानेंगे। तो और बादल को घुंघराले बाल जो हैं बच्चों के, आप देखेंगे इस तरीके के करली हेयर जिसको कहते हैं, तो घुंघराले बाल से इन्होंने तुलना किया है बादलों का। और इस कविता को अब हम लोग डिटेल में जानेंगे और मुझे लगता है कि इस कविता को जानने के लिए आप लोग भी बहुत ज्यादा उत्साहित हैं। अब चलिए एक बार मैं कविता रीड करूंगी, फिर इसके डिटेल्स को भी मैं बताऊंगी। लेकिन इसका सबसे पहले लोग प्रसंग के बारे में जानें। ये बादलों का आह्वान करते हैं।
तो फ़सल भी अच्छे होते हैं, खास करके झारखंड को ले लीजिए। तो कितना उत्साहित ये मौसम होता है और बरसात का मौसम हो रहा है दोस्तों, और ये बादल इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस बादल को हम लोग धराधर कहते हैं, यानी कि जल को धारण करने वाला ये बादल। अब चलिए कविता को हम लोग पढ़ते हैं। बादल गरजो, कवि जो है, जो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, वो बादलों से कह रहा है कि हे बादल, तुम गरजो। और किस तरीके से? तो आगे इसको अगला लाइन है, घेर घेर घोर गगन धराधर ओ। मतलब इस पूरे गगन को पूरा एकदम घेर लो, पूरे आसमान को क्या करो, बादलों से एकदम घेर लो। और घेरने के बाद इस मतलब धराधर बोला गया है उसी बादल को, और बादल का मतलब होता है, मतलब बादल का ही आप समानार्थी ले लेंगे धराधर। धराधर को बादल भी कह सकते हैं, बादल को धराधर भी कह सकते हैं। तो धराधर मतलब कि जल को धारण करने वाला, धराधर ये वो बादल होते हैं। ललित ललित मतलब बहुत सुंदर सुंदर काले घुंघराले, जिस तरीके से बच्चों के बाल जो होते हैं, देखिए ये काले और घुंघराले बाल आप देख रहे हो, इसी तरीके से आप खूब सुंदर अपने बादलों को लेकर के आइए। एकदम बादल कैसा होना चाहिए, वो इस तरीके से पूरा घुंघराला और एकदम बच्चों के बाल की तरह एकदम घुंघराला होना चाहिए। देखिए, और कहना क्या चाहते हैं, देखिए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जो हैं, ये अपने इस कविता के माध्यम से ये संदेश देना चाहते हैं। और ये वो समय है जब हमारा भारत जो था वो गुलाम था, तो एक क्रांति का संदेश देना चाहते हैं, एक क्रांति लेकर के आओ इस तरीके से, हे बादल ऐसी क्रांति लेकर के आओ जिससे कि सभी सुख पाएं और एक नया जीवन लोगों के बीच में एक नया उत्साह भर जाए। अगर आज से इस कविता को आप रिलेट करें तो जिस तरीके से पूरा जो भारत अक्सर आप सुनते भी होंगे इतना भ्रष्टाचार है और घोर कलयुग का जो समय आ गया है, तो इस भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए एक नया जीवन, एक नया उत्साह भर दो कि, और ये बादल जो है उसको बोला जा रहा है और बादल को कहा जा रहा है कि बाल कल्पना से पाले, कि तुम जो हो एकदम जैसे कि बालकों का जो कल्पना होता है कितना खूबसूरत होता है और कितना मतलब अच्छा और कितना कोमल और कितने अच्छे तरीके से वो सोचते हैं, कोई छल कपट उसके अंदर नहीं होता है बालक के मन में। तो जिस तरीके का बालक का मन होता है वैसे ही हे बादल तुम्हारा भी मन है, लेकिन आप गल, गलत नहीं समझेंगे क्योंकि ये विद्युत छवि उर में, मतलब इनके हृदय में विद्युत छवि है, मतलब कि बिजली है बादलों के उर में, मतलब हृदय में क्या होता है, उर का मतलब होता है हृदय। तुम विद्युत छवि लिए हुए हो, तुम अपने अंदर जो है ये बिजली को बसा के रखे हो, बिजली को रखे हो अपने अंदर, और ये जो तुम बादल जो हो, तुम नया जीवन देने वाले हो। तुम नया जीवन प्रकाश में, लोगों का जीवन प्रकाश में करते हो, एक नया जीवन देने वाले हो। तुम्हारा जो मन है वो बालक के समान भी है, और तुम्हारे अंदर वो हृदय में तुम्हारे वो बिजली भी भरा हुआ है। वज्र छिपा, तुमने अपने अंदर जो वज्र छिपा रखा है, नूतन कविता। अब जो हमारे अंदर जो है उसी तरीके से जो तुम, जो तुमने अपने अंदर बिजली जो छुपा रखा है, अब उसको गरजो। अब वो गर, वो गर्जन से हमारे अंदर एक नई चेतना आएगी, एक नई कविता आएगी, और मेरे जीवन को एक नई कविता से भर दो और एक नया जीवन दे दो, मुझे एक नई कविता से भर दो। हे बादल तुम गरजो। तो बादल को कह रहे हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला कि तुम गरजो। अब देखिए यहाँ पर इसके मतलब क्या निकाला, शब्दार्थ पहले देख लेते हैं। धाराधर बादल, ललित मतलब क्या होता है सुंदर, नई मतलब नूतन मतलब नहीं। और फिर से मैं आपको क्लियर कराऊंगी, क्योंकि जब तक आप इसको अच्छे से नहीं समझ लेंगे, आप इसको समझ, मैं बहुत क्यों परेशान है रानी जी बताइए। देखिए पीडीएफ जो है आपको ऐप में मिलेगा, लेकिन वो पीडीएफ आप निकाल नहीं सकते हैं, क्योंकि पीडीएफ ये पेड होता है। आपको ई बुक में पढ़ने के लिए मिलेगा और वहां पर आपको क्लास करने मिलेगा, ई बुक में पढ़ने मिलेगा। तो आप चाहेंगे कि पीडीएफ को निकाल लें तो वो संभव नहीं है। कोशिश कर रही हूँ कि डाउनलोडेड पीडीएफ जो है वो कोशिश कर रही हूँ, लेकिन उसके बारे में मैं इंफॉर्मेशन दे दूंगी। प्रगतिवादी कवि निराला के द्वारा लिखित इस काव्यांश में ये प्रसंग क्या है, जो जो काव्यांश इन्होंने लिखा है उस कविता में बादलों का निराला ने आह्वान किया है। बादल ही मनुष्य के जीवन में नई कल्पना और उत्साह उत्पन्न करने का कारण है। उन्होंने बादलों को कहा है कि आप ही जो हो मनुष्य के जीवन में एक नई कल्पना, एक नया उत्साह भरने वाले हो, हे बादल। व्याख्या आप इसको देखिए थोड़ा सा और डिटेल में। कवि बादलों को आह्वान करते हुए कहते हैं कि हे बादल, घनघोर रूप से आकाश को क्या करो, घेर लो। आकाश को क्या करो तुम, घेर लो। चारों ओर अंधकार छा जाए, अर्थात तुम ही विध्वंस, क्रांति और विप्लव का तुम रूप हो। कुछ ऐसा करो कि चारों ओर अंधकार छाए और तुम विप्लव का रूप बन करके आओ, और तुम जो हो विध्वंस का रूप बन करके आओ, और तुम क्रांति का रूप बन करके आओ, और पूरे आसमान पर तुम छा जाओ। तुम्हारा रूप कभी-कभी अत्यंत कोमल होता है, ऐसा दिखता है कभी-कभी तुम बहुत कोमलता को धारण किए रहते हो। उसी प्रकार से जिस तरीके से बच्चों का मन कोमल होता है और तुम काफी ललित हो, बहुत सुंदर दिखाई देते हो, और कालिमा युक्त धुंध मतलब धुंधला हो, और कालिमा युक्त लिए हुए हो तुम, धुंधलापन लिए हुए हो।
ऐसा रूप तुम्हारा बहुत मनमोहक होता है, मन को मोह कर देने वाला होता है। जैसे बच्चों की कल्पना कैसे मन को मोह देती है, बच्चों के विचार जो होते हैं वो कैसे मन को मोह लेते हैं। बच्चे जो होते हैं वो एकदम बोलते हैं ना ईश्वर का रूप होते हैं, उसी तरीके से तुम भी इस रूप में ईश्वर का जैसे प्रतीत होते हो, बहुत मनमोहक होते हो। तुम्हारे जबकि तुम्हारे हृदय में, मतलब तुम्हारा रूप जिस तरीके से दिखता है वैसा तुम्हारे अपने हृदय में क्या बसा के रखे हो, तो आपके हृदय में बिजली होती है। तुम विनाश की तुम्हारे अंदर विनाश की शक्ति विद्यमान है, तुम अगर चाहो तो विनाश कर सकते हो, किंतु दूसरी ओर तुम नया जीवन भी देने वाले हो और एक नया जीवन भी आप देते हो दूसरी तरफ। बादल अंकुर को प्रस्फुट करते हैं, मतलब कि ये नया जीवन देने का मतलब क्या हो गया कि आप जो हो अंकुर, अगर बीज आप लोग डाले, अभी धान का खेती होने वाला है, आपने बीज को डाला तो बरसात जब तक नहीं आएगी तो तक उसमें अंकुरन भी नहीं होगा। और हे बादल तुम नया जीवन देने वाले हो, तुम अंकुर देने वाले हो, तुम्हारे भीतर वज्र की शक्ति है, इसे तुम मेरे नूतन कविता में भर दो। सूर्यकांत त्रिपाठी जी कहते हैं तुम ये जो बज ब्रज रूपी जो शक्ति है तुम मेरी कविता में भी भर दो, ताकि हम वो जो कविता कहें वो भी पूरे जीवन में बदलाव लाने वाला हो, एक क्रांति लाने वाली हो वो कविता। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला बादलों को ये आह्वान करते हैं। यहाँ तक जो है सब आप लोगों को याद हो गया, समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं। विकल विकल उन्मन थे मन, विश्व के निदाद के सकल जन, आए अज्ञात दिशा में अनंत के घन, तप्त धरा जल से फिर शीतल कर दो, बादल गरजो। ये उत्साह कविता की अगली पंक्ति है और इस पंक्ति में भी आह्वान किया जा रहा है क्या, तो बादल को गरजने का, और किस तरीके से वो गर्जन करेंगे वो बताने का। शब्दार्थ में हम लोग आते हैं। विकल मतलब क्या होता है, यहाँ पर विकल विकल दिया हुआ है। विकल विकल मतलब होता है बेचैन कर देने वाला। उन्मन का मतलब होता है कि बिना मन का। अब जैसे कि जैसे अभी गर्मी का मौसम था, कितना ज्यादा गर्मी थी, उस गर्मी में कितना मन छटपट छटपट लगता था कि कहाँ जाए, पंखा झेले या फिर बाहर निकल के मतलब क्या करें, छत पर चले जाएं। अक्सर जो रात में अगर कभी लाइट नहीं हो तो मन होता था कि चलो छत पर चले जाएं, एकदम मन बेचैन बेचैन हुआ था, फिर भी जो है राहत नहीं मिलती थी। और हम लोग ईश्वर से कामना करते थे कि कब बारिश हो जाए, कब बारिश हो जाए इस गर्मी में। तो विश्व के निदा निदाद निदाद मतलब होता है गर्मी। ये हमारा जो पूरा विश्व है ये गर्मी से एकदम परेशान है, पूरा सकल जन, सभी जन आए, आए अज्ञात दिशा में अनंत के घन, और आप अज्ञात दिशा से आए और अनंत घन लेकर के आए, अनंत बादल लेकर के आए। इस तप्त धरा को, ये जो गर्म वाली जो धरा है, ये हमारी जो पृथ्वी है, उसको जल से फिर जो है शीतल कर दो। और ऐसा बादल बरसाओ कि हमारे जो धरा है, जो धरती है, उसको जल से अपने शीतल कर दो। हे बादल, तुम खूब गरजो खूब गरजो खूब गरजो। अब ये कविता जो है, ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की उत्साह कविता के ये लाइन थे। अब चलिए एक बार और इसके बारे में हम लोग जानते हैं। देखिए, सूरज जो है किस तरीके से गर्मी बरसा रहा है। अब ये देख रहे हैं कि ये बहन जी हैं, ये छत पर पापड़ जो है वो सूखने के लिए रखी हैं। अदौड़ी, तिलौड़ी, पापड़ आपके घर में भी सूखने के लिए रखा जाता है। सूरज का ये कहना है, अभी कुछ दिन पहले की बात है, तीन चार दिन पहले ऐसे ही हो रहा था कि बहन जी आप पापड़ अंदर ही सुखा लीजिए, फिर मत कहना कि मैंने इसको भून डाले। मतलब इतनी गर्मी थी कि अगर पापड़ अगर आप छत पर रखे हैं सूखने के लिए तो ये गर्मी के प्रकोप से ये फ्राई हो जाएगा। और बहन जी बोलेंगे कि हम तो सूखने के लिए रखे थे, आपने इसको फ्राई कर डाला। तो सूरज जो बोल रहे हैं इसको अंदर ही सुखा लो, बाहर इसको मत रहने दो, नहीं तो ये फ्राई होने वाला है। वैसे ही हम लोग भी इस गर्मी में जो है एकदम फ्राई हो रहे थे। अब देखिए, और खास करके अगर जो ट्रेन की जनरल बोगी से जो सफर करते हैं उनका हाल यही हो रहा था अभी गर्मी के दिनों में। देखिए खिड़की से बाहर सर निकाल रहे हैं और उसको धो रहे हैं। कितनी गर्मी थी इस अभी कुछ दिन जो पहले बीता है, कहीं 45 डिग्री टेम्परेचर, कहीं 44 डिग्री टेम्परेचर, और उस गर्मी में ये जो कविता है ये आपको एक नई उत्साह देने वाला है। और अभी का जो मौसम है ये मौसम भी जो है आपको एकदम उस नए जीवन देने वाला है, खास करके किसानों के जीवन में। और जिस ये क्रांति का भी संकेत है बादल को, और चूंकि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला एक छायावादी कवि भी हैं, तो उन्होंने बादलों से कहा है विकल विकल उन्मन थे उन्मन, मतलब कि हम लोग एकदम विकल थे, बहुत परेशान थे। और कौन सा, तो विश्व के सारे लोग सकल जन पूरी गर्मी से बेहाल, आए अज्ञात दिशा में अनंत के घन। और अज्ञात दिशा में से अब घन जो हो, आप अज्ञात दिशा से आ गए हो और अब आए हो तो इस हमारी जो धरा जो है पूरी गर्म है, उस धरा को जल से फिर शीतल कर दो, बादल गरजो। इस कविता की सबके शब्दार्थ अब आपको समझ में आ गया। यस और नो, साढ़े तीन में क्लास शुरू हुई है, तो ये सर, यस और नो आप आंसर कर सकते हैं, और जहां समझ में नहीं आए तो वो भी आप बताइएगा। देखिए यहाँ दिया हुआ है कि उठो अनारकली, कूलर में पानी भरना है, क्योंकि गर्मी इतनी अधिक थी अभी कुछ दिनों पहले कि यही स्थिति थी। आप लोग जो हो जिनके यहाँ कूलर चलता होगा तो कूलर में पानी भर भर के आप कितने परेशान हो गए। और जैसे ही अब मौसम हो गया बादल बरसात वाला, फिर थोड़ी राहत हुई है कम से कम। आप, आप आंसर कीजिएगा कमेंट करके कि आप लोग को ड्यूटी किनको किनको ड्यूटी मिलता है कूलर में पानी भरने का। ये क्योंकि घर में बांट दिया जाता है ना ड्यूटी कि ये काम तुमको करना है, ये काम तुमको करना है। आप लोग में से कौन ये ड्यूटी निभाते हैं कूलर में पानी भरने वाला? क्योंकि गर्मी के दिन का एक बहुत बड़ा काम होता है कि हर थोड़ी थोड़ी देर के बाद कूलर का पानी आप चेंज करते रहते हो, अट नहीं रही। देखिए आप उत्साह कविता अभी आपने पढ़ा बहुत ही आसान शब्दों में। अच्छा प्रिंस जी आप, आपको भरना होते हैं। तो अट नहीं रही ये कविता जो है, ये कविता फागुन माह, और फागुन माह अभी आया नहीं है, आने वाला है। रोशन कुमार जी चलिए, अट नहीं रही ये माह फागुन के माह की प्रकृति का जो वर्णन किया गया है फागुन माह, और ये फागुन माह होली के, होली के अवसर पर होता है, होली के पहले का जो पूरा माह होता है और होली आने वाला होता है, और ये बसंत का समय होता है, और चूंकि बसंत फरवरी और मार्च का समय होता है, इस समय में फूल पत्तियां नई नए मतलब पेड़ में नए नए फूल आए रहते हैं और बहुत ही खूबसूरत। लेकिन हम लोग अपने शब्दों में तो कहना नहीं है, कहना किसके शब्द में है, तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। अब इस फागुन माह का वर्णन किस तरीके से वो कर रहे हैं, अब ये आप देखिएगा। मैं कूलर की जगह हम एक पेड़ लगा के उसमें पानी डालते तो ज्यादा अच्छा होता। जी बिल्कुल विभा प्रजापति जी, आपका बहुत अच्छा आपका कॉन्सेप्ट, आपने बहुत अच्छी सोच रखे हुए हो आप कि कूलर की जगह पर आप कूलर में पानी भर भर के भरना नहीं है, आपको पौधा लगाना है, पेड़ लगाना है। अब देखिए फागुन माह का समय है। देखिए जिस समय में सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने इस कविता को लिखा, उस समय में गुलामी का समय चल रहा था, उस समय में पाट नहीं रही आभा फागुन की, तन सट नहीं रही, मतलब कि आंखों से मतलब इतनी खूबसूरत ये आभा है, ये इतना खूबसूरत ये नजारा है कि ना तो मतलब हमारे अंट नहीं रहा है हमारे शरीर में, मतलब हृदय में समा नहीं रहा है, आंखों में ये समान, आंखें जो एकदम फटी की फटी रह गई हैं, हृदय जो एकदम गदगद हो गया इसको देख करके, इतनी खूबसूरत ये आभा है। कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो, और जो पेड़ पौधे हैं ये जो सांस ले रहे हैं, और देखिए अभी बरसात का समय चलेगा, बरसात के बाद जो हमारा जो पेड़ पौधे इसको एकदम नया जीवन मिलेगा, नए नए फूल खिलेंगे, नया नया फल आएगा। ये सांस जो लेंगे इससे हमारा हर घर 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 ये तुम सांस लेते हो तो हमारा घर घर भर जाता है, यानी कि ऑक्सीजन तुम दे रहे हो, और ऑक्सीजन इतना सारा वातावरण में फैल गया जिससे कि ये पूरा घर घर में ये फैल गया है। उड़ने को नभ में तुम पर पर देते हो, तो पंछियों में नया जान, पक्षियों में नया जान लेकर के आ जाते हो, उनको नए पर देते हो, और ऐसा मौसम, ऐसा माहौल, ऐसा वातावरण तुम कर देते हो कि अब चलिए, अब इसको थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। प्रस्तुत कविता में कवि ने फागुन की सर्वव्यापकता, सुंदरता का वर्णन किया है। इस कवि, कविता में अट नहीं रही आभा फागुन की, तन सट नहीं रही है। कहीं सांस लेते हो, घर घर भर देते हो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो। तो इस कविता में अब व्याख्या क्या है? तो व्याख्या है फागुन के माह में। जब माह फागुन का आता है तो चारों ओर मादकता फैल जाती है। फैल जाती है ना? एक मतलब जो जो फूल होते हैं नए नए उनका अलग तरह का सुगंध आता है। हर तरफ़ एकदम अलग अलग तरह के फूल के सुगंध और ये मन को मोहने वाला होता है। एक नशा, मादकता मतलब एक नशा का, नशा की तरह सब, नशा का, नशा आप प्रवाहित कर देते हो। फागुन के महीने में चारों ओर जो है मादकता है। प्रकृति की सुंदरता से पृथ्वी का आकर्षण जो है, पृथ्वी का आकर्षण अलौकिक है। मतलब कि ये मतलब एकदम आप उस सुंदरता को आप देख, आँखों में हटा नहीं पा रहे, सीने में समा नहीं पा रहे। इतना अपूर्व सौंदर्य मेरी आँखों में समा नहीं रहा। मेरा शरीर इस सौंदर्य को देख करके रोमांचित हो गया, एकदम गदगद हो गया, एकदम नहीं बोलते ना कि देख करके मन एकदम एक प्रसन्न हो गया। मतलब अब कुछ मतलब काफ़ी इनफ है ये। फागुन के माह में प्रकृति सांस लेती है। हमारी जो प्रकृति होती है वो सांस ले रही होती है और बहुत अच्छे तरीके से ये माह होता है फागुन का। और तो अपनी सुगंध से प्रत्येक घर को, और जो नए नए फूल लगते हैं उसकी एक सुगंध होती है और हर घर में उस फूल के सुगंध जो है वो बिखर जाते हैं। ठीक है? पक्षी आकाश में पंख फैला कर उड़ने के लिए उत्साहित रहते हैं। आकाश में पंख फैलाए पक्षी उड़ते दिखाई देते हैं। आपको ज़्यादातर ये फागुन के माह में ना पक्षी जो होते हैं, आसमान में आप देखिएगा ज़्यादा पक्षी उड़ते हुए रहते हैं। ना तो बहुत ज़्यादा गर्मी का मौसम होता है, ना तो बहुत ज़्यादा ठंडा का मौसम होता है, ना तो बहुत ज़्यादा बारिश होती है। माहौल एकदम मनमोहक होता है, मादकता लिए हुए होता है, वातावरण पूरा ऐसे ही हरा भरा होता है। आँख हटाता हूँ तो अब अगली लाइन है। आँख हटाता हूँ तो हट नहीं रही है। अगर मैं पूरी कोशिश, ये इतनी खूबसूरत चीज़ें हैं हमारे सामने, इसको जब मैं कोशिश करता हूँ इधर उधर देखने की तो वो हमारी आँखें जो यहाँ से हट नहीं रही है इसकी सुंदरता को देख करके आँखें हट नहीं रही हैं। पत्तों से लदी डाल, अब जो डाल है वो किससे लदी हुई है? तो वो पत्तों से लदी हुई डाल है और कहीं हरी कहीं लाल है। और ये पत्ते जो हैं कहीं पर हरे रंग के पत्ते हैं और कहीं पर लाल पत्ते हैं और पत्तों इनसे नज़र नहीं हट रही है। मंद गंध पुष्पमाल और पाट पाट शोभाश्री शोभाश्री मतलब चारों तरफ़ जो है बहुत खूबसूरत नज़ारा और मंद गंध। पाट पाट मतलब पूरे भर मतलब पाट पाट का मतलब क्या होता है? चलिए, इसका देखिए, पाट पाट का मतलब होता है जगह जगह, और मतलब शोभा श्री मतलब सौंदर्य से भरपूर, शोभा श्री पट नहीं रही, यानी कि हमारे अंदर समा नहीं रही, इतनी सुंदरता है। देखिए, आँख हटाता हूँ तो हट नहीं रही, पत्तों से लदी डाल, कहीं हरी कहीं लाल, कहीं पड़ी है उर में, मतलब कहीं पड़ी है उर में मंद गंध पुष्पमाल, पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही है, अट नहीं रही है, समा नहीं रही है। अब इस कविता का एक बार और अच्छे से व्याख्या देख लीजिए। ये तो बहुत सिंपल शब्दों में हो गया ताकि लाइन को आप अच्छे से समझ सकते हैं। अब चलिए हम लोग प्रसंग के बारे में जानते हैं। प्रस्तुत काव्यांश में कवि ने फागुन माह में सौंदर्यपूर्ण पृथ्वी की अलौकिक सुंदरता का वर्णन किया है और सुंदरता का वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि अब मैं जब आंख हटाता हूं तो ये आंख जो है वो हट नहीं रही। कितनी सुंदरता है। और ऐसी अलौकिक सुंदरता में आंख हटाता हूं तो हट नहीं रही। फागुन की सुंदरता हृदय में हमारे समा गई है। फागुन में सारा नजारा इतना खूबसूरत होता है कि वो हमारे हृदय में समा गया है। धीमी सुगंध युक्त फूलों की मालाएं प्रत्येक स्थान को पर सौंदर्य के पूर्ण कर रही है। हमारे जो हर फूलों की जो मालाएं हैं हर जगह पर सौंदर्य को ये पूर्ण कर रही है। चारों ओर हरियाली युक्त लताओं पर लालिमा युक्त फूलों का सौंदर्य, मतलब ये किस हरियाली युक्त लता, लता जिसमें जिसमें हरे हरे पत्तियां लगे हुए हैं और उस पर फूल, लाल लाल फूल, और ये हम लोगों को बहुत ज्यादा आकर्षित कर रहा है। यह फागुन महीने का संपूर्ण सौंदर्य हृदय में समा नहीं रहा है, अट नहीं रहा है, पट नहीं रहा है। अब चलिए इसी, आप देख रहे हैं कितनी खूबसूरती है ये चारों तरफ। और ये मौसम कौन सा है? तो ये मौसम है फागुन का। चलिए यहां तक क्लियर हो गया। अब चलिए, अब क्या बोल रहे हैं, ये ये क्लास जो है ये हिंदी की क्लास है और पेपर टू की है, exciseconstable के लिए है। अब क्वेश्चन आंसर के लिए आप लोग रेडी हैं? यस और नो में आंसर कीजिएगा। क्वेश्चन आंसर करा दूं? जिनको जिनको क्वेश्चन आंसर करना है आप बताइए, क्वेश्चन आंसर के लिए आप लोग रेडी हैं? चलिए वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए ताकि इसके आंसर जो है आप लोग कर सकें। क्या नाम है? प्रिंस कुमार जी। और जल्दी से मैसेज कीजिए अगर लाइव हैं। और यहाँ तक समझ में आ गया? एक बार मैं कविता रीड कर देती हूँ, अगर समझ में नहीं आएगा तो तुरंत बताइएगा, क्योंकि एक ही वीडियो में सारा चीज आपको करना है, क्वेश्चन आंसर भी, व्याख्या भी और कविता के बारे में भी। चलिए, सबसे पहला लाइन था, बादल गरजो घेर घेर घोर गगन, धराधर ओ ललित ललित काले घुंघराले, बाल कल्पना कैसे पाले।
विद्युत छवि उर में कवि नवजीवन वाले, वज्र छिपा नूतन कविता फिर भर दो बादल गरजो। आ गया समझ में? नेक्स्ट लाइन था आप लोगों का, हे बाद, ये नेक्स्ट लाइन था कि विकल विकल उन्मन थे उन्मन, विश्व के नि, निदाघ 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 मतलब होता है गर्मी, शकल जन मतलब सभी जन, आई अज्ञात दिशा में अनंत के घन, तप्त धरा जल से भर दो, शीतल कर दो, बादल गरजो। ये कविता थी। अब इसके अगला जो अट नहीं रही वो कविता जो है उसके लाइन भी देख लीजिए, अट नहीं रही, तो अट नहीं रही का कविता था। चलिए, अट नहीं रही आभा फागुन की तन सट नहीं रही है, कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो। फागुन माह के के बारे में बताया जा रहा है। आंख हटाता हूं तो हट नहीं रही, पत्तों से लदी डाल कहीं हरी कहीं लाल, कहीं पड़ी है उर में, हमारे हृदय में वो पूरा एकदम घर कर गया है। मंद गंध पुष्पमाल, कहीं पर पुष्प फूलों की जो माला है उसके गंध जो है और भी सौंदर्य को बढ़ा रहे हैं। पाट पाट जगह जगह सुंदरता ही पूरा बिखरा हुआ है, और ये पट नहीं रहा, ये अट नहीं रहा, ये समा नहीं रहा। तो अट नहीं रही कविता और उत्साह कविता के शब्दार्थ आपने समझे। अगर समझ में आ गया तो थंब का निशान दीजिएगा ताकि हम लोग क्वेश्चन आंसर की तरफ आ सकें। अब चलिए हम लोग क्वेश्चन आंसर करते हैं। थोड़ा सा गर्मी का एक और नज़ारा देखते हैं। देखिए गर्मी में कैसे होता है, अभी आप लोग इसी गर्मी से गुजरे हैं ना। देखिए क्या लिखा हुआ है कि नहीं मान रहे हो सूरज, अब और क्या घर के अंदर घुसने का मूड है, इतनी गर्मी थी और अभी अब तो बरसात आ गया, क्या अब तो अब और क्या घर के अंदर ही घुस जाना है, बाहर हो तब तो इतना गर्मी कर रहे हो, अब ऐसा गर्मी बरसा रहे हो। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन आंसर करते हैं। क्वेश्चन आंसर में सबसे पहला प्रश्न है कि कवि बादलों को से क्या संदेश देता है, बादलों से क्या संदेश देना चाहता है कवि। चैप्टर टू पूरा मैंने सारा चैप्टर पूरा पढ़ाया है, सारा चैप्टर, कोई चैप्टर अभी चैप्टर टू मैंने पूरा पढ़ाया, हो सकता है आपको उसका वीडियो ना मिला, मैं शेयर कर देती हूँ, मैं अपलोड कर देती हूँ। कवि बादलों से क्या संदेश देता है, नया जीवन। और हर चैप्टर के मैंने क्वेश्चन आंसर भी कराए हैं। जो फर्स्ट डे से क्लास कर रहा है आप सभी यस और नो में आंसर कीजिएगा, आपने किया कि नहीं क्लास। चलिए तो नया जीवन का संदेश देते हैं। कवि बादलों से क्या संदेश दे रहे हैं, तो बता रहे हैं कि नया जीवन भर दो, इस तरीके से गरजो, ऐसे बरसो कि एक नया जी, जीवन ही दे दो। तो क्या बोल रहे हैं कि नया जीवन बोल देने की बात कर रहे हैं बादलों से। उत्साह एवं अट नहीं रही कविता किस कवि ने लिखा है, इसके लेखक कौन है?
इसके लेखक है मनु भंडारी, जयशंकर प्रसाद देव या सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो उत्साह और अट नहीं रही कविता के लेखक हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। अट नहीं रही कविता में कौन सा गुण है? गुण के बारे में आपको बताना है कि वो कौन सा गुण है जो कविता में है। तो ये माधु, ये प्रसाद गुण इसके अंदर है, प्रसाद गुण। अट नहीं रही कविता में ये गुण है। बादल को कवि ने गरजने के लिए कहा है, जिससे कि वातावरण में क्यों कह रहे हैं गरजने के लिए? बादल कवि को कविता में, बादल को कविता में कवि गरजने के लिए क्यों बोल रहे हैं? बादल गरजो, गरजने के लिए कि जोश और क्रांति फैल सके, गर्मी समाप्त हो सके, ताकि बच्चे डर जाएँ या इनमें से कोई नहीं। हे बादल गरजो ताकि लोगों में नया जीवन, नई चेतना आ जाए, एक नया जोश भर दे, एक नई क्रांति आ जाए। इस तरीके से तुम बादल गरजो, बरसो। तो क्यों बोल रहे हैं बरसने के लिए? ताकि लोगों के अंदर जोश आ जाए, क्रांति आ जाए। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये सही आंसर है। बादल को कवि गरजने के लिए वो इसीलिए बोल रहे हैं। <laughs> आंसर नहीं दिखाऊं, देखिए मुझे ये आपको पढ़ा रही हूँ, टेस्ट नहीं ले रही हूँ। चलिए आंसर नहीं दिखाती हूँ। बादलों का स्वरूप किसके समान है बताइएगा? सुंदर काली नागिन के समान। बादल कैसे दिख रहे हैं? सुंदर काली नागिन के समान, सुंदर काले घुंघराले बालों के समान, सुंदर काले सीधे बालों के समान, जैसे कि एकदम स्ट्रेट हेयर के समान, या फिर सुंदर सफेद सफेद रंग के घुंघराले बालों के समान। क्या हो जाएगा आंसर? चलिएगा, बच्चे जो है बादलों का स्वरूप किसके समान है ये बताना है। तो सुंदर काले घुंघराले बालों के समान है ना, जैसे बच्चों के बाल कैसे घुंघराले बाल होते हैं, उसके समान बादल का स्वरूप है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। फागुन माह में कैसी हवाएँ चल रही हैं? शुष्क, नमी युक्त, मादक या मंद मंद हवाएँ जो हैं वो चल रही हैं। तो कैसी हवाएँ चल रही हैं? मादक, मदहोश करने वाली हवाएँ, मनमोहक हवाएँ, मादक जो है नशा भर देने वाली हवा। तो कैसी हवा चल रही है फागुन में? तो ये मादक हवाएँ चल रही हैं जो सब में एक नशा जो है वो भर दे रही हैं। तो ऑप्शन सी हो जाएगा। वन के वैभव में क्या कूट कूट करके भरा हुआ है? शोभा और सौंदर्य। वन वैभव में क्या भरा हुआ है? तो वन वैभव में शोभा और सौंदर्य जो है ये भरा हुआ है। नेक्स्ट है, ये सब फागुन माह में इस तरीके के आपको दृश्य देखने मिलते हैं। निराला जी का सबसे पसंदीदा विषय क्या है? वो अक्सर किसका आह्वान किया करते हैं? वो कौन से वो मतलब चीजों को ज्यादा लेते हैं? बादल, किताब, खेल या गीत?
निराला जी का सबसे पसंदीदा विषय क्या है? तो इनका जो सबसे पसंदीदा विषय है वो ये बादल है, और वो बादलों को हमेशा आह्वान करते रहते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि बादलों से एक नई चेतना, एक नई ऊर्जा, एक नया उत्साह मिलता है, और ये सच्चाई भी है। और आज भी आप वर्षा ऋतु की कामना इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो निराला जी का सबसे पसंदीदा विषय क्या है? तो ऑप्शन नंबर ए। देखिए पीडीएफ के बारे में आप लोग बार बार बोल रहे हैं, तो ये जो पीडीएफ आपको मिलेगा ये पीडीएफ पेड है, इसके लिए आपको टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज पे करना पड़ेगा। और पीडीएफ वाले ग्रुप में मैंने ग्रुप बनाया हुआ है, उस ग्रुप में मैं आपको ऐड कर दूंगी और वहीं पर इसके सारे नोट्स आपको मिल जाया करेंगे। तो जैसे जैसे मैं लिखते जाती हूँ, प्रत्येक दिन एक चैप्टर लिखती हूँ, मैं, मैं वहाँ शेयर कर देती हूँ। तो ग्रुप में आप लोग ने जो ऐड है आप लोग आंसर कीजिएगा। बहुत सारे बच्चे उसमें ऐड हो गए हैं और बच्चे ऐड हो रहे हैं कि करके। अजीत सिंह जी आपको मजा नहीं आ रहा है, मैं आंसर दिखा दे रही हूँ। देखिए आंसर मुझे लिखना है यहाँ पर मेरा, चलिए अब आंसर नहीं दिखाएंगे। बताइए बादलों के हृदय में किस प्रकार की शोभा छिपी हुई है? कजली की, बिजली की, बूंदों की? इतना ही मैं आंसर कर दीजिए। बादलों के हृदय में कैसी शोभा छिपी हुई है? छिपी हुई है क्या? बादलों के हृदय में क्या छिपा हुआ है? उर, हृदय को क्या कहा गया? उर। उर में अपने वो क्या छिपा रखे हैं? तो बिजली की छवि वो छिपा रखे हैं। क्या छिपा रखे हैं? तो ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा बी, दस का क्या हो जाएगा? बी, बिजली उन्होंने छुपा रखा है। हाँ मुकेश जी बिल्कुल सही आंसर है। तो कि बादलों के हृदय में बिजली छुपा रखा है। अब इसका आंसर कीजिए ग्यारह का, तप्त धरा का सांकेतिक अर्थ क्या है? तप्त धरा मतलब बोला क्या ना, इस तप्त धरा को जल से भर दो, बादल तुम खूब गरजो, ऐसा बोला गया ना, ये तप्त धरा। तो तप्त धरा का सांकेतिक अर्थ क्या है आपको बताना है। गर्म धरती, सूखी धरती, दुखों से पीड़ित धरती। क्योंकि देखिए ये मैंने बोला कि ये समय जो चल रहा था वो गुलामी का समय था, हमारा पूरा भारत जो था वो गुलाम था। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला उस गुलामी के समय में इस तरीके की कविताएं लिख रहे थे जो लोगों के अंदर एक नई क्रांति, एक नया संदेश, एक नए जीवन और एक उत्साह का संदेश दे रहे थे। तो तप्त धरा का सांकेतिक अर्थ था कि ये हमारी धरती पर बहुत दुख है, इस दुख को खत्म करो, तुम इतना गरजो, इतना बरसो, बादल को ऐसा घनघोर बना दो कि सारे विघ्न हर दो, कुछ ऐसी क्रांति लेकर के आओ, एक नया जीवन लेकर के आओ, दुखों से पीड़ित ये धरती है। क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सही है, ये बहुत दुखों से पीड़ित ये धरती है, इसको तुम सही कर दो। उत्साह गीत किसको संबोधित है? बादल को, किताब को, खेल को या गीत को? उत्साह गीत में किसका आह्वान किया जा रहा है? आपने उत्साह कविता पढ़ी, उस किसको आह्वान किया जा रहा है? बादल को, किताब को, खेल को या गीत को? क्या आंसर हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए, जिन्होंने आंसर किया है बादल, ये बिल्कुल सही है। उत्साह कैसे? देखिए मैं आपको पढ़ा रही हूँ फ्री में, ये मैं लिख के इसलिए लेकर के आती हूँ, मैं इसी तरीके से मेरा पढ़ाने का तरीका है। आप फ्री में पढ़ रहे हो ना, मैं कहाँ आपसे पैसा ले रही हूँ? मैं आपको फ्री पढ़ा रही हूँ कि नहीं पढ़ा रही हूँ? मैंने आपको वादा किया था मैं आपको फ्री पढ़ाऊंगी, तो फ्री पढ़ाऊंगी। अब आप बोलोगे कि मैम एक अलग से मुझे ये पीडीएफ दे दो, अलग से नोट्स टेस्ट दे दो, तो उसमें दिक्कत होगी। तो आप उल जलूल बातें हैं ना यहाँ प्लीज मत कीजिए। आपको जहाँ करना होगा कीजिए, जो आपसे पेमेंट ले रहा होगा क्लासेस कराने का आप उनसे बातें कीजिए, ठीक है ना। आपको यहाँ मैं फ्री में पढ़ा रही हूँ, मैंने इसको बार बार बोला है। लव इंडिया, आप मुझे WhatsApp पर मैसेज कीजिए। देखिए मुनीला शाह जी, आपको नहीं जरूरत है, आपको नहीं लेना है आप नहीं लीजिए, जिनको लेना है वो लेंगे। और मैं ये नहीं कह रही, आप चूंकि ये, ये मैंने, मैंने खुद के लिए अपने लिए तैयार किया, मैं आपको देने वाली हूँ, तो आप ऐसी ही पीडीएफ मैं शेयर नहीं करती हूँ। आपको ये बात पता है फर्स्ट डे से, जब से मेरा चैनल बना हुआ है, तो फ्री में पढ़ा रही हूँ आपको। चलिए, उत्साह गीत किसको संबोधित है? बादल को, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए जो है सही है। कवि के प्रिय किसे अपनी खास से श्वास से सुगंधित कर रहे हैं? कवि के प्रिय किसे अपनी श्वास से सुगंधित कर रहे हैं? कमरे को, घर को, नगर को या प्रकृति को? कविता में, कविता के आधार पे आपको आंसर करना है कि मतलब जो ये मतलब फूल पत्तियां जो हैं ये किसको सुगंधित कर रहे हैं? घर घर सुगंधित हो रहे हैं या कमरे को सुगंधित किया जा रहा है, नगर को या प्रकृति को? क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी होगा ना, आप डी कह रहे हो, डी। चलिए, प्रकृति को। तो प्रिया किसे अपनी स्वास्थ्य से सुगंधित कर रही है? तो प्रकृति को अपने स्वास्थ्य से सुगंधित कर रहे हैं, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर डी जो है सही आंसर है। नेक्स्ट है, कवि के अनुसार किसके केश सुंदर काले और घुंघराले हैं?
अगर कवि के अनुसार देखिए तो किसके बाल की संज्ञा दी गई है? कि उसके बाल काले हैं, घुंघराले हैं, किसको कहा गया है? हेलो मैम, मुझे हिंदी पेपर टू का और झारखंड बी जीके का पीडीएफ चाहिए। आप मुझे WhatsApp पर संपर्क कीजिए, जिनको चाहिए, और जिनको नहीं चाहिए आप खुद से लिख सकते हैं। मैं आपको पढ़ा रही हूँ ना, आप इसको देख करके लिखिए, double nine zero five nine one seven five one six. आप इसको ये कीजिए। आप बोल रहे हो कि आप बहुत अच्छी हो, इस महंगाई में आप फ्री क्लासेस अवेलेबल करा रहे हो, उसके बाद भी संतुष्टि नहीं होती है। आपको पता है, मैं आपके घर आकर के भी बैठ करके पढ़ा दूंगी ना, तो भी आपको संतुष्टि नहीं मिलेगा। कुछ लोग हैं जिनको संतुष्टि नाम का चीज़ नहीं, उन लोगों को बस आना है, कमेंट करके चले जाना है, क्योंकि उनकी किताबें नहीं बिक रही होंगी, उनके कोर्स नहीं निकल रहा है। समुद्र को, बादल को बोला गया ना कि हे धराधर बरसो, गरजो, पूरा छा जाओ आसमान में। तो किसको कहा गया धराधर? धारा मतलब होता है जल और धर मतलब होता है धरने वाला, जल को धारण करने वाला। उसको क्या कहेंगे? तो उसको कहेंगे बादल। क्लास रुक गई है क्या? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पर आते हैं। कवि के मन को क्या प्रदान किया गया है? तो कवि के मन को जो है पंख प्रदान किया गया। बोले ना कि आप पंख दे देते हो, तो हमारे मन को एक पंख दे दे रहे हो ताकि हम एक नई ऊंचाई पर उड़ सकें, अपने मन को ले जा सकें और नई नई कविताएं लिख सकें और एक ऐसी कविता लिख सकें जो कि पूरे सबके जीवन में क्रांति ला दे, एकदम लोगों के अंदर उत्साह भर दे। तो अब ऐसी कविता रचने का नव जीवन मुझे दे दो। कवि किसकी ओर अपनी आंख नहीं उठा पा रहा? तो प्राकृतिक सौंदर्य की ओर से अपनी आंखें नहीं हटा पा रहा, अपनी प्रियतमा की ओर से अपनी आंखें नहीं हटा पा रहा, बादलों की ओर से वो आंखें नहीं हटा पा रहा, या आकाश की ओर से। तो कवि जो है वो इस प्रकृति को देख करके अपनी आंखें जो है उस प्रकृति की ओर से नहीं हटा पा रहा, प्रकृति को देख करके। तो ये क्या हो जाएगा? बीस रुपए वाली जो बैच लगी है स्टडी विथ Smriti में, तो वहां पर ये पीडीएफ जो है आपको दे दिया जाएगा और वो ई बुक में रहेगा। ई बुक, ई बुक में ये पीडीएफ आप आराम से वहां पर पढ़ सकते हैं, ठीक है, वहां से आप निकाल नहीं सकते हैं। ये पीडीएफ आपको पढ़ना है, ई बुक में नोट्स आज ही डाल दिया जाएगा। और ये स्टडी विथ Smriti की जो एस डब्ल्यू एस वाली जो बैच है, जो कि आपने ले रखा है, और आपने इसलिए ले रखा है क्योंकि आपको कोर्स चाहिए था, एक ऐसा कोर्स जहां कोई एडवर्टीजमेंट ना हो, आप आराम से वहां पर पढ़ सकते हैं। और ये बैच मात्र बीस रुपए का जो है वो लगाया गया है, वहां पर ये पीडीएफ डाल दिया जाएगा, आप वहां से पढ़ सकते हैं।
ठीक है ना? और अगर आपको इसका पूरा ऐसा पीडीएफ चाहिए जिसका आप जीरोक्स निकाल सकते हैं, जो कि आप बाहर इसका प्रिंट निकाल सकते हैं तो पूरा कंटेंट तो रेडी नहीं है। जो सच्चाई है और जिस तरीके से पढ़ाती हूँ वो मैं आपको बता रही हूँ। पूरे पीडीएफ अभी तो रेडी नहीं है। मैं रोज लिखती हूँ और रोज मैं अपलोड करती हूँ वीडियो और रोज मैं पीडीएफ अपलोड करती हूँ। उसका मैंने एक WhatsApp का ग्रुप बनाया है। उस WhatsApp के ग्रुप में ऐसे पीडीएफ चाहिए जिसका आप जीरोक्स निकाल सकते हैं, जो मैं रोज लिख रही हूँ, रोज दे रही हूँ। उसके लिए उसके लिए आपको पे करना उस ग्रुप में आने के लिए। और ये आप लोग के लिए बहुत मैं आपको बता रही हूँ, जो जॉब में है वही ये सारी सुविधाओं को लें। अगर आप जॉब में नहीं है और सिर्फ आपको पढ़ाई ही आपका एकमात्र मकसद है तो आप YouTube पर फ्री क्लासेस में दे रहे हो, आप पढ़िए और कॉपी और पेन सामने रखिए और इसको लिखिए, लिखने का प्रयास कीजिए। इतना तो आप कर सकते हैं ना। मान लीजिए आपको पे करने के लिए आपके पास पैसा नहीं है, आप नहीं बीस रुपए आप यहाँ नहीं खर्च कर सकते हैं या इस ग्रुप में ऐड होने के लिए, तो आप लिख तो सकते हो ना। मैं आपको फ्री क्लासेस दे रही हूँ, कम से कम कान में लगा करके सुन सकते हैं। अब ये दाल भात मैं अगर आपके मुंह में खिला दूं तो भी आप आपको खुद जो है निगलना पड़ेगा। निगलना तो आपको है ना। मान लीजिए आपके मुंह में मैं खाना दे दे रही हूँ, निगलना तो पड़ेगा, वो तो आपको करना पड़ेगा ना। अब वो भी करने के लिए अगर आप तैयार नहीं होइएगा तब तो फिर दिक्कत हो जाएगी, फिर आपका तब तो एग्जाम आपसे, क्योंकि एग्जाम में जाकर के लिखना आपको है, वो मैं वहां जाकर के नहीं लिखूंगी, लिखना आपको है, पढ़ना आपको है, यहाँ समझना, इसमें घुसाना ये आपको है, इतना तो आप कर सकते हो। मैं इतनी सुविधाएं आपको दे रही हूँ। बीस रुपए वाली बैच जो है स्टडी विथ Smriti ऐप पर मिलेगा। स्टडी विथ Smriti का ऐप है, Playstore से डाउनलोड कीजिएगा, वहीं पर मिलेगा। वहां ई बुक में सारे पीडीएफ डल जाएंगे और वहां से आप रिवीजन कर सकते हैं। अगर आप उतना भी नहीं कर सकते, किताब ले लीजिए, क्षितिज भाग दो, ये किताब आप पढ़िए। और फिर अगर आपको ऐसा लगता है कि मैम का आसान वाला नोट्स लेना है तभी आप संपर्क कीजिए, नहीं तो आपके पास मार्केट में बुक अवेलेबल है, क्षितिज भाग दो, कृतिका भाग दो और ये लेना है बस। बहुत अच्छा करते हैं विशाखा प्रजापति जी, खुद पढ़ने का यही तरीका है। आप पढ़ रहे हैं और उसको सिंपल अपने शब्दों में आप नोट्स कर रहे हैं, तो उससे याद होता है, इससे अच्छे से याद होता है। मैं कभी भी आपको दबाव नहीं देती हूँ कि आप मेरे नोट्स ले लीजिए, आप मेरे कोर्स ले लीजिए, कभी मैंने आपको प्रेशर दिया है? कभी नहीं। मेरे से जितना हो सका मैंने अपना अधिकतम यूट्यूब पर फ्री दिया है। मुकेश कुमार जी ठीक है, तो आज बस इतना ही। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में जो है नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। एक दिन में एक आपने टॉपिक कर लिया, अब अगला टॉपिक क्या होगा तो अब हम लोग उस पर भी चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक में आप लोग को पढ़ना क्या है, तो अगले टॉपिक में आप लोग जैसे कि आज आप उत्साह पढ़ रहे थे, उत्साह और अट नहीं रही, ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का था। अगला जो टॉपिक है वो कहानी का है। आपने दो कहानी तीन कहानियां पढ़ ली हैं। नेताजी का चश्मा आपने पढ़ लिया है, बाल गोविंद भगत आपने पढ़ लिया है और आपने लखनवी अंदाज आपने पढ़ लिए हैं। अब अगला कहानी होगा एक कहानी, यह भी थोड़ी बड़ी कहानी है दोस्तों, हो सकता है कि ये दो दिन चले ये कहानी। कहानी का नाम है एक कहानी यह भी, नोट कर लीजिएगा और पढ़ के आइएगा आप लोग, एक कहानी यह भी। और यहाँ पर बहुत आसान करके मैं आप लोगों को समझा दूंगी, जिस तरीके से आप कॉमिक्स पढ़ते हैं ना उस तरीके से मैं इसको समझा दूंगी। और ये कहानी मनु भंडारी इसके लेखक हैं, मन्नू भंडारी। जोहार दोस्तों, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के इस क्लास में मैं आप लोगों को क्षितिज भाग दो की एक कहानी, क्लास लगा के दीजिए, एक कहानी वो मैं कराने वाली हूँ और ये है मनु भंडारी के द्वारा लिखी गई कहानी का नाम है एक कहानी यह भी। क्योंकि ये कहानी थोड़ी सी लंबी है और बहुत डिटेल में आप लोगों को पढ़ना है, एक एक लाइन मैं पढ़ के इसका अर्थ समझाने वाली हूँ। और ये कहानी कुछ इस तरीके की है कि इसका शॉर्ट जो नोट्स है वो रेडी नहीं हो पाता, इस वजह से इस कहानी को मैं इस तरीके से लेकर के आई हूँ। थोड़ा सा धैर्य आपको रखना होगा और आराम से सारे इस कहानी के हर एक लाइन को समझने होंगे। शब्दार्थ है, और जैसा कि हर क्लास में आप लोग सबसे पहले क्या करते हैं, तो सबसे पहले आप लेखक का परिचय के बारे में जानते हैं। और ये भी आप लोग को याद रखना है, exciseconstable के प्रतियोगिता परीक्षा के पेपर टू के लिए अगर सौ प्रश्नों के उत्तर आपको सही सही करने हैं तो अगर कोई चैप्टर टफ है, सीमा दी थोड़ा पानी पिलाइएगा ना, अगर कोई आसान है या टफ है, हर चैप्टर को आपको पढ़नी ही पढ़नी है। जो टफ है उसको भी पढ़ लेना है, जो आसान है उसको भी पढ़ लेना है। मैं हूँ ना, आपकी मदद करूंगी ना इस चैप्टर को आसान करने में, बस आपको थोड़ा सा धैर्य रखना है, घबराना नहीं है। चलिए इसी क्रम में हम लोग एक कहानी पढ़ते हैं। ये मनु भंडारी की एक कहानी, यह भी मनु भंडारी लेखिका का नाम है दोस्तों, और इनके जीवन परिचय के बारे में हम लोग जानें। मनु भंडारी का जन्म कब हुआ, तो 1931 ईस्वी में, 1931 में इनका जन्म हुआ है। थोड़ा सा इसको और थोड़ा सा जूम करती हूँ ताकि आपको अच्छे से यहाँ पर दिखाई दे और सारे डिटेल्स को, और आप लोग कॉपी खोलिएगा और इसका शॉर्ट नोट्स जो है कोशिश कीजिएगा शॉर्ट में, ऐसे बहुत ज़्यादा शॉर्ट आप इसको कर नहीं सकते हैं, अगर करना होता तो मैं खुद ही करके लेकर के आती, लेकिन संभव नहीं था इसको शॉर्ट करना। कहानी आपको समझा दे रही हूँ। मनु भंडारी का जन्म 1931 में, गांव का नाम है भानपुरा।
ये जिला मंदसौर में पड़ता है और ये जिला मंदसौर कहाँ पर पड़ता है? तो ये मध्य प्रदेश का एक जिला है। तो मध्य प्रदेश के जिला के एक मंदसौर नामक जिला है, इसका एक गांव है जिसका नाम है भानपुरा। वहां पर मन्नू भंडारी का जन्म हुआ 1931 ईस्वी में। कब? 1931 में। इनकी जो शिक्षा दीक्षा हुई ये राजस्थान के अजमेर शहर में हुई, यानी कि इन्होंने पढ़ाई कहाँ किया? तो राजस्थान के अजमेर शहर में। चलिए आगे बढ़िएगा। बाद में उन्होंने हिंदी में एमए किया। हिंदी में क्या किया इन्होंने? एमए किया। दिल्ली के मिरांडा हाउस कॉलेज में अध्ययन के कार्य, अध्यापन के कार्य से अवकाश प्राप्ति के बाद आजकल दिल्ली में रह करके ही स्वतंत्र लेखन कर रही हैं। जब ये किताब लिखी गई थी उस समय मन्नू भंडारी जी लाइव थी, मतलब जिंदा थी, लेकिन अब इनका देहांत हो चुका है। तो दिल्ली में रह करके ही लेखन का कार्य ये कर रही थी। और शिक्षा इनकी कहाँ से हुई? तो राजस्थान के, राजस्थान के अजमेर से। और हिंदी में इन्होंने एमए किया था और दिल्ली का मिरांडा हाउस कॉलेज में ये पढ़ा भी रही थी, अध्यापन का भी काम कर रही थी। इन्होंने बहुत सारी रचनाएं रची हैं, उन रचनाओं का नाम है, रचनाएं हैं एक प्लेट सैलाब, मतलब सल, एक प्लेट सैलाब, मैं हार गई, ये रचना इनकी है। यही सच है, त्रिशंकु, ये कहानी संग्रह है इनकी। आपका बंटी, महाभोज, ये इनका उपन्यास है, इनके द्वारा लिखा गया उपन्यास। तो आपका भोज और आपका बंटी और महाभोज ये उपन्यास। और कहानी संग्रह कौन कौन? एक प्लेट सैलाब, मैं हार गई, यही सच है और त्रिशंकु, ये इनका कहानी संग्रह। इसको आपको बस याद रखना है। अब ये जो है इनकी एक कहानी है, इन्होंने एक कहानी लिखा है, एक कहानी यह भी, जो कि आपके पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो का एक भाग है। एक कहानी यह भी, अब इस कहानी को हम लोग पूरा डिटेल्स में जानते हैं। और जो कहानी मन्नू भंडारी लिखती हैं, इन कहानी का जो परिचय है वो भी मैं आपको बता दूं कि कैसी कहानी ये लिखती हैं। इस इनकी रचनाओं में स्त्री मन से जुड़ी, जो महिलाएं जिस तरीके की चीजें सोचती हैं उनके मन से जुड़ी अनुभूतियों की अभिव्यक्ति जो है वो आप इनकी कहानियों में देख सकते हैं। अब चलिए थोड़ा सा इसको हम लोग डिटेल्स में और पढ़ते हैं। इसके संदर्भ में पहले तो हम ये जान लें कि मन्नू भंडारी जो है वो पारिभाषिक शब्द में कोई सिलसिलेवार आत्मकथा इन्होंने नहीं लिखा है। ऐसा नहीं कि अपने पूरे जीवन को इस आत्मकथा में इन्होंने पूरा नीचो मतलब पूरा उड़ेल दिया है, ऐसा नहीं है, पूरे सिलसिलेवार तरीके से नहीं लिखा है। इन्होंने अपने जीवन से जुड़े हुए कुछ घटनाओं के बारे में लिखा है, कुछ घटनाएँ घटी इनके जीवन में, उसके बारे में इन्होंने मनु भंडारी जी ने लिखा है। संकलित अंश में जो एक कहानी यह भी इस अंश में मनु जी के किशोर जीवन से जुड़ी घटनाओं के साथ साथ जब वो बच, बच, छोटे बच्चे से जब वो बड़ी हो रही थी, जब वो किशोर अवस्था में आ रही थी, उस समय में जो उनके जीवन में जो घटनाएँ घटी, उस घटनाओं और उनके पिताजी और उनके कॉलेज की प्राध्यापिका शीला अग्रवाल का व्यक्तित्व विशेष तौर पर उभर कर इसमें आया। उनके पिताजी किस तरीके के व्यक्तित्व थे, उनका व्यक्तित्व इस कहानी में निकल कर आया है। और साथ ही साथ उनकी जो प्राध्यापिका थी जिनका नाम था शीला अग्रवाल, ये इनके जिस स्कूल में ये पढ़ा करती थी उसकी हेड मिस्ट्रेस थे। तो वो जो है उनके जीवन के बाद उनका जो है व्यक्तित्व तो सामने आया है, ये जो उन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी है। उन्होंने आगे चल करके उनके लेखकीय व्यक्तित्व के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और यानी कि मनु भंडारी जो लेखिका हैं, तो इनका जो व्यक्तित्व निखर कर आया है, इस व्यक्तित्व में इन दोनों का बहुत योगदान है, इनके पिताजी का और इनके स्कूल के प्रिंसिपल महोदया जिनका नाम है शीला अग्रवाल। इनका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा है इनके जीवन पर। लेखिका ने यहाँ बहुत ही खूबसूरती से साधारण लड़की के असाधारण बनने की पारंपरिक पड़ावों को प्रकट किया है। कैसे एक साधारण सी लड़की किस तरीके से वो असाधारण बन रही है, उसको परि, उसका परिचय दिया है इस कहानी में। सन छियालीस सैतालीस जब आज़ादी का समय था, उन्नीस सौ सैतालीस, उन्नीस सौ छियालीस, इस समय में आज़ादी की आंधी ने मनु जी को भी अछूता नहीं छोड़ा। जो मनु भंडारी हैं, तो आज़ादी, आज़ाद होने वाला था हमारा भारत, तो मनु भंडारी के जीवन पर भी इसका प्रभाव पड़ा था और वो भी इससे अछूती नहीं रही थी। छोटे शहर की युवा लड़की को आज़ादी की लड़ाई में जिस तरह भागीदारी की, उसका उत्साह, ओज, संगठन क्षमता और विरोध करने का तरीका जो है देखते ही बनता है। ये हो गया कहानी का सारांश। इस पूरे कहानी में आपको यही देखने मिलेगा। चलिए अब हम लोग इसको थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं। अब इतना तो आप लोग को समझ में आया, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। कहानी के हर एक लाइन पर आप लोग गौर फरमाइएगा और मैं इसको समझाने की पूरे प्रयास करूंगी। मैम हिंदी Paper 1 का क्लास कब होगा? तो झारखंड देखिए, हिंदी Paper 1 का जो क्लास होगा, ये अभी पहले ये वाला क्लास क्षितिज भाग 2 ये खत्म हो जाने दीजिए, फिर ग्रामर की क्लासेस शुरू करूंगी, वो Paper 1 के लिए होगा हिंदी का, ठीक है ना। चलिए, आप क्या बोल रहे हो? कभी टेस्ट भी लीजिए, आप पूछ रहे हो। ठीक है, टेस्ट भी ले लूँगी आप लोग का। पहले एक चैप्टर खत्म हो जाए दोस्तों, एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है इस क्षितिज भाग दो को खत्म करने की। टेस्ट मैं ले लूँगी आपका। चलिए कहानी को शुरू करते हैं। बीच में कहीं कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, एकदम पिन ड्रॉप साइलेंट और आसानी से इसको मैं समझाने की कोशिश करूँगी और आप भी कोशिश कीजिएगा थोड़ा समझने का। लेखिका का नाम आपने सुन लिया, मनु भंडारी। इस कहानी को इन्होंने क्यों लिखा है और उनके जीवन की एक छोटी सी घटना को इसको इन्होंने लिखा है। इसमें इनके पिताजी का बहुत ज्यादा जिक्र होगा और इनके स्कूल की जो प्रधानाध्यापिका है उनका भी जिक्र होगा, शीला अग्रवाल जिनका नाम है, और उनका, उन दोनों का इनके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा है उसका जिक्र होगा। उन्नीस सौ सैंतालीस में जो भारत हमारा आजाद हुआ, उस भारत की आजादी में इन पे क्या प्रभाव पड़ा था मनु भंडारी के जीवन पर, इसके बारे में आपको पढ़ना है। और किस तरीके से इनका जो संगठन क्षमता या फिर नेतृत्व करने की शक्ति या कैसे एक साधारण लड़की और असाधारण प्रतिभा की धनवान हो जाती है, इसी क्रम को आप पढ़ने पढ़ने वाले हैं। तो कहानी की शुरू की जाए, कहानी को शुरू किया जाए तो कहानी में जो पहला लाइन है, जन्मी तो मध्य प्रदेश के भानपुरा गांव में थी, लेकिन मेरी यादों का सिलसिला शुरू होता है अजमेर के ब्रह्मपुरी मोहल्ले के उस दो मंजिला मकान से जिसकी ऊपरी मंजिल में पिताजी का साम्राज्य था। कहने का मतलब है कि इनका जो जन्म हुआ कहाँ पर हुआ? इंदौर में, ठीक है ना, माफ कीजिएगा इंदौर कह रहा, मध्य प्रदेश के मंदसौर में, मंदसौर में जन्म हुआ। और लेकिन इनका जो जीवन गुजरा वो कहाँ, जहाँ होश इन्होंने संभाला, वो होश संभाला था इन्होंने कहाँ पर, तो ये राजस्थान का एक जगह है जिसको कहते हैं अजमेर। यहाँ पर इन्होंने अजमेर, यहाँ पर दो मंजिला मकान था। मकान किस तरीके का था? तो ये दो मंजिला मकान था। ऊपर वाला जो मंजिल था, अब यहाँ हम लोग जानते हैं क्या था इसके आगे की कहानी। इसके आगे की कहानी है जिसकी ऊपरी मंजिल में पिताजी का साम्राज्य था। ऊपरी मंजिल में कौन रह रहे थे? तो पिताजी रह रहे थे, उनका साम्राज्य था ऊपरी मंजिल में, जहाँ वे निहायत अव्यवस्थित ढंग से, मतलब बहुत बिखरे तरीके से फैली बिखरी पुस्तकों, पत्रिकाओं और अखबारों के बीच या तो कुछ पढ़ते रहते थे या फिर डिक्टेशन देते रहते थे। तो जो इनका ये वाला घर था, तो इसमें इनका जो ऊपर वाला जो मकान था, ये वाला ऊपर वाला मकान, यहीं पर इनके पिताजी रहा करते थे। ऊपर वाले नहीं बोलते कि हमारे ऊपर वाले जो फ्लोर है, ऊपर वाले फ्लोर पर इनका पिताजी रहते थे।
और इनके पिताजी के रूम में बहुत बिखरी हुई सारी किताबें रहा थी, पूरा एकदम बिखरा हुआ। और वो क्या करते थे, वो किताबों को या तो पढ़ते रहते थे या फिर यहाँ पर जो बच्चे होते थे, जो लोग होते थे, उनको डिक्टेशन दिया करते थे कि चलो मैं कुछ लाइन बोल रहा हूँ, तुम उस लाइन को लिखो, इस तरीके का काम वो। आप लोग भी बच्चे होंगे तो आप लोग को भी डिक्टेशन मिल रहा होगा, तो आप डिक्टेशन जो है वो दे रहे थे, तो डिक्टेशन दिया करते थे। यहाँ तक आपने पढ़ लिया। नीचे हम सब भाई बहनों के साथ रहती थी और नीचे वाले फ्लोर में कौन रहता था, तो भाई बहनों के साथ नीचे वाले फ्लोर में ये जो मनु भंडारी जी हैं वो अपने भाई बहनों के साथ नीचे वाले फ्लोर में रहा करते थे। फिर हमारी बेपढ़ी लिखी व्यक्तित्वहीन माँ सवेरे से शाम तक हम सबकी इच्छाओं और पिताजी की आज्ञाओं का पालन करने के लिए सदैव तत्पर रहती थी। तो इनकी एक माता जी थी और माता जी कैसी थी, तो वो व्यक्तित्व विहीन थी, उनका अपना कोई व्यक्तित्व नहीं था माता जी का। और वो करती क्या थी, तो दिन भर माता जी क्या करती थी कि या तो जो पिताजी कहा करते थे इनकी आज्ञा का पालन करते थे, या फिर सभी की सेवा में ये दिन भर लगी रहती थी, एकदम उसी में तत्पर रहती थी। तो माता जी के बारे में भी आपने जान लिया, ये माता जी किन की हैं, तो ये मनु भंडारी की माता जी हैं। तो ये दिन भर वो काम किया करती थी और लोगों को सेवा किया करती थी, उनको खुश रखने की कोशिश किया करते थे। ये पढ़ी लिखी नहीं थी, इनका कैसा था छवि, ये पढ़ी लिखी नहीं थी, अनपढ़ थी और व्यक्तित्व विहीन थी। ऐसा नहीं था कि कोई इनकी अपनी कोई पहचान थी खास, ऐसा कुछ भी नहीं था। अजमेर से पहले पिताजी इंदौर में थे। तो अजमेर में इन्होंने कहा कि चूंकि जन्म तो हुआ था इनका मंदसौर के मध्य प्रदेश में, लेकिन इन उन्होंने होश संभाला राजस्थान के अजमेर में। और इनके जो पिताजी जो थे ये अजमेर आने के पहले इंदौर में रहा किया करते थे। इंदौर भी कहाँ पर है, तो मध्य प्रदेश में, जहाँ उनकी बहुत ज्यादा प्रतिष्ठा थी। इंदौर में इनकी क्या थी, तो बहुत ज्यादा प्रतिष्ठित ये समाज से आते थे और बहुत धन वैभव था इनके पास, तो प्रतिष्ठा बहुत ज्यादा थी जब वो इंदौर में रहा करते थे। उनका वहां पर बहुत ज्यादा सम्मान था, लोग बहुत इज्जत से इन पेश आते थे। कांग्रेस के साथ साथ वे समाज सुधार के काम में भी जुड़े हुए थे। तो इनके पिताजी के बारे में थोड़ा सा अब आप लोग जान लीजिए कि अब यहाँ तक तो आप लोग जान लिए इस कथा को, अब हम लोग पिताजी के बारे में जानते हैं। जो इनके पिताजी थे तो ये कहाँ रहा करते थे, अजमेर आने के पहले ये कहाँ रहते थे, तो ये इंदौर में रहा करते थे। यहाँ पर इनको बहुत ज्यादा सम्मान मिलता था और बहुत इज्जत, बहुत प्रतिष्ठावान व्यक्ति थे, बहुत ज्यादा इज्जत मिलती थी, बहुत प्रतिष्ठा मिलती थी यहाँ पर।
और कांग्रेस के साथ साथ वो समाज सुधारक भी थे। क्या थे? तो कांग्रेस में तो वो थे ही, लेकिन कांग्रेस पार्टी से, तो यहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा कि वो किस पार्टी से जुड़े हुए थे, तो आपको क्या बताना है? बताना यही है कि ये कांग्रेस पार्टी से जुड़े हुए थे। उसके अलावा ये समाज सेवी भी थे, समाज सेवा का ये काम भी करते थे इनके पिताजी। यहाँ तक तो क्लियर है सारा चीज। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। समाज सेवी थे, बहुत अच्छा काम किया करते थे, कांग्रेस से जुड़े हुए थे। शिक्षा के वे केवल उपदेश ही नहीं देते थे, ऐसा नहीं था कि वो केवल उपदेश दे रहे हैं शिक्षा का कि शिक्षित होना चाहिए, पढ़ना चाहिए, लिखना चाहिए, केवल उपदेश नहीं करते थे, बल्कि उन दिनों वो आठ आठ दस दस विद्यार्थियों को अपने घर पर रह करके पढ़ाया भी करते थे, उनको पढ़ाते थे, और जिनमें से कई तो बाद में ऊंचे ऊंचे ओहदे पर, ऊंचे ऊंचे पोस्ट पर वो पहुंच गए थे। ये उनकी खुशहाली के दिन थे, बहुत अच्छा वो दिन उनका गुजर रहा था, ये उनके खुशहाली का दिन था। और उन दिनों उनकी दरिया दिले की चर्चा भी कम नहीं थी, वो इतने दरिया दिल थे कि चारों तरफ मशहूर थे, उनकी चर्चाएं होती थी। एक और वे बेहद बहुत कोमल थे, बहुत संवेदनशील थे, कोई भी अपनी तकलीफ लेकर के आता था तो वो पिघल जाते थे। संवेदनशीलता का मतलब यही हो गया ना, बहुत संवेदनशील थे, बहुत कोमल थे। और दूसरी ही तरफ वो बहुत क्रोधी और अहमवादी थे। अहम मतलब घमंड, और बहुत क्रोधी, बहुत गुस्से वाले इंसान थे। तो इनका दो चेहरा आप देख पा रहे हैं यहाँ पर पिताजी का। तो पिताजी जो इनके बारे में कहा जा रहा है कि ऐसा नहीं था कि ये केवल समाज सेवा का काम कर रहे हैं, केवल शिक्षा बांट रहे हैं, केवल शिक्षा की बातें कर रहे हैं। और इनके पास आठ दस, दस लोग जो थे ये पढ़ाई किया करते थे, इनको ये पढ़ाते थे, और इन्होंने ऊंचे ऊंचे पोस्ट भी पढ़कर इनसे अच्छे अच्छे पद पर ये गए भी पढ़ाई करने के बाद। और ये जो थे ये एक तरफ तो बहुत ज्यादा कोमल थे और संवेदनशील थे, और दूसरी ही तरफ ये बहुत क्रोधी थे, बहुत गुस्से वाले थे। क्रोधी के साथ साथ ये अहमवादी, अहम, अहंकार मतलब अहं ये थे इनके पास, अहमवादी थे, मतलब अहम था इनके अंदर, घमंड, गुरूर, ये सब था। चलिए, पर यह सब तो मैंने केवल सुना था। जो इंदौर वाली जो घटना आपने पढ़ी थी, तो कि इंदौर में ऐसा ऐसा हो रहा है, ये वाला चीज, सारी चीजें, ये लेखिका यानी कि जो मनु भंडारी है, इन्होंने केवल सुन रखा था कि इंदौर में हमारी बहुत प्रतिष्ठा थी, इंदौर में जो है बहुत सम्मान मिला करता था, इंदौर में मैंने इतने लोगों को शिक्षित किया, मैं वो लोग अलग अलग, ये सिर्फ सुनते आ रहे थे क्योंकि उस समय होश था नहीं इनको, बहुत छोटी थी, बहुत कम, बहुत मतलब छोटी अवस्था में थी। होश तो इन्होंने राजस्थान के अजमेर में संभाला और उसी को इन्होंने लिखा, लेकिन ये सुना करते थे कि इंदौर में ऐसा ऐसा हुआ करता था, तो ये सारा चीज वो सुना, सुनी थी बस। तो वही इन्होंने लिखा है कि पर यह सब तो मैंने केवल सुना था, देखा तब तो इन गुणों के भग्नावशेष को ढोते पिता थे। लेकिन हम जिस पिता को देख रहे हैं, जिस पिता से मेरा सामना हुआ, वो एक ऐसे पिता हैं कि जो कि वो अपने इंदौर वाले जो भी घटनाएँ थी, उसके भग्नावशेष मतलब कि उसके अवशेष को, उस चीज को ढो रहे हैं। और उसके जो कि ये सम्मान मिला, जैसा होता ना कि पहले, बहुत पहले हमारी जमींदारी हुआ करती थी, हमारे पास इतनी जमीनें हुआ करती थी, इतनी पूंजी थी, हम लोग का ऐशो आराम था। और आज के समय में अगर मैं ये किसी को सुनाऊं तो वो किस सिर्फ सुनेगा, क्योंकि उसने ना तो उसको भोगा ना तो उसको देखा। उसी तरीके से मन्नू भंडारी जो है, उनके पिताजी का जो जीवन इंदौर में गुजरा, मन्नू भंडारी ने सिर्फ इसको सुना है और वैसे पिता को देख रही है जो उसके अवशेष को ढोते हुए आ रहे हैं। एक बहुत बड़े आर्थिक झटके के कारण इनके इनके पिताजी को एक आर्थिक झटका लगा। नहीं बोलते कि बहुत किसी चीज में लॉस हो गया होगा, तो एक बड़े आर्थिक झटके के कारण इंदौर से ये अजमेर आ गए। इंदौर में इनको कोई लॉस लगा, जिस कारण से ये इंदौर से कहाँ पहुँच गए? अजमेर पहुँच गए। अजमेर आए, यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पर उन्होंने अपने अकेले के बलबूते, सिंगल पिताजी जो है, और अपने अकेले के बलबूते और हौसले से अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश विषयवार, मतलब ये कि ये जो है इसके अधूरे काम को आगे बढ़ाना शुरू किया। ये लिख रहे थे और क्या लिख रहे थे? अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश। और उसी काम को इन्होंने आगे कंटिन्यू किया इंदौर से अजमेर आने के बाद, और खुद सिंगल ये काम कर रहे थे। अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश की रचना रच रहे थे इनके पिताजी। अपनी तरह का पहला और अकेला शब्दकोश था। इस तरीके का शब्दकोश अब तक तो ना कहीं लिखा गया और ना ही कहीं सुना गया था। अपने तरीके का ये पहला अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश था। हाँ, साइलेंट ग्रामर जी। <laughs> चलिए, आज की कहानी में इसलिए मजा नहीं आ रहा है, मैंने आपको बताया कि हर कहानी एक जैसी नहीं होती है। आप जब इस कहानी को पढ़ेंगे आप सोचेंगे तो शॉर्ट कैसे किया जाए, ये कहानी ही ऐसा है। और मैंने पहले भी बताया है, जब ये आप कहानी पढ़ रहे हो तो मजा लेने के लिए आप कहानी नहीं पढ़ रहे हैं, आप कहानी पढ़ रहे हैं एग्जाम क्रैक करने के लिए। और ये बहुत बड़ी कहानी है, धैर्य रखना होगा। शुरू में ही मैंने भूमिका आपको बता दिया है कि धैर्य रखना होगा। अब बहुत इंटरेस्टिंग नहीं है, यही है, गोल गोल घुमा करके सारा चीज यही है, इसीलिए थोड़ा सा धैर्य रखिए, बस समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है ना। कौन सा लेसन, चलिए लेसन को समझिए, और ये एग्जाम में पूछा जाएगा, उस पर ध्यान दीजिए कि क्वेश्चन कहाँ से आना है। हर चैप्टर इंटरेस्टिंग नहीं होगा। तो ये अंग्रेजी हिंदी शब्दकोश जो इनके पिताजी है मनु, और ऐसे ही पूरा कहानी है, थोड़ा सा धैर्य रखना है। अब कैसे क्वेश्चन आएगा, कैसे निकलेगा, वो मैं आपको बता दूँगी। मेरी तबीयत नहीं खराब है। चलिए, बलबूते अंग्रेज़ी हिंदी शब्दकोश के अधूरे काम को आगे बढ़ाना शुरू किया, जो अपनी तरह का पहला अकेला शब्दकोश था। याद रखिएगा, पहला अकेला शब्दकोश। इसने क्या किया, यश और प्रतिष्ठा बहुत दिया। इनके पिताजी जो लिखे अंग्रेज़ी हिंदी शब्दकोश, इसने यश भी बहुत ज़्यादा दिया, इसने प्रतिष्ठा भी बहुत ज़्यादा दी, पर अर्थ नहीं है और शायद गिरती आर्थिक स्थिति नहीं उनके व्यक्तित्व के सारे सकारात्मक पहलुओं को निचोड़ना शुरू कर दिया। देखिए, लिखा इस तरीके से गया है कि आप इसको शॉर्ट नहीं बना सकते हैं, शॉर्ट नोट्स इसका तैयार नहीं कर पाएँगे, इसी वजह से मैं इसको फुल नोट्स ही लेकर के आई हूँ। अब आपको अंतर समझ में आ रहा है ना कि जो मैं नोट्स बनाती हूँ उसमें और जो आप लिखी हुई किताबों में चीज़ों पढ़ते हैं, दोनों में कितना अंतर है और कितना इसके पीछे मेहनत लगता है। तो मैंने इसमें भी मेहनत किया है। आधा कहानी लिखने के बाद लास्टली मैं निष्कर्ष पर निकली हूँ कि नहीं, इसको एज it is आपको बताना पड़ेगा कि जो वर्ड्स हैं उसके मीनिंग भी आपको बताने पड़ेंगे। तो इनका जो प्रतिष्ठा तो बहुत दिया हिंदी अंग्रेज़ी शब्दकोश, पर अर्थ नहीं है। मतलब इसका मतलब क्या, मान लीजिए आप प्रतिष्ठा से पेट थोड़ी ना भरता है। मान लीजिए आपका वाहवाही करके आए, आपने बहुत अच्छा शायरी सुना दिया, कोई वाहवाही कर दिया, क्या उससे पेट भर गया? पेट भरने के लिए अनाज चाहिए, अन्न चाहिए, पैसे चाहिए होते हैं। शायद गिरती हुई आर्थिक स्थिति नहीं, उनके व्यक्तित्व के जितने भी सकारात्मक पहलू थे उनको अब निचोड़ना शुरू कर दिया। आप अच्छाई अपना कब तक बना के रख सकते हैं? आप अपने अपने पुराने जर्जर जो हो गए हैं, जो भी आपके अस्तित्व प्रतिष्ठा सम्मान थी, उसको लेकर के, उसको ढो करके कब तक जा सकते हैं? और जो स्थिति होगी, आर्थिक स्थिति दिन प्रतिदिन अगर दयनीय होती जाए तो वो तो आपके सारे सकारात्मक पहलुओं को निचोड़ देती है। निचोड़ती है या नहीं है? अगर आप आज के समय में बेरोजगार हैं तो आप कितना साल तक सहन शक्ति रखेंगे? आपके अच्छाई कब तक पाल के रखिएगा? एक समय आएगा जब आप कोई भी छोटे बड़े काम को करने के लिए मजबूर हो जाइएगा। वो समय आता है और ईश्वर नहीं चाहे, मतलब ईश्वर ना करे कि इस तरीके का कोई दिन किसी को देखना पड़े। इनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी और इनका जो सकारात्मक, इनके व्यक्तित्व का जो सकारात्मक पक्ष था वो निचोड़ना शुरू हो गया। सिकुड़ती आर्थिक स्थिति, यानी कि इनकी जो आर्थिक स्थिति है वो सिकुड़ रही है। इस कारण से अधिक विस्फारित उनका अहं और और अधिक मतलब बहुत ज़्यादा विस्तृत, बहुत ज़्यादा फैला हुआ इनका अहम जो था, गुरूर, घमंड, गुमान। होता है ना कि रस्सी तो जल गई लेकिन बल जो है वो नहीं, रस्सी तो नहीं बोलता है, रस्सी जो जल गई लेकिन ऐंठन नहीं जाता है, उसी जो है उसी चरित, उसी का चरितार्थ हो रहा है कि आर्थिक स्थिति इनकी एकदम दयनीय है लेकिन अहम जो है उसी तरीके से पूरा फैला हुआ है।
उन्हें इस बात तक की अनुमानी, अनुमति नहीं देता है कि वो कम से कम अपने बच्चों को तो अपनी आर्थिक व्यवस्था का भागीदार न बनाए। मान लीजिए कि आप आप पेरेंट्स हो, आप आप एक गार्जियन हो, आपके बच्चे हैं तो आपके पास अहम है कि नहीं, मैं कुछ भी हो जाए, मैं ये काम नहीं करूँगा, मैं वो काम नहीं करूँगा, चाहे आर्थिक स्थिति कितनी भी दयनीय हो जाए, आपका बच्चा क्यों सरवाइव करेगा? और आपके बच्चे की ज़िम्मेदारी आपकी है ना, उसको तो आपको उठाना पड़ेगा। लेखिका कहना है कि इस बात तक की अनुमति नहीं देता था कि वे कम से कम अपने बच्चों को तो आर्थिक व्यवस्था का भागीदार बनाए। अपने पिताजी के बारे में ये लिखती हैं, नवाबी आदतें आदतें उनकी कैसी थी इनके पिताजी की? इनकी आदतें थी नवाबी, नवाब के समान। अधूरी महत्वाकांक्षाएँ, और महत्वाकांक्षाएँ भी मतलब महत्वाकांक्षाएँ तो पहले से पाल के रखे थे वो भी, लेकिन अधूरी महत्वाकांक्षाएँ उनके साथ थी। हमेशा शीर्ष पर रहने के बाद हाशिए पर सरकते चले जाने की यातना क्रोध बनकर हमेशा माँ को कांपती थरथराती रहती थी। ये जो पिताजी जो थे ये हमेशा शीर्ष पर रहते थे, मतलब ऊंचाइयों पर रहे, लेकिन इनके जीवन जो है अब ऊंचाइयों से जो है वो नीचे की तरफ़ गिर रहे हैं। तो लेकिन अहम वही, नवाबी आदतें, चल ढल सब कुछ वही। अब लेकिन स्थिति तो सही नहीं है, आर्थिक स्थिति बहुत कमज़ोर होती जा रही है, तो वो अब सारी चीजें वो क्रोध बन गई। अब वो गुस्सा, अब मान लीजिए वो छोटे छोटे बात पर भी वो बहुत ज्यादा गुस्सा होना शुरू कर देते थे। और ये क्रोध जो था हमेशा किसके ऊपर बरसता था? तो वो अक्सर आप देखेंगे कि अगर पिताजी क्रोध में है तो ये क्रोध किसके ऊपर आता है? तो ये माँ के ऊपर आता था, माँ पे वो बरस जाते थे, क्रोध करते थे। माँ को कप कपा, माँ जो है वो कप कपाती रहती थी, क्रोध जो पिताजी करते थे तो हमेशा डरी रहती थी, सहमी रहती थी इनकी माँ, और पूरे भय में रहती थी इनकी मम्मी। अपनों के हाथों विश्वासघात की जाने कैसी गहरी चोटें होंगी वे जिन्होंने आँख मूंद कर सबका विश्वास करने का सबका विश्वास करने वाले पिता को बाद के दिनों में इतना शकी बना दिया था कि जब तक हम लोग उसके चपेट में आते रहते थे। इनके पिताजी जो थे अपनों के हाथों विश्वासघात उनके पास हुआ था, उनके अपने जो थे उनके साथ विश्वासघात कर दिए थे और आँखें मूंद करके सब पर ये विश्वास कर लेते थे इनके पिताजी। आने वाले समय में इनके पिताजी जो थे ये काफी शक्की हो गए। मान लीजिए कि आप अगर बहुत जल्दी किसी के ऊपर विश्वास करने लगते हैं और आपको बहुत बड़ा धोखा लगता है, बहुत धोखा मिलता है, तो आप कैसे हो जाते हैं आगे चल करके? आप बहुत ज्यादा आप शकी हो जाते हैं। लोग बोलते हैं ना कि दूध का जला छाछ भी फूक फूक के पीता है, तो ये वही घटना है कि अब ये जो थे अब हर बात में ही शक करने, पहले तो इतनी जल्दी विश्वास कर लेते थे, लेकिन इनको बहुत विश्वासघात हुआ जिस कारण से इनकी आर्थिक स्थिति बहुत खराब हो गई। अब ये हर किसी पे शक करते थे, इनका अब ऐसा स्थिति हो गया था, क्रोधी हो गए थे, सब पे शक करना शुरू कर दिए थे। ये मन्नू भंडारी अपने पिताजी के बारे में बता रही हैं।
आप, आप चलिए, क्या बोल रहे हो? मैंने एक बार आप चलिए साइलेंट जी आप पढ़े हैं ना, मेरे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो पहले कभी नहीं पढ़े हैं। अब ये चीज आपने देखा, फिर ये है कि पर या पितृ गाथा में इसलिए नहीं गा रही कि मुझे उनका गौरव गान करना है। अपने मन्नू भंडारी जी कहती हैं, देखिए दोस्तों मुझे ये चैप्टर कंप्लीट कराना है और बहुत अच्छे तरीके से कराना है, मुझे कराने दीजिए। जिस दिन शॉर्ट में बताऊंगी, पहला दिन तो मैं डिटेल में बताती हूँ ना, जिस दिन शॉर्ट में बताऊंगी उस दिन शॉर्ट में पढ़ लीजिएगा। ये मन्नू भंडारी का कहना है कि ये पितृ गाथा इसलिए नहीं बता रही हैं कि उनका गौरव गान इनको करना है, उनके गौरव के बारे में बताना है, इसलिए वो इतना कुछ नहीं कह रही हैं, बल्कि मैं तो यह देखना चाहती हूँ कि उनके व्यक्तित्व का कौन सा खूबी और खामियां मेरे व्यक्तित्व के ताने बाने में गुथी हुई हैं, या कि अनजाने अनचाहे किए उनके व्यवहार ने मेरे भीतर उन ग्रंथियों को जन्म दे दिया है। कहने का मतलब है कि अगर, अगर मैं एक लड़की हूँ और मेरे जो पिताजी हैं उनके कोई ना कोई गुण मेरे अंदर आए होंगे, आपके पिताजी या माताजी का गुण आपके अंदर आया होगा, तो ये, ये जानना चाहती हैं कि मेरे पिताजी का कौन सा गुण जो है वो हमारे अंदर आया हुआ है। मन्नू भंडारी जी कहना चाह रही हैं, इसीलिए वो अपने पिताजी के बारे में इतना डिटेल जो है ये सारा चीज यहाँ लिख रही हैं। ये जानना चाह रही हैं कि इनके व्यक्तित्व के ताना बाना में इनके पिताजी का कौन सा जो चरित्र है या चेहरा है या गुण है वो जो गुथा हुआ है इनके जीवन में। मैं काली हूँ, यानी कि ये जो है मन्नू भंडारी का कहना है कि मैं काली हूँ, उनका रंग जो था वो काला था। अपने जीवन के परिचय बता रही है ना, मैं काली हूँ। बचपन में दुबली पुतली और पतली और मरियल थी। जो मन्नू भंडारी थी जब वो छोटी थी तो बहुत दुबली पतली और बहुत मरियल थी और काली थी। ये अपने बारे में बता रही हैं कि छोटे में वो कैसी थी। गोरा रंग पिताजी की कमजोरी थी और जो इनके पिताजी थे उनको गोरा रंग पसंद था। मेरे घर में भी एक ऐसे, मैंने मेरे घर में भी है एक व्यक्ति जो उनको गोरा रंग बहुत पसंद है, तो अगर वो उसी बच्चों को भी बहुत ज्यादा खिलाते हैं, दुलार करते हैं, प्यार करते हैं, जिसका रंग गोरा है। जिसका रंग काला हो उसको जो एकदम नेग्लेक्ट कर देते हैं, उसको साइड कर देते हैं। ऐसे बहुत सारे घर में ऐसे लोग होंगे जो इस तरीके का रंग भेद करते हैं। ये बात आपको भी पता होगा अच्छे से, आए दिन आप अपने परिवार में भी इस चीज को देखते होंगे। उसी तरीके से ये जो मन्नू भंडारी के जो पिताजी थे इनको गोरा रंग बहुत पसंद था, लेकिन मन्नू भंडारी का रंग कैसा था तो ये काले रंग की थी, दुबली पतली थी और एकदम मरियल टाइप की थी, मतलब लगता था कि कोई बीमारी इनको हुआ।
इनका जो कमजोरी था इनके पिताजी का गोरा रंग, बचपन में मुझसे दो साल बड़ी, मतलब मन्नू भंडारी से दो साल बड़ी इनकी एक और बहन थी, खूब गोरी थी वो। दो साल बड़ी बहन जो थी वो उनका रंग बहुत ज्यादा गोरा था, स्वस्थ थी, बहुत अच्छी थी, स्वस्थ थी और बहुत हंसमुख बहन थी। बहन का नाम था सुशीला। तो मन्नू भंडारी की बहन का क्या नाम था? सुशीला। इसका रंग कैसा था? तो गोरा, स्वस्थ थी और बहुत हंसमुख थी। हर बात में तुलना और फिर उसकी प्रशंसा ने ही क्या मेरे भीतर ऐसे गहरे हीन भावना ग्रंथि को पैदा नहीं कर दी थी कि नाम, सम्मान और प्रतिष्ठा पाने के बावजूद आज तक मैं उससे उबर नहीं पाई हूँ। मन्नू भंडारी का ऐसा कहना है। तो मन्नू भंडारी का ऐसा कहना है कि ये जो हम, मैं बचपन में काली थी और बहुत दुबली पतली मरियल सी थी, लेकिन मेरी जो बहन थी सुशीला वो बहुत गोरी थी और बहुत हंसमुख थी और वो उसको मेरे पिताजी जो थे हमेशा तुलना करते रहते थे, देखो उस वो उसको देखो, खुद को देखो। और इस तुलना की वजह से आज के समय में मन्नू भंडारी इतनी बड़ी लेखिका हैं, उन्होंने जीवन की कई ऊंचाइयों को उन्होंने पार किया है और एक प्रतिष्ठित सम्मानित व्यक्तित्व की वो धनी है मन्नू भंडारी। फिर भी उनके मन में कहीं ना कहीं हीन भावना जो है वो पैदा हो गया, जिससे कि वो आज तक वो उभर नहीं पाई हैं। आज भी उनके अंदर कहीं ना कहीं वो खटास है। आज भी परिचय करवाते समय जब कोई कुछ विशेषता लगा करके मेरी लेखकीय उपलब्धियों का जिक्र करने लगता है, जैसे कि अगर मैं नहीं, मैं ही मन्नू भंडारी के बारे में बोल रही हूँ कि कितने ऊंचाइयों पर इन्होंने पहुंचा और इनका विशेषता कुछ लगाते हुए मैं इनके बारे में चर्चा कर रही हूँ, तो मैं संकोच में सिमट ही नहीं जाती, संकोच होता है इनको, बल्कि गढ़ने गढ़ने को हो जाती हूँ, लगता है कि कहीं दब जाऊं। इनको बहुत संकोच होता है आज के समय भी। तो बचपन की जो घटनाएं घटी होती है ना, उसका प्रभाव मानसिक रूप से किस तरीके से पड़ता है, उस चीज को आप यहाँ पर कहानियों में देख रहे हैं, जो मन्नू भंडारी ने अपने लेखन में ये चीज कह के आपको बताया है कि वो वो समय जो था जिस समय हीन भावना से मैं ग्रस्त हो गई कि मैं काली हूँ, मैं दुबली पतली हूँ, मैं मरियल हूँ और मेरी बहन जो इतनी खूबसूरत है, स्वस्थ है, और आज भी उनके अंदर हीन भावना जो है वो ग्रस्त हो गया है। शायद अचेतन की किसी परत के नीचे दबी इस हीन भावना के चलते मैं अपने किसी की उपलब्धि पर भरोसा नहीं कर पाती। अगर इनको उपलब्धि कोई मिलती है ना, तो भी इनको भरोसा नहीं होता है कि अरे ये ऐसा मैंने कर दिया, क्योंकि ये इतना हीन भरे जीवन को अपने देखा है, अपने जीवन परिचय ना तो इनको ऐसा लग रहा है कि ऐसी हीनता भरी जीवन को मैंने देखा है और एक ऐसा परिवार में ये पली बढ़ रही है, देख लीजिए कि कैसे इनका सोच जो है किस तरीके से डेवलप। आज भी अगर इनका कोई बड़ाई कर देता है तो इनको लग, संकोच होता है, ऐसा लगता है कि नहीं नहीं ये झूठ सुन रही हूँ, ये सच नहीं है, ऐसा मैं नहीं कर पा रही हूँ, ऐसा कुछ होता है इनको। उनकी उपलब्धि पर इनको खुद ही भरोसा नहीं होता है। सब कुछ मुझे तुक्का लगता है, लगता है कि वो गलती से हो गया होगा। जैसे कि अब देखिए, जैसे आप मेरे जीवन में भी इस चीज को आप ले सकते हैं, मेरे लाइफ में मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं पढ़ा पाऊंगी और मैं पढ़ा लेती हूँ। और मैंने बोर्ड के सामने मैं पहली बार जब आई तो मुझे कुछ भी नहीं लगता था मैं क्या पढ़ाऊँ आप लोग को। लेकिन जैसे जैसे मैं पढ़ाते गई, अपने जीवन के बारे में भी मुझे पता चलते जा रहा है आप लोग की तरीके से, तो कि हाँ मैं ऐसा कर सकती हूँ, मैं ये भी कर सकती हूँ। लेकिन चूंकि मैं अब मतलब एक एग्जाम्पल दे रही हूँ कि मैंने इतना हीन भावना से ग्रस्त हूँ मेरे अपने जीवन में कि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये तुक्का लग गया, मैं ऐसा था नहीं, ये तुक्का लग गया मेरे से, जिससे कि मुझे मेरी इतनी तारीफ हो रही है, मेरे या मेरी इतनी बड़ाई हो रही है, या मेरे लिए, मेरे लिए लोग अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं। इनको भी ऐसा लग रहा था कि ऐसा तुक्का लग गया है। पिताजी के जिस शकी स्वभाव पर मैं कभी कभी भन्ना जाती, चूंकि शकी थे, और शकी क्यों थे, क्योंकि इनके साथ बहुत ज्यादा विश्वासघात हुआ था, तो अब एकदम शकी हो गए, एकदम शक करने लगे थे। क्योंकि इनकी बेटी थी मन्नू भंडारी, उसके ऊपर भी इतना ज्यादा शक करते थे, ये हमेशा भन भना जाती थी ना, गुस्सा हो जाती थी, एकदम क्रोध में आ जाती है। आज एक एक अपने खंडित विश्वासों की व्यथा के नीचे मुझे उनके शकी स्वभाव की झलक ही दिखाई देती है। और जो खंडित विश्वास, यानी कि जो इनके विश्वास, जो टूटा हुआ जो विश्वास है, विश्वास इनका खुद पर से खुद का विश्वास टूट गया है। तो आज एकाएक अपने खंडित विश्वास की व्यथा, मतलब कि ये जो टूटा हुआ जो विश्वास है, इसका जो दुख दर्द है, उसके नीचे उनका यही शकी स्वभाव का झलक मुझे दिखाई दे रहा है। क्योंकि इनके पिताजी के व्यवहार का या इनके पिताजी के सोच का इनके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा है, आप ये देख रहे हैं इस कहानी के माध्यम से। तो ये शकी स्वभाव जो इनके पिताजी का था, वो इनके खंडित विश्वास के नीचे दबा हुआ आप इसको देख पा रहे हैं। इसी के वजह से कितना शक करते थे। अब ये बच्चा पे विश्वास करना होता है ना, मान लीजिए एक बच्चा है, आगे बढ़ रहा है और वो अच्छा कुछ कर रहा है, बहुत अच्छा में आप तुलना करना शुरू कर दीजिएगा तो शायद वहां तक बच्चा ना पहुंच पाए। लेकिन जब वो कुछ अच्छा काम कर रहा होता है, थोड़ा भी आगे बढ़ रहा होता है, आपको सराहना करनी चाहिए, उसकी तारीफ करनी चाहिए, ताकि वो और आगे बढ़ने की उसको प्रेरणा मिले। आप हमेशा उसको दुत्कारते रहेंगे, हमेशा उसको शक की नजर से, तुमसे कुछ नहीं होगा, तुम कुछ नहीं कर सकते हो, तो उसका भी विश्वास टूट जाता है। उसी तरीके से मन्नू भंडारी का भी विश्वास जो था वो टूट गया था और उनको सिर्फ ये नजर आ रहा था कि मेरे पिताजी के शकी स्वभाव की वजह से मेरा विश्वास जो है वो खंडित हुआ है। एक लड़की जो है अपने जीवन के बारे में बता रही है, मन्नू भंडारी अपनी किशोरावस्था के जीवन के बारे में वर्णन कर रही है।
झलक दिखाई देती है। बहुत अपनों के हाथों विश्वासघात की गहरी व्यथा से उपजा शक। तो इनके जो मैंने आप पहले वाले लाइन में बताया, इनके, इनके पिताजी के साथ बहुत ज्यादा विश्वासघात हुआ था, उसी से ये शक पैदा हुआ था और वो मेरे जीवन में आ गया। और मेरे जीवन में इस तरीके से हुआ कि मेरा अपना ही जो जीवन का विश्वास था वही खंडित हो गया। मुझे अपनी ही पर विश्वास नहीं हो पाता, मुझे लगता है सब जो कर रही हूँ अच्छा भी काम वो एक तुक्का लग जा रहा है। होश संभालने के बाद से ही जिन माता पिताजी से किसी न किसी बात पर हमेशा मेरी टक्कर ही चलती रही, वे तो न जाने कितने रूपों में मुझमें है। मतलब ये जो जब से मन्नू भंडारी होश संभाली है, उनका और उनके पिताजी के बीच में हमेशा नोक झोंक नोक झोंक होते रहा है। लेकिन उनके इसको ये अब समझ में आ रहा है मन्नू भंडारी को कितने रूप में मेरे पिताजी मेरे अंदर है। आपने एक रूप देखा वो शक वाली, तो मेरा खंडित विश्वास उस शक से प्रभावित है। और ऐसा न जाने कितना रूप पिताजी का मेरे अंदर मेरे अंदर घर करा हुआ है। कहीं कुंठाओं के रूप में वो घर कर गया है मेरे अंदर, अपने इनके पिताजी का जो स्वभाव है मेरे अंदर भी कुंठा के रूप में वो प्रवेश कर चुका है। कहीं प्रतिक्रिया के रूप में, और कहीं वो प्र, वो कुछ बोलते हैं मैं कुछ बोलती हूँ उस रूप में भी, और कहीं प्रतिछाया के रूप में, और कुछ दिखती भी हूँ वैसे ही प्रतिछाया के रूप में। केवल बाहरी भिन्नता के आधार पर अपनी परंपरा और पीढ़ियों को नकारने वाले को क्या सचमुच इस बात का बिल्कुल एहसास नहीं होता है कि उनका आसन्न अतीत किस कदर उनके भीतर जड़ जमाए रहता है? समय का प्रवाह भले ही हमें दूसरी दिशा में बहा कर ले जाए, ये जो समय है भले हमको किसी दूसरी दिशा में लेकर के जाए, स्थितियों का दबाव भले ही हमारा रूप बदल दे, जो हमारी परिस्थितियां हैं वो परिस्थिति भले हमारा रूप बदल दे, समय का दिशा हमें भले किसी दिशा में लेकर के जा रहा हो, हमें पूरी तरह से उससे मुक्त तो नहीं कर सकते हैं और पूरी तरह से हम उससे छुटकारा नहीं पा सकते हैं। आप उनके गिरफ्त में रहते ही हैं। पिता के ठीक विपरीत, अब देखिए इनकी माता का, अब तक आपने पिताजी के बारे में जाना है, चलिए पिता के ठीक विपरीत था कि हमारी बेपढ़ी लिखी माँ कौन थी? तो जैसे पिताजी का आपने स्वभाव जाना, बहुत क्रोधी, बहुत शक्की स्वभाव के और बहुत अहम वाले, और उसी को ढोए जा रहे हैं। उनको ये सोचना चाहिए कि घर में बाल बच्चा भी है, वो भी कुछ खाएगा, उसका जीवन भी कुछ जीवन है। और हमेशा इनके बीच में माता पिता, माता ये पिता और बेटी के बीच में हमेशा नोक झोंक चलते रहना। और पिता के ठीक विपरीत हमारी बेपढ़ी लिखी माँ, माता जो है वो पढ़ी लिखी नहीं है।
धरती से कुछ ज़्यादा ही धैर्य, धरती के पास जितना धैर्य है ना, धरती के पास धैर्य है ना, धरती माता के पास जितना धैर्य है, उससे भी कहीं ज़्यादा धैर्य इनकी माता जी के पास था। वो लिखती हैं ऐसा। उससे भी ज़्यादा धैर्य किसके पास है? इनके माता जी के पास है। उससे भी ज़्यादा सहन शक्ति है। आप बोलते हैं ना कि धरती के पास कितनी सहन शक्ति है। आप हल से उसको जोतते हैं, उसका नींव खोदते हैं, बिल्डिंग बनाते हैं, कितना कुछ आप इस पृथ्वी पे करते हैं, कितना सहन शक्ति है धरती के पास। उससे भी ज़्यादा सहन शक्ति इनकी माता जी के पास है। पिताजी की हर जादती को अपने प्राप्य और बच्चों की हर उचित अनुचित फरमाइश और जिद को अपना फ़र्ज़ समझ के बहुत ही सहज भाव से स्वीकार करती थी। जो इनकी माता जी हैं, वो पिताजी का हर बात, हर मनमाना बात, हर क्रोध को सह लेती थी, हर बात मानती थी, उनके पिताजी का हर जिद मानती थी और बच्चों का उचित अनुचित हर एक जो है फरमाइश, अभी ये बना दो, अभी वो बना दो, ये खाना है, वो खाना है, हर एक उचित और अनुचित फरमाइश, हर जिद को ये इनकी माता जी जो थी वो फ़र्ज़ समझती थी कि ये मेरा फ़र्ज़ है। खाना बना के बच्चों को खिलाना, उनके कपड़े साफ़ करना, उनके स्कूल के लिए तैयार करना, उनके जूते पॉलिश करना, हर एक काम माता जो है वो अपना फ़र्ज़ समझ के करती है। इसी तरीके से ये अपना फ़र्ज़ समझ के बहुत सहज तरीके से ये करती थी। उन्होंने ज़िंदगी भर अपने लिए कुछ नहीं मांगा। जो माता जी हैं वो अपने लिए कुछ नहीं, ज़िंदगी किसके लिए जीत रही हैं? अपने बच्चों के लिए, अपने पति के लिए। उन्होंने ज़िंदगी भर अपने लिए कुछ नहीं मांगा, कुछ नहीं चाहा, केवल दिया ही दिया है। ऐसा नहीं है कि वो उसके बदले में आपसे कुछ उम्मीद करती हैं, कुछ आप दो शब्द प्रेम के बोल दीजिए या फिर आपसे कुछ पैसे का डिमांड करती है, कुछ नहीं। वो उन्होंने दिया तो हमेशा दिया ही, कुछ फरमाइश, कुछ अपने लिए कुछ नहीं मांगा। हम भाई बहनों का सारा लगाव, जितनी ये मनु भंडारी जो थी, इनकी ये और भी भाई बहन थे, आगे आपको जानेंगे कितने भाई थे कितनी बहन थी। ये मनु भंडारी और इनके भाई बहन सबका जो लगाव था वो किसके साथ था? तो माँ के साथ था। मम्मी से इनको बहुत ज्यादा लगाव था। पिता के लगाव से ज्यादा इनका लगाव किसके साथ था? तो ये माता के साथ इनका लगाव ज्यादा था। लेकिन निहायत असहाय, मजबूरी में लिपटा इनका ये त्याग कभी मेरा आदर्श नहीं बन सका। ये क्या थी? असहाय थी। माता क्या थी? असहाय, मजबूर। तो ये ये सब इनकी खूबी थी। त्याग, त्याग की देवी इनकी माता जी।
ये मनु भंडारी का जीवन का आदर्श नहीं बन सका। ऐसा नहीं था कि मनु भंडारी भी अपनी माताजी से ये सारे गुण ली हों। इनके अंदर भले पिताजी से कितना भी नोक झोंक चल रहा हो, लेकिन असर इनके पिताजी का ही हो रहा है। माताजी इतनी सहन शक्ति, इतनी त्याग की देवी, इतना असहाय, इतनी मजबूर, मनु भंडारी का परिचय वो नहीं है। देखिए, आदर्श नहीं बन सकी और ना उनका त्याग, ना उनकी सहिष्णुता ये इनके अंदर नहीं आया। खैर जो भी हो, अब यह पैतृक पुराण समाप्त कर अपने पर लौटती हूँ। अब उनका था, मनु भंडारी का कहना था, वो जान गई, आप भी पढ़ रहे हो, अब चाहे जो भी हो छोड़ो, अब इस पैतृक पुराण को छोड़िए, अब हम अपने आप पर लौटते हैं, अब अपने जीवन के बारे में कुछ आपको बताते हैं। तो ये परिचय मनु भंडारी के पिता और माता जी का था, जिनके जीवन के बारे में बहुत धैर्यपूर्वक और बहुत ही आसान तरीके से आपने इनको कथा, इनकी कथा को सुना। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, अगले भाग में आते हैं। अगले भाग में अब जानिए कि पांच भाई बहन में सबसे छोटी मैं, यानी कि मनु भंडारी कितने भाई बहन थे? तो ये पांच भाई बहन थे, तीन चार पांच, पांच भाई बहन में सबसे छोटी कौन थी? तो ये मनु भंडारी थी, ये सबसे छोटी यही थी मनु भंडारी। फिर अब क्या है, सबसे बड़ी बहन की शादी के समय में मन मैं शायद कितने साल की थी? तो शायद सात साल की थी जब इनकी बड़ी बहन का शादी हुआ, यानी कि सबसे बड़ी कौन थी? तो इनकी बहन। सबसे छोटी कौन थी? तो मनु भंडारी खुद। जब इनकी बड़ी बहन का शादी हुआ उस समय मनु भंडारी सात साल की थी। और ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि मनु भंडारी की सबसे बड़ी बहन की शादी के समय में मनु भंडारी का उम्र कितना था? तो वो सात साल की थी, सात साल की, देखिए यहाँ लिखा हुआ है। उसकी एक धुंधली सी याद मेरे मन में है, जब वो शादी हो रही थी अपनी सिस्टर की, बड़ी बहन की, तो एक धुंधला सा याद मनु भंडारी को याद आता है, कुछ बातें याद आती हैं। लेकिन अपने से दो साल बड़ी बहन सुशीला और मैंने घर के बड़े से आंगन में बचपन के सारे खेल खेले, जैसे कि सतोलिया, लंगड़ी टांग, पकड़म पकड़ाई, काली टीलो, तो कमरों में गुड्डे गुड़िया का ब्याह भी रचाए पास पड़ोस की सहेलियों के साथ। यानी कि जो मनु भंडारी है, इनकी जो दो साल बड़ी बहन जिसका नाम था सुशीला, बड़ी बहन की शादी के समय वो सात साल की थी, थोड़ा सा धुंधला धुंधला कुछ याद था इनको। लेकिन जब इनकी जो दो साल बड़ी बहन थी जिसका नाम था सुशीला, जिसके बारे में आपने पिछले भाग में भी पढ़ा है कि बहुत गोरी थी, बहुत स्वस्थ थी, और पिताजी हमेशा मनु भंडारी का तुलना सुशीला से किया करते थे। तो सुशीला के साथ खेलते हुए ये बड़ी हुई, एक ही आंगन में ये खेलती थी, अलग अलग तरह का खेल होता था। कौन सा खेल था? सतोलिया, लंगड़ी टांग, पकड़म पकड़ाई, काली टीलो, ये सब कुछ समय में कुछ खेल हुआ करते थे, वो खेल ये खेला करती थी। और गुड्डे गुड़िया का घर में गुड्डा गुड़िया का भी खेल क्या करती थी, उनका शादी रचाया करती थी और आस पड़ोस की सहेलियां जो है उसमें भाग लेती थी। तो ऐसे भी खेल अपनी बहन के साथ ये खेली हैं।
यूँ खेलने को हमने भाइयों के साथ गुल्ली डंडा भी खेला है। ये ऐसा नहीं था कि केवल सुशीला के साथ इन्होंने खेला है। तो ये भाई अपने इनके जो भाई थे उनके साथ भी इन्होंने गुल्ली डंडा खेला हुआ है और पतंग भी उड़ाए हुए अपने भाइयों के साथ। कांच पीस करके माजा सूतने का काम भी किया है। कांच को इन्होंने पीसा और उस माजा को जो ये धागा जो होता है पतंग का, उसका भी इन्होंने उस पर भी उसमें लगाया, सूतने का काम किया। लेकिन उनकी गतिविधियों का दायरा घर के बाहर ही अधिक रहता था और हमारी सीमा थी घर। लेकिन चूंकि लड़के हैं और लड़के जो हैं, देखिए लड़का लड़की में जो अंतर है वो दिखाया जा रहा है। लड़के जो हैं ये खेल रहे हैं कौन सा खेल, गुल्ली डंडा, पतंग उड़ा रहे हैं। लेकिन ज्यादातर ये जो खेल है पतंग उड़ाने वाला या गुल्ली डंडा खेलने वाला, तो ये ये गुल्ली डंडा हो गया, ये पतंग हो गई, पतंग उड़ाने वाली जो खेल हो गई, ये अक्सर कहाँ होता है, तो घर से बाहर होता है, होता है ना। लेकिन मन्नू भंडारी जो है ये कौन, ये लड़की है और ये लड़की होने के कारण ये ज्यादातर ये खेल कहाँ खेल रही है, तो ये घर में, घर के अंदर, ये ये इनका दायरा था। ये ज्यादा ऐसे ही खेल खेलेंगे जो घर के बाहर होगा। मनु भंडारी जो है लड़की है, ये ऐसे ही खेल खेलेंगी जो घर के अंदर होगा। तो ये चीज था। तो और हमारी सीमा थी घर। हाँ, इतना जरूर था कि उस जमाने में घर की दीवारें घर तक ही समाप्त नहीं हो जाती थी। जैसे आज के समय में जो है घर की दीवारें घर ही तक समाप्त हो जाती, छोटे छोटे घर होते हैं। हाँ, उस जमाने में थोड़ा सा एरिया बड़ा हुआ करता था, बल्कि पूरे मोहल्ले तक फैली रहती थी। घर की दो जो दीवारें होती थी पूरे मोहल्ले तक फैली होती थी और किसी भी घर में जाने पर कोई पाबंदी नहीं होती थी। ऐसा नहीं है कि आप उस वहां नहीं जाना, उधर नहीं जाना, उधर नहीं जाना है, वैसी कोई पाबंदी उस समय नहीं होती थी। बल्कि कुछ घर तो परिवार का हिस्सा ही था। कुछ घर जो थे वो क्या किसके हिस्से थे, परिवार के। आज तो मुझे बड़ी शिद्दत के साथ यह महसूस होता है कि अपनी जिंदगी खुद जीने के इस आधुनिक दबाव ने महानगरों के फ्लैट में रहने वालों को हमारे इस परंपरागत पड़ोस कल्चर से विच्छिन्न करके हमें कितना संकुचित कर दिया है। तो मनु भंडारी का कहना है कि उस समय में बहुत, अभी आज के समय में इसको बहुत इस चीज को फील होता है कि हम लोगों का जीवन कितना सिकुड़ गया, कितना संकुचित हो गया है। हम लोग एक फ्लैट में आकर के उसी में सिमट गए हैं। ये जो पड़ोसी वाला कल्चर है, ये पड़ोस वाला कल्चर, ये विच्छिन्न हो गया, ये टूट फूट गया, ये खत्म हो गया है। अब हम लोग फ्लैट की लाइफ में आ गए। आप लोग भी रहते होंगे अगर फ्लैट में, तो वहाँ की लाइफ के बारे में पता होगा कि एक फ्लैट में रह रहे हैं, दूसरे फ्लैट के बारे में आसपास में करें, किसी को किसी की जानकारी नहीं होती है। बगल वाले घर में कौन रह रहा है किसी को जानकारी नहीं है। लेकिन जब आप इस तरीके के घर में रह रहे हैं जहाँ मोहल्ले वाला घर है, तो मोहल्ले में आस पड़ोस के लोगों के बारे में सबको जानकारी होती है। पड़ोसी वाला कल्चर होता है। आपको किसी चीज़ की जरूरत है तो आप हमारे वहाँ मांगने आ गए, मुझे किसी चीज़ की जरूरत है हम आपके वहाँ मांगने चले गए, एक दूसरे की जरूरत भी पूरा होते गए। तो ये जो है ये संकुचित और असहाय और असुरक्षित बना दिया ये फ्लैट वाला कल्चर। मेरी कम से कम एक दर्जन आरंभिक कहानियां, यानी कि मन्नू भंडारी की एक दर्जन मतलब बारह से भी अधिक आरंभिक शुरुआती कहानी पात्र जो है इसी मोहल्ले के हैं, इसी मोहल्ले के पात्र को ये लेती हैं और उनके बारे में लिखती हैं। जहां मैंने अपनी किशोरावस्था गुजारा, अपनी युवा अवस्था, किशोरावस्था को गुजार करके युवा अवस्था का आरंभ किया था, वहीं से उन्होंने पात्र को लिया और एक दो को छोड़ करके उनमें से कोई भी पात्र मेरे परिवार का नहीं है। कुछ ही ऐसे पात्र हैं जो मेरे परिवार के हैं, बाकी सभी परि, मेरे परिवार के पात्र नहीं है। बस इनको देखते सुनते इनके बीच में ही बड़ी हुई थी, लेकिन इनकी छाप मेरे मन पर इतनी गहरी थी कि इस बात का एहसास तो मुझे कहानियां लिखते समय हुआ। यानी कि कुछ के साथ ही वो पली बढ़ी बड़ी हुई और बस और के बारे में केवल इन्होंने सुना, लेकिन छाप इतना ज्यादा गहरा था कि जब ये कहानी लिखने बैठी तो इनको सब कुछ याद था कि हाँ वो पात्र जो है वो किस तरीके का सोच रखता था, वो कैसे जिंदगी जीता था, वो कैसे क्या करता था, वो इतना ज्यादा गहरा छाप इनके ऊपर पड़ा हुआ था। इतने वर्षों के अंतराल में भी उनकी भाव भंगिमाएं, उनकी भाषा किसी की भी तरीके से धुंधली नहीं हुई थी, ताकि जब लेखन करने ये बैठती थी तो सारी चीजें बहुत सिलसिलेवार तरीके से वो लिख देती थी और बिना किसी विशेष प्रयास के बहुत ही सहज, बहुत ज्यादा तरीके, मतलब इनको ये नहीं होता था, बहुत दिमाग नहीं लगाना पड़ता है, बहुत दिमाग पे जोर नहीं डालना पड़ता था, बहुत ज्यादा याद नहीं करनी पड़ती थी, बहुत सहज भाव से ये उतरते चले गए थे कहानी के रूप में। उसी समय के दो साहब अपने व्यक्तित्व की अभिव्यक्ति के लिए अनुकूल परिस्थितियां पाते हैं। महाभोज, इनकी लिख लेखन है महाभोज, आपको मैंने बताया था पिछले अभी इन, इन, उनकी रचना है महाभोज में। इतने वर्षों बाद कैसे एकाएक जीवित हो उठे, वह मेरे अपने लिए भी आश्चर्य का विषय था और एक सुखद आश्चर्य का, मतलब ये जो है कि दो साहब अपने व्यक्तित्व की अभिव्यक्ति के लिए अनुकूल परिस्थितियां पाते हैं। दो साहब मतलब इनके जीवन के ऐसे दो परिचय जो हैं वो जैसी ही परिस्थितियां अनुकूल हुई और जब इन्होंने लिखना शुरू किया उनके बारे में, बस इन्होंने कौन सी कहानी लिख दी तो ये था महाभोज। और अचानक वो सब कुछ उन्होंने उनके बारे में लिख डाला। ये इनके जीवन के लिए बहुत ही आश्चर्य का विषय था और बहुत सुखद क्षण भी था। अब ये बताइए कि इसको मैं शॉर्ट करके कैसे लेकर के आती है, पूरा पढ़ना आपके लिए जरूरी है, कहानी बड़ी है। उस समय तक हमारे परिवार में लड़की के विवाह के लिए अनिवार्य योग्यता थी, उम्र कितना होना चाहिए, सोलह वर्ष, और शिक्षा कितनी होनी चाहिए, मैट्रिक। जैसे अभी की अनिवार्य योग्यता क्या है, लड़की की उम्र होनी चाहिए अठारह वर्ष, और अनिवार्य योग्यता तो ग्रेजुएट होनी ही चाहिए, लड़की अगर ग्रेजुएट है मिनिमम अठारह साल होना चाहिए, और मैक्सिमम तो कितना भी हो, लेकिन मिनिमम 18 साल तो है शादी का उम्र, और ग्रेजुएशन होना चाहिए। आज के समय में लड़की ग्रेजुएट होनी चाहिए। 16 वर्ष उस समय में था और शिक्षा होनी चाहिए। लड़की अगर मैट्रिक की है और 16 वर्ष की है तो यानी कि उसका विवाह हो सकता है। ये मन्नू भंडारी जी के अपने जीवन के बारे में बता रहे हैं। सन चौवालीस, कौन सा? उन्नीस सौ चौवालीस। इस समय में सुशीला ने यह योग्यता प्राप्त कर ली। जो इनकी बड़ी बहन थी सुशीला, वो 16 साल की हो गई और उन्होंने मैट्रिक जो था वो पास कर लिया, यानी कि वो इस योग्यता में आ गई और वर्ष था उन्नीस सौ चौवालीस। शादी करके कोलकाता चली गई और सुशीला का विवाह जो इनकी छोटी बड़ी बहन, छोटी बहन, बड़ी बहन है दो साल बड़ी, इनका विवाह कहाँ हो गया? कोलकाता में हो गया। दोनों बड़े भाई, पाँच भाई बहन थे ना, तो तीन बहनें और दो भाई, एक तो खुद मन्नू भंडारी, एक इससे बड़ी सुशीला और एक सबसे बड़ी दीदी, और इनके दो भाई भी हुआ करते थे। तो दोनों बड़े भाई भी आगे की पढ़ाई के लिए कहाँ चले गए? तो चले गए बाहर। तो बड़ी बहन का तो शादी जब ये सात साल की थी तभी हो गया। सुशीला की शादी अभी अभी चौदह साल की थी तब इनका बड़ी बहन सुशीला का शादी हो गया और दोनों भाई चले गए कहाँ पढ़ने के लिए? बाहर पढ़ने के लिए चले गए। और अब जैसे ही इन लोगों का छत्र छाया हटा, अब सब भाई बहन भाई तो बाहर, अकेले घर में कौन बचा? मन्नू भंडारी। तो सबकी छत्र छाया हटते ही पहली बार मुझे नए सिरे से अपने वजूद का एहसास हुआ। अब घर में बची मन्नू भंडारी, अब इनको पहली बार एहसास हुआ कि हम कौन हैं। मन्नू भंडारी को अपने वजूद का एहसास हुआ। पिताजी का ध्यान भी पहली बार अपनी बेटी पर आया, केंद्रित हुआ। मतलब पहली बार अब मन्नू भंडारी को बहुत ज्यादा ऑब्जर्व करना शुरू किए, क्योंकि उनकी लाइबिलिटी भी बहुत ही, सुशीला की शादी करनी थी बड़ी बहन की, और दोनों भाइयों को बाहर पढ़ने, जब ये सब चले गए मन्नू भंडारी अकेले बचे। अब इनका पिताजी का फोकस जो था वो मन्नू भंडारी पर आया। लड़कियों को जिस उम्र में स्कूली शिक्षा के साथ साथ सुघड़ गृहिणी और कुशल पाकशास्त्री बनने के नुस्खे जुटाए जाते थे, पिताजी का आग्रह रहता था कि मैं रसोई से दूर ही रहूँ। अक्सर पहले क्या होता था, मैंने भी अपने जीवन में ये चीज देखा है कि मुझे पढ़ाया लिखाया तो जाता था, साथ साथ ये भी बताया जाता था कि घर के काम कैसे करने हैं, खाना किस तरीके से बनाना है। अगर मान लो ससुराल जाओगी तो वहाँ खाना बना करके कैसे खिलाओगी, कोई गिलास पानी मांगेगा तो कैसे दोगी, चाय बना के कैसे पिलाना है, या घर को कैसे साफ सुथरा रखना है, घर को कैसे सजाना संवारना है, इसके भी हुनर लड़कियों को सिखाए जाते हैं। लेकिन ये जो थी मन्नू भंडारी, इनके साथ कुछ और ही चीज था। मन्नू भंडारी जो थे, क्या हुआ, मेरा क्लास है ना, तो सैफ सर को बोल दीजिए क्लास ले लेंगे और बता दीजिए और फी वगैरह के बारे में बोल देंगे, ठीक है ना।
हाँ।
हाँ तो क्लास सर से बोल दीजिए, ले लेंगे। हम इस क्लास को इस कहानी को ख़त्म करेंगे आज, तभी मेरा क्लास किसी और को लगा दीजिए, ठीक है ना? चलिए, अब ये देखिए मनु भंडारी जो थी, अब ये शिक्षा पाक शास्त्र, अब इनके पिताजी का कहना था कि तुमको रसोई में नहीं जाना है, कि मतलब पिताजी देखिए कितने अच्छे हैं। अब बोले कि मतलब ये अच्छी बात है, आप पढ़ो लिखो। और ये जो मैंने मतलब मैंने अपने जीवन में यही सबक लिया, लड़कियों, जो लड़कियाँ क्लास आज कर रही हैं उनको मैं यही बताऊँगी। देखिए ये जो खाना बनाना हुआ, ये घर सजाना संवारना हुआ, ये ऐसा नहीं कि काम लड़कों और लड़कियों के लिए अलग अलग बटा हुआ है। लड़के भी आज के समय में जो बाहर रह रहे हैं वो तो कर ही रहे हैं, लड़कियाँ भी कहीं अब आपको करनी है। जब जैसी परिस्थिति आए उस परिस्थिति का सामना कीजिए, लेकिन जो है शिक्षा जो है ये सबसे बड़ा आपके लिए धन होगा और जो जीवन भर आपका साथ निभाएगा, शिक्षा लेना जरूरी है। उसमें किसी भी चीज को बाधा नहीं बनने दीजिएगा। शिक्षा के साथ साथ सुधर गृहिणी और कुशल पाकशास्त्री बनने के नुस्खे जुटाए जाते थे। पिताजी का आग्रह रहता था कि मैं रसोई से दूर ही रहूं। रसोई को वो भटियार खाना कहते थे, तो याद रखेंगे इस वर्ड को, भटियार खाना याद रखेंगे। ये भट्ठी जहां पर जलते रहती है, भट्टियां हमेशा जलते रह रही हैं, उसको क्या कह रहे हैं, उसी को भटियार खाना। इनके पिताजी बोलते थे भटियार खाना है ये, कि, किसको, रसोई को, किचन को ये भटियार खाना कहते थे। उनके हिसाब से वहां रहना अपनी क्षमता और प्रतिभा को भट्टी में झोंक देना हुआ। जो मतलब इनका, इनके अनुसार, उनके पिताजी के अनुसार जो लोग जो होते हैं, जो रसोई में दिन भर काम कर रहे होते हैं, तो काम करने का, रसोई में दिन भर काम करने का मतलब होता है कि इनकी जो अपनी प्रतिभा है उसको कहाँ झोंक दो, तो भट्टी में झोंक दो। इनकी जो क्षमता है उसको कहाँ झोंक दो, तो भट्टी में झोंक दो। तो झोंकना था। घर में आए दिन विभिन्न राजनीतिक पार्टियों के जमावड़े होते रहते थे। और जो मनु भंडारी का घर था, तो चूंकि इनके पिताजी किससे संबंधित थे, तो कांग्रेस से संबंधित है, और भारत को आजाद करने में कांग्रेस की अहम भूमिका थी। तो अक्सर आए दिन इनके यहाँ राजनीतिक लोगों का जमावड़ा, राजनीतिक पार्टियों का जमावड़ा इनके घर में हुआ करता था। और जम करके जहां पर राजनीति के लोग बैठे होंगे तो वहां बहसें भी बहुत ज्यादा होती हैं, तो जमकर बहस चला करती थी, दिन भर वहां बहस हुआ करते थे। और पिताजी जो है वो बहस करते रहते थे। और इनका बहुत प्रिय काम था इनके पिताजी का, दिन भर बैठ करके राजनीतिक लोगों का जमावड़ा घर में कर देना और बैठ करके बहस करते रहना। इनके पिताजी का ये फेवरेट काम था, इनके प्रिय शगल था, मतलब बहुत अच्छा, मतलब प्रिय काम था, दिनचर्या थी। चाय पानी या नाश्ता देने जाती मनु भंडारी जो थी, अब घर में गेस्ट आए हुए हैं, जो राजनीतिक लोग हैं, अब राजनीतिक पार्टी से संबंधित, उनको चाय देना है, नाश्ता देना है, इसके लिए कौन जाता था, इसके लिए मनु भंडारी जाती थी। तो चाय नाश्ता पानी देने के लिए मनु भंडारी जाती थी, जिसे भी वहां बैठने और जिसे वहां बैठने को कहते थे, उनके पिताजी बोलते थे आओ तुम भी यहाँ बैठो। जब इनकी बेटी चाय नाश्ता लेके बोले तुम आकर के यहाँ पर यहाँ पर बैठो, वे चाहते थे कि मैं भी वहीं बैठूं, सुनूं कि क्या चल रहा है, जानूं ये सब चीज को, कि राजनीति को, यहाँ के भारत की राजनीति को, भारत को आजादी कैसे मिलेगी। ये उनके पिताजी चाहते थे कि मेरी बेटी इस बात को सुने, जाने।
वो कहते थे, वे चाहते थे कि मैं भी वहीं बैठूं, सुनूं और जानूं कि देश में चारों ओर क्या कुछ हो रहा है। मतलब देश में, हमारे देश में चल क्या रहा है, उनके पिता चाहते हैं मेरी बेटी को सबकी जानकारी हो। देश में हो भी तो कितना कुछ रहा था। और उस समय में उन्नीस सौ चौवालीस के आसपास की बात है, कितना कुछ घटना घट रही होगी। आप लोग इतिहास पढ़े होंगे, 1942 के बाद भारत छोड़ो आंदोलन के बाद ये सारा चीज संविधान बनने की प्रक्रिया चल रही थी कि संविधान कैसे बनाना है, क्या करना है, देश कैसे आजाद होगा, इन सब चर्चा चल रही थी। सन 1942 के आंदोलन के बाद जब भारत छोड़ो आंदोलन था, उसके बाद तो सारा देश जैसे खौल रहा था, पूरा उबल रहा था भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में। हर कोई केवल आजादी का चर्चा कर रहा था, लेकिन विभिन्न राजनीतिक पार्टियों की नीतियां, जो राजनीतिक पार्टी थी उनकी नीतियां, उनके आपसी विरोध, आपस में भी तो विरोध चल रहा था, कोई उसको सही कर रहा था, कोई उसको सही कर रहा था। राजनीतिक पार्टियों का भी आपस में मतभेद हो रहे थे। मुझे दूर दूर तक कोई समझ नहीं थी, इसका समझ इसको नहीं था। इनको लग रहा था कि लोग आपस में और राजनीतिक पार्टी आपस में क्यों उलझ रहे हैं, इनके बीच में आपस में क्या मतभेद हो रहा है। मन्नू भंडारी को इतना समझ में नहीं आ रहा था। क्रांतिकारियों और देशभक्त शहीदों के रोमानी आकर्षण, उनकी कुर्बानियों से जरूर मन आक्रांत रहता था। ये सारी राजनीतिक पार्टियों की जो आपस की मतभेद थी वो उतना समझ में नहीं आता था, लेकिन जो क्रांतिकारी थे, जो कि देशभक्त थे, जो शहीद थे, इनके बारे में जब ये सुनती थी और जब देखती थी इन चीजों को तो बहुत आक्रोशित हो जाती थी, इनके अंदर भी एक उबाल होना शुरू हो जाता था। देशभक्त और क्रांतिकारी से, क्रांतिकारियों से इनके अंदर उबाल होता था। अब अगले पैराग्राफ में दिया हुआ है, सो दसवीं कक्षा तक आलम यह था, दसवीं तक आते आते कि बिना किसी खास समझ के घर में होने वाली बहसें सुनती थी। बहुत ज्यादा इनको समझ नहीं था, लेकिन घर में बहस चला कर रही है, रो, रोज राजनीतिक पार्टी के लोग आ रहे हैं तो ये सुन रही हैं ये सारी चीजें दसवीं कक्षा तक आते आते। और बिना चुनाव किए, बिना लेखक की अहमियती से परिचित हुए किताबें पढ़ती थी। मतलब इनको ये नहीं था कि कौन सी किताबें पढ़नी चाहिए, किस लेखक की किताबें हमको पढ़नी है और यही किताब हम पढ़ेंगे, यही अहमियत इसी किताब को देनी है। वो सिर्फ किताबें पढ़ा करती थी, जो किताब इनको मिल जाती थी, कहने का मतलब है वो किताब ये पढ़ लिया करते थे। सन 1945 आया, 1945, देश में आप समझ पा रहे होंगे कि क्या चल रहा था उस समय हमारे देश में। जैसे ही दसवीं पास की तो 1945 में इन्होंने क्या किया, दसवीं पास किया। फर्स्ट ईयर में जब ये आई, कक्षा प्रथम मतलब पहली पहले ईयर में ये प्रवेश की। हिंदी की प्राध्यापिका अब आती है रोल किसका, शीला अग्रवाल का, जो आप कहानी की शुरुआत में आप पढ़े थे कि इनके जीवन पर इनके पिताजी का प्रभाव तो पड़ा ही, साथ ही साथ इनके इनके स्कूल के कॉलेज की जो प्राध्यापिका थी जिनका नाम था शीला अग्रवाल, इनका भी इन, इनसे भी इनका परिचय हुआ। तो जब ये फर्स्ट ईयर में पहुंची तब इन मिली किससे, शीला अग्रवाल से। इनका शीला अग्रवाल से इनका परिचय हुआ। ये हिंदी की प्राध्यापिका थी, हिंदी पढ़ाती थी। सावित्री गर्ल्स हाई स्कूल कौन, क्या नाम था स्कूल का? सावित्री गर्ल्स हाई स्कूल, जहाँ मैंने ककहरा सीखा। ककहरा क्या होता है? आप लोग बताइएगा, ककहरा क्या होता है? और ये ककहरा जो है इन्होंने सीखा। एक साल पहले ही कॉलेज बना था ये। ये जो सावित्री गर्ल्स हाई स्कूल, पहले हाई गर्ल्स हाई स्कूल हुआ था करता था, एक ही साल पहले इसको कॉलेज का दर्जा मिला था और वे इसी साल नियुक्त हुई थी। और ये जो शीला अग्रवाल थी वो इसी वर्ष हिंदी की प्राध्यापिका के रूप में ये नियुक्त हुई थी। उन्होंने बाकायदा साहित्य की दुनिया में प्रवेश करवाया। और चूंकि किताबें पढ़ने का आदत तो ये इनको था ही मन्नू भंडारी को, और साहित्य की दुनिया में प्रवेश कराने का काम किसका था? यही शीला अग्रवाल का था, जो हिंदी की लेखिका थी। इन्होंने ही उनको साहित्य की दुनिया में प्रवेश कराया। और कितनी बड़ी साहित्यकार आज के समय में ये बन के उभरी है मन्नू भंडारी, उसका साहित्य की दुनिया में प्रवेश कराने का काम शीला अग्रवाल का था। ऐसा ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा इसी के बीच से, तो कहानी को बहुत क्लियर तरीके से पढ़ना, समझना, याद रखना है। और इसी साल ये नियुक्त हुई थी। मात्र पढ़ने को चुनाव करके पढ़ने में बदला, मतलब मात्र पढ़ने को, पहले क्या थी सिर्फ पढ़ लेती थी और कोई चुनाव नहीं था कि हाँ ये किताबें को पढ़नी है वो किताबें नहीं पढ़नी है। तो अब वो उसके तरीके में इनका परिवर्तन आया, चुनाव करके पढ़ने में बदला, खुद चुन चुन कर किताबें दी, बोली कि तुम ये किताब पढ़ो, तुम ये किताब पढ़ो। शीला अग्रवाल जो है मन्नू भंडारी को चुन चुन के किताबें दिया करती थी, ये किताब पढ़ो, किताबों पर बहसें की। तो दो साल बीतते ना बीत, मतलब बीतते ना बीतते साहित्य की दुनिया में शरद चंद, अभी दो साल बीते ही थे कि अभी और चुन चुन के ये किताबें पढ़ना शुरू कर दी मन्नू भंडारी, कि पढ़ी हुई किताबों पर बहस करना शुरू कर दी। तो दो साल बीतते ना बीतते साहित्य की दुनिया प्रेमचंद से बढ़कर जैनेन्द्र, अज्ञेय, यशपाल, भगवती चरण वर्मा तक फैल गई। ये जो साहित्य की दुनिया है ये बहुत ज्यादा फैली। इसमें कौन कौन आ गए? तो इसमें आ गए जैनेन्द्र, अज्ञेय, यशपाल, भगवती चरण वर्मा, उन तक ये साहित्य की दुनिया जो है ये फैल गई और फैलती ही चली गई। ये दुनिया जो थी साहित्य वाली इनके जीवन में ये फैलती ही फैलते फैलते चली गई। उस समय में जो जैनेन्द्र हुआ करते थे, जैनेन्द्र जी की छोटी छोटी सरल सहज वाक्यों वाली शैली, मतलब छोटा छोटा वाक्य होता था और बहुत ही सहज होता था और बहुत ही आसानी से समझ में आने वाला सरल वाक्य होते थे इनके। तो ये जो इस शैली में जैनेन्द्र लिखा करते थे, तो ये बहुत ज्यादा इनको आकर्षित किया मन्नू भंडारी को। इनके जो लेखन हुआ करते थे वो बहुत ज्यादा सहज हो गए इनके लिए। और सुनीता, ये एक उपन्यास है, इनको सुनीता उपन्यास बहुत अच्छा लगा। और अज्ञेय जी का उपन्यास जो शेखर है, शेखर एक जीवनी, ये भी इन्होंने, ये भी मन्नू भंडारी ने पढ़ा, अज्ञेय की उपन्यास शेखर एक जीवनी।
और उस समय में वो मेरी समझ के सीमित दायरे में समा नहीं पाया। चूँकि फ़र्स्ट ईयर की फिर फ़र्स्ट ईयर में थी और जिस कक्षा में ये पढ़ रही थी या जिस उम्र में ये थी तो ये जो शेखर एक जीवनी जो इन्होंने पढ़ा अज्ञेय का, वो इनको समझ में उतना नहीं आया, ठीक है ना? जब इन्होंने पढ़ा, इनको समझ में नहीं आया, उनके दिमाग में समा नहीं पाया। कुछ सालों बाद नदी के द्वीप पढ़ा तो उसने मन को इस कदर बांधा कि उसी झोंके में शेखर को इन्होंने फिर से पढ़ा। एक और पुस्तक उन्होंने पढ़ा, नदी का द्वीप। वो इनको बहुत अच्छे से समझ में आ गया। और जब किताबों पढ़ने का एक झोंका जो होता है ना तो लगातार आप किताबें पढ़ते जाते हो। फिर इन्होंने फिर से शेखर को पढ़ा। और जब दोबारा इन्होंने शेखर को पढ़ा तो ये जो है, फिर पढ़ गई इस बार कुछ समझ के साथ, यानी कि इस बार उनको कुछ समझ में आया कि जब इन्होंने दोबारा से अज्ञेय के शेखर को पढ़ा। यह शायद मूल्यों के मंथन का युग था, मूल्य के मंथन का युग ये समय था। और पाप पुण्य, नैतिक अनैतिक, सही गलत की बनी बनाई धारणाओं के आगे प्रश्न चिन्ह ही नहीं लग रहे थे, उन्हें ध्वस्त भी किया जा रहा था। लोग बोलते थे ना कि ये पाप है, ये पुण्य है, ये इसी को मूल्य कहते हैं ना। तो मूल्यों का जो मंथन का युग चल रहा था, क्या सही है, क्या गलत है, क्या पाप है, क्या पुण्य है, इसी का मंथन का युग चल रहा था। और इस संदर्भ में जैनेन्द्र का त्याग पत्र, भगवती बाबू का चित्रलेखा को इन्होंने पढ़ा और शीला अग्रवाल के साथ लंबी लंबी बहसें करती थी। तो भगवती चरण, भगवती बाबू का चित्रलेख और जैनेन्द्र का त्यागपत्र भी इन्होंने पढ़ा। ये किताबें थी जो मन्नू भंडारी ने पढ़ी। और शीला अग्रवाल जो हिंदी की प्राध्यापिका थी, तो इनके साथ हमेशा इनका वार्तालाप और बहस हुआ करता था। और उस उम्र में जितना वो समझ सकती थी समझी, मन्नू भंडारी जिस उम्र में थी जितना इनको। चलिए, अब शीला अग्रवाल ने साहित्य का दायरा ही नहीं बढ़ाया था, क्योंकि शीला अग्रवाल के जीवन का बहुत ज्यादा प्रभाव जो है मन्नू भंडारी पर पड़ा था। शीला अग्रवाल सिर्फ इनके साहित्य के दायरे को ही नहीं बढ़ा दी थी, ऐसा नहीं था कि ये जिस जिस साहित्य की के दुनिया में ये लेकर के गई तो ये साहित्य का दायरा इनका बढ़ा, उसके अलावा भी इनके बहुत बड़े then थे। बल्कि घर की चार दीवारी के बीच बैठ करके देश की स्थितियों को जानने समझने का जो सिलसिला पिताजी ने शुरू किया था, उन्होंने वहां से खींच करके उसे भी स्थितियों की सक्रिय भागीदारी में बदल दिया। मान लीजिए कि आज के समय में आप बहुत सारी ऐसी महिलाओं को देखेंगे जो घर की चार दीवारी में बैठ करके वो दिन भर ये बात करते हुए सुनते हुए आप होंगे कि प्रधानमंत्री मोदी जो है ना, उनको पीएम को ये काम करना चाहिए, ये सही नहीं कर रहे हैं, ये गलत कर रहे हैं, ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, ये ऐसे नहीं कर रहे हैं। हम अगर उनके जगह पर होते ना तो इस देश को इतना ऊंचाई पर लेकर के जाते जिसका कुछ। और सिर्फ ये सारी बहसें कहाँ चल रही हैं, तो ये घर की चार दीवारी में चल रही हैं। अब करनी धरनी कुछ नहीं, ऐसा नहीं है कि आपको, आप निकलिए, आप कुछ करके तो दिखाइए, आप करके दिखाइए तब पता चलेगा कि जमाना जो है वो कहाँ से कहाँ तक जा चुका है। आप घर में बैठ करके बहस कर रहे हैं। तो सी, ये जो थी मन्नू भंडारी, इनके पिताजी जो थे, जो भी बहसें होती थी, जो भी वाद विवाद हो रहा है, या जो भी जानकारी इनको मिल रही घर में बैठे बैठे, घर की चार दीवारी से बाहर निकल करके अब तक कुछ नहीं की थी। लेकिन ये जो शीला अग्रवाल जो थी, ये जितना भी ये जो इनको वहां से खींच करके और उन्हें उससे भी स्थितियों की सक्रिय भागीदारी, अब इन भागीदारी सक्रिय होने लगे। अब केवल वाद विवाद नहीं है। आपका कहना है कि मैं अगर मुख्यमंत्री रहता तो मैं इस तरीके से कर देता, मैं ये कर देता, बोलने से नहीं होगा। एक छोटा सा काम बाहर निकल के करके दिखाइए तब समझ में आता है। ये सिर्फ वो, अब ये जो भी चीजें हो रही थी घटनाएं, अब ये सक्रिय भागीदारी में बदलने वाली थी। और इसका देन किसका था, तो शीला जो है अग्रवाल इनका था। और उन्होंने वहां से खींच कर उसे भी स्थितियों की सक्रिय भागीदारी में लेकर के आई। वर्ष हो गया सन 1946 से 47। इसके दिन वे स्थितियां, उसमें वैसे भी घर में बैठे रहना संभव था भला। उन्नीस सौ सैंतालीस के आसपास अगर आप हम होते और भारत की आज़ादी का जो माहौल था उस समय में कि आज़ाद कराना है भारत को, तो हम लोग भी अपने आप को कितना रोक पाते, नहीं रोक पाते। इस आज़ादी की लड़ाई में कूदना ही पड़ता। तो वही लिखा है कि उसमें भी, उसमें वैसे भी घर में बैठे रहना संभव था भला। प्रभात फेरियां निकाली जा रही थी आज़ादी के समय में, प्रभात फेरियां सुबह के समय में सभी लोग निकलते थे, हड़तालें हो रही थी, जुलूस निकाला जा रहा था, भाषण चल रहा था, बहुत सारे भाषण। हर शहर का चरित्र था ये, हर शहर में ये चीज हो रहा था। प्रभात फेरियां निकाली जा रही थी, जुलूस निकाले जा रहे थे, हड़तालें हो रही थी, भाषण हो रहे थे और पूरे दमखम और जोश खरोड़ के साथ इस सबसे जुड़ना हर युवा का उन्माद था। हर युवा इससे जुड़ना चाहता था और पूरे जोश के साथ, पूरे उन्माद के साथ सारे युवा इसमें जुड़ना चाहते थे। वे भी युवा थी, मन्नू भंडारी भी युवा थी और शीला अग्रवाल की जोशीली बातें, और जो शीला अग्रवाल मैम थी, जो हिंदी की टीचर थी, इनकी जो बातें होती थी काफी जोश से भर देने वाली बातें होती थी और इनकी बातों ने रगों में बहते खून को लावा में बदल दिया। मन्नू भंडारी के अंदर जो खून रगों में दौड़ रहे थे, अब ये लावा का रूप धारण कर लिए, क्योंकि शीला अग्रवाल की जोशीली बातें, उस समय का माहौल, ये पूरा पूरे हर शहर का एक ही चरित्र।
स्थितियाँ ऐसी हुई कि एक बवंडर शहर में मचा हुआ था, एक बवंडर आया हुआ था, बहुत बड़ा सा भयंकर सा बवंडर आया हुआ था। और एक घर मतलब एक बवंडर शहर में मचा हुआ था और एक कहा, एक घर में बवंडर मचा हुआ था। मान लीजिए कि देखिए, लोग सोचता है कि भगत सिंह जो थे इतने बड़े क्रांतिकारी और थे और शहीद हुए कि कितना लोग उनका गाथा गाते हैं, गाते हैं ना, आप भी गाते होंगे, हम भी गाते होंगे, लेकिन क्या हम लोग चाहते हैं कि हमारे घर से हमारे भगत सिंह निकले? तो नहीं चाहते हैं। भले इनके पिताजी चाहते थे कि हमारा देश आजाद हो, उसमें इनकी सक्रिय भागीदारी थी, राजनीति में बहुत ज्यादा भागीदारी थी, कांग्रेस से ही जुड़े हुए थे, लेकिन इनकी बेटी रोड पर निकल करके और जुलूस निकाले, हड़तालें करे और अपने ये इस तरीके का काम करे, ये इनको बर्दाश्त नहीं था। तो एक बवंडर तो शहर में मचा ही हुआ था, प्रभात फेरियां निकाली जा रही थी, हड़तालें हो रही थी, जुलूस हो रही थी, और एक बवंडर कहाँ मचा हुआ था? एक बवंडर मन्नू भंडारी के गम में मचा हुआ था, घर में मचा हुआ था। पिताजी की आजादी की सीमा यहीं तक थी, घर ही तक, घर ही में आजाद हो, बाहर नहीं। तो पिताजी की आजादी का सीमा कहाँ था? यहीं तक था कि उनकी उपस्थिति में घर में आए लोगों के बीच में उठी बैठूं, और वह जब पिताजी रहे तभी जो घर में जो लोग आए हैं उनके पास मैं उठी बैठूं, जानू उनको जानो समझूं, हाथ उठा करके नारा लगाती, हड़तालें करवाती, लड़कों के साथ शहर के शहर की सड़कों नापती लड़की को अपनी सारी आधुनिकता के बावजूद बर्दाश्त करना उनके लिए मुश्किल हो रहा था। इनके पिताजी दिखते तो बहुत आधुनिक थे, लेकिन सारी आधुनिकता के बावजूद एक ऐसी लड़की को ये बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे जो क्या करती थी, हाथ उठा करके नारे लगाती थी, जो हड़तालें करवाती थी, जो बेटी जो लड़कों के साथ शहर शहर घूमती घूमती थी, सड़कों पर घूमने निकल जाती थी। तो ये सारी आधुनिकता होने के बावजूद इनको बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि इनकी बेटी इस तरीके से कर रही है। इनके लिए बहुत मुश्किल था, वो हो रहा था। तो किसी की दी हुई आजादी के दायरे में चलना मेरे लिए, अब आ, दिया हुआ आजादी मतलब इनके पिताजी ने इनको आजादी दी, अब उस आजादी के दायरे में चलते हुए मन्नू भंडारी का भी दम घुट रहा था। मतलब इनके पिताजी शकी स्वभाव के थे और बहुत ज्यादा टोका टाकी था, उनके पिताजी को बर्दाश्त नहीं था कि हड़तालें कर रही है, जुलूस निकाले। तो अब इनका भी चलना, जो इनका भी मन्नू भंडारी का दम इसमें घुट रहा था। तब रगों में लहू की जगह लावा बहता हो तो सारे निषेध, क्योंकि अब तो इनके लहू में, अभी पढ़े आपने शीला अग्रवाल जो थी, उनकी जोशीली बातों से अब इनके लहू की जगह पर लावा दौड़ रहा था। तो अब ये जो लावा दौड़ रहा है रगों में, तो सारे निषेध, जितना भी इनको मना किया जा रहा था, ये नहीं करना, वो नहीं करना, ये नहीं करना है, सारी वर्जनाएं और सारा भय कैसे ध्वस्त हो जाता है, यह तभी जाना और क्रोध से सबको थर्रा देने वाले पिताजी से टक्कर लेने का जो सिलसिला तब शुरू हुआ था, राजेंद्र से शादी की, तब तक वो चलता ही रहा। इनके पति का आगमन होता है, इनका नाम है राजेंद्र। तो ये अब सिलसिला शुरू हो गया, क्योंकि इनके रगों में अब लावा घूम रहा था। अब ये जितना भी क्रोध है वो सब सुन ले रही थी, सह ले रही थी और अपने पिताजी के क्रोध को सहन कर रही थी। सारी वर्जनाएँ इन्होंने तोड़ दिया, सारे निषेध इन्होंने तोड़े और ये सिलसिला तब तक चलता रहा जब तक उनका विवाह राजेंद्र से नहीं हो गया। अब राजेंद्र से इनका विवाह जो है वो हो रहा था। अब नेक्स्ट पैराग्राफ में है, यश कामना, बल्कि कहूँ कि यश लिप्सा। यश कामना मतलब कि आप अगर किसी आ, मतलब अपनी अपने बारे में जो गुणगान हो रहे हैं, जो पूरे चारों दिशाओं में आपके बारे में बोला जा रहा है, जो आपके यश के बारे में, तो इसका कामना आपके, आप चाहते हो ना कि आपका यश जो है चारों तरफ़ फैले, इसकी कामना इनको यश कामना, बल्कि कहूँ कि यश लिप्सा पिताजी की सबसे बड़ी दुर्बलता थी। इनके पिताजी जो थे यश की कामना करते थे, ये इनकी दुर्बलता थी। ये लिख, लेखिका मनु भंडारी कह रही हैं कि मेरे पिताजी की एक दुर्बलता थी, ये यश कामना करते थे और उनके जीवन की धुरी थी यह सिद्धांत की व्यक्ति को कुछ विशिष्ट बनकर जीना चाहिए और उनके जीवन का एक केंद्र था, एक धुरी थी, वो ये थी कि हर व्यक्ति को एक विशिष्ट बनकर जीना चाहिए, खास होकर के जीना चाहिए। आपको खास होना होता है और तभी आपकी जीवन जो है वो सार्थक है। एक विशिष्ट व्यक्ति का पहचान लिए होना चाहिए, कुछ ऐसे काम करने चाहिए। अपने पिताजी के बारे में बता रही हूँ कि पिताजी कहते थे कुछ ऐसे काम करना चाहिए कि समाज में उसका नाम हो, कि आपको लोग जाने, कुछ आप ऐसा काम करो, आपका सम्मान हो, आपकी प्रतिष्ठा हो, कुछ आप ऐसा करो, आपका वर्चस्व हो, कुछ ऐसा करो, कुछ विशिष्ट बनो। इसके चलते ही मैंने दो एक बार उनके कोप से बच गई थी। मतलब कुछ बार उनके, मतलब मेरे पिताजी ऐसा चाहते थे कि आप विशिष्ट जीवन जियो और आपको सम्मान मिले, और ऐसा कारण, इस कारण से ये एक दो बार उनके को, अपने पिताजी के कोप से बच गए। अब कैसे, एक बार क्या हुआ था, एक बार की घटना घटी मनु भंडारी के जीवन में, वो लिखती हैं कि एक बार कॉलेज से प्रिंसिपल का पत्र आया, कॉलेज की अध्याप प्रधानाध्यापिका जो है प्रिंसिपल का एक पत्र आया और पिताजी आकर के मिले। पत्र में क्या था, इनके पिताजी को बुलाया गया, आइए आकर के थोड़ा मिलिए कॉलेज में। तो अब पिताजी जो थे, मेरी गतिविधियों के कारण मेरे खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई क्यों ना की जाए, आप आकर के मिलिए, क्योंकि आपकी जो बेटी है उसकी गतिविधियां ऐसी हैं कि हम लोग चाहते हैं कि उसके खिलाफ अनुशासन अनुशासन अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाए। पत्र पढ़ते ही पिताजी आग बबूला होगा। कॉलेज से किसी की बेटी के लिए पत्र आएगा कि आप आ करके मिले, उसके खिलाफ हम लोग को कार्रवाई करना है, तो कोई भी बाप जो होगा वो गुस्सा होगा। तो इनके पिताजी भी गुस्सा हो गए, एकदम गुस्सा में एकदम बिलबिलाना शुरू कर दिए, एकदम खोल गए, आग बबूला हो गए। यह लड़की मुझे कहीं भी मुंह दिखाने लायक नहीं रखेगी। अपनी मन बेटी पर गुस्सा हो रहे हैं, ये लड़की जो है ये कहीं भी मुंह, मुझे मुंह दिखाने नहीं लायक नहीं रखी, पता नहीं क्या क्या इसकी वजह से सुनना पड़ेगा हमको। वहां जाकर चार बच्चे पहले ही पढ़े, किसी ने ये दिन नहीं दिखाया। तो उनका कहना है कि मेरे और भी बच्चे सब उसी स्कूल में पढ़े हैं, आज तक कोई ऐसा दिन नहीं दिखाया है। अब देखो ये इसकी गतिविधियां ऐसी हैं इस लड़की की कि इस कॉलेज से मेरे लिए मेरे पास पत्र आ गया कि आकर के मिलने के लिए, एकदम खल खल उठे। और चार बच्चे पढ़े हैं वहां से, कहाँ उनके लिए कुछ ऐसी बातें आई और ये न, इसने मुझे ऐसा दिन दिखाया है। गुस्से से भन्नाते हुए वे गए थे, बहुत गुस्से में जा गए थे अपने उसके कॉलेज, अपनी बेटी के मनु भंडारी के कॉलेज में बहुत गुस्से से पहुंचे। लौट कर क्या कहर बरपा होगा इसका अनुमान था। सो मैं पड़ोस की एक मित्र के यहाँ जाकर के बैठ गई। तो मनु भंडारी को पता चला कि मेरे पिताजी गए हैं कॉलेज में मिलने के लिए प्रिंसिपल से, और घर आएंगे तो कहर बरपेगा, गुस्सा होंगे मेरे ऊपर। तो ये अपनी बगल के पड़ोस के दोस्त के पास चली गई कि घर में रहेंगे तो डांट मार खाना पड़ेगा, तो अपनी बगल में वह दोस्त के यहाँ चली गई। माँ को कह दिया कि लौट कर बहुत कुछ गुबार निकल जाए तब बुला लेना, जब पिताजी आए और जब अपना गुबार फोड़ दें गुस्सा वाला तब मुझे सूचित कर देना, मैं आ जाऊंगी वहां से, और तब आप मुझे बुला लेना, दोस्त के यहाँ जा रही हूँ। लेकिन जब माँ ने आकर कहा तो माँ पहुंची बेटी के पास, आकर के बोला वे तो खुशी हैं, चली चल, मतलब पिताजी खुश हैं, गुस्सा नहीं है, चलो मेरे साथ। तो विश्वास नहीं हुआ, तो मनु भंडारी को विश्वास नहीं हुआ कानों पे कि पिताजी तो क्रोध में होंगे, मुझे तो ऐसा लगा, लेकिन वो खुश हैं, उनको विश्वास नहीं हो रहा था। गई तो सही लेकिन डरते डरते पिताजी के सामने गई, लेकिन बहुत डर से गई मनु भंडारी। सारे कॉलेज की लड़कियों पर इतना रौब है तेरा, सारा कॉलेज तुम तीन लड़कियों के इशारे पर चल रहा है। प्रिंसिपल बहुत परेशान थी और बार बार आग्रह कर रही थी कि मैं तुझे घर बिठा लूं, क्योंकि वे लोग किसी तरह डरा धमका करके डांट डपट कर लड़कियों को क्लास में भेजते हैं, और अगर तुम लोग एक इशारा कर दो तो क्लास छोड़कर बाहर आ जाओ तो सारी लड़कियां निकलकर मैदान में जमा होकर के नारे लगाने लगती हैं। तो प्रिंसिपल परेशान थी कॉलेज की तीन लड़कियों से, उसमें एक मनु भंडारी भी थे, कि पिताजी खुश थे कि अरे तुम्हारा इतना मतलब इतना तुम तुम्हारी बातों को सब कॉलेज में फॉलो करते हैं कि बोल रही थी प्रिंसिपल में कि जब ये अगर ये लड़कियों को अगर आह्वान कर दे तो जो क्लासरूम में बैठी रहेगी लड़कियां सब बाहर निकल के आ जाएंगी, सब नारे लगाने लगती हैं, इसको घर में बैठा लो, इसको मना करो स्कूल नहीं आएगी, नहीं तो इसका इतना ज्यादा यहाँ पर रुतबा है।
तुम लोगों के मारे कॉलेज चलाना मुश्किल हो गया है। मतलब प्रिंसिपल का मैं कहना था कि इस सब की वजह से कॉलेज चलाना मुश्किल हो रहा है और उन लोगों के लिए मतलब प्रिंसिपल के लिए कॉलेज चलाना मुश्किल हो गया। कहाँ तो जाते समय पिताजी मुँह दिखाने से घबरा रहे थे और कहाँ बड़े गर्व से कहा आए, यह तो पूरे देश की पुकार है, इस पर कोई कैसे रोक लगा सकता है। क्योंकि स्वतंत्रता का नारा लग रहा था कि देश को आजाद कराने की बातें चल रही थी, तो अब पिताजी बोले कि आखिर मेरी बेटी इसमें गलत क्या कर रही है, ये तो पूरे देश की पुकार है कि आजादी मिलनी चाहिए, तो वो गलत ही क्या कर रही है। तो अब गुस्सा में गए थे, पता नहीं प्रिंसिपल क्यों मुझे बुलाई है, और जब उधर से आए तो बहुत खुश थे, क्योंकि ये खुद भी चाहते थे कि एक विशिष्ट व्यक्ति की तरह समाज में अपनी पहचान बना करके जीना होता है। आप और इनकी बेटी जो है अपना समाज में पहचान बना रही है, तो इस पर कोई कैसे रोक लगा सकता है भला। बेहद गदगद स्वर में पिताजी यह सब सुनाते रहे, पूरा बहुत खुश होकर के सुना रहे थे। मेरी बेटी जो है इसकी इतनी पकड़ है अपने कॉलेज की लड़कियों पर कि अगर एक बार सबको बोल दे कि बाहर निकल के आ जाओ और नारे लगाने सब शुरू कर देते हैं, इतना बड़ा इतना अच्छा पहचान बनाई हुई है। और आज के समय की तो यही पुकार है कि भारत को आजाद कराना है। न अपने कानों पर, मतलब देखिए मुझे ना अपनी आँखों पर विश्वास हो रहा था ना कानों पर, पर यह हकीकत था। इस ये तो सोची थी कि पिताजी आएँगे तो बहुत डांटेंगे मुझे, लेकिन पिताजी तो प्रसन्न है, बहुत खुश हैं, तो अपनी कानों पर अपनी आँखों पर ये भरोसा नहीं कर पा रही थी। और इस, लेकिन ये सच घटना था, ये सच था, उनके पिताजी अपनी बेटी से बहुत प्रसन्न थे। एक घटना और घटा, आजाद हिंद फौज के मुकदमे का सिलसिला था। आजाद हिंद फौज, इसका एक मुकदमा चल रहा था। सभी कॉलेज, सब स्कूल, दुकान के लिए हड़ताल का आह्वान था कि जितने स्कूल कॉलेज हैं, दुकान है, सभी को बंद रखना है और हड़ताल की गई थी इसके लिए। तो जो जो नहीं कर रहे थे, छात्रों का एक बहुत बड़ा समूह वहाँ जा करके हड़ताल करवा रहा था। छात्रों को, जो छात्र थे वो सभी जा करके हड़ताल करवा रहे थे कि क्योंकि आजाद हिंद, ये आजाद हिंद फौज का मुकदमा चल रहा था, उसके एवज में ये हड़तालें हो रही थी और छात्रों को ये ड्यूटी मिला था कि आपको जा करके सभी दुकानों को, स्कूलों को, कॉलेजों को, सबको बंद करवाना है। तो शाम को अजमेर का पूरा विद्यार्थी वर्ग, तो चूँकि अजमेर में इनकी पढ़ाई चल रही थी मन्नू भंडारी की, तो जितने स्टूडेंट्स थे वो सभी मुख्य बाजार का जो चौराहा था वहाँ पर सभी स्टूडेंट इकट्ठे होते हैं, सभी छात्र इकट्ठे होते हैं और फिर भाषणबाजी शुरू होती है, सभी भाषण दे रहे होते हैं, ठीक है, चौराहे पर इकट्ठे होकर के भाषण हो रही थी। इस बीच पिताजी के एक निहायत दकियानुसी मित्र, दकियानुसी मतलब बहुत कंजर्वेटिव विचारधारा वाले, जो बहुत दकियानुसी सोच वाले रखने वाले एक दोस्त थे। वो दोस्त जो थे वो मित्र इनके घर पहुँचे, पिताजी के पास पहुँचे, आकर अच्छी तरह पिताजी की लू उतारी, मतलब कि उनकी जो गर्मी थी वो उतारी, <coughs> उनकी लू उतारी। क्या, अरे उस मन्नू की तो मत मारी गई है, क्योंकि मनु को भाषण देते हुए सुने थे चौराहे पर तो आ करके उनके पिताजी का कान भर रहे थे। उस मनु की तो मत मारी गई है कि पर भंडारी जी आपको क्या हुआ? उसकी तो दिमाग खराब है, आपकी बेटी का तो दिमाग खराब है भंडारी जी, लेकिन आपको क्या हो गया? आपका दिमाग होश में है ना? ठीक है, अपनी लड़कियों को आज़ादी दी, पर अच्छी बात है कि आप अपनी बेटी को आज़ादी दे रहे हैं, पर देखते आप जाने कैसे कैसे उल्टे सीधे लड़कों के साथ हड़तालें करवाती, हुड़दंग मचाती फिर रही है वह। तो आपकी बेटी को आज़ादी दी है वो अच्छी बात है, लेकिन देखिए तो जा करके कैसे कैसे लड़कों के साथ वो जा करके हुड़दंग मचा रही है, आज़ादी के नारे लगा रही है और ये सभी भाषण करवा रही है और हड़तालें करवा रही है, कितना कोहराम मचा के रखी हुई है। हमारे आपके घरों की लड़कियों को शोभा देता है क्या ये सब? हमारे आपके घर की लड़कियां ये सब काम नहीं करती, उनके लिए शोभा नहीं देता है। कोई मान मर्यादा इज्जत आबरू का ख्याल भी रह गया है क्या आपको या नहीं? मतलब आप अपनी मान मर्यादा इज्जत का ख्याल कीजिए, क्या आपको इसका ख्याल है या नहीं है? तो वे तो आग लगाकर चले गए, जो दकियानुसी मित्र थे वो तो आए और आग लगा करके चले गए। और पिताजी सारे दिन भभक रहे थे उस आग में, नहीं बोलते हैं कि गुस्सा में क्रोध में एकदम भभक रहे हैं, धधकना को कहते हैं भभकना, तो एकदम क्रोध में वो धधक नहीं रहे, भभक रहे हैं, यहाँ लिखा हुआ वर्ड भभक रहे हैं। तो पिताजी क्या कर रहे थे, वो तो आग लगा के चले गए आके उनका दोस्त, और भभक रहे थे पिताजी। बस अब यही रह गया है, लोग घर आ रहे हैं और थू थू करके चले जा रहे हैं, अपनी बेटी पे बहुत गुस्सा, और बस इतना ही बच गया है कि अब लोग आ रहे हैं, लोग थू थू करते हुए चले जा रहे हैं, बंद करो अब इस मन्नू का घर से बाहर निकलना। अपनी वाइफ को कहते हैं कि बंद करो इसको, ये अभी घर से बाहर नहीं जाएगी, बंद करो अब इसका घर से बाहर निकलना। अब बस यही बचा था, लोग आए आकर के थू थू करके चले जाएं। तो वो उनका कहना है कि मनु तो दिमाग मतलब उसका ठीक है, वो तो समझ में आ रहा है, उसको नहीं समझ, आपको तो समझ में आ रहा है ना, तो अपनी बेटी को रोकिए। हमारे आपके घर की बेटियों को ये सब शोभा देता है क्या कि रोड पर जा रही है, हड़तालें करवा रही है, भाषण दे रही है, लड़कों के साथ रोड पर घूम रही है। तो ये सबसे बेखबर मैं रात होने पर घर लौटी, और इस मनु को क्या मालूम कि घर में क्या चल रहा है, ये सब बेखबर थी वो। और वो घर में जब रात में वापस लौटी तो पिताजी के एक बेहद अंतरंग, इनके एक पिताजी के एक और भी बहुत अच्छे मित्र, वो ही मतलब अभिन्न मित्र ही नहीं, अजमेर के सबसे प्रतिष्ठित और सम्मानित डॉक्टर अंबाला जी बैठे हुए थे। एक सम्मानित व्यक्ति जो अजमेर के और बहुत ही सम्मानित और बहुत प्रतिष्ठित व्यक्ति जिनका नाम था अंबाला जी, वो घर में बैठे हुए थे और वो पिताजी के एक तरीके से मित्र भी थे। तो जब मनु रात में घर वापस लौटती है तो अपने पिताजी के पास, अब मुझे देखते ही उन्होंने बड़ी गर्मजोशी से स्वागत किया। जो अंबाला जी थे तो मनु को देखे तो बहुत गर्मजोशी से अब मनु का स्वागत किए। क्या बोलते हैं, आओ आओ मनु। तो अंबाला जी बोलते आओ आओ मनु, मैं तो चौपड़ पर या चौराहे पर तुमको तुम्हारा भाषण सुनते ही सीधा भंडारी जी को बधाई देने चला है। देखिए, एक दोस्त ये है और एक दोस्त वो था जो आ करके घर में आग लगा के गया। एक दोस्त ये है, ये अब भंडारी, इसको पता चला कि ये भंडारी जी की बेटी है मनु भंडारी, और जो चौराहे पर भाषण दे रही थी तो वो अब भंडारी को ये बधाई देने चले आए। और I am really proud of you इनका कहना था। अम्बाला जी कहे I am really proud of you क्या तुम घर में घुसे रहते हो भंडारी जी? अपने दोस्त से बोल रहे हैं, क्या तुम घर में घुसे रहते हो? घर से निकला भी करो। You have missed something तुम कुछ मिस कर रहे हो। तुम घर से निकला करो, क्यों घर में घुसे रहते हो? तुम बहुत कुछ मिस कर रहे हो, तुम कुछ मिस कर रहे हो। और वे धुआंधार तारीफ़ करने लगे। इतना वो तारीफ़ करना शुरू कर दिए, वे बोलते जा रहे थे और पिताजी का चेहरे का जो संतोष था, वो धीरे धीरे गर्व में बदलते जा रहा था। कितना आग से भभक रहे थे। इसका एक दोस्त सा आग आग लगा गया था, गुस्सा में एकदम भभक रहे थे। लेकिन एक और दोस्त आया, जब उसने तारीफ़ करना शुरू कर दिया मनु का तो फिर ये अब इनका जो संतोष था वो गर्व में बदलता, बदलना शुरू कर दिया उनके पिताजी का। भीतर जाने पर माँ ने दोपहर के गुस्से वाली बात बताई और जब वो मनु भंडारी घर में गई तो माँ ने कहा कि दोपहर में इतना गुस्सा थे कि मैं राह, मैं तब मैंने राहत का सांस लिया। चलो ऐसे समय पर अम्बाला जी पहुँच गए ताकि जो उन्होंने तारीफ़ किया मेरा कि चौराहे पर जो भाषण तुमको सुन के आना चाहिए, घर ही में क्यों घुसे रहते हो। अब पीछे मुड़कर अब इतना ही था, ये दो घटनाएँ घटी मनु भंडारी के जीवन में जिसको उन्होंने लिखा था। एक तो वो कॉलेज वाली घटना की कॉलेज की प्रिंसिपल बुलाई थी और दूसरा ये वाली चौराहे पर भाषण देने वाली घटना। अब अंतिम पैराग्राफ है कि आज पीछे मुड़कर देखती हूँ तो इतना तो समझ में आता ही है कि क्या तो उस समय मेरी उम्र थी मतलब उस समय मेरी उम्र ही क्या थी। तो जब मनु भंडारी जब पीछे पलट कर अपने जीवन को देखती है तो सोचती है कि उस समय में उम्र ही क्या थी और क्या मेरा भाषण रहा होगा और मेरा भाषण भी हम क्या ही दिए होंगे। या तो डॉक्टर साहब का स्नेह था, यानी कि जो डॉक्टर अम्बाला जी जो थे उनका स्नेह था जो उनके मुँह से प्रशंसा बनकर बह रहा था, प्रशंसा में निकल रही थी। यह भी हो सकता है कि आज से पचास साल पहले अजमेर जैसे शहर में चारों ओर से उमड़ती भीड़ के बीच में एक लड़की का बिना किसी संकोच और झिझक के यो धुआंधार बोलते चले जाना ही इसका मूल में रहा हो, इसके जड़ में रहा हो। मतलब ये देखिए, इन्होंने मनु भंडारी ने कहा कि आज के समय भी अगर कोई मेरी तारीफ़ करता है ना तो मुझे ऐसा लगता है कि ये यूँ ही हो गया होगा, ये तुक्का लग गया होगा। तो आप इसको भी उसी तरीके से ले सकते हैं। डॉक्टर अम्बाला जी ने कितनी तारीफ़ की मनु भंडारी की। अब देखिए मनु भंडारी कैसे सोचती है। इनका ऐसा सोच है कि शायद अम्बाला जी वो इसलिए इतना कुछ ज़्यादा ही तारीफ़ कर गए मेरा, और मेरा उम्र ही क्या था उस समय, मैंने भाषण ही क्या दिया होगा। वो इतनी तारीफ़ किया चले जा रहे थे, प्रशंसा इतनी वो कर रहे थे। हो सकता है कि आज से पचास साल पहले एक लड़की का इस तरीके से भाषण देना, इतने भीड़ के बीच में इस तरीके से बोलना, ये उस समय के लिए बहुत बड़ी बात हुई होगी, शायद इसलिए मेरी जो तारीफ़ इतनी प्रशंसा हो रही थी। पर पिताजी कितनी तरह के अंतर्विरोधों के बीच जीते थे। हमारे जो पिताजी थे, वो कितने तरह के अंतर्विरोध में वो जी रहे थे। एक और विशिष्ट बनना मतलब वो वो उन्हीं का कहना था कि विशिष्ट होकर के जीवन जीना चाहिए। एक और विशिष्ट बनना और बनाने की प्रबल लालसा तो दूसरी ओर अपनी सामाजिक छवि के प्रति भी उतनी सजगता, उनका जो अपना सामाजिक छवि है वो खराब नहीं होना चाहिए। आप अगर अपना सेफ़ जोन छोड़ करके कोई काम करते हैं ना तो ये जो सामाजिक जो बंधन है ना, इसको छोड़ना पड़ता है। अगर आप ये भी सोचिएगा कि मैं पूरे समाज के लिए कुछ करूँ, रोड पे निकलूं और पूरे दुनिया के लिए मैं कुछ ऐसा कोई काम करूँ और ये भी सोचूं कि मेरी कोई शिकायत ना कर रहा हो, ये दोनों संभव नहीं है। आपको अपने सेफ़ जोन से बाहर आना पड़ेगा अगर अपने समाज के लिए, अपने देश, अपनी दुनिया के लिए कुछ करना है तो। तो विशिष्ट बनने की बात भी कर रहे हैं और फिर सामाजिक छवि के प्रति उतनी ही सजग हैं, पर क्या यह संभव है? आप दोनों लेकर के चलेंगे? अब आप चाहते हो कि घर में भी पूरा समय दें, घर के लोगों को भी पूरी तरह से खुश रखें, हर एक काम कर लें, सारी ज़िम्मेदारी कर लें और सुबह से लेकर के रात तक आपके लिए दिन भर पढ़ाते रहें, तो ये क्या दोनों संभव है? क्या पिताजी को इस बात का बिल्कुल भी एहसास नहीं था कि इन दोनों का तो रास्ता ही टकराना, टकराहट का है, ये दोनों का रास्ता ही टकराहट का है? क्या पिताजी को ये बात पता नहीं था? मान लीजिए मैं आज के समय में एक बात कहती हूँ, चूँकि मेरा भी नारी मन है, एक महिला हूँ, तो एक महिला होकर के जो काम कर रही हूँ आप लोगों के लिए, सुबह सात बजे मैं घर से निकलती हूँ और रात के दस बजे मैं घर में पहुँचती हूँ। इस बीच में मेरे घर परिवार में क्या चल रहा है, नहीं चल रहा है, वो सिर्फ मैं फ़ोन पर ये जानकारी मुझे मिलते रहती है। इस बीच में अगर आप मेरे से उम्मीद करते हो कि मैं दस बजे आपको खाना बना करके खिलाऊं, मैं ग्यारह बजे आपके लिए प्लेट में खाना सजाऊं, या शाम होते होते चूड़ा मूंगफली वगैरह भूज करके या मैगी बना करके आपको खिलाऊं, या फिर रात होते होते खाना क्या बनेगा ये मैं आपसे पूछूँ, तो क्या यह संभव है? नहीं संभव है। दोनों रास्ता अलग अलग है। देखिए ये जो है यहाँ लास्ट वाला लाइन क्या दिया हुआ है, देखिएगा, एक महिला मन को आप समझने की कोशिश कीजिएगा। क्या पिताजी को इस बात का बिल्कुल भी एहसास नहीं था कि इन दोनों का तो रास्ता ही टकराहट का है, आप ये रास्ता ही टकराहट का है और आप हर किसी को बहुत ज्यादा प्रसन्न नहीं रख सकते हैं, लेकिन हाँ सन उन्नीस के मई महीने में शीला अग्रवाल का कॉलेज वालों ने नोटिस थमा दिया। जो शीला अग्रवाल थी, जो हिंदी की प्रधाना प्राध्यापिका थी, गलती से मैंने अगर प्रधानाध्यापिका और या फिर इनको कॉलेज का प्रिंसिपल कह दिया होगा तो इसके लिए क्षमा चाहूँगी शुरुआत में। तो इनको क्या किया गया, नोटिस थमा दिया गया लड़कियों को भड़काने और कॉलेज का अनुशासन बिगाड़ने के आरोप में। ये जो शीला अग्रवाल थी, इनको नोटिस दे दिया गया, आप लड़कियों को बिगाड़ रही हैं, उनको अनुशासनहीनता का पाठ पढ़ा रही हैं, आप यहाँ पर अनुशासन बिगाड़ रही हैं कॉलेज का, इस वजह से उनको नोटिस दिया गया। इस बात को लेकर के हुड़दंग न मचे, इसलिए जुलाई में थर्ड ईयर का क्लासेज बंद करके हम दो तीन छात्रों का प्रवेश निषेध कर दिया गया कि दो तीन ऐसे छात्र जो हैं इनको प्रवेश नहीं करना है। और थर्ड ईयर के समय में थर्ड ईयर की क्लासेस को बंद कर दिया गया और दो तीन छात्रों का प्रवेश निषेध कर दिया गया। हुड़दंग तो बाहर रहकर भी इतना मचाया कि कॉलेज वालों को अगस्त में आखिरी थर्ड ईयर खोलना पड़ा था। तो देखिए, अगर आप चाहो तो कॉलेज तो में तो आपको रोकने रोक दिया जा सकता है, कॉलेज के बाहर तो आप नहीं रोक सकते हैं ना। मनु भंडारी का कहना था कि हुड़दंग तो इतना मचाए हम कि हुड़दंग तो इतना बाहर रह करके भी इतना मचा दिया कि कॉलेज वाले को अगस्त में आखिरी थर्ड ईयर खोलना ही पड़ा। वो इसको मना कर दिया गया था ना, वो कॉलेज में इंटर नहीं करना है। लास्ट समय तो इनको खोलना ही पड़ा। जीत की खुशी पर सामने खड़ी बहुत बड़ी चीर प्रतीक्षित खुशी के सामने यह खुशी बिला गई। शताब्दी की सबसे बड़ी उपलब्धि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। मतलब इनको तो खुशी हुआ ही कि चलो हम लोगों ने हुड़दंग मचाया और कॉलेज खुल गया, लेकिन ये खुशी और ये हुड़दंग बहुत छोटा था। जीत तो मिली इतनी बड़ी कि इसके इसके सामने वो बिला गई, मतलब कि गायब हो गई। बिलाना मतलब गायब होना, उसके सामने से वो गायब हो गया। हुआ क्या कि सबसे बड़ी उपलब्धि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, 1947। ठीक है, तो आज की क्लास में ये कहानी यही समाप्त। अब हम लोग कल की क्लास में इसका सारांश करेंगे। बहुत शॉर्ट में मैं इसको बताऊंगी, डिटेल मुझे बताना था ताकि कोई भी प्रश्न यहाँ से पूछे तो हमारे जो भी छात्र हिंदी की क्लासेस कर रहे हैं, आपका एक प्रश्न नहीं छूटना चाहिए, एक भी प्रश्न नहीं छूटना चाहिए। प्रश्न यहीं से आएगा। अगर आपने डिटेल में पढ़ा, कल आप सारांश पढ़िएगा और इसका क्वेश्चन आंसर कीजिएगा। तो क्लास कैसा लगा ये बताइएगा, चैप्टर समझ में आया कि नहीं समझ में आया, और कैसा लगा लास्टली मजा आया कि नहीं, जो शुरू से और अभी तक क्लास कर रहे हैं। इतनी लंबी क्लास में अगर आप शामिल हैं तो आप थंब का निशान बताइएगा कि कौन कौन जो है इस इतनी बड़ी क्लास में आप लोग शामिल थे।